नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस्टेडी फॉर्ट सिल्सेश में ये एक वीडियो मैंने बनवाया फुल जी के यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है किसी भी स्टेट पीसेश के आप त्यारी कर रहे हो या फिर यूपी ट्रिपल सी के किसी भी एक्जाम की त्यारी प्लस कुछ इस्ट्री के फैक्ट प्लस कुछ जोग्राफिक ये प्लस कुछ रीवर्स डिसीज़ ये पूरा कंपाइडेशन है साथ अब धंडे का वीडियो है लेकिन अगर आपने पूरा पढ़ लिया बन्तब आप यकीन मानिये जो भी एक्जाम्स इस समयंडिया में होते सब्सक्राइब करने में पूरा वीडियो देखेंगे लास तक तभी कंप्लीट आपको इन्फोर्मेशन रखाएगी ठीक है अब हमारा जो है जितने लिए से फ्री वीडियो होते हैं उसके लिए आप टेलिग्राम में फ्री ग्रूप है उसको जरूर जोइन कर लिए और पेट गूप की इन्फोर्म आपको देखने जरूरी है सबसे पहली बात यह इसको आप ध्यान रखिएगा एरिया को 32,87,232 की तरह है ऐसे आप यादर कर लिए इसको 7th largest country है पूरे वल्ड में सबसे बड़ी country रशिया है पहले नंबर पर जोग्राफिकल एरिया के लिए आज से फिर कैनिडा है फिर चा हम ध्यान रखिएगा यह पूछा जा सकता है आपसे उसके बाद हम अगर हम देखें तो तो 15,200 km का लैंड फ्रेंटियर है इंडिया का और कॉस्ट लाइन है 75,16.6 km तो यह अप्रॉक्सिमेटली 2 to 1 का रेशियो बनाती है गुजरात के पास लॉंगेस्ट कॉस्ट लाइन है 2004 की सुनामी में ठीक है अब इंडिया किन किन कंट्री इसके साथ बॉर्डर अपनी शेर करती है पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, मियानमार, बंगलदेश इंडिया अपना सबसे ज़्यादा लैंड बॉर्डर शेर करती है बंगलदेश के साथ जो 4000 किलोबेटर के अप्रॉक्समेटली है निरेस्ट कंट्री जो इंडिया के पास है जो लैंड से बॉर्डर नहीं शेर करता है वो श्री लंका है इसापरेट किया गया है पाक स्ट्रेट के दवारा एक तरफ से और मनार की खाड़ी के दवारा एक तरफ से बढ़ते हैं आ पूरे वर्ड का जो सरफेस एरिया है उसका करीब 2.4% इंडिया कवर करती है आलांकि पॉपलेशन का जितना हिस्सा है वो है 16.7% पूरे वर्ड का ठीक है समझ रहें यानि कि ऐससे तो लैंड का शेर करती है इंडिया 2.4% खाली ठीक है लेकिन अगर पॉपलेशन की बात कर पॉपलेशन में 16% करीब ये 16.7% कवर करता है हमारा देश तो ये एक फैक्ट है सक्स रेशियो पूछ जाता है कभी-कभी 2443 फीमेल पर 1000 मेल्स 2011 का है ये डेटर ठीक है ये टाइम-टू-टाइम अपडेट करता ये लेकिन हम इसको अभी नहीं मानेंगे इंडिया के लिए जब तक हूं अपना सेनसिस नहीं करवाते हैं कि प मॉस्ट पॉपलेश कंट्रिश चाइना है और इंडिया उसके बाद फुर beyond की अगर बात करने तो चाइना मॉश्ट पॉपलेस कंट्री इ술ि इंडिया है फिर आह पका यूएस है इंडिया के बारे में इसलेनियस फैक्ट देख लेते हैं ये पहली ऐसी गवर्मेंट है जो फैमली प्लाइनिंग को सपोर्ट करती है पूरे वल्ड में और लार्जस्ट पोस्टल नेटवर्क हमारे इंडिया के पास है लार्जस्ट लाइफ स्टॉक पॉपलेशन इंडिया जो है फैर्ड लार्जस्ट प्रोडूसर है अर फेटलाइजर का इंडिया के पास पूरे वल्ड में सबस्ते जज्यादा थोरियूम के आपज़िट्स पाय जाते हैं हम नेश्नल सिंबल के बारे में अगर बात करनें तो नेश्नल जो है वहारे सारनाथ लाइन कैपिटल से लिया गया है जो शोक ने बनवाए था चार शेर होते हैं हमको तीन दिखते हैं पीछ एक तरफ होता है ठीक है और उसके बाद गौर्णमेंट ने इसको अडॉप्ट कप किया था हमले हमको 26 जनवरी 1950 को रिपब्लिक देगे दिन यह क सब्सक्राइब के दिखते हैं सत्य में जैते जो लिखा होता है वह मुंडोक उपनिशब से लिया गया है ठीक है मुंडोक उपनिशब से नैसल लेंथम हमारा जनगर्णमन है सबसे पहली बार आइनसी के कलकत्ता सेशन में गया था हमने 1127 दिसंबर को हमारा समिधान अपना गया था अधि पब्लिक दे के दिन इंग्लिश रंट्रिंग जो है जनगर्मन की किसके द्वार दी गई है टाइगोर के द्वारा सॉंग सबसे पहले बंगाली में कंपोस किया गया था ठीक है हिंदी वर्धन में आने सपहले हमारा जो नैसल नंथम है वो पांच स्टैंजा साथ में है 5 पर लगलाव में पहला स्टैंजा जो है और उस में नैसल एंधम का पूरा वर्जन है ठीक है फूर फूल्ट इम कितना लगता है हमारे रास्ट कान को गाने में 42 सेकेंड का नैसल सॉंग हमारा जो राष्ट्री गीत है कि राष्ट cinco लीत है उसको किसने लिखा है बमकिन चंद चटो पापधिया ने लिखा था अपनी नॉबल आनंद मठ हुए वंदे मातरम इसका नाम है सबसे पहले गाया गया था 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 सुचियानबे आई इनसी के सेशन में इसकी इंग्लिश रेंटरिंग किस ने लिखी है मतलब किस ने दी थी औरो बिंदो ने श्री औरो बिंदो ने बढ़ते हैं आगे नसिल केलेंडर हम कौन सो यूज करते हैं हम लोग सक एरा का केलेंडर यूज करते हैं इसा कहरा अपर आधारित हमारा पंचांग कलेंडर है 22 मार्च 1957 को अडॉप्ट किया गया था चैतर पहला महीन माना जाता है ठीक है हमारे इस कलेंडर वाले साल का पहला दिन कब पढ़ता है 22 मार्च को नॉर्मली 21 मार्च को लीप यर में बढ़ जाता है हमारे नैसल कलेंडर में 365 या 365 दे होते हैं लीप यर में एक दिन बढ़ जाता है तो 365 से 365 हो जाता है नैसल फ्लैक के बारे में बात कर लें अगर हम लोग नैसल फ्लैक के बारे में बात कर लें तो 22 जुलाई 1947 को इसका डिजाइन तियार किया गया था ठीक है और इसका आपका विट्थ से लेंद्थ का रेशियो कितना है यह है 3 to 2 ठीक है तीन चौड़ाई दो लंबाई में नेसल फ्लाइग हमारा हमेशा फैराया जाता है हमारे जंडे के बीच में जो आपको वील दिखाया जाता है जो चक्र वो सारनाथ लॉयन कैपिटल से लिया गया है अशोक के 24 तीलिया उसमें दिखाई गई है flag code of India 2002 के तहत हमारा जो डिसपले है वो प्रिशासित किया जाता है government of India के दौरा 26 जन्वरी 2002 लागू किया गया था यह आपका code display of India इस code के तहत यह बताया गया है कि कभी भी यह मतलब कुछ उकर होका नहीं जायेगा अगर कोई भी private organization educational institution इसको फैराएगा तो हलंकी इस code किता है इसको जमीन से touch नहीं होना चाहिए थीक है जमीन से touch नहीं होना चाहिए हमारे other emblem के बारे में बात करने हमारा राष्टी पक्षी कौन सा है वो है peacock, हमारा fruit mango है magnifera indica इसको बोलते हैं हमारा national flower lotus है इसको nilombo, nusifera हम लोग बोलते हैं हमारा national ट्री बैंट्री है यानि बर्गत कपेड़ फीकस बंगाल अनेसिस इसको बोलते हैं हमारा नैशल आनिमाल टाइगर है आप जानते ही है नैशनल एक्वेटिक अनिमल हमारे कौन सा डॉल्फिन है या गैंगेस डॉल्फीन है हम सकते हैं हमारी राष्ट्री नदी गैंगेस यानिकी गंगा है अब यहां पर कंपेरिजन दिया गया है नैशनल इंथम नैशनल सौंग का ऑथर कौन रभीदना टैगूर ऑथर कौन है वंदे मातरम के यह हैं बंकिन चन्ज चटर जी ओरिजिनली यह बंगाली में लिखा गया सबसे पहली बार का गया था이고 इंग्लिष टेंट्रिंग टेक ओंट ने लिखी है और और बंदों ने लिखी है इसकी डेंट्रिंग आगे बढ़ते हैं हम लोग पॉपलेशन ऐसे के बारे हम बत कर लेते हैं अपर इसकी बारी चिज़ें आप यह देखी चुके हैं इंपोर् कुछ important facts यहां पर देख लेते हैं हम लोग जो बहुत जरूरी है खाली हो नहीं को ठीक है जैसे 2011 के सिंसेस में 943 फीमेल्स हैं पर 1000 में ठीक है दस पॉइंट का improvement हमने किया था क्योंकि पहले तो 933 थी इससे पहले कि 2001 सिंसेस में उसके बाद अगर हम बात कर लें हाइस सेक्स र अगातार अच्छी नहीं रही है जेंडर के मामले में इंडिया का पूरे सेक्स रेशियो है अपने नेबर कंट्री के मुकाबले में पाकिस्तान का 943 है स्री लंका का 1034 है नेपाल 1014 है मियानमार 1048 है मंगलदेश 978 अफगानिस्तान 931 ठीक है तो यह दिखाता है कि हमारा ज अगर हम देखें 1991 के बाद से क्राइटेरिया यह था कि अगर परसन 7 साल यह उससे उपर का है अगर वो लिख भी सकता है और पढ़ भी सकता है तो उसको लिट्रेट कहा गया था ठीक है अगर परसन खाली रीड कर सकता था और लिख नहीं सकता था उसको लिट्रेट कहा गया था 1991 से पहले क्राइटेरिया यह था कि कोई भी चिल्ड्रेन पांच वर्ष से नीचे का उसको लिट्रेट ही मान लेते थे लेकिन ऐसा नहीं है ठीक है ओर लिट्रेसी 74.04 परसेंट है लिट्रेसी दो रेट दो जार एक में 65% थी ठीक है लिट्रेसी में मेल्स की है 82.14 और फीम वज़ दिए है 22 हमारी ओफीशल लेंगवेज 343 वन आर्टिकल के तहर कितनी है एक हिंदी देवनागरी स्क्रिप्ट में हमारी ओफीशल लेंगवज है आप जानते हैं हिंदी दिवस भी हम लोग मनाते हैं 14 को सेप्टेंबर को 14 सेप्टेंबर को जब ओफीशल जो है Ministry of Statistics और Program Implementation Report के नुसार हमारे देश में कितनी भाषाइं इडेंटिफाई करी गई थी मदर लेंगवेज के तौर पर 234 क्लासिकल लेंगवेज का दर्जा पाने वाली हमारी पहली भाषा कौन थी पहली भाषा थी आपकी तमिल तमिल उसके बाद और कौन-कौन सी भा इंग्लिश है जमू कश्मीर की ऑफिशल लेंगवेज उर्दू है गोगा की ऑफिशल लेंगवेज कोंखडी है ऑफिशल लेंगवेज सुप्रीम कोट हाई कोट की जो Constitution of India ने लिखकर के दिया है कौन सी रहेगी वो इंग्लिश भासा रहेगी इंग्लिश जासेरी ये कहां सेकेंड ओफिशल लेंगवेज के रूप में संस्कृत है वह उत्राखंड और हिमाचल प्रदेश इध्यान रखिए काफी इंडियन लेंगवेज जो इटेलियन ऑफ द इस्ट के नाम से जानी जाती है वह कौन सी है तेलगू अंडमान निकोबार की प्रिंस्पल लेंग्व प्रमोट करने के लिए Central Institute of Hindi यानि Kendrick Hindi संस्थान आगरा यूप में है Central Institute of Indian Languages मैसूर में है करनाटक में महत्मागांधी अंतर राष्ट्री Hindi विश्विद्याले वर्दा में है महरास्ट में इंग्लिश एन फॉर्ण लाड यूनिवर्स्ति है कहां पर है है मौलाना आजाद नेस्टि यह हैद्रबाद में है सेंट्रल इंस्ट्यूट ऑफ क्लासिकल तमिल यह कहां पर है यह चिन्णाई में है संथाली को सामिल किया गया था थीगा है संथाली दोजार 3 में लेटिस्ट वाले आप देख लीजेगा कब और 2003 में मैथली को भी शामिल किया गया था हैं दोजार 3 में कोड्स के बारें दोख लेते हाइक जिनका जिरिघ्शन जो है वह एक से अधिक स्टेट यह यूटी में है तो गुवाटी हाई कोट का जूरिजेक्षन और नाचर प्रदेश में भी है, असम में भी नगालैंड में भी मिजोरम में भी, बॉंबे हाई कोट का कहां पर है, गोवा, ददर्नगर है भेली, दमन्दीव में भी है, कलकत्ता का कहां पर है West Bengal अंडमान निकोबार आइलेंड केरला का कहां पर है यह केरल और लक्षदीब दोनों में है लक्षदीब योटी में और केरल स्टेट में मद्रास हाई कोट कहां एड्मिनिस्टर करता है तमिल नाडू में भी और पुडू चेरी में भी पंजाब और हरियाना यह पंज करता हाई कोट की पोट ब्लेर में कुवाटी हाई कोट की कोहिमा एजवाल इतानगर में मद्द प्रदेश हाई कोट की गवालियर इंदौर में मद्रास हाई कोट की मदुरह में राजस्थान हाई कोट की जैपूर में ठीक है हाई कोट जो स्टेट कैपिटल में नहीं बनी ह जैसे 37 गड़ की हाई कोड कहां पर है बिलासपूर में गुजरात की कहां पर है एहमदबाद में जब की गांधीनगर कैपटल है केरला की कोची में हैं जबकि तिरूब में होनी चाहिए अमद्द प्रदेश की जबलपुर में है जबकि भुपाल में होना चाहिए और डिशा की आपकी कटक में है जबकि भुवनेश्वर में होना चाहिए जो भी स्टेट कैप्टल में नहीं है उनकी लिस्ट है उत्राकंड की नहीं ताल में है आउत्तर प्रदेश के अलाहबाद म उनियुनियों डिस एक फिरिफटरी के हाई कोट कहाँ कहां पर है डेली का डेली हाई कोट है चंडिगर का पंजाब और्याना हाई कोड देमन का बामबह है रटकर नगर Cody लीक है या Coach Department लंडमां लिक • पंजारNow का कलकट currentlyots Supreme Anyways की बात कर लेते हैं जैसे Central Administrative Tribunal है इसके लिए है Public Services related जितने भी affair से ठीक है चाहे उनका connection union से हो चाहे local authorities हो वो union हमारी इंडिया की territory में के अंदर है government of India के जो उनसे related कोई भी incident है उनके उपर प्रशासन करना इस court का काम है ठीक है amendment जो Constitution of India के article 323a में किया गया था उसके तहत Central Administrative Tribunal अस्तित्व में आया है अदर Tribunal है Armed Forces Tribunal Armed Forces Tribunal का principal bench कहां पर है यह डेली में है इसकी benches और भी है इस Tribunal में disputes और complaints देखे जाते हैं commission के अगेंस्ट, appointments, enrollment, service condition के अगेंस्ट जो three services act है उसके अंतरगर्ट ठीक है और इसमें jurisdiction है खाली appellate jurisdiction जो है court marshal को छोड़ करके ने, court marshal वगेरा सब यह सब यह देखता है NGT आपकल काफी news में रहता है और काफी active भी रहता है यह भी एक वैदानिक निकाय है हमारा ठीक है इसकी bench principal नुडेली में है और इसका काम वही है कि expeditious disposal हो सके जो भी environments related जो भी complaints और issues है जिसे बहुत सी factories अगर गलत जगहें अपनी unit डालना चाहती है तो उसको करने से रोखता है और interfere भी करता है तो यह काम है इसका इससे हमारे NGT के head है जस्तिस आदर्श कुमार गोयल नाम ध्यान रखिए कि इनका बढ़ते हैं आगे हम लोग railway claims criminal जैसे कि इसका नाम में railway related जो भी claim है जात्रियों के लिए है ठीक है railway incident जो भी हो जाते हैं बहुत अपरी घटनाएं जो हो जाती है दुर घटनाएं वगारा उनसे related अगर victims को मुआउजा मिलना है तो कब कितना कैसे मिलना है किराय से related जो भी compensation है यात्रियों को अगर मिलना चाहिए तो इसके खिलाफ मतलब इन मामलों में सुनवाई होती है इसमें इसकी भी bench कहां पर है निव डेली में हमारे states कब को बस्तित्व में आया थे लिखा है आंधरा का formation हुआ था 1903 में ये मद्रास का पार्ट हुआ करता था गुजरात का formation 1960 में बॉंबे का पार्ट हुआ करता था महरास्ट का सेप्रेशन हुआ बॉंबे स्टेट से केरिल का सेप्रेशन हुआ स्टेट जो त्रामड को रोको चीन का था उसके बाद अगर में देखें तो नागलेंड जो फॉम हुआ है ये किस्ते हुआ है यूनि में इनलावड मैसूर हुआ 1973 में इसका नाम बदला गया करनाटक कि माचल प्रदेश के बारे में अगर मात कर लें तो 1971 में फॉर्मेशन होता है ये पहले यूनिन टरिट्री था राज नहीं था मनिपूर्ट त्रेपुरा ये यूनिन टरिट्री हुआ करते से पहले उसके ब मिजोरम 1987 में अलग हुआ ये असम का डिश्ट्रीक्ट हुआ करता था 1972 तक यूनिन टरिट्री रहा बहतर से 87 तक अलवनाचल प्रदेश के बारे में बात कर लें तो अलवनाचल प्रदेश 1987 ये यूनिन टरिट्री हुआ करता था पहले गोवा एक यूटी फिर स्टेट बना कि गोवा पुडूचेरी दादरनगर हवेली और सिक्की में इंडिया के पार्ट नहीं हुआ करते थे इंडिपेंडेंस के समय पौर्चुगीज वालों से इनको छुडाया गया 1961 में ठीक है पुडूचेरी और कराईकल माहे यनम ये जो ट्रांसपर किये गए इंडिया को 1954 म अजाद कराएगा पॉर्टुगीज से और सिक्किम जो इंडिया का पार्ट बना 1974 में इंपॉर्टन्ट इंफोर्मेशन देख लेते हैं इंडिया के स्टेट के बारे में लाजस स्टेट कौन सा है राजस्थान में स्मॉले स्टेट कौन सा है गोवा है मुस्ट पॉप्लूस स्टेट है सिक्किम most populous union territory है पुदुचेरी least populous unit territory है लक्षटीप most densely populated state है विहार least densely populated state है अरुनाजर प्रदेश और फस्ट स्टेट जो है जो linguistic basis पर तयार किया गया था वो है आंध प्रदेश ठीक है अंध प्रदेश most literate state कौन सा है केरल है और most least literate state कौन सा भिहार है longest cost line किसकी है गुजरात की है जो boundary share करता है दो countries से और सात राज्यों से वो कौन सा है वो असम है असम किन दो countries से boundary share करता है उनके नाम आप उनको comment करके बताईए जो state जो है वो तीनों साइट से बांगलेदेश से घिरा हुआ है वो त्रिप्रा है ठीक है तीन countries और एक state से जो boundary share करता है वो से किम है हमारा state जिसके पास हमारे कितने state जिनके पास cost line है वो 9 है हमारे कितने union territories जिनके पास cost line है वो 4 है ठीक है हमारे कौन कौन से state है जो जरा भी किसी भी दूसरे country के साथ boundary नहीं बनाते हैं वो कौन से है MP 36 गड़ 6 खंड हरियाना हमारे neighboring countries किन किन हमारे states के साथ boundary share करते है यह भी आता है जैसे पाकिस्तान हमारा boundary बनाता है अस्तर प्रदेश के साथ बिहार के साथ वेश्ट बंगाल और सिक्किम के साथ और आपका भूतान सिक्किम के साथ वेश्ट बंगाल आसम अवनाचल प्रदेश के साथ मयानमर्ग इसके साथ बनाता है अवनाचल प्रदेश नाकालेंड मनीपूर और मिजोरम बंगलदेश के से साथ बनाता है बाउंडरी वेस्ट बंगाल असम मिघाले त्रिप्रा और मिजोरम स्टेट्स और उनके कैपिटल के आइज ओल बोलते हैं वहां पर नगलाइंड का कोईमा है त्रिप्रा का आगरतला है नौर्थ इस्टन स्टेट्स कौन से हैं चतीजगड का रायपूर है धारखंड का राची है उत्राखंड का देहरदून है तिलंगाना का हैद्राबाद है अंडमान निकोबार का फोर्ड ब था कैद्राबाद 10 साल तक रहेगा उसके बाद अमरवती कैप्टल बन जाएगा तिलंगाना का बिहार का पटना है और गोवा का पढ़जी उजरात का गांधीनेगर अर्याणा का चंडिगड माचल प्रदेश का सिमला जम्मू कश्मीर का श्रीनगर और जम्मू करनाटक का है बैंगलूरू उसके बाद मध्य प्रदेश का है भुपाल ओडिशा का है भुवनेश्वर पंजाब का है आपका चंडिगड राजस्थान का है आपका जैपूर सिक्किम का गंग्टोग तमिल नाडू का चिन्नाई और उत्तर प्रदेश का लखनोव वस बंगाल का सबसे नंबर वन पर है उत्तर प्रदेश ठीक है लीश्ट पॉपलेटिट स्टेट कौन है उसके भी प्रीज सिक्किम है उनकी पॉपलेशन ही दी हुई है सेकेंड थर्ड फॉर्थ और फिफ्ट रैंक स्टेट जो है वो है महरास्ट यानि यूपी के बाद सबसे जाधा आधो ये क्रम बदल के आया ठीक है तो ये आप करम द्धान लखे का कभी कभी करम सी लगाने को भी और बीहा जाता है कि कौन सबसे ज़्यादा पॉपलेटेटेड है यूटी में बास कर ले तो दिल्ली सबसे ज्यादा मूस्ट पॉपलेटेड है उसके बाद लक्ष दीप ह और आपकी डिली की वह है महंचल प्रदेश से ज्यादा से ज्यादा देश वे सबस्दार से अग्याए थीक है स्वागते अग्ए अयवा दूसरी सब्सक्रेंट जुए बारे में ज्यादा चन्दि słu आपकी ये ज्चांडिवियोइ और उसके बाद है चंडिगड़, density of population के बारे में अगर हम facts देख लें तो सब ज्यादा population density किसके पास है, भिहार के पास, सबसे ज्यादा, ठीक है, और सबसे कम population density किसके पास है, अरुनाचल प्रदेश के पास, अरुनाचल प्रदेश, UT जिसके पास highest population density है of course Delhi है ये UT जिसके पास lowest population density है वो है अंडमान और निकोबार वो district जहांपर population density सबसे जादा है वो है north east Delhi और वो district जहांपर population density सबसे कम है वो है लाहौल और स्पीती हिमाचल प्रदेश में जहांपर 2% per square kilometer की population density है सोचिए केवल 2 लोग 1 square kilometer के अरिया में जेंडर कम पोजीशन के बारे में बात कर लें तो केरला के पास highest sex ratio था 1084 females 1000 males में अपकी हरियाना के पास सबसे कम था केवल 870 females पर 1000 में ये data हम लोग 2011 का बता रहे हैं यूटीज में बात कर ले तो पुडुचेरी की sex ratio सबसे high थी और सबसे कम किसकी थी दमन्दीव की लिट्रेसी की बारे मत कर लें तो केरल की रेंग सबसे ज़्यादा थी केरल की लिट्रेसी थी 93.91% और उसके बाद थी मिजोरम की विहार की सबसे खराब थी लिट्रेसी rate उसके बाद लिट्रेसी रेट खराब थी राजस्थान की अब कि स्टेट में कितने MP कितने MLAs हैं उसके बारे में बात कर लेकर हम तो उत्तर प्रदेश में लोगसभा से MPs कितने हैं 80 राजसभा के MPs कितने हैं 31 महरास्टर में 48 लोगसभा से MPs और नीज राजसभा से MPs बिहार में 40, 16, 49, 18 और 29, 11 आपके राजसभा में जो लोग अपने अपने स्टेट की जरूर देख लीजिए का प्लस सबसे ज़्यादा किसमे हैं लोगसभा सीट्स उत्तर प्रदेश में यह बहुत इंपर्टन बात है सबसे ज़्यादा राजसभा सीट्स कहां पर हैं वो भी उत्तर प्रदेश में ही हैं उसके बाद आप देखें करनाटक 28-12, गुजराथ 26-11, राजिस्थान 25-10, और आंध्र प्रदेश 25-11, ओडिशा 21-10, केरल 29, तेलंगाना 17-7, जारखंड 14-6, पंजाब 13-7, हरियाना 10-5 जमू कश्मीर 6-4, हरियाना में 10-5, जमू कश्मीर 6-4, उत्राखंड 5-3 सीटे, लोगसभा की 4 सीटे, राजसभा की 3 सीटे हिमाचल में, अवनाचल प्रदेश में 2-1, गोवा में 2-1, मडिपूर में 2-1, मेगाला में 2-1, किप्रा में 2-1, मिजवरम में 1-1 सीट, में 1-1 सीट, इल्ली में 7 सीटे लोगसभा की और 3 राजसभा की, पुरुचेरी में 1-1, ठीक है, अंडवान निकोबार में 1, और राजसभा की शून ने, चंडिगड में 1 लोगसभा की, एक दादरनगर अवेली में, दमन दीब की 1, और लक्षदीब की 1, नॉमिनेटेट 2 ह होते हैं, अंगलो इंडियन कम्यूनिटी से 12 कहां से आते हैं, वेरियस फील्ड से, इनको प्रसिडेंट जी नॉमिनेट करते हैं, इंडिया की ट्राइब्स के बारे में देख लेते हैं, भील कहां पर पाए जाते हैं, इन स्टेट्स में, तिरिप्रा, आंद प्रदेश, रा गुजरात में, करनाटक में, ठीक है, इसके बाद अगर हम देखें, तो संथाल कहां पर पाए जाते हैं, बिहार में, त्रिप्रा में, वेस्ट बंगाल में, गुजरात में, ठीक है, मीडा कहां पर पाए जाते हैं, राजिस्थान में, मद्ध प्रदेश में, नैकड़ा कहा पर पाई जाते हैं करनाटक में राजिस्तान में दमंदीव में दाधरनगर अवेली में महारा доллар में गो़ा में ओराओं में कौन खान पिर्परीया या जाते हैं बिषार वश्दंगाल मेंς चारकंड औडिशां चतीजगड मद्रध प्रधयरिक महारास्टर गालीं या प्रोड मुंडा कहां पर पाए जाते हैं बिहार में वेस्ट बंगाल में जारखंड में चतीजगड में तिर्परा में ओडिशा में अनागा कहां पर पाए जाते हैं नगलैंड में खोंड कहां पर पाए जाते हैं बिहार में, वेस्ट बंगाल में, जारखंड में, ओडिशा में, बोरो कहां पर पाए जाते हैं, असम में, कोली महादेव कहां पर पाए जाते हैं, महरास्ट में, वरली कहां पर पाए जाते हैं, गुजरात में, दमंदीव में, दादरनगर में क्लीर कर देते हैं और कोंक्डा प्रप्रदेश्ञ चतिस घड़ मध्य już में यह ओडिशा में 27 गळ मध्य प्रदेश महाराष्ट्र खासी कहां यह जा थे हैं मिज्चौर हम एयम हो प्रहार क्कौरा म करनाटक में काते हैं 28 गठर शतंच कफ़ोण प्रदेश क और जी बहुमिज कहां पर पाए जाते हैं बहुमिज वेस्ट बंगाल में जारखंड में ओडिशा में गारों कहां पर पाए जाते हैं गारों पाए जाते हैं नगलेंड में मिजोरम में मिघाले में असम में वेस्ट बंगाल में त्रिपरा में कोया कहां पर पाई जाते हैं ओडिशा में महराष्ट में आंध्रप्रदेश में करनाटक में हेलो दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत एक बर फिर से important days of the year में लोग देख लेते हैं most important जो days हम लोग मनाते हैं international national सब भी देखते हैं पहले बारा जन्वरी को national youth day मनाते हैं हम लोग हमारे स्वामी विवेकर नंजी का जन्द्र दिवस होता है इसलिए हम लोग celebrate करते हैं इसको आर्मी दिवस हम लोग मनाते हैं के अम करियपपा ने जब कमांड ली थी इंडियना सब्सक्राइब की ठीक है ब्रिटिश लव्स के हांतों से उस दिन से हम लोग मनाते हैं उन्हें से उन्चास से आर्मी दिवस कि जन्वरी 27 तारिक को international holocaust day मनाये जाता है martyrs day मनाये जाता है जब martyrdom या फिर कह सकते हैं कि जब निधन हुआ था मात्मगादी का सेंट वेलंस्टाइन डे मनाते हैं सभी को पता है नाशल साइन्स डे मनाते हैं हम लोग 28 तारिक को सीवी रमन ने रमन एफेक्ट की खोज की थी 28 में उस्वोके पर celebrate करते हैं इसको national science day इंट्रनाशल विमेंस डे में शार्ट मार्च को होता है आपको पता है और वर्ल्ड कंसूमर डे जो है यह 15 मार्च को मनाये जाता है प्रेजिडेंट जॉन आफ केवनेडी ने फॉर्मेली जो है कंसूमर राइट्स के इशूस को एड्रेस किया था 1963 में अप्रेल साथ तारिक को मनाये जाता है वर्ल्ड हेल्थ डे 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 व्ल्ड हेल्थ डे 1950 से मनाये जाता आ रहा है इंट्रनाशल डे ऑफ हुमन स्पेस फ् अबियत की तरफ से सबसे पहले जो है स्पेस्पर गए थे ठीक है 1961 साल में एक तारिक को माई में इंट्रनेशल लेबर श्डे मनाये जाता है इसको माई दिवस बोलते हैं हमारे भारत में इंट्रनेशल रेड ख्रॉस डे हम लोग बनाते हैं जे एश डुनेंट जो रेड ख होता है इस दिन रेड़ क्रॉस डे इंट्रनेस्टल जो इस बार हुआ था उसकी थीम क्या थी अपकी बार 2019 में उसकी थीम थी हैस्टाग लव हैस्टाग लव माई 11 तारिक को मनाते हैं हम लोग इंट्रनेस्टल टेक्नलोजी डे न्यूग्लियर टेस्ट हुआ था पोकरेड में 1998 में वह था इस दिन 21 माई को मनाते हैं एंटी टर्रिज्जम डे श्री राजीव गांधी जी की हत्यावी थी इस दिन एसिसनेशन हुआ था हमका तो यह इसलिए मनाते हैं अतरंकवाद विरोधी दिवस जून पांच तारिक को मनाते हैं हम लोग वर्ल्ड इन्वार्मेंट डे इंट्रनेस्टल योगा डे मनाते हैं हम लोग 21 जून को नैस्नल डॉक्टरस डे मनाते हैं डॉक्टर बिधान मलाला यूसुफ जई के बड़्डे पर मलाला यूसुफ जई को 2014 में नोबल पुरुसकार बिला था कैलास अत्यार्थी के साथ जोएंट रूप से ठीक हैं बढ़ते हैं आगे हम लोग इरोशिमा डेक बनाते हैं जब बांबिंग हुई थी इरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 को ठीक लॉंच किया गया था वर्ल्ड हुमिनेटेरियन डे मनाते हैं 19 अगस्त को जब यूएन हेट कोटर में 2003 में बगदाद में बॉंबिंग हुई थी और तेरा यहां पर 22 यहां पर एड वर्कर्स मारे गए थे उस मौके पर सद्भावर्न दिवस मनाते हैं 20 अगस्त को इस दिन बड़्डे होता है श्री राजीव गांधी का बड़्डे श्री धानतन्द का होता है 29 अगस्त को बनाते हैं हम लोग हमारा नैशल स्पोर्ट्स दे राश्री खेल दिवस कीचरस दे को बनाते हैं सभी को पता है डॉक्टर राधा कृष्णन के बड़्डे पर इंट्रनाइसल लिट्रेसी डे बनाते हैं 8 सेप्टेंबर को हिंदी दिवस हम लोग अपना मनाते हैं जब हिंदी को ऑफिशल लांग्विज घोशित किया गया थ इंट्रनाइसल नॉन वाइलेंस दे दो अक्टूबर को महत्मगांधी के बड़्डे पर इंडियन एर फोर्स का मना जाता है दिवस इंडियन एर फोर्स डे आई एफ ने अफिशली जो है 1932 में इसको सेलिब्रेट करना शुरू किया था वर्ल्ड फूर्ड डे मना जाता है एफ ओ के द्वारा 1945 से लगातार मनाया जाता आ रहा है यूनाइट नेशन डे यूएन डे मनाते हैं हम लोग 24 अक्टूबर को 31 अक्टूबर को मनाते हैं राश्ट्री एकता दिवस सर्दार वल्लब भाई पटेल के बड़्डे पर नैसल एजूकेशन डे मनाते हैं हम लोग नैसल इंटिग्रेशन डे मनाते हैं श्रीमती इंद्रा गांधी जी के बड़्डे पर कंस्टूशन डे 26 अबर को मनाते हैं डॉप्ट किया गया था हमारा कंस्टूशन हम लोग एक तारीक मनाते हैं वर्ल्ड एड्स डे चार डिसम्बर को हम लोग बनाते हैं कराची हारबर में जो इंडिया पाकिस्तान ने अटैक किया था इनने सिखत्तर में Operation Trident केता है तो उसको मनाते हैं हम लोग Navy Day 7 December को हम लोग मनाते हैं Armed Forces Flag Day 56 सेना झंडा दिवस जिसको बोलते हैं Human Rights दे मनाते हैं 10 December को Universal Declaration of Human Rights जो है इस दिन प्रोक्लेम किया गया था और अडॉप्ट किया गया था और ये दिन 1940 में National Human Rights Day मानवाधिकार दिवस National Day actually International Human Rights Day ठीक है विजे दिवस हम लोग मनाते हैं जब इंडिया की विक्टरी वी थी 1970 के युद में 16 दिसंबर को Minority Rights Day मनाते हैं हम लोग 18 दिसंबर को National Consumers Day मनाते हैं हम लोग 24 दिसंबर को और 25 दिसंबर को Good Governance Day मनाते हैं श्री अटल विहरी वाजपई जी के बड़्डे पर और National Woters Day हम लोग को मनाते हैं 25 जनवरी को 2011 से हमने मनाने इसको स्टार्ट किया है Important Health Day जो दे हैं 4 February को World Cancer Day 21 March को World Down Syndrome Day March 24 को World TB Day या Tuberculosis Day 2 April को World Autism Day 7 April को World Health Day 17 April को World Hemophilia Day 25 April को World Malaria Day 25 June को World Vitiligo Day विटिलोगो एक स्किन डिसीज है ठीक है व्ल्ड विटिलोगो दे उसके बाद हम देखेंगे व्ल्ड हिपिताइटिस दे जुलाई 28 को सेप्टेंबर 21 को World Alzheimer's Day 28 सेप्टेंबर को व्ल्ड रेबीज दे 28 अक्टूबर को व्ल्ड आर्थ्राइटिस दे 20 अक्टूबर को व्ल्ड ऑस्ट्योप्रोसिस दे 12 नौवंबर को व्ल्ड निमोनिया डे 14 नौवंबर को व्ल्ड डाइप्टीस दे दिसंबर एक तारीक व्ल्ड एट्स दे इंपोर्टन सिस्टम ऑफ मेडिसिन्स होते हैं उनके डे मनाय जाते हैं जैसे 11 फैप को मनाय जाता है यूनानी दिवस सिद्र डे मनाय जाता है चार जन्वरी को दस अप्रैल को मनाय जाता है व्ल्ड होमियोपैथी डे 21 जून को मनाय जाता है इंटरनेसल योग दिवस 6 नौवंबर को मनाय जाता है आयूरवेद दिवस नूमबर,अः अथारा को मनाया जाता है नैटरोपैथी ले और हम लोग अनिमल्स को डेडिकेट से उनको देख लेते हैं 18 फेब को मनाय जाता है वल्डपैंगोलिन डे, 27 फेब को मनाया जाता है 20 मार्च को वल्ड Sparrow Day, 14 अपरैल को Dolphin Day, 24 अपरैल को वल्ड Day for Laboratory for Animals, 25 अपरैल को वल्ड Penguin Day, International Migratory Bird Day मना जाता है मार्च के सेकेंड सप्ता में, 15 माई को मना जाता है International Kangaroo Care दिवस, माई 23 को मना जाता है वर्ल्ड टर्टल डे 21 जून को मना जाता है वर्ल्ड जिराफ डे और 22 जून को मना जाता है वर्ल्ड कैमल डे वाइस सेप्टेंबर को वर्ल्ड राइनोर दिवस मना जाता है, 23 अक्टूबर को इंटरनेस्टल स्नो लिपॉर्ट डे मना जाता है, 24 दिसंबर को मना जाता है, इंटरनेस्टल चीता दिवस और 14 दिसंबर को मना जाता है, इंटरनेस्टल मंकी डे, इंपोर्टेंट साल जो है इंडिया निस्ट्री में उनको देख लेते हैं लोग जैसे 1851 को पहली टेलिग्राफ लाइन डाली गई थी ऑपरेशनल हुई थी कलकत्ता से डाइमंड हारबर के बीच पहली ट्रेंज चली थी बॉंबे से थाड़े के बीच 1853 में 1857 में आजादी क कि पहली लड़ाई की शुरुबाद हुई थी सिपाह म्यूटनी कह सकते हैं इसकों लोग सिपाही विद्रो पहला कंप्लीट सेंसस जो है पॉपलेशन का कंड़र करवाया गया था यूनिफॉर्म बेसिस पर 1881 में कि किस गवर्णर जेनरल या वाइसराय के टाइम पर करवा में ए ओ यूम दादा भाई नेरो जी तिन्शाव वाचा डबलू सी बिनर जी और अधर्स के दवारा आइनसी का फांडेशन हुआ था बहुत इंपोर्टेंट इवेंट है मौडर्न इंडियन हिस्ट्री का 1905 में बंगाल का पार्टीशन होता है लौड करजन के दवारा सु इस करकी गवर्णेंस में लेकिन लिम्टेड रूट से किंग जॉर्ज फिफ्ट जो है यह आते हैं इनकी विजिट होती है इन्होंने फिर कलकत्ता से डेली कैपिटल शिफ्ट कर ली सी जनकडमन जो है पहली बार कलकत्ता सेशन में आइनसी के गाया जाता है लौच की जाती में लौच होती है। चोरी-चोरा आउट्रेज जो है यह यह यूपी में होता है नॉन कोपरेशन मुव्मेंट को सस्पैंड कर दी जाता है 1922 में 1928 में साइमन कमिशन इंडिया आता है लाला-लाच-पतराय का निधन होता है लाथी चार्थ से 1939 में resolution पास की जाता है complete independence के लिए Lahore INC session में Dandy March जो launch किया जाता है 1930 में civil disobedient movement सभिनाई अवग्या अन्दोल ने इसको बोलते है launch किया जाता है Gandhi Irwin Pact sign किया जाता है Bhagat Singh सुकदेव राजगुरु का execution होता है उनको फांसी पर लटकाया जाता है Government of India Act 1935 आता है जाद हिंद फॉज का गठन होता है क्रिप्स मिशन इंडिया आता है Cabinet Mission भारत आता है 1946 में Independence होती इंडिया की भारत आजाद होता है हमारा partition होता है भारत का महात्मा गांदी जी पर हमला किया जाता है पाक का पहला assassination हो पाक का पहला यहां पर विद्रो देखने को मिलता है उनिस ओड़ातालिस में इंडिया रिपब्लिक हो जाता है ठीक है गणतंत्र हो जाता है उनिस पचास में पहला five year plan आता है उनिस क्यावन में और Asian Games जो है डेली में खेला जाने लगता है पहले आम चुनाव होते उनिस सबावन में पंच शील साइन की जाता है इंडिया और चाइना के द्वारा 1954 में reorganize की जाता है इंडियन स्टेट को linguistic basis पर इंडिया का पहला nuclear reactor अपसरा जो है वो शुरू किया जाता है Decimal System Currency का इंट्रिड्यूस की जाता है उनिस सब्तावन में पहले टेलिविजन सर्विस चुरू की गई थी निउडेली बे गोवा को पॉर्ट्वीज से लिब्रेट किया गया था आजात करवाया गया था Chinese aggression होता है उनिस सबांगरेशन में जवाहर लाल नेरू की डेथ होती है इंडो पाक वार होती उनिस सबांगरेशन में जवाहर लाल बादुर शास्थरी की डेथ होती है इंडिनेसल कॉंग्रेस में प्लिट आपको देखने को बिलती है 14 बैंकों का nationalization होता है पहला atomic power station तारापोर जो है अपना commercial operation शुरू करता है इंडो पार्क वार होता है 1971 में सिमला संज़ता होता है इंडिया और पाकिस्तान के बीच पहला nuclear test होता है smiling बुद्धा के नाम से पोखरन राजिस्थान में होता है पहला Indian satellite आरिभट जो है लाँच किया जाता है emergency लगाई जाती है 1972 में Congress जो है वो पहली बार सत्ता से हट जाती है Congress की बाप्सी होती है 1980 में बैंकों का nationalization किया जाता है 6 और color television भारत आता है 1982 में और 9 Asian Games एक बार फिर से डेली में होते हैं इंद्रा गांधी की डेथ होती 1984 में राजीव गांधी की डेथ होती है Economic liberation किया जाता है भारत में बाबरी मस्जिद गिराए जाती है 1992 में 1995 में इंटरनेट भारत आता है बीसनल के दोरा इंडिया जो अपना second nuclear test conduct करवाता है इसको शक्ती बोलते हैं कारगिल इन्वेशन होता है ठीक है पाकिस्तानी टूप्स के द्वारा इंडिया की population 1 billion यानी 100 करोड पहुंच जाती है 2000 में अर्थक्वेक आता है गुजरात में जन्वरी में इंडियन पार्लिमेंट पर अटाइक होता है दिसंबर में गोधरा कांड होता है 2002 में सुनामी आती है ठीक है इंडियन ओशियन में 2008 में इंडिया का पहला लूनर प्रॉब जो है चंद्रयान फर्स्ट अंत्रिक्ष मिशन शुरू किये जाता है चंद्रयान टू जल्दी शुरू होने वाला है ठीक है 2019 में मार्स और्बिटर मिशन शुरू किये जाता है वर्ल्ड इस्ट्री में जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं जैसे जीजस क्राइस का बर्त होता है 4 BC में जीजस क्राइस की डेथ होती है 29 AD में महम्मद प्रॉफट की बर्त होती है 570 AD के करीब महम्मद जो मदीना आते हैं हिजरी एरा की शुरुवात होती है 622 में महम्मद प्रॉफट की डेथ होती है 632 AD में मैगना कार्टा जो पहला डॉकुमेंट जो है जिसने इंग्लेंड में किंग्स की पावर को लिमिट किया था वो साइन किया गया था ब्लाक डेथ जिसमें एक पैंडेमिक थी एक बिमारी फैली जिसमें 100 मिलियन लोग मारे गए थे 1347 से पचास के करीब योरप में 100 साल की जो इंग्लेंड और फ्रांस की वार थी वो चलती रही 1337 से 1413 के बीच क्रिश्टोफर कोलंबस ने न्यू वेल्ड डिसकवर किया 1492 में वैसकोटी कामाज 1997-1998 में सी रूट से इंडिया आये थे स्पैनिश फ्लीट की हार होती है इंग्लेंड के द्वारा 1588 में ग्रेट प्लेग जो है लंडर में फाइल जाता है एक मिलियन लोग फिर से मारे जाते हैं 1665 से 1606 के बीच बहुत बड़ी आग लगती है लंडर में बर फिर से 70,000 घर जल जाते हैं 1606 में साथ साल यहां पर वार चलती है ग्रेट पावर्स की भी 1757, 1766 के बीच युनाइट स्टेट्स में इंडिपेंडिन्स डिकलेर की जाती है 1776 में फ्रेंच रिवल्यूशन की शुरुवात होती है 1789 में बैटल ऑफ वाटरलू जिसमें निपोलियन हराया गया था यह लड़ा गया था 1889 में कम्यूनिस्ट मैनिफेस्टो लॉंच किया जाता है कार्ल मार्क्स के द्वारा 1849 में ओरिजिन ऑफ पिशीज जो है चार्ल्स डार्विन की किताब अबलिश की जाती है 1869 में स्लेवरी अबलिश की जाती है तेरवें संशोधन की द्वारा युनाइट स्टेट्स ऑफ अमेरिका से पहले मौडर्न ओलम्पिक गेम्स होते है 1896 में रोबर्ट पियरी नॉर्थ पोल पहुंचते है 1909 में अरॉल्ड एड्मंसन जो है साउथ पोल पहुंचते है 1911 में रिपब्लिक अब चाइना की स्थापना होती है टाइटैनिक डूपता है 1912 में पहली वर्ड वार शुरू होती है 1914-1918 के बीच रश्यन रिवल्यूशन जो है सारिस्ट आटोक्रेशी को खत्म करती है USSR एग्जिस्टेंस में आता है 1922 में ग्रेट डिप्रेशन की शुरुवात होती 1929 में दूसरा वर्ड वार होता है 1949-1945 के बीच हिरोशिमा और नागा साकी में बम गिरा जाते हैं 1945 में स्पूटनिक वन को लॉंच की जाता है स्पेस एज की शुरुवात होती है अपोलो 11 से नील एम्स्ट्रॉंग जो है मून की सर्फेस पर कदम रखते 1969 में शर्नोबिल डिजास्टर होता है वर्ल्ड वाइड वेब जो है इसका इन्वेंशन होता है जर्मनी का रियुनिफिकेशन होता है USSR को डिजॉल्व किये जाता है साथ अफ्रिका हमें अपार्थिड का इंड होता है 911 के हमले होते हैं वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में 2001 में सुनामी आती इंडिन ओशियन में फुकुशिमा डाइशी न्यूक्लियर डिजास्टर जो होता है यह 2011 में होता है अब बैंकिंग से सम्बंदित बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्ट सबसे पहली बात RBI की स्थापना किस की रिकमेंडेशन पर होई थी सबसे पहले RBI के गॉवर्णर कौन थे यह थे और्षबॉर्न स्मिथ RBI के पहले भारती गॉवर्णर कौन थे ? CD देश्मुक थे RBI के गॉवर्णर का टरम कितना होता है ? 5 साल का दो गॉवर्णर जो फाइन्स मिश्टर ही रह चुके हैं में है CD देशमुक और डॉक्टर मन्मोहन सिंग मैक्सिमिम कितने ड़ेपटी गवटनर रह सकते हैं छार अर्बियाइ के रीजनल ऑफिसेस कितने हैं अर्बिया के रीजनल ऑफिसेस है 8ग यह कितने वैलिव तक का नोट जारी कर सकता है दस जार तक का RBA के लोगों में क्या दिखाया गया है? Palm Tree और Tiger Headquarter RBA के कहां पर है? Mumbai में RBA के Regional Offices यहां पर दीव में आप चाहें तो देख सकते हैं इसको आपके State में जो हैं उनको जरूर दिहान रखिएगा ठीक है RBA के Functions क्या है? Monetary Authority होता है एंडिया की issuer होता है करेंसी का करेंसी को जारी करता है Banker और Debt Manager होता है Government का Banker होता है Banks के लिए Regulator होता है Banking System का Manager होता है Foreign Exchange का Regulator और Supervisor होता है Payment और Settlement System का Developmenter रोल भी होता है RBI का RBI के द्वारे जो Stablished Institutions हैं वो कौन-कौन से हैं Deposit Insurance Credit Guarantee Corporation Mumbai में है National Housing Bank ये New Delhi में है National Bank for Agriculture and Rural Development यानि की नबाइ इसका एट्वार्टर Mumbai में है Industrial and Development Bank of India Securities Trading Corporation of India का एट्वार्टर Mumbai में Discounter Finance House of India ये भी RBI का Institution है भारती Reserve Bank North Muddrand Private Limited Bangalore में भी RBI का Institution है Coins और Currency Notes के बारे में देख लेते हैं Government of India के पास पूरा Right है सिक्के ढालने का Coin है Jack 1906 के तहत Coin जो है Issue की जाते Circulation में RBI के Terms पर RBI Act के इसाब से Coin जो है Issue के जाते हैं 1000 तक की Denomination के Coin Issue की जा सकते है Coin है Jack 1906 के तहत अलांकि 1000 तक का सिक्का भी बजार में नहीं देखा गया है 100 का भी देखा गया है 50 का भी नहीं India ने अडॉप्ट किया Decimal System ठीक है 1 अपरेल 1997 से Coin जैक्ट ये कहता है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी मतलब Denomination का Amount किसी भी Amount को एक रुपए की Denomination में Settle कर सकता है यानि कि अगर एक लाख रुपए का भी आपको समान लेना है तो आप एक रुपए के सिक्कों में उन्हें खरीद सकते हैं हालंकि ये Literally Impossible है ऐसा possible नहीं है Coinage Act के इसाफ से जो 50 पैसे की सिक्के हैं ये 10 रुपए से कम के Amount को Settle करने के लिए यूज की जा सकते हैं एक रुपए का जो नोट है Ministry of Finance के दोवारा Finance Secretary के साइन पर जारी की जाता है इसमें RBI के Gourner के साइन नहीं होते हैं 1 रुपए नोट जो है इस पर ये Coin के रूप में का अपर निकल का होता है ये आपको पता है Currency Notes के बारे में बात कर लें तो कितनी भाषाएं लिखी होती हैं कितनी भाषाओं में Note का Denomination लिखा रहता है 15 भाषाओं में Total Languages Currency Note में होती हैं Hindi, English को मिला के वो 17 होती है तो कितनी Language होती है एक हजार के तो एक हजार दस हजार ऐसे दियान रखिए का आप बढ़ते हैं आगे हम लोग अब Image और Identification है पांच रुपए दस रुपए में तो नहीं पूछेंगे आपसे नोट पे जो नए नोट आये थे 2016 के बाद नोट बंदी के उनमें पूछ सकते हैं सवाल कि किस नोट पे क्या दिखाया गया है 2000 के नोट में मंगल यान को दिखाया गया है 500 के नोट में रेट फोर्ड को दिखाया गया है 200 के नोट में सांची के स्थूप को 100 रुपए के नोट में रानी की वाव को और पचास रुपय की नोट में हमपी रथ के साथ दिखाया गया है और कोणार्क सूर मंदिर दस रुपय की नोट में शो किया गया है तो आप इसको जरूर से ध्यान रखिएगा बढ़ते हैं आगे डिमोनेटाइज नोट में क्या होता था कि इसमें डायमेंड और सरकील आप को देखने को मिलता था ठीक है ग्यारा मूर्ती स्टैचू पहले 500 के नोट में दिखाई जाती थी और 1000 रुपय के नोट में एक ओयल रिग सैटलाइट कंप्यूटर हार्वेस्टर और फाउंडरी दिखाई जाती थी अब उन्हों ऑर्गनाजेशन के बारे में बात कर देते हैं जो नोट और सिक्के बनाते हैं सेक्योर्टी प्रिंटिंग और मिंटिंग कॉर्प्रेशन ऑफ इंडिया लिम्टेड एस्पी एम सिल बोलेंगे इसको 2006 में इसकी स्थापना हुई थी न्यू डेली मेट क्वार्टर है यह पुरी तरह से गॉर्मेंट ओंड कंपनी है वहीं भारती है रिजर्व बैंक मोड नोट मुद्रंड प्राइवेट लिम्टेड 295 में स्थापित हुआ है यह बैंगलूरू में इसका एड़ ओफिस है पुरी तरह से RBI ओंड सबसिडी है सबसाइडरी है सौरी कॉइन मिंटिंग और करेंसी प्रिंटिंग यूनिट यह कहां कहां पर है नोट प्रेस यह मैसूर करनाटक में है नोट प्रेस सालबनी वेश बंगाल में है इंडिया गॉर्मेंट मिंट यह मुंबई का उलकाता हैडरबाद नोःडा में है यहां पर सभी डिनॉमनेशन के कोईन जो है ठाले जाते हैं करेंसी नोट प्रेस यह नाशिक में है बैंक नोट प्रेस ये देवास में है, इंडिया सेक्योर्टी प्रेस नासिक में, सेक्योर्टी प्रिंटिंग प्रेस हैदरबाद में, सेक्योर्टी पेपर मिल होशंगाबाद में, नेस्टनाइस्ट बैंक के बारे में इंपॉर्टन फैट्स अब देख लेते हैं, अम लोग ओल्डेस्ट जो जॉइंट स्टॉक बैंक ऑफ इंडिया है वो है अलाबाद बैंक जिसको डॉक्टर भोग राजू पट्टाबी सीता रमईया ने इस्टैबलिश किया था वो आंधर बैंक है पहला बैंक जिसने अपनी शाखा बाहर खोली थी इंडिया से वो बैंक ऑफ इस बैंक के 100 साल पूरे होने पर यह बैंक कौन सा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया पहले बैंक जो पूरी बैंक अभी तक बाइंडिया ने निउ बैंक ऑफ इंडिया 993 में यहें ब्रेंट इक्व मीडिक इंडिक इक्राइक सीज़ श्रीट जीडी बिर्ला ने जिस बैंक को जन्न दिया है वो है यूको बैंक बैंक जिसका इनागरेशन महात्पगाधी के हां तो 1919 में हुआ था वो कौन सा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया नेसलाइस बैंक में लार्जिस्ट कौन सा है यह पंजाब नेसलिल बैंक 1913 में बैंक स्थापित किया गया था मैसूर बैंक ऑफ मैसूर लिम्टेट के नाम से इसका नाम है स्टेट बैंक ऑफ मैसूर हलंकि अब इसको मर्ज कर दिया गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में नेस्टलाइज बैंक की सबसे ज़्यादा शाखाएं कहां पर हैं कि स्टेट में यह हैं उत्तर प्रदेश में 2013 तक यह थे ही 13166 वो बैंक कौन से हैं जो मुंबई मेरिफॉन को हर साल स्पॉंसर करता है जो जन्वरी मन्त में होता है वह स्टेंडर्ड चार्टर्ड बैंक इन्थरा कांधी इन्स्टूट अधिक्ट में कहां पर हो फटेंग पूचते हैं अब स्ट्डीय पूचते हैं आपंसे आप से हेड आफिसे से यहां पर कहां कहां पर है प्राइवेट बैंक के यह भी दिखाया गया है यहां पर आप देख सकते हैं इसको जैसे फेडरल बैंक कहां पर है यह है केरल में करूर वाइस्या बैंक कहां पर है करूर दमिल नाडू में यस बैंक मुंबई में है जमू कश्मीर बैंक का श्रीनगर में है Catholic Syrian bank का थ्रिसूर्द केरल में है South Indian bank का विबाफिर से केरल में है करनाटक बैंक का मैंगलोर करनाटक में है City Union bank का कुम्ब कोडम में है जो हमारे RRBs है वो यहां पर दिखाये गए है RRBs के नाम आप देख सकते हैं वैसे यह इतने इंपॉर्टन नहीं है banking exams के लिए इंपॉर्टन अब जॉइंट वेंचर जो है State Bank of India के वो किसके किसके साथ ह SBI Life Insurance यह BNP परिबास का कार्डिफ के साथ है SBI General Insurance Company Limited यह Insurance Australia Group के साथ RBI का joint venture है अब लोग World Bank और International Monetary Fund के बारे में बात कर लेते हैं July 1944 में स्थापना होती है World Bank की और International Monetary Fund की होती है 145 दिसंबर में Head कौन होता है World Bank का President होता है और Head कौन होते है IMF के Managing Director होते है पहले President World Bank के थे Eugene Meier और Camille Gut थी यहां पर यहां पर IMF के Managing Director MD Headquarter इसका वाशिंग्टन में है इसका भी Headquarter वाशिंग्टन में है Constituent इसके IBID और IDE है जबकि यह सिंगल निकाहे सिंगल बॉड़ी है Central Purpose क्या है दोनों का World Bank का Purpose है Economic और Social Progress को प्रमोट करना developing countries में उनको उनकी productivity को बढ़ावा दे करके जिससे वहां के लोग जो है अच्छा जीवन चीज सकें और इसमें क्या होता है IMF में कि यह पूरा monetary system जो है इसको encourage करता है trade बढ़ाया जा सके jobs create की जा सके economic activity को expand किया सके standard of living को ना से ना केवल developing countries में बलकी पूरे विश्प में जो है प्रोमोट किये जा सके है रेगुलर्ट रिपोर्ट जो है अर्बिया की छपती है वर्ल्ड डवल्लप्मेंट रिपोर्ट यह साल आती है और वर्ल्ड एकनॉमिक आउटपुट आता है IMF की तरफ से source of funding क्या है यह borrowing है बॉन्ड इशू करने पर और ग्रांट जो है जो डोनर नेशन से मिलती है IMF का source क्या है यहां पर funding का इसमें इच मेंबर नेशन जो है contribute करता है certain amount of money अपने economic size और strength के हिसाब से recipient कौन है funding का basically यानि कि fund किसको देता है वर्ल्ड बैंक सबसे ज्यादा वर्ल्ड बैंक developing nations को ज्यादा देता है ठीक है थोड़े ज्यादा higher अलब ज्यादा interest rate पर और ज्यादा सालों के लिए 12-15 साल के लिए जबकि आइमेफ क्या करता है कि सारे nations को देता है ठीक है और यह ज्यादा तर कम समय के लिए मिलता है lower interest rate पर वर्ल्ड बैंक और international monetary fund दोनों को United Nations monetary and financial conference of 43 countries जो है यह ब्रेटन वोट्स न्यू हैंप्शायर यूएस में जो हुआ था वहां पर जुलाई 1944 में उसके तहट establish किया गया है कॉन्फरेंस के तहट कलेक्टिवली इनको ब्रेटन वोट्स इंस्टूशन बोलते हैं व्ल्ड बैंक को भी और आइमेफ को भी व्ल्ड बैंक जो International Bank for Reconstruction and Development और International Development Association के साथ मिल करके बना है इसके पांच और institutions हैं उनके पांच institutions के नाम देख लीजिएगा एक तो है International Bank for Reconstruction and Development IBRD, International Finance Corporation, IFC, International Development Association, IDA, International Center for Settlement of Investment Disputes, IC, SID, Multilateral Investment Guarantee, MIGA President होते हैं World Bank Group के ये चूश की जाते हैं US के दोरा World Bank जो है Investment Bank है ये borrowing देता है एक से देता है दूसरे को IMF क्या है Credit Union है जिसके members के पास access होता है common pool resources का जिसमें एक member दूसरे member को contribute करते हैं अपने economic size और strength के इसाप से ठीक है अब कुछ IMF World Bank के राबा International Financing Institutions के बारे मात कर लेते हैं अलग-अलग groups जो बने हुए है Financing के जैसे African Development Bank 1964 में स्थापना भी थी 33 African countries जो है और 25 non African countries जो है member है इसका headquarters कहां पर है Abidjan में है court Ecuador में इसका कुल विला के लक्षर sustainable economic growth और जो poverty है sustainable economic growth को promote करना और जो poverty है उसको कम करना Africa continent में Asian Development Bank जो है 1966 में establish हुआ 46 Asia Pacific countries member है और 19 non Asia Pacific countries member है Asia और Pacific region में poverty यानी गरीबी से लड़ना लक्ष है इसका है इसका headquarters कहां पर है Manila Philippines में European Bank for reconstruction and development इसको क्यानबे में 64 countries पूरे वल्ड से और European Union से और European Investment Bank इसका member है इसका अब कुल विला करके लक्ष है इन्वेस्ट करना प्रोजेक्ट में जो की open market economies को promote करे उनको foster करे लेंडन में इसका headquarters है इंटर अमेरिकन डवलोप्मेंट बैंक 1969 में स्थापनवी थी 26 रीजिनल कंट्रीज और 22 नॉन रीजिनल कंट्रीज मेंबर हैं इसका अब कुल विला करके लक्ष है लेटिन अमेरिका और करेबिया कंट्रीज को support करना वहां पर poverty को हटाना inequality को हटाना development को ensure करना sustainable climate friendly तरीके से development ensure करना वाशिंग्टन में इसका headquarters है Asian infrastructure investment bank 2014 में स्थापनवी थी 21 country member है इसकी इसका अब कुल विला करके लक्ष है Infrastructure provide करना Asia Pacific region को इसका headquarters बीजिंग में है इसके बारे में अगर बात कर लें में terms के बारे में काफ़ important होते हैं यह सबसे पहले अगर bank rate की बात करें तो bank rate वो rate होता है तो क्या implication होगा banks पर अगर RBI से पैसा महगा मिलेगा commercial banks को जाहिर सी बात है कि वो deposit पर rates बढ़ा देंगे अपने customers के लिए और base rate भी बढ़ा देंगे और वही customers पर क्या प्रभाव पड़ेगा कि अगर ज़रा भी variation होता bank rate में तो interest rate भी घटेंगे या बढ़ेंगे bank rate के साबसे और deposits पर जो उनको interest मिलता है या फिर जो EMI होती है उनकी loan की वो घटेगी या बढ़ेगी अगर bank rate बढ़ेगा तो EMI ज़्यादा देनी पड़ेगी लोगों को deposit पर interest कम मिला करेगा customer को रेपो rate क्या है रेपो rate वो rate है जिस पर RBI को एक commercial bank money raise करने के लिए अपनी security sell करता है ठीक है bank RBI को promise करता है या फिर agree करता है कि वो buy back करेंगे security को predetermined date पर और साथ ही साथ एक interest rate पर जो की रेपो rate होगी reverse रेपो rate क्या है reverse रेपो rate वो rate है जिस पर RBI commercial bank से money borrow करता है ठीक है ये monetary policy का instrument है जो की money supply को all over the country जो है maintain करता है इस tool के थूँ या फिर इस rate के थूँ बेस rate क्या होता है यह minimum rate है जिसमें bank यह वो minimum rate है जिससे नीचे RBI banks को allow नहीं करता है money lend करने के लिए ये exceptional cases में हो सकता है वो भी RBI specify करेगा तब base rate introduced किया गया था इंडिया में 1 July 2010 को यह काफ़ important चीज है cash reserve ratio क्या है CRR इसको बोलते है CRR वो हमारा proportion है demand or liabilities का जो banks को commercial banks को maintain करना पड़ता है इंडिया में cash के form में ठीक है यह जो cash deposit रहता है RBI के पास minimum ratio जो है RBI stipulate करता है और यह एक tool कह सकते है हम liquidity banking system एंशोर करने के लिए कि ऐसा ना हो कि बैंकों के पास cash ही खतम हो जाए statutory liquidity ratio के करम बात कर लें तो minimum percentage जो है demand or liabilities का यह bank को maintain करना पड़ता है gold के रूप में या तो cash के रूप में या फिर other approved securities के रूप में every business day ठीक है capital education ratio की बात कर लें हम लोग यह bank की core capital का इसके weighted risk पर ratio होता है ठीक है ratio to the bank's core capital to risk weighted assets benefits यह measure करता है यह फिर के measure है सकते हैं banking banks के ability चेक करने का कि bank जो है losses को absorb कर पाएगा कि नहीं अगर capital bank का capital कितना बड़ा है कि अगर risk risk losses हो जाते हैं तो क्या bank उसको absorb कर पाएगा cushion कर पाएगा या फिर नहीं banking terminology के और भी term से सबस्पहले आपकी demand liability है इसका मतलब है liabilities विचार payable on demand ठीक है current deposit savings bank deposits over balances in overdue fixed deposits outstanding tts, mts, demand drafts, unclaimed deposits यानि कि यह जब ही मांगा जाएगा customer के द्वारा यह bank को निकाल करके देना पड़ेगा time liabilities की बात कर ले तो liabilities जो है यह other than demand payable होती है यानि कि जब fixed deposit की date आएगी तब ही देना पड़ेगा cash certificates cumulative recurring deposits एक certified date पर ही बैंकों को देना पड़ता है वरना यह banks के पात जमा रहती है time liabilities में non-performing assets के बारे में बात कर ले यह leased asset होता है यह non-performing तब होता है जब यह income generate करने लायक नहीं रहता bank के एक specified period of time तक जब installment जो है वो due रहता है तब वो एक non-performing asset बन जाता है नेफ्ट के बारे में बात कर लें तो नेफ्ट अगर हम देखे तो इसको बोलते है national electronic fund transfer यह payment system है एक fund को दूसरे fund मतलब एक account से दूसरे account तक जो fund जाएगा उसको facilitate करने के लिए individuals जो है electronically transfer कर सकते है fund को एक bank की ब्रांच से दूसरे bank की ब्रांच तक एक individual अपने account से दूसरे account में दे सकता है इसको कोई limit नहीं है इसकी नेफ्ट की कोई limit नहीं ठीक है maximum amount जो पर transaction होनी चाहिए और पचास जार limit की गई है नेपाल के लिए ठीक है और यह बदलती रहती है अलांकि आगर आप इंडिया में करेंगे तो इसकी कोई limit नहीं रखी गई है आरे और कर लो सर्ट ह Tam Kamis को बोलते हैं रिख टाइम आउस की तारे फंट ट्रान्ट होते है अब फंड में गया होता है किabled कर से निए फंड में होते है वहीं आरे गया होता है कि रियल ताइम नेटिंग होती है ठीक है यानि कि मिरिए यल João किICES अब जानते हैं कि ऐसे आप कि लिम्टेड किसी भी हमाउंट तक जा सकता है चेक तो आपको पता है चेक आपने देखा ही होगा सब ने देखा होगा अब तक तो अपने जीवन में निगोशियेबल इन्स्टूमेट एकट 1898 कि सक्षन नमबर 6 में दिया गया है जो चेक बनाता है उसको ट्रावर करते हैं और जिस को यह चेक से पैसा मिलने वाला होता है ठीक है उसको ड्रॉइ कहते हैं जो परसें का नाम चेक पर लिखा जाता है जिसको पैसा मिलने वाला होता है या फिर जिसको पैसा मिलने का आदेश किया जाता है उसे पेई बोलते हैं ठीक है पेई तो ड्रावर कौन हो गया आपका ड्रावर बैंक हो गया ड्रॉइ कौन हो गया ठीक है जिसने पैसा निकालने के लिए आदेश किया है और जिसको पैसा मिलने माला है निकला लगा हुआ वह कौन होगा वो पय होगा डिमांद राफ्ट किसको गैते हैं रिवांद राफ्ट एक प्रीपेड निगोशीवल इंस्ट्ूमेंट है यानि कि ड्रॉई जो है वह रॉइ बैंक जो यह payment जो है करने का क्या सकते हैं कि आप literally कह सकते हैं कि यह ठेका ले ले लेता है कि जब भी instrument जो है जिसको पैसा मिलने वाला है पैई को ले करके आएगा bank में तो bank को उसको पैसा देना पड़ेगा ठीक तब ही इसको कहते हैं कि demand draft यानि कि payable on demand जब demand होगी तो यह pay किया देने वाले से demand draft में क्या होता है कि यह specific branch में और specific bank में specified center पर payment की जाने के लिए बनाया जाता है bankers check यह demand draft की तरह होता है issue issue bank जो है यह पूरा payment advance में ले लेता है ठीक है और pay को यह पूरा payment दे देता है जब वो चाहे तो ठीक है check truncation system जिसको cts बोलते हैं इसमें क्या होता है कि सबसे पहले normal process में क्या होता है कि check को physically ले जाए जाता था एक bank से दूसरे bank तक clearing के लिए लेकिन check truncation system में क्या होता है कि physical check जमा हो जाता है खाली branch में और उसकी स्थान पर electronic image जो होती है check की transmit की जाती है एक clearing house से दूसरे clearing house तक यानि एक bank की branch से दूसरे bank की branch तक ठीक है relevant data जो छपा होता है check में जैसे कि MICR, band, data of presentation, presenting bank यह सब का use किये जाता है उसमें ठीक है इसमें क्या होता है कि जो cost लगती थी physical movement of check की रुख जाती है और पूरा digital type का transaction बना दी जाता है इसको constitution के बारे में important facts देखना शुरू करेंगे हम लोग आप कुछ facts आपको याद रखने है आपर जैसे सबसे पहले इसम्बली जो है यह form कब हुई थी किसके recommendation पर cabinet mission के recommendation पर जो 1946 में भारत आये था यह चीज़ बता भी चुके है आपको जब हम events की बात कर रहे थे कि एक के बाद एक क्या events हुई है Constitution Assembly सबसे पहले कहा मिली थी 9 December 1946 में Constitution Hall में इसको Center Hall of Parliament House बोलते है ठीक है Mr. Satchidharan Sinha को provisional chairman बनाया गया था Assembly का डॉक्टर राजेंद प्रसाद जो थे permanent chairperson बने थे Constitution Assembly के 13 December 1946 को पंडी जवाहर लाल नहरू ने object resolution पास किया था जिसने इंडिया को एक independent sovereign republic घोशित किया था और बाद में future governance और constitution बनाने की बात कही गई थी उसके बाद Constituent Assembly ने almost कितना समय लिया constitution बनाने में लिया गया समय करीब तीन वर्ष का है क्योंकि दो साल 11 महीने 17 दिन लगे थे तो इसको roughly तीन वर्ष माल लेते हैं Constituent Assembly के 11 session हुए थे पूरे 165 दिन में ठीक है इंडिया हमारा देश जिस सम्मिधान पर चल रहा है उसको अडॉप्ट किया गया था 26 नॉंबर को जिस दिन constitution डे मनाते हैं हम लोग हर साल यह last और 11 session था 11 session का last डे था Constituent Assembly का members ने 24 जनवरी 1950 को अस्ताक्षर किये अस्ताक्षर अपने दे दिये थे constitution जो है force में कब आया था ठीक दो दिन बाद 26 जनवरी 1950 को ठीक है अब important dates यहां पर कौन-कौन सी यह Constituent Assembly की पहली मीटिंग कब होती है 9 दिसंबर 1946 को objective resolution कब पास किया गया 13 दिसंबर 1946 को constitution adopt कब किया गया 26 दिसंबर को members ने sign अपने किये 24 जनवरी को दो दिन बाद हमारा constitution जो है force में आ गया अब यह committee इसके नाम काफी important है बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत important है अब मैंने इतनी बार बहुत बोला है तो आप याद करिए को committee of rules and rules of procedure इसके head कौन इसके chairperson कौने बस जही पूच जाता है तो committee on the rules of procedure इसके chairperson राजेंद प्रसाद steering committee के chairperson राजेंद प्रसाद finance and staff committee के chairperson राजेंद प्रसाद credential committee के chairperson अल्लादी कृष्ण स्वामी अईयर house committee के है पट्टा भी सीतर हमईया order of business committee के है के मुंशी एड होग committee on the national flag इसके कौन बने थे जंडा समीती के ये बने थे राजेंद प्रसाद committee on functional functions of constituent assembly ये कौन बने थे जीव इमाल वंकर states committee के head कौन बने थे जवाहर लाल advisory committee on fundamental rights minorities and tribal and excluded areas के कौन बने थे वल्लब भाई पतेल मैनोर्टी सब committee कौन बने थे एच्ची मुखर जी fundamental rights subcommittee के कौन बने थे जे बी करपलानी north east frontier tribal areas and asam excluded and partially excluded areas के कौन बने थे गोपी नाथ बर्दोल लोई और आपके excluded और partially excluded areas अधरदेंदोस अशाम के कौन बने थे ए भी ठककर union powers committee कौन बने थे जवाहर लाल लहरू union constitution committee कौन बने थे जवाहर लाल लहरू drafting committee कौन बने थे वी आरम बेटकर जो लास्ट में दिया है बी आरम बेटकर इनको कई बार पूछा गया है ठीक है बहुत बहुत ध्यान रखिएगा राफ्टिंग कमीटी की चरफरसन बी आरम बेटकर इंडियन कंस्टूशन के बारे में बात कर ले तो इसमें ठीक है 395 आर्टिकल पार्ट एक से लेकर 22 तक और 12 शेडूल हुआ करते थे क्योंकि काफी बार एमेंडमेंट हुआ है अब इनको नहीं याद करते फिर भी आजादी के समय कितने थे पूछा गया काई बार तो याद क आर भीडर आर्टिकल नमबर एक से चार में पार्ट नमबर में फंडमेंटल राइट दिया हुआ है 1235 अर्टिकल में यह पार्ट जरूर ध्यान रखेगा और पार्ट नमबर 4 में दिया हुआ है fundamental duties के बारे में पार्ट नमबर 5 में दिया हुआ है the union आर्टिकल नमबर 52 से 151 तक the state दिया हुआ आर्टिकल नमबर 152 से 137 तक पार्ट नमबर 7 जो है इसमें 7 Constitution Amendment Act 256 के यहां पर सामिले Provision part number 8 में union territory के बारे में दिया हुआ है 49 से 42 तक 243 से 243 O तक पंचायत के बारे में दिया हुआ है 243 से 243 ZG तक दिया हुआ है municipalities के बारे में cooperative societies के बारे में ZH चे लेकर ZT तक दिया हुआ है part number 10 में scheduled or tribal areas के बारे में given है part number 11 में relation center स्टेट और यूनियन के बारे में दिया ववा है Part No. 12 में Finance, Property, Contracts रसूट के बारे में Trade, Commerce, Intercourse Within Territory of India इसके बारे में दिया ववा है Services under the Union and States इसके बारे में दिया ववा है Services के बारे में और Civil Services भी इसमें शामिल है Tribunals के बारे में दिया ववा है 323A स 323B तक Elections के बारे में दिया ववा है 324 स 339A तक Special Provisions Certain Classes के लिए दिया ववा है 330 स 325 तक Official Language के बारे में दिया ववा 343 स 351 तक Part No. 18 में दिया ववा है Emergency Provisions Part No. 19 में दिया ववा Miscellaneous 316 से 367 Part No. 20 में दिया ववा है Amendment of Constitution जिसको Article No. 368 बोलते हैं ये Article कई बार पूछा गया है 368 में क्या दिया आ है Temporary, Transitional and Special Provisions 69 से 392 तक दिया हुए है Short Title, Commencement Authorative Text in Hindi And Repeals ये दिया हुआ 393 से 295 तक Indian Constitution के Articles अब यहाँ पर देख लेते हैं और थोड़ा डीब में Article No. 12 से 35 Fundamental Rights जो भी Available है Citizens के लिए उनको बताते है 36 से क्यावन Directive Principles of State Policy 51 का A बताता है Fundamental Duties हमारी क्या क्या है Article No. 80 बताता है कि राज सभा के लिए कि इतनी सीटें जो स्पस्पाई करी गई है Article No. 18 बताता है Amendment of Constitution के बारे में 370 कश्पीर के बारे में 395 Independence India Act और Government of India Act के खंडन के बारे में है ठीक है अब schedule से यहाँ पर एक से बारा में क्या क्या बताते हैं वैसे तो हम डिस्कस करी चुके हैं फिर भी देख लेते हैं चेडूल में Oats और Affirmations के बारे में बताया गया है 1st schedule में List of States और Unit Territories जो भी है उनके बारे में बताया गया है 4th schedule के बारे में बात कर लेते हैं तो Provisions जो है Allocation of Seeds जो भी Council of States नहीं से रिलेटेड है 5th schedule में बताया गया है Provisions जो schedule areas और schedule tribes को administer करने में काम आएंगे 6th schedule में Provisions रिलेटेड टू Tribal Areas, Areas of Assum, Meghalet, Tripura और Mizoram 7th schedule में Union List, State List और Concurrent List यह है 8th list में दिया हुआ है मतलब 8th schedule में आपको बता है भासाओं के बारे में दिया गया है 9th schedule में Certain Acts on Regulations के बारे में 10th act में दिया हुआ है Anti-Defection Law के बारे में दलबदलू कानून के खिलाफ कानून दिया हुआ है 11th schedule में Power, Authority और Responsibilities पंचायत की क्या क्या है उनको बताया है 12th schedule में Powers, Authorities और Responsibilities की उसके बारे में बताया है अब वो कुछ MLA, MLC से रिलेटेड जो आर्टिकल से जैसे आर्टिकल से बताया गए राजसभा की श्रेंथ किती होगी, 2500, 12 मेंबर जो होगे वो नॉमिनेट की जाएंगे प्रेसिडेंट के दोवारा 238 मेंबर जो होगे और Responsibilities होगे State की तरफ से और दो Union Territories की तरफ से 238 मेंबर जो नॉमिनेट की जाएंगे प्रेसिडेंट के दोवारा और जो भी रिलेटेड होंगे रिस्पेक्टिव फील्ड से एमिनेट वर्कर्स होंगे अपने अपने रिस्पेक्टिव फील्ड के वो फिल्ड क्या हो सकते है साइन्स आर्ट सोशल सर्विस लिट्रेचर आर्टिकल नमबर 81 के अगर हम बात कर ले तो Maximum Strength जो House of Peoples याने की लोग सभा की रहेगी वो 552 रहेगी 552 में से 530 मेंबर जो है वो इलक्ट हो करके आएंगे स्टेट से और अपने रिस्टेट को Constituency से रिप्रेजेंट करेंगे 20 मेंबर जो होंगे वो यूजिने टेरेट्रीस से होंगे और आर्टिकल नमबर 331 में कहा गया कि दो मेंबर जो है एंगलो इंडियन कमिनिटी से नॉमिनेट की जाएंगे प्रेजिडेंट जी के दौरा अगर उन्हीं लगता है कि यहां पर रिप् 500 से जादा नहीं होनी चाहिए 60 से कम मेंबर जो है वो ऐसे नहीं होने चाहिए जो इलेक्ट होकर के ना आयों ठीक है आर्टिकल नमबर 171 पर दिया अववाय कि टोटल नमबर ऑफ मेंबर जो लेजिसलेटिव एसंबली के होंगे यह एक तीहाई मेंबर जो की लेजिसलेटि काउंसिल किसी भी स्टेट की होगी उसका नमबर कितना होगा किसी भी केस पर 45 से कम ना हो ठीक है आर्टिकल नमबर 333 में दियाववाय कि अगर गौर्णर को लगता है कि एंगलो इंडियन कमुनिटी को लेजिसलेटिव एसंबली में रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहा है तो इसको डिटेल में बताया गया है फोर्थ शेडियूल में ठीक है इंपोर्टेंट एज लिमिट के बारे में बात कर लेते हैं एज लिमिट क्या क्या है विभिन परदों के लिए प्रेस्डेंट का इलेक्शन लड़ने के लिए एक एंडिडेट की आयू 35 साल होनी मिनममेज यहां पर गौवर्णर की पोस्ट के लिए कितनी होनी चाहिए 35 साल आर्टिकल नमबर 157 में गिवेन है तो तीनों की 35 साल गौवर्णर वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट MP के लिए मिनममेज 25 रखी गई है आर्टिकल नमबर 84 में MLA के लिए रखी गई है 25 साल आर्टिकल नमबर 172 में MP राजसभा का बनने के लिए 30 साल रखी गई है और MLC बनने के लिए 30 साल तो MP राजसभा 30 और MLC राजसभा 30 भागी MLA 25 MP 25 लोगसभा के लिए ठीक है ध्यान र यहां पर कितनी होनी चाहिए appointment of judge as a supreme court के लिए अगर कोई विक्ति जच बनने जा रहा है या फिर अगर मैं कहूं अगर कोई जच बनने जा रहा है supreme court का तो उसकी आयू 65 वर्स से अधिक नहीं होनी चाहिए article number 24 मताया गया है union commission का अगर कोई member बनने जा रहा है तो उसकी age 65 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए अगर कोई judge की रूप में high court में point होने वाला है तो उसकी age 62 वर्स से उपर नहीं होनी चाहिए अपर age limit किसी भी state की commission के member के लिए कितनी होगी 62 साल 62 साल से ज़्यादा क्या आयू member of state commission के नहीं होनी चाहिए पंचायत का चुनाव लड़ने के लिए यहाँ पर आयू कितनी होनी चाहिए 21 वर्स के वल और minimum age यहाँ पर election एक municipal member के लिए कितनी होनी चाहिए 21 साल तो दोनों के लिए 20 साल पंचायत के लिए भी municipality के लिए भी minimum age limit factory में employment के लिए कितनी होनी चाहिए 14 साल के बच्चे 14 साल से कम उपर के बच्चे किसी भी हालत में factory में काम नहीं करेंगे article number 24 में बताया गया है minimum age voter के रूप में register रोने के लिए कितनी है 18 साल इसको article number 326 में बताया गया है आप जानते है age education की किती रखी गई है fundamental right के रूप में जो education मिलेगी तो चैसे 14 वर्ष के बच्चे को मिलेगी article number 21 हम बात कर लेते हैं यहाँ पर minor यह child अलग-अलग हमारे act में किसको मांना है minor Indian penal code 18 साथ में male को 16 वर्ष की आयू मांना है और female को 18 वर्ष से कम उम्रिक ऐयूँ में माना है, ठीक है यानि कि अगर 16 वर्ष से कम आयू का है तो वो माइनर है, और फीमेल अगर 18 वर्ष से कम उम्र की है, तो माइनर है, किस कोड में इंडियन पीनलकोड, 1860 में, जुविनाइल जस्टिस केर एंड पौ्टेक्शन ओफ तो चाइल्ड किसको माना है एक परसन जो की मेल हो और उसने 20 वर्ष की आयू अटेंड ना की हो अगर वो फीमेल है तो उसने 18 वर्ष की आयू अटेंड ना की हो वो चाइल्ड मानी जाएगी Child Marriage Restraint Act 1939 के तहट आगे Child Labor Prohibition and Regulation Act 1988 के तहट उसको माना जाएगा जिस भी परसन ने चाहे मेल हो चाहे फीमेल 14 वर्ष की आयू अटेंड ना की हो Railway Rules के तहट Senior Citizen किसको माना जाएगा 60 वर्ष के आदमी को और 58 वर्ष की फीमेल को Maintenance and Welfare of Parents and Citizen Act 2007 के तहट Senior Citizen किसको माना है 60 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को अब Duration के बारे में बात कर लेते हैं Maximum Duration किसी भी Parliament ये State Assembly के दो सेशन के बीच कितना हो सकता है 6 मंत 6 मंत से ज़्यादा नहीं रह सकता Maximum Life जो है Presidential Ordinance की कितनी होती है 6 मंत होती है और फिर इसको 6 वीक तक बढ़ा भी सकते है Maximum Period ठीक है जिसमें Election हो जाना चाहिए प्रेसिडेंट का अगर प्रेसिडेंट की चेर जो है वेकेट हो गई है किसी भी कारण से Removal के कारण, Resignation के कारण या प्रेसिडेंट की डेथ के कारण तो 6 महीने की आओधी के अंदर नए प्रेसिडेंट को निक्त किया जाना चाहिए चुनाओ राष्टपती का कराना चाहिए Maximum Duration Maximum Duration प्रेसिडेंट रूल के कितनी होती है किसी भी स्टेट में यह होती है 6 मंत और 3 साल के लिए बढ़ाई जा सकती है लेकिन 6-6 महीने उसके लिए पर्मीशन लेनी होगी पर्मीशन का मतलब प्रोस्जर होगा फिर Time जिसके बाद money bill जो लोगसभा के पास लोगसभा से पास हो जाता है राजसभा उसको कितने दिन तक रिटेन कर सकती है या फिर उसको टाल सकती है 14 दिन से जादा नहीं उसे अपने आप पास महा लिये जाता है Maximum duration जिसमें President, Vice President, Governor जो है आफिस होल्ड कर सकते हैं 5 साल उसके बाद Fresh Elections होंगे इन पोस्ट के लिए Maximum duration ठीक है लोगसभा या State Legislature function कर सकती है अपने पहले मेटिंग से 5 साल लोगसभा है State Legislature ठीक है Emergency Proclamation को हर बार कितने दिन तक बढ़ा सकते हैं Maximum एक साल तक अगर लोगसभा में या किसी भी State में अगर Emergency लगी हुए है तो अपना कारकाल पूरा करने के बाद लोगसभा या वो State Legislature कितने दिन तक अपना काम जारीद रख सकते हैं बिना Fresh Elections के 6 महीने तक Maximum duration जिसमें कि एक Union Minister या State Minister अपना Office होल्ड कर सकता है बिना Member of Parliament बने या State Legislature का Part बने 6 महीने तक महीने में उसको Member अपने को दिखाना पड़ेगा वो Maximum period कौन सा है जिसमें वो Maximum period कौन सा है जब किसी पर्षन को Arrest किया जाता पुलिस के दोरा और पुलिस उसे अपने पास रख सकती है बिना Nearest Magistrate के सामने पेशी कर रहे हुए 24 गंटे के समय होता उससे जादा नहीं वो Maximum duration कौन सी है जिसमें कि House of Parliament Member जो है किसी भी Parliament के House का पार्ट जो है वो बिना कोई reason दिये 60 दिन तक अगर गाइब रहता है तो तो उसकी seat जो है वो duration है 60 दिन 60 दिन में अगर मेंबर नहीं आता है और उसका कुछ भी पता नहीं जलता है तो seat vacant गोशित कर दी जाती है Maximum duration कौन सी है जिसमें कि Municipality और पंचायद जो है function करती है अपनी पहली मेंटिंग से लेकर के 5 साल Municipality पंचायद दोनों का 5 साल कारकाल होता है Maximum duration जिसमें कि Member पंचायद अपना ओफिस जो होल्ड करे रह सकता है 6 साल तक 6 साल तक कारकाल होता है Member of Union Commission का Maximum duration जिसमें कि Member जो है State Commission का अपना ओफिस होल्ड कर सकता है जब तक वो या तो 62 साल का ना हो जाए और या तो च्छाय वर्ष उसके कारकाल के नापूरे हो गए हो तो यह कहने के मतलब है बढ़ते हैं आगे हम लोग अगर कोई कंडिडेट दो जगह से इलेक्ट हो जाता है लोग सभामें तो उसे अपनी एक सीट जो छोड़नी पड़ती है ठीक है उसी छोड़ने के लिए कितना समय मिलत है समय मिलता है दस दिन के वल ठीक है मड़ते हैं आगे हम लोग ओधाफ ऑफिस कौन किसको शपत दिलाता है प्रेजडेंट को सपत कौन दिलाते हैं चीफ जस्टिस वामंटिया उनकी एपसेंस में जो सीनियर मोस्ट जज होगा सुप्रीम कोड का वो वाइस प्रेजडेंट को शपत कौन दिलाएंगे प्रेजडेंट दिलाएंगे या फिर कोई भी उनके बिहाफ पर जजज ऑफ दर सुप्रीम कोड को शपत कौन दिलाएगा प्रेजडेंट और गौवर्णर को शपत कौन दिलाएगा हाई कोड उस स्टेट के हाई कोड के सीनियर मोस्ट जज दिला आएंगे President, Member of Parliament को शपत कौन दिलाएंगे President, Member of Legislature of State को शपत कौन दिलाते हैं Governor वहां के, Minister of State या Council of Minister को शपत कौन दिलाएंगे Governor, High Court के Judge को शपत कौन दिलाएंगे Governor चांडंगे हैं क्वाइश देंगे फलड़न सब्मिशन सरी नेशन के बारे बात कर लेते हैं प्रेश्डेंट को प्रेश्डेंस किसको देना चांड चांड जज आवब दा सुप्रीम कोट यह भी प्रसिडेंट को दें गे जज आव औफ दा हाई कोट यह भी प्राजिदioè को देंगे लोग सभा कया पर्लिमेंट का है वो किसको देगा चेर परसंन को देगा या तो upper house के chairperson को या तो speaker जो होगा lower house को speaker of the assembly यह किसको देगा deputy speaker of the assembly को deputy speaker किसको देगा speaker को assembly में state assembly में यह तो बनी बात है एक दूसरे को देते है chairperson legislative council of state का यह किसको देगा deputy chairman को deputy chairman legislative council state का यह किसको देगा chairman को Member of Public Service Commission, ये किसको देगा? ये President को देगा Member of Public Service Commission, State Commission का इसको किसको देगा? Governor को Important amendments के बारे में बात कर लेते हैं, तो 7th amendment कभी था 1956 में States को reorganize किया गया था, linguistic basis पर और Class A, B, C, D States का abolition हुआ था, और Union Territories को introduce किया गया था, 9th amendment Act में क्या हुआ था, Indian Territory को adjust किया गया था, पाकिस्तान के साथ समझोता हुआ था, 10th amendment Act में दादर नगर हवेली को include किया गया था, Union Territory के लिस्ट में और Portugal के अधिग्रहन से इसको छुड़ाया गया था, बार में amendment Act में क्या हुआ था, कि गोवा दमन दीव जो है, Indian Union में एक Union Territory के तोर पर include करे गया थे, तेरे में amendment Act में क्या हुआ था, कि जो state of Nagaland है, वो special protection के तहत, special protection आर्टिकल नमबर 371 A के तहत, 1 December 1963 को add किया गया था, amendment no.14 में क्या हुआ था, कि Pondicherry जो है, Indian Union में आया था, France के अधिकरहन को छुड़ा करके, 21 amendment Act में सिंधी को official language, sorry, सिंधी को 8 में schedule में एक language की रूप में add किया गया था, 26 amendment Act 1971 में जो प्रिवी परसू जो मिलता था, former rulers को प्रिशली स्टेट में, प्रिवी परसू यानि कि जो उनके title बगारा थे, वो सब abolish कर दिये गए थे, 1971 में, 36 amendment Act में कैवा था, सिक्किम को इंडियन स्टेट की रूप में सामिल किया गया था, 42 amendment Act 1976 में कैवा था, fundamental duties prescribed की गई थी, इंडिया socialist secular republic बनता है, 44 amendment Act में right to property जो है, डिलेट किया गया था, fundamental rights की लिस्ट से, बावन में amendment Act में क्या हुआ था, कि जो defection होता था, पहले एक दल से दूसरे दल में जाते थे, उसको illegal खुशित कर दिया गया था, voting की age जो है, 21 से घटा करके 18 की गई थी, 61 amendment Act में, 71 amendment Act में, कौकडी, मनिपूरी और नेपाली को add किया गया था, 24 में amendment Act में, municipalities को include किया गया था, 86 amendment Act में, 2002 में free और compulsory education गोशित किया गया था, 6 वर्स से 14 वर्स के बच्चों के लिए, free compulsory education, 92 में amendment Act में, बोडो, डोगरी, संथाली और मैथली को recognize किया गया था, languages group में, हमारे aid schedule में, अब बात कर लेते हैं, आगे 96 amendment Act में क्या हुआ था, कि, ODIA को ODIA से replace, replace किया गया था, ठीक है, हमारे aid schedule में, languages बदली गई थी, 96 amendment Act, 2011 किता है, 97 amendment Act में क्या हुआ था, 2012 में, part number 9B लाया गया था, हमारे constitution में, इसमें cooperative societies को लेक किया गया था, 101 way amendment Act में क्या हुआ था, GST लाया गया था, यह काफ़ी famous रहा था, हमारे 102 number के amendment Act में, National Commission of Backward Classes की स्थापना की जाती है, 103 number के amendment Act में, reservation economically, weaker section of societies को दिया गया है, 2019 में आया है, हमारा latest है, ठीक है तो इसके बाद अभी को amendment नहीं हुआ है, कुछ parliamentary terms हम लोग देख लेते हैं, उससे पहले बता दे कि 42 amendment Act जो था, यह बहुत कॉम्प्रिहंसिव amendment था, इसमें करीब 69 clauses थे, इस वज़े से बहुत सारा change लेकर के आया था हमारे constitution में, इस वज़े से इसको mini constitution बोलते हैं, parliamentary terms है, सबसे पहला हमारा जो term है वो है, बिल, ठीक है, यह draft जो है legislative proposal का उसको बिल ही बोलते हैं, बिल जो है यह pass कर दी जाता है बोथ houses से, और फिर जब president उसको अपना essence दे देते हैं तो वो act बन जाता है, जो member होता है house of the people का लोग सभा का, वो member होता है, member other than minister जो होता है, वो private member होता है, termination जो कर दी जाता है, किसी भी house की sitting का बिना कोई अगली date दी है, तो उसको बोलते हैं, adjournment, sinne die, termination कर दी जाता है, किसी भी house के session का president के द्वारा article number 852 में नहित शक्तियों के तहर्त, उसको प्रोगेशन बोलते हैं, जो पहला आर होता है meeting का किसी भी house में, उसको question आर बोलते हैं, ये asking questions के लिए होता है, question पूछ जाने के लिए, minimum number of members जो हैं, ये present हो सकते हैं, मतलब जितने present होने चाहिए, house का normal business transact करने के लिए, उनकी संख्या, उसको quorum बोलते हैं, ठीक है, generally ये one tenth होती है, one tenth, एक self contained proposal होता है, ये house में approval के लिए पेश किया जाता है, और draft किया जाता है, उससे बोलते है resolution, ठीक है, resolution ये प्रस्ताव बोलते हैं, जब vote cast किया जाता है, किसी भी speaker ये chairperson के द्वारा, chairman के द्वारा, ठीक है, उसको casting vote बोलते हैं, कुछ words, कुछ phrases, कुछ गलत शब्द, आपत्ति, जनक शब्द, जो हटाये जाते हैं, proceedings से, ठीक है, house के record से, उसको expunction बोलते हैं, पार्लिमेंटरी टर्म्स और भी देख लेते हैं, जिसे budget, आप जानते हैं, कि annual financial statement होता है, estimator receipts और expenditure का, जो भी government of India, following financial year में करने वाली है, किसी expenditure का estimate, जो consolidated fund of India पे नहीं, अभी, चार्ज किया जा रहा है, ठीक है, ये approval के लिए, house के सामने रखा गया है, ठीक है, इसको बोलते हैं, demand for grant, एक bill जो है, ये हर साल पेश किया जाता है, financial proposals जिसमें होते हैं, government of India के, आने वाले financial, साल के लिए उसको finance bill बोलते हैं, money bill जो है, ये article number 110 में बताया गया है, money bill जो है, बिना president के recommendation के, और, राज सब हमें introduce नहीं हो सकता है, ठीक है, किसी भी grant में cut outी करने के लिए, जो रखा जाता है, प्रस्ता उसको बोलते हैं, cut motion, cut motion, cut motion भी three type के होते हैं, policy cut, economic cut, और token cut, सदन में पूछे जाने वाला short notice question क्या होता है, ये होता है, urgent character का public importance related, ठीक है, start question क्या होता है, कि member जो है, अकर इसका, एक oral answer चाहता है, ठीक है, मौकिक उत्तर अगर पाना चाहता है, ठीक है, तो इसको बोलते है start question, on start question में क्या होता है, कि ये house सदन के सामने table पर रख दी जाता है, question R के बाद, और इसका answer जरूरी नहीं है, कि यहाँ पर ओरली मिले, motion related terms जो है, जैसे कि आप देख सकते हैं, तीन तरह के motion बतायागा, substantive motion, substantive motion, motion और subsidery motion, सबसे पहले तो motion क्या है, एक formal proposal है, ठीक है, ये प्रस्ताओं का मतलब है, कि एक opinion होता है, एक मनशा होती कि क्या चीज़ की जानी चाहिए, आगे किसी भी matters related, self content independent proposal जो submit की जाता है, सदन के समक्ष, और कह सकते हैं, कि ये पूरे सदन के, सदन के कह सकते हैं, कि उसके फैसले को कह सकते हैं, summarize करता है, तो ये क्या होता है, ये substantive motion होता है, किसी पूर्व प्रस्ताओं के substitution में ठीक है, उसके स्थान पर जो लाए जाता है प्रस्ताओं, किसी भी statements related, policies related, या other matters related उसको बोलते हैं, substitute motion, वो motion जो किसी पूर्व प्रस्ताओं से related होता है, लेकिन इसमें जरूरी नहीं है कि इससे फैसले निकाला जाए, फिर इसके प्रस्ताओं को माना ही जाए, इसको बोलते हैं, subsidery motion, subsidery motion भी तीन तरह के होते हैं, ancillary motion, superseding motion, और amendment, adjustment of the debate on bills के लिए, motions के लिए, resolutions के लिए, जो प्रस्ताओं लाए जाता है, उसको dilatory motion बोलते हैं, ठीक है, इसके यह मतलब होता है, कि जो business चल रहा है house में, उसको थोड़ी देर के लिए delay किये जाए, ठीक है, तब इसको बोलते हैं, dilatory motion, एक formal motion जो कि किसी भी सदन में पारित किये जाता है, जो प्रिजडेंट जी जो अपना address करते हैं, जो अपना भासन देते हैं, उस पर gratitude यानि आभार विक्ति करने के लिए, इसको बोलते हैं, motion of thanks, motion of thanks को article number 87 में बताया गया है, अब soil and crops के बारे में बात कर लेते हैं, इसमें soil के बारे में facts देहन रखिएगा, soil जो है, endogantic plane में पाई जाती है, वो alville soil है, soil जो full जाती है, जब गेली होती है, और crack इसमें बन जाते हैं, जब dry होती है, black soil होती है, soil जो अपने में oxide present होने के कारण red होती है, वो कौन सी होती है, वो होती है, लेटरलाइट soil, इसमें iron के oxides पाय जाते हैं, जो soil जिसको बहुत कम fertilizer के ज़रुरत होती है, वो alville soil होती है, वो soil जिसमें self-pluffing capabilities होती है, वो black soil होती है, कई बार पूछा जा चुका है हमारा question exam में, एक तरह की soil जिसको अगर gypsum से हम treat करें, तो ये cropping के लाइक बनाई जा सकती है, ये alkaline soil है, जो soil soluble salts में poor होती है, soluble salt content पर poor, वो lateralite soil होती है, वो soil जो rich होती है, surface accumulation of organic matter के हिसाब से, यानि कि जिसमें बहुत सारा organic matter पाया जाता है, वो PT soil होती है, खादर और बांगर जो है किस type की soil है, ये alovel soil है, वो soil जो rigor soil के नाम से जानी जाती है, वो black soil है, जो soil unfit होती है cultivation के लिए, यानि कि खेती करने के लिए जो ठीक नहीं होती है, वो lateralite soil होती है, ये generally इंटे बनाने के काम में आती है, ये कौन सी है, वो lateralite soil ही है, अब हम देख लेते हैं कि soil कैसे बनती है, ये alovel soil का formation कैसे होता है basically, जो silt deposit की जाती है reverse के द्वारा उससे, जो अवसाद नदियां लेकर आती है, उससे, black soil ये कैसे बनती है, ये जो लावा deck and plateau बनता है, उसके जो रॉक बनता है उसकी weathering से, red soil के बारे में बात कर ले तो crystalline और metamorphic rocks की weathering से बनता है, red soil crystalline rocks की weathering से और yellow soil metamorphic rocks की weathering से, later light soil के बारे में बात कर ले तो जो heavy rains के द्वारा leaching होती है और humus का destruction होता है, bacteria के द्वारा उससे बनती है, arid soil हमेशा dry conditions में जो rocks की weathering होती है, saline soil जो है ये tides, rivers और sea breeze के द्वारा salt deposition होता है, उससे बनती है, wheat soil में क्या होता है large amount में, जब organic matter इखटा हो जाता है, तो उससे बनती है, अब ये soil spy कहां कहां जाती है, ये जानना जरूरी है, elvel soil ये endogantic plains में मिलेगी, eastern coast के deltas में मिलेगी, river valleys में मिलेगी, और ये गुजरात और parts of राजिस्थान में मिलेगी, black soil के बारे में अगर हम बात कर ले तो ये कहा इस्टर और सदर्न पार्ट जो डक्किन प्लेट्यू के होंगे वहां पर, western ghats के slopes पर मिलेगी, ओडिशा के हिस्सों मिलेगी, 36 गड में, और सदर्न मोस पार्ट जो होंगे, middle ganga plane के वहां पर मिलेगी, ठीक है, later light soil के बारे में बात कर ले तो जहां पर high temperature और high rainfall पाये इस्टर और सदर्ण कोस्ट के डेल्टा में, सुंदर बन एरिया जो होते हैं वस्बंगाल के वहां पर मिलेगी, पीटी स्वाइल आपको, northern part जो हैं बिहार का वहां पर, southern part जो तरांचल का वहां पर, coastal area जो हैं वस्बंगाल के वहां पर, ओडिशा और तमिल नाडू में, ख राइस और मिलेट्स एग्जेंपल, रभी इसको बोय जाता है नूंबर में और काटा जाता है मार्च में के करीब, wheat, barley, mustard, जायद क्रॉप क्या होती है, मार्च में बोय जाती है, जून में एक टाली जाती है, इसमें आपके रसीले फल आते हैं, जैसे मस्क्रमेलन, वाटर म की जाती है रभी का मतलब क्या होता है स्प्रिंग होता है अराबिक में बस यह ध्यान रखना है आपको और कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं हमारी क्रॉप के बारे में हमारी जो क्रॉप है जिसको वाटर लोगिंग की जरूरत होती है यानिकी खेतों में पानी भरने की कि यहां पर 200 सेंटीमीटर से ज्यादा रेंफॉल होती है और स्लॉपिंग हिल्स पाए जाते हैं वहां पर कौन सी क्रॉप होती है जो क्रॉप जिसको लार्ज मांट में रेंफॉल लगती है और स्टेंडिंग वाटर नहीं होना चाहिए फिसलता हुआ पानी होना चाहिए व अ attending क्रॉप has फॉपॉप जो बेचे जाने के लिए होती है ईłp काईश क्रॉप क्रॉप करेते हम तो अग्री कल्चर इसे घूखन दानी होती है सको और स्टैन्मे जो मृटी में ख्यती हूए और और अनिमल्स की जो री रिर्ग होती है उसको अकर बोलते हैं ऑर कल्टे इसक टेबल्स का guten nuts का और ornamental plants, queen flick याने की सजावट वाले पौधों का Second floor culture जिसको बोलते हैं विशेश रूप से फूलों की खेती को रिकासकते फूल ऊगाने वरिख को अर्बरी haftin on the tree उगने की खेती को उगाने के और ऊपिखी ओवलूर या फिर उसको उगाने को śilkworm की ब्रीडिंग करवाने को इस विई कल्चर ऑर याrop वेटी'' कल्चर बोलते हैं ग्रेप व्येंग की प्रक्रिया है होता है कि small channel बना जाते हैं को फरो बोलते हैं यह वाटर लेकर जाते हैं जमीन तक और प्रोप रोस बना दी जाती है वाटर जो है इंफिल्ट्रेट रहता है और यह शाप से बहता रहता है और तीसरा हमारा मेथड होता है आप आपको पता है की रास की अंतरु आता है इस में कोई सा मेंजडर और noon tidak गोड़ास के खोगाया जाटाए जैसे लुद्वाफटा मैं और इस तरह क्रावम स्वीनिंगा का सब्सक्रादाओं ऐसे अपनी पानी को बहुछन देता है जिससे क्या होता है इस हम बात करें तो ॐ इसमें प्रैशर से पाइप से पानी डाला जाता है इसमें डिपर decision काला हो outta हलांकि इसमें क्या होता है कि यह सभी क्रॉप्स के लिए नहीं होता है जो क्रॉप्स काफी महंगी होती है उनके लिए महंगा सिस्टम लगाना चाहिए हम sports के बारे में बात कर लेते, major sports events जो हुए हैं, आगे होंगे उन सबी के बारे में Olympics सबसे पहले कहां पर हुए थे, 1896 एथेन्स ग्रीस में last कहां पर हुए, 2016 रियो डिजनेरियो में, अगले कहां पर हुए, 2020 में हमारे उनके mascots भी आ चुके हैं, मिरा इतोवा एक mascots होगा और एक Somite होगा, मिरा इतोवा और Somite mascots भी खोशित की जा चुके हैं, Olympic के लिए, Commonwealth Games कब हुए थे, 1930 हैमिल्टन कैनेडा में सबसे पहले हुए थे, 2018 में, Queensland, Australia में हुए थे, बोर्बी, इनका में स्कॉर्ट था, 2018 में, बर्मिघं में प्रस्तावित हैं, 2022 में अगले हमारे Commonwealth Games, Asian Games और से पहले कहां पर हुए थे, हमारे आजादी के बाद हुए थे, 1904 न्यू डेली में, और लास्ट काम पर 2018, जकारता में, हैंग्जाओ में होंगे, चाइना में, अगले 2022 में, ठीक है, आगे हम बात कर लेते हैं, Winter Olympics प्रस्तावित हैं, 2022 बीजिंग चाइना में, प्यूंग्यांग में हुए थे, South Korea में, 2018 में आप जानते हैं, World Military Games, 1995 रोम इटली में हुए थे, म्यूंग्योंग, South Korea में, 2015 में हुए थे, 2019 में वुहान चाइना में होंगे, Youth Olympic Games, Summer वाले 2010 सिंगापुर में हुए थे, 2018, अब यूने सार्जिस, अर्जिंटीना में हुए फिर, और अब जाकर के, Senegal की राध्दानी डाकर, 2022 में वहां पर प् लिननमर, नॉर्वे में हुए थे, 2016 में, लौसेन, स्विट्जर लेंड, 2020 में होंगे, अब अगले, क्रिकेट वल्ड कप सबसे पहला, 1976 में हुआ थे, 2015 में हुआ था, फिर, और अस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड में साइउत रूप से, 2019 वाला भी चल रहा है, इस समय अगर फुटबॉल्ड वल्ड कप सबसे पहला, 1930 में उरुगवे में हुआ था, 2018 वाला रशिया में हुआ था, 2022 वाला कहतर में होगा, फुटबॉल्ड वल्ड कप विमेन्स वाला सबसे पहला चाइना में हुआ था, 1991 में हुआ था, 2015 में कैनेडा में हुआ था, 2019 वाला फ्रैंस में होगा कि हो कि व्ल्ट कप सबसे पहलेला निस सो इकतर बरसिलोना में उआ था 2014 में हेग नीदर लैंड में वूआ था anaswar में यह मेंन्स वाले की बात करने हुआ था है में नहीं कहांपर हुआ था यूके में वह था मिझा से आगे बढ़ते हैं नहीं लोग एयू ए यूरोपियन फुटबॉल चैंपिंशिप जिसको बोलते हैं यूरो कब बोलते हैं शौट में लास्ट हुआ था 2016 फ्रैंस में 2020 में यूरोप की 13 सिटीज में होगा साउथ एशन गेम्स के बारे में बात कर लें 1984 काटमांडू नेपाल में सबसे पहले 2016 फ्रैंस में हुआ था 2019 में काटमांडू में होगे साउथ एशन गेम्स वर्ल्ड मास्टर्स गेम्स टोरेंटो कैनिडा में 1985 में सबसे पहले 2017 में आउकलैंड न्यूजिलैंड में 2021 में कंसाइज जपान में होगे ICC Champions Trophy के बारे में बात कर लें 1998 में बंगला देश में हुए सबसे पहले 2017 में इंग्लैंड और वेल्स में होगी और 2021 में चैंपिंस ट्रॉफी इंडिया में होगी IAF World Championship in Athletics 1983 हल्सिंस की फिनलैंड में हुए थे 2017 में लेंडन में और 2019 में दोहा कतर में एशियन अथलेटिक्स के बात कर ले तो 1973 में सबसे पहले हुए थे 2017 में फिर हुए और 2019 में होंगे वेन्डियू अभी डिसाइड हो गई है दोहा कतर रहेगी वर्ल्ड गेम्स के बारे में बात कर ले 2017 ये रॉकलाव पोलैंड में हुए थे अभी हाँ पर होंगे 2021 में बरमिध हम UK में सबसे पहले ancient Olympic Games कहाँ पर हुए थे 1776 बीसी में Greek God ZS के आउनर में ठीक है उसके बाद Olympic Games 1896 में हुए थे ग्रीस में Olympic Games को Olympic Games इसले बोलते क्योंकि ये City of Olympia में सबसे पहले हुए थे Father of Modern Olympic Games बोलते है पिरेरी डी कुबर्टिन को International Olympic Committee जो है ये पिरेरी डी कुबर्टिन के द्वारा फॉर्म की गई थी 1894 में इसका हेटक्वार्टर कहां पर लॉसेन स्विट्जर लेंड में Olympic का मोटो है CTS, LTS, 40S यानि के Swifter, Higher, Stronger जो हमारा 5 पाच कलर की रिंग से दिखाया जाता है इनका सिंबल इसमें कौन कौन से कलर की रिंग होती है कई बारा चुका है Red, Blue, Green, Yellow, Black Olympic flag जो है सकसे पहले फैराया गया था कहां पर 1920 के Olympic Games Antwerp Belgium में Olympic symbol जो है Olympic flag में दिखता है यानि कि वही पाच रिंग वाइट बैक्राउंड में Olympic की ओध किस्ति लिगी थी Piri Duke Kubertin Olympic की पहली opening ceremony कहां पर हो थी 1908 Olympic Games जो लंडन में होई थे वहां पर Olympic Games चार साल में होते हैं कब-कब नहीं हुए थे 1916 में नहीं हुए 1914 में नहीं हुए 1944 में नहीं हुए पहले Olympic Summer Games में वो थी Greece ही जहां पर हुए थे Athens में Olympic Flame जो है यह सबसे पहले कहां पर दिखाई गई थी मशाल Amsterdam Olympic Games में Cities जहां पर सबसे ज़्यादा बार Olympic Games हुए है वो है Athens, Paris, Los Angeles वो City जहां पर Olympic Games जो है तीन बार हुए है वो है London वो City जहां पर Summer Olympics मैक्समम बार हुए है वो है US का Los Angeles, St. Louis और Atlanta Olympic में एक स्पोर्ट को क्वालिफाई करने के लिए क्राइटेरिया क्या है कि वो स्पोर्ट यानि कि वो खेल 75 कंट्रीज में मेंस के द्वारा खेला जाना चाहिए या 4 कॉंटिनेंट में और विमेन के द्वारा एक लिस्ट 40 कंट्रीज और तीन कॉंटिनेंट में खेला जाना चाहिए फर्स्ट इन इंडिया स्पोर्ट के बारे में बाज आते हैं हमारे देश में स्पोर्ट में सबसे पहली बार क्या क्या चीजें हुई पहले इंडियन जिन्होंने इंडिविजवल मेडल जीता उलम्पिक गेम्स में वो है करड़म मलेश्वरी पहला इंडियन और साथ ही पहला एशियन जिन्होंने विम्बलडन जूनियर सिंगल्स टैटल जीता वो है रामनाथन कृष्णन उन्सोचववन में पहले इंडियन जिनोंने Grand Slam टाइटल जीता French Open Mixed Double Title में वह है महेश भूपती पहले इंडियन जिनोंने Carrier का पहला Grand Slam जीता Mixed Double में ठीक है वह है महेश भूपती Mixed Double में क्या होता है एक Women और एक Men खेलते हैं First Indian जिनोंने World Champion जीता Billiards में वह है William Jones पहले इंडियन Grand Master और साथी साथ पहले इंडियन जिनोंने 5 World Chess Championship जीती वह है विश्वनाथन आनंद उसके बाद अगर हम देखे तो पहले इंडियन जिनोंने Under 10 World Chess Championship जीती वह लड़का था पी हरी कृष्णा पहले इंडियन जिनोंने All England Bad Binton Championship जीती वह है प्रकास पादुकोड पहले इंडियन जिनोंने एक Medal जीता Commonwealth Games में वह है आशीश कुमार पहले इंडियन जिनोंने Grand Master का Title हासिल किया वह है कौनरू हम्पी यंगेस्ट इंडियन जिनोंने Grand Master का Title हासिल किया वह है परिमारजन नेगी यंगेस्ट इंडियन जिनोंने Test Cricket Team की कफटान सम्पानली वह है मनसूर अली खान पतावधी फादर साफ कैं फुर्स्ट इंट्यन जिन्होंने इंगल्डिस टेंल क्रास्व किया मिहिर सेन फेस्ट इंडियन लिए इसे किया वो है आरती साहा, फर्स्ट इंडियन विमन जिसने गोल्ड जीता इशन गेम्स में वो है कमल जीत संधू, पहली इंडियन विमन एथलेट जिसने मेडल जीता वर्ल डिमेंट में, ब्रॉंज की कटेगरी में, वर्ल्ड एथलेटिक्स चेंपिंशिप दोजार, तीन में व वर्ल्ड जूनियर बैडबिंटन चेंपिंशिप जीती और साथ ही साथ सुपर सिरीज टूर्टेमेंट जीता, इंडोनेशिया उपन जीता था नहोंने, फर्स्ट इंडियन विमन जिनको पहली बार रैंक वन में रखा गया, वो है साइना नेहवाल, साइना नेहवाल के रि कि वो है करणम मलेश्वरी, ज्यांचान लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड सबसे पहले एक विमन को के रूप में किसे मिला था, अपर्णा घोष को, फर्स्ट क्रिकेटर जिन है अर्जुन अवार्ड मिला था, वो है सलीम दुर्रानी, फर्स्ट इंडियन जिन्होंन सॉबर्स ट्रॉफी बोलते हैं, ये लगातार तीन बार विराट न जीती है, अभी इन सालों में सबसे पहली बार किसको मिली थी, किस इंडियन को, राहुल द्रविड को, और फर्स्ट इंडियन रिसीपियंट कौन है, विजडन लेडिंग क्रिकेटर आफ दे यर के, वो है विरेन सहवाग। में यानि गोवा में ब्रेबॉर्न स्टेडियम में मुंबई में इडन गार्डन स्टेडियम में कुलकाता में चिदंबरम स्टेडियम में चन्नाई में कीनन स्टेडियम में जमशेद पूर में बाराबती स्टेडियम में कटक में मौलाना अजाद स्टेडियम जम्मू में सिले स्टेडियम में पतना में कंचन जंगा स्टेडियम से लिगोडी में रशह हैं समान सब्सार पिर नायसिर स्टेडियम नहीं में खान साहेप उसमान अली स्टेडियम में फतुला में शेक अबू नासिर स्टेडियम में छूलना में पाकिस्तान में स्टेडियम तीन है गद्दाफे स्टेडियम लाहुर इकबाल-चेडियम फैसलबाद नैसल स्टेडियम कराची इंग्लाइनम स्टेडियम कौन कौन से जहां पर आप देखोगे यह फेमस भी मतलब इस समय तो आप देखी रहे होंगे चर्चा में क्योंकि वल्ड कप चल रहा है यहां पर हेडिंग ले लीड्स लौड क्रिकेट ग्राउंड और दा स्टेडियम में सेंचूरियन में किंग्समीड स्टेडियम डर्बन में सेंट जॉर्ज पार्क यह पोर्ट एलिजबेट में विलो मूर स्टेडियम में बनौनी में और नुव लैंड स्टेडियम में कैप टाउन में स्ट्रिलंका में जो स्टेडियम है यह पांच हैं पीसार पर किंग्सटन फूर्ट पार्वर्ट वेरिंपर्क बैस्टर नुज्जेलन आपके में आपके क्राइस्ट चर्च में हैमिल्टन में नेलसन में और वेलिंग्टन में शेख जायद स्टेडियम अबु दाबियों में आपर भी काफी सारे मैचेंश होते हैं Sports Awards के बारे में बात कर ले राजीव गांदी खेल रतन इस spectacular performance outstanding performance के लिए मिलता है किसी भी sports person को जो 4 साल से लगातार खेल रहा हो ठीक है ये 1991-1992 में establish करा गया था इसमें 7.5 लाग का आवार्ड मिलता है द्रोणा चार रेवार्ड ये coaches को मिलता है और संख्यत है नहीं होती है कि ह इसमें 5 लाग रुपए पर कोच मिलता है द्यांचन्द अवार्ड के बारे में बात करने 2002 में शुरू किया गया था ठीक है इसमें 5 लाग रुपए मिलता है ये पूरे lifetime जो अचीव करता है sports person उसको देख करके ये अवार्ड मिलता है ठीक है तेंजिंग नौर्वगे national adventure award ये किसको मिलता है जो adventures related sports में जुड़े होते है land sea और air में ठीक है ये 5 लाग रुपए का वार्ड होता है अरजुन अवार्ड ये किसको मिलता है ये मिलता है करीब 15 लोगों को अलग-अलग sports related जो होते है और बहुत अच्छा performance जिनका रहता है उनको मिलता है ये 5 लाग रुपए का वार्ड ये राश्ट्री खेल प्रोचसान पर उसकार इसमें cash अवार्ड नहीं मिलता है ये उन कह सकते institutions को मिलता है वह authorities हो सकती है वह institutions या फिर colleges हो सकते हैं जो किसी ना किसी तरीके से university sports को promote करती है उनको मिलता है ये recognition होता है इसमें को cash नहीं मिलता है उनको मौलाना अबुलकलामाजार ट्रॉफी जो होती है universities को मिलती है ठीक है इंटर university tournament में जो टॉप करते हैं उनको और ये 10 लाक रुपए 5 लाक रुपए और 3 लाक रुपए अलग-अलग यहां पर होते हैं एक टेक्री से हैं important facts यहां पर जो open tournaments होते हैं यह आपको टेन्स रेलेटेड होते हैं तो और रश्ट्रेलीन ओपन होता है सबसे पहले साल फिर फ्रेंच ओपन होता है फिर विंबलडन होता है ठीक है Australian Open चाई French Open चाई Wimbledon चाई US इसमें कई सारे events होते है इसमें सारे events men's singles का होता है men's singles फिर होता है women's singles होता है फिर mixed men's होता है men's doubles जिसको बोलते है फिर women's double होता है फिर होता है आपका mixed doubles फिर girls फिर जो नियर वाला लेकिन हमको ध्यान में कौन से रखना होता है जो हमसे current affair में पूछते हैं वो men single का नतीजा पूछते हैं किसने जीता और women singles का पूछते हैं तो यह आपको ध्यान भी रखना पड़ता है यहां पर आपसे कभी ने पूछेगा कि पहला कप से पहला कहां हुआ था यह जरूर ध्यान रखेगा कि कौन सा मुकाबला किस तरह के court में होता है जैसे Australian Open कहां पर होता है प्लेक्सी कुशन court में और यह French Open कहां पर होता है यह clay में होता है पिंबल्डन घास पर होता है और यूएस ओपन डिको टरफ पर होता है ठीक है 2019 के जो मकाबले हुए हैं 107 वह आपका Australian Open था यह किसने जीता है आपका मेंस वाला यह आपको पता होना चाहिए मेंस वाला जीता है नवाग जोकोविच ने और विमेंस वाला किसने जीता है यह जीता है नावमी ओसाका ने यह जापान से हैं फ्रेंच ओपन भी खतम होए ले टेस्ट जून में खतम होए यह फ्रेंच ओपन वाला किसने जीता है मेंस वाला जीता है राफिल नडाल ने और आपका विम्मिन्स वाले जीता है एशले बार्टी ने एशले बार्टी विम्बल्डेन अभी हुआ नहीं है यूएस ओपेन जबी भी होगा तो आप इसके नतीजे ध्यान रखेंगे अब क्रिकेट के कुछ यहाँ पर स्टैट्स देख लेते हैं हम लोग जो मेशा पूछे जाते हैं हमसे क्रिकेट के स्टैट्स आपको सभी को पता होना चाहिए भले ही आप क्रिकेट देखें चाहे नहीं यह सबसे ज़्यादा रन्स किसकी ने बनाए है सचिन देंदूलकर ने यह अन्बीटन है 18,0426 उनके अभी तक किसी ने इसका रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाया है और बहुत करीब भी नहीं है कोई उसके बाद रिकी पॉंटिंग फिर जैक स्कैलिस आते हैं फिर कुमार संगकारा ब्राइन लारा ठीक है उसके बाद जावेद मियादा दिंजमाम न्यूजिलैंड इसे फिर आपके स्टीफन फ्लेमिंग आते हैं इंगलैंड से अलियेस्टर कुक और इंगलैंड से बेल यह किसी भी कंट्री से वो ब्राइन लारा का है 400 नॉट आउट अब मुस्ट विकेट्स की हम बात कर लेते हैं तो इंडिया की तरफ से सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं बंडे में 619 अनिल कुम्बले ने और शेन वार ने लिए हैं टेस्ट में 708 श्री लंका की तरफ से मु उडिक बॉलर के दरा सबसे ज़्यादा विकेट हैं थीक है मुधाइयस ज्यादा किसी की नहीं है सबसे वुप्राबर ठीक है 337, important cups and trophies देख लेते हैं, कौन सा cup, कौन से trophy की scale से related है, यह आता है, डेविस cup किस से related है tennis से, यह federation cup किस से related है tennis से, weight man cup किस से related है, यह भी tennis से, यह women tennis से, ठीक है, women tennis के women tournament से, medica cup यह किस से related है, football से, rider cup गोल्फ से, solim cup यह गोल्फ से, walker cup यह गोल्फ से, thomas cup यह badminton से, uber cup यह badminton के women tournament से, सुधिर्मान cup यह badminton से, सुधिर्मान cup यह badminton से, स्वेथलिंग cup यह table tennis से, कौर्बिलन cup यह किस से, table tennis से, अज़ा table tennis हमारे किस table country का राश्ट्री खेल है, वो है China, ठीक है, चाइना का राश्ट्री खेल है, TT यह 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 table tennis, आगे पुरते हम लोग, सुल्तान अजलान शाह cup किस का है, यह होकी men's का, beaten cup किस का है, यह होकी का, mcc मुरूगपा गोल्ड cup किस का है, यह होकी का है, सुबरतो cup किस का है, फुट्बॉल का, डूरंड cup फुट्बॉल का, संतोज trophy football की, रोवर्स का फुटबॉल का रडजी ट्रॉफी क्रिकेट की दलीब ट्रॉफी क्रिकेट की इरानी देवधर विजय हजारे ये सारी ट्रॉफी क्रिकेट किये हैं इनके विनर्स जरूर पूछ जाते हैं कि लेटिस विनर कौन है जिसे रड़जी में 2019 का आप से पूछ सकते है विनर कौन है ठीक है दलीब ट्रॉफी का विनर जभी भी होगी है तो विनर कौन था फाइनल में पूछा जाता है बताए हमको कमेंट करके रड़जी ट्रॉफी 2018 या फिर जब भी भी लास्ट टूर्नमेंट हुआ है उसके विनर होते हैं रग्भी फुटबॉल में 15 होते हैं पोलो में 4 होते हैं वाटर पोलो में 7 होते हैं वायली ब남 करलेते को होते एक साइड़ फोटबुल की सिंगल्ड डिबल यानि कि एक कोड में तरफ होता है दूसरे दूसरा निस wanna झो सकते हैं एक है या तो प्रक्षक लिए उसके वबनोई सबूसर्टिंट या तो एक यह टोफ़े प्रभन चुर्ण के कुछ मेजर्मेंट डिये हैं फूटबॉइल की maximum length, maximum width, maximum कितनी हो सकती है, यह hockey का ground जो है, यह उसका measurement दिया हुआ है, basketball ground का measurement, रगभी football का measurement, पोलो का measurement दिया हुआ है, पोलो का वैसे इतना याद करने जरूरत नहीं है, आप skip कर सकते हैं इसको, lacrosse handball का given है, rare cases में चीज़ें आप से पूछ सकते हैं, volleyball में measurement court का कितना होता है, tennis में यह होता है, सेपाउक में होता है 13.4 into 6.1, और कबड़ी में होता है 13 into 10 men वाले में, और 12 into 8 women वाले में, sports organization कौन कहां पर है, इसको देख लेते, international olympic committee loss in Switzerland में, आप देखो कि ज्यादा तर committee loss in Switzerland में, उपर से नीचे तक, ठीक है, तो जो loss in में नहीं है, उनको याद करिए ठीक है, जैसे यह International Handball Federation यह बेसल में है, Switzerland में तो इसको याद करिए, International Cycling Union यह IGIL में है, Switzerland में इसको याद करिए, जो loss in में नहीं है, International Basketball Federation, FIBA, यह माईश Switzerland में है, Federation International Day Football Association, FIFA, यह Jewish में है, Switzerland में, United World Wrestling, यह कहां पर है, यह Switzerland में तो है, लेकिन, Corsairs और वीवी में है, International Association of Athletics Federation, इसका कहां पर है, Monaco में है, Federation International Day, यह फिर कहां सकते है, World Chess Federation कहां पर है, Athens, Greece में है, जहां पर हमारे सबसे पहले, Olympic Games हुए थे, International Shooting Sports Federation, यह Munich में है, जर्मनी में, Badminton World Federation, यह Kuala Lampur में है, Malaysia में, International Modern Pentathlon Union, यह कहां पर है, Monaco में है, International Tennis Federation, ITF, यह London, Great Britain में है, World Rugby यह कहां पर है, Dublin में, Ireland में, World Sailing कहां पर है, यह Hampshire में है, Great Britain में, International Weight Lifting Federation यह कहां पर है, यह Hungary में है, अब places of interest देख लेते हैं, यहां पर कौन सा म्यूजियम कहां पर है, National Museum Delhi में, National Philatelic Museum Delhi में, फिलेटली का क्या मतलब होता है, फिलेटली का मतलब होता है, डाक संग्रे, तो डाक संग्रे का म्यूजियम कहां पर है, New Delhi में, National Police Museum कहां पर है, New Delhi में, Rail Transport Museum कहां पर है, New Delhi में, Air Force Museum कहां पर है, New Delhi में, National Handicraft and Hand Looms Museum यह भी डेली में, जादातर म्यूजियम आपको डेली में देखने को भिलेंगे, Indian Museum जो सबसे बड़ा म्यूजियम है इंडिया का, वो Kolkata में है, यह बात ध्यान रखिएगा, Madam Tussard का जो Wax Museum है, यह कहां पर है, New Delhi में, 36 साहुजी महराज वास्तु संग्रहाल है, यह कहां पर है, Mumbai में, Bombay Natural History Museum यह मूंबई में, Birla Industrial and Technological Museum यह कोलकाता में, विश्वेश्वरहिया, Tech Museum यह कहां पर है, Bangaluru में, Kaliko Museum of Textile से कहां पर है, एमदाबाद में, Nepier Museum कहां है, तिर्वननत्पुरम में, Victoria Jubilee Museum कहां पर है, विजयवाडा में, Naval Museum कहां पर है, इसको स्वानड जोती Museum बोलते हैं, विशाखा पत्नम में है, नेवल, Aviation Museum कहां पर है, वैसकोडी गवामा, गोवा में, दांडी कुटीर Museum में, गांधी नगर में, सब्मरीन Museum कहां पर है, यह है, विशाखा पत्नम में, Partition Museum कहां पर है, अमरित सर में, National Museum of Indian Cinema यह हुंबई में है, Gardens of India की बात कर लेते हैं, यह सब इन्जोर Garden है, यह चंडीगड में, लाल बाग बैंगलूरू में, शालिमार बाग श्रीनगर में, बुद्ध जैनती पार्क यह आपका न्यू डेली में है, ब्रंदावन Garden मैसूर में, मुगल Garden डेली में, रॉक गार्डन चंडीगड में, निशात बाग श्रीनगर, हैंगिंग गार्डन मुंबई में, खोसरो बाग अलाहबाद में, यह फिर कैसे थे प्रयाग में, सिकंदर बाग कहां पर है, लखनव में, कोरोनेशन पार्क कहां पर है, न्यू डेली में, अल्फरेट पार्क कहां पर है, फ्रीडम पार्क कहां पर है, बेंगलुरू में, इंद्रा, गांधी, मेमोरियल, ट्यूलिप गार्डन यह श्रीनगर में हैं, अब monuments की बात कर ले तो आगरा फोर्ट, आगरा उत्तर प्रदेश में, जन्ता केव, सौरंगाबाद महराष्टर में, बुद्धिष्ट monuments जो सांची में है, राइसीन, अमध्र प्रदेश में है, चंपानेर, पावगड़, आर्केलोजिकल पारकी पंच महल, गुजरात में है, और छत्रपती शिवाजी, टर्मिनस सी मुंबई में है, चर्चस and Convents of Goa, ये गोवा में है, एलिफेंटा केव सापकी मुंबई में, एलोरा केव सोरंगाबाद में, फतेपुर सीक्री आगरा में, ग्रेट लिविंग चोल टेंपल, ये बहुत सारे टेंपल जो हैं चोलों क है, ये कहां पर है, करनाटक में, हमायू का मकबरा, न्यू डेली में, खाजुराहो की ग्रूप आफ मॉनुमेंट्स कहां पर है, मध्र प्रदेश में, महाबोधी टेंपल कहा है, बोध गया में, मौंटेन रेलवे ऑफ इंडिया ये कहां पर है, दारजलिंग में, कुतुब मंतर कहां पर है, जैपूर राजिस्थान में, हिल फोर्स जो राजिस्थान के, वो कहां पर है, चिताओर गड़, कुंबल गड़, सवाई मादोपूर, जलवाड, जैपूर, जैसलमेर में, ठीक है, रानी की वाउ कहां पर है, पाटन गुजरात में, नालंदा, महा विहार क आर्चिटेक्चिरल वर्क जो लीक और विसिर का है वह कहां पर देखने क्विलता है चंडीगर में historic city जो एहमदाबाद की है वो कहां पर एहमदाबाद में Victoria का Victorian Gothic आर्ट कहां पर आपको देखने क्विलती है मुंभाई महरास्ट में आर्चेलोजिकल साइट सरून की लोकेशन जैसे हरापपा आपको घाँपर साहिवाल डिस्ट्रिक्ट जो है पंजाब परांत का जो की आप पाकिस्तान में चला गया है वहाँ पर देखने को मिलता है मोहन जोद्रो ये लर्काना डिस्ट्रिक्ट जो सिंद प्रांत है में पाकिस्तान में वहां देखने को मिलता है लोथल कहां पर एहमदाबाद गुजरात में काली बंगन हनुमान गड़ नाम के जिले पर राजस्थान में दोल वीर जिसको बोलते थे कच्छ में मिलता था मौडरन डे कच्छ डिस्ट्रिक्ट में है भिराना आपको कहां पर देखने को मिलता है फतेहबाद में बनावली आपको कहां पर देखने को मिलता है फतेहबाद डिस्ट्रिक्ट जो हर्याना में है और आदी चंचनलू कहां प कहां पर है मुलन संद जो सिंद जो है पाकिस्तान में आमरी कहां पर दादू नाम की जगह पर सिंद प्रांथ पाकिस्तान में महरगड बलूचिस्तान पाकिस्तान में गनेरी वाला पंजाब प्रांथ पाकिस्तान में राखी गड़ी जो है इसाय डिस्ट्रिक्ट हर्याना में है और अटिराग अटिरम पक्का यह कहां पर तिरुवलुव डिस्ट्रिक्ट जो तमिल नाड़ में है हमारी important archaeologists जो हैं जिन्होंने महतपूर्ड हमारे जगहों को excavate किया उनके बारे में बात कर लेते हैं सर अलेक्जेंडर कनिंगम का नाम सबसे पहले आएगा British Army officer थे और साथ ही साथ एक archaeologist जो थे इन्होंने सहारनाथ और सांची में बहुत सारी places को excavate करवाया और बहुत सारे चीज़ें हमको ढूंडने में मदद करी ठीक है यह यह हमारे पहले डारेक्टर थे आर्कलॉजिकल सर्वे ओफ इंडिया के यह भी काफी important जीखे का fact रहेगा आपका सर जॉन मार्शल के बारे में बात कर लें तो डारेक्टर जनरल थे आर्कलॉजिकल सर्वे ओफ इंडिया के एसाई के 1902 से 1928 तक इनके कारिकाल में इंडूस वैली की साइट सरप्पा मोहन जोदुडो की खुदाई की गई थी ठीक है राखल दास बिनर्जी की बात कर लें तो आड़ी बिनर्जी हमारे हिस्टोरियन यानि इतिहास भी थे साथिसाथ आर्कलॉजिस्ट भी थे उन्हे इंडूस वैली साइट मोहन जोदुडो की खुदाई करवाय थी 1922 में दैराम साहनी की बात कर लें इंडूस वैली साइट हडपा में ठीक है और यह पहले इंडियन डिरेक्टर जनरल बने थे आर्कलॉजिकल सर्वे अफ इंडिया के 1931 में इनको राज बहादूर मेडल मिल में इंपोर्टेंट मंदिर कहां पर हैं इंपोर्टेंट मंदिर जैसे चीना के सव टेंपल जो है यह बैलूर करनाटक में है ब्लैक पगोडा यह सेंट टेंपल कोनार्क में है ब्रदेश्वर मंदिर कहां पर है यह तंजवूर या फिर तंजोर डाम की जगह पर तमिलनाड में है गंगाई कोंड चोला पुरम मंदिर यह कहां पर है गंगाई कोंड चोला गंगाई कोंड चोली वस्रम नाम की जगए पर तमिल नाड़ु में आयरावतेश्वर मंदिर कहां पर है दार सुरम में तमिल नाड़ु में और कोल्डन टेंपल पंजाब अम्रित सर में सभी ज मुंदेश्वरी टेंपल कैमूर बिहार में शोय टेंपल महाबलीपुरम तमिलनाड़ू में सोमनाठ टेंपल जूनागड गुजरात में स्थिरुपति टेंपल चित्तूर आंधर प्रदेश में सबरी माला टेंपल पाथन मिठ्थन केरल में और दिलवाडा टेंपल माउंट में कामाख्या मंदिर ये गुवाहाटी एसम में है जीष्ठा देवी मंदिर ये श्री नगर जेंड के में है दक्षडेश्पर मंदिर कोलकाता बेस्ट बंगाल में अब किले कौन-कौन से इंडिया में उसके बारे में अगर हम देखे तो रेड़ फोर्ट आपका दिल्ली में शाजाहने बनवाया तुमभल गड़ किसने अकॉंद के कुम्बल गण फोर्ट किसने बनवाया राणा कुमभा ने कहां पर है ये राजस्थान मे काहां पर है यह राजिस्थान में राजमान सिंह ने या या फिर मैसूर हो या किस से बनवाई क्रश्न राजेंद्र वडियार फोर्ट पैलेस क किस्ते बनवाई नवाब विकारुल उम्रा ने आइलेंड पैलेस किस्ते बनवाई जिसको जग मंदिर बोलते हैं अब सिसोधिया जो शाषक थे मिवार के उन लोगो ने लक्ष्मि विलास पहले से किस्ते बनवाई सयाजी राओ गायकवर्ड थर्ड ने लालगड का पहले से किस्ते बनवाई महराजा गंगा सिंग ने जहाज बहल किस्ते बनवाई सुल्तान गियासुद्दीन खिलजी ने आनंद भवन किस्ते बनवाया, मोतिलाल नहरू ने, राष्टपती भवन किस्ते बनवाया, एडवाइड लुटियन्स ने, विक्टोरिय मेमोरील किस्ते बनवाया, विलियम एमर्सन ने, जो कि आर्किटेक्ट थे, और चव मोहला पैलेस किस्ते बनवाया, असाफ जाही मस्जिद कहां पर एहमदाबाद में कुवत अलुस्लाम मस्जिद ये भी डेली में है मक्का की मस्जिद कहां पर है हैदरबाद मोती मस्जिद डेली में सिधी बशीर मस्जिद कहां पर एहमदाबाद में और ग्यान व्यापी मस्जिद वरलसी में चेरामन जुमा मस्जिद ये मस्जिद कौन है भारत की चामेर जुमा मस्जिद ये थ्रिसूर केरल में है इसको देहन रखिएगा चेरामन अब कुछ मगबरे ताजमेल किस्ति कहां पर आगरा में सबी को पता आए अकबरक मगबरा सिकंद्रा में है इमताद उदुद दौला का मगबरा कहां पर है आगरा म में हुमाईयू का मखबरा कहां पर डेली में बीबी का मखबरा और अंगाबाद में गोल गुंबस कहां पर है वीजापूर में महराश्टर में शेर शाह सूरी का मखबरा सासाराम भिहार में है कुतुब शाही टॉंब जो है है हाइदरबाद में है और भी important places बड़ा इमाम ब बड़ा लखनों में जंतर मंतर दिल्ली पर जॉग या फिर गौर्षप्पा पाल उनको बोलते हैं शिमोगा करनाटक में है बेसलिका ऑफ बॉम जीजस यह कहां पर है गोवा में सी कथेड्रल गोवा अब जू से यहां पर दिये हुए है ऐलन फॉरस्ट जू कानपूर में अलिपूर जूलोजिकल गार्डन कोलकाता में अरीगड अन्ना जूलोजिकल पार्क चिन्नई में हिंद्रा गांधी जूलोजिकल पार्क विशाख में वाइसाय के विशाखवटनम में कमला नहरू जूलोजिकल पार्क आइंदाबाद में च्छतबीर जू यह आपका जिरा नेहरूर जियोर। पार्क आइद्रवाद में, श्री चम राजेंदर् जियू पार्क महसूर में पदमज नायडो हिमाले जियू जियू जैल नुडेलि consent No our Rolama जेल मुले में यर्वड़ा जेल पुरे में, सलिवलर जेल, पोर्ट बलेर में, नैनी जेल, अलावाद में, कोट बलवल जेल ये जम्मू में, कोट लगपत जेल ये लाहोर, पाकिस्तान में Library की बात करने तो, खुदा बक्ष Oriental Library reporting, पठ्ना में, National Library of India कोलकाता असाफिया स्टेट लाइबरेरी ये स्टेट सेंटर लाइबरेरी हाइदरबाद में मुहम्मदन पब्लिक लाइबरेरी चेंड़ाई में रामपुर राजा लाइबरेरी रामपुर यूपी में रोमेन रोलैंड लाइबरेरी पुडूचेरी में अजंता केव सी औरंगाबाद में, अमरनाथ केव सी अनंतनाक कश्मीर में, इडकल केव सी वायनाड केरल में है, और अलिफेंटा केव सी मुंबई महराश्ट्र में है, एलोरा केवस आपका औरंगाबाद में भीम बेटका की कुफाई रायसीन MP में बदामी केवस बगल कोट करनाटक में बेलूम केवस आपकी कुर्णूल एपी में उदैगीरी और खांडागीरी केवस ये कहाँ पर भुवनेश्वर ओडिशा में उदैगीरी केवस ये विदिशा MP में सोन भंदर केवस ये राजगीर बिहार में और कुतुम सार केवस ये बस्तर चतीजगड में पांडू लेनी केवस ये नासिक महराष्ट में केटवे ओफ इंडिया मॉंबई इंडिया गेट न्यू डेली बुलन दरवाजा, फथेपूर सीकरी, रूमी दरवाजा आपका लखनोव, चार मिनार हाइधराबाद कीर्ती स्थंब ये कहां पर है चित्ता औरगड में कुतुम मिनार डेली में शेकिंग मिनारेट ये कहां पर है सीधी बशीर मस्धित दो है एमदाबाद वहाँ पर जिन्ना का टावर कहां पर है गुंटूर आंधर प्रदेश में important monuments कब बनवाए किसने बनवाए क्या reason था इनको देखते हैं अपनी गुजरात विजय को सेलिबरेट करने के लिए बड़ा इमाम बाड़ा जो लखनव में है नवाब असाफुद दौला जो अवत का नवाब दहुस ने बनवाए था employment जो है जो सूखे के समय आ गई थी उसको employment generate करने के लिए विजय स्तंब चित्ता और गड़ में राणा कुमभा ने बनवाए था ठीक है अपनी विजय सेलिबरेट करने के लिए मेहमूत खेल जी के खिलाफ ठीक है चार मिनार किस ने बनवाए था मोहमद कुली कुतूप शाह ने यह हैदरबाद सिटी की पहली building मानी जाती है और यह भी बिलीब किया जाता है कि जो प्लेग फैला हुआ था सिटी में उसको eradicate कर दिया गया था उसकी खुशी मनाने के लि मरे थे फर्स वर्ल्ड वार में उनको यहां पर बिलाकर के सम्मान देने के लिए गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई यह एक बार फिर से ब्रिटिश ने बनवाया जॉर्ज विलेट विटलेट जॉर्ड विटेट ने इसको डिजाइन किया था किंग जॉर्ज फिफ और क्वी गया था यह विक्टोरिय में मुरी लिए ब्रिटिश ने बनवाया था विलियम एमर्सन इसके आर्किटेक्ट हैं कुईन विक्टोरिया की डेथ हुई थी 1901 में और मॉन्मेंट कंप्लीट हुआ था 1921 में ब्रिजस तूप स्टैचूस की बात कर लेकर हम तो हावडा हाई हर गंगार नदी पर स्टैचिने कहां और मिख सेथ हुआ रेलल्व सेथ कोलकाता में पर बन साबरमती बना ओपर में कोरणेशन प्रिज यह तीस्ता नदी पर बना ओवा है सिलिकूरी में सिगनेचर प्रिज यमुना पर डेली में अब स्टैचू के बारे में बात कर लेते हैं हम लोग स्टैचू कौन सी कहां कहां पर हैं किस किस की हैं इनसे भी कोशन्स आते हैं सबसे पहले अगर हम बात कर लें गोमतेश्वर स्टैचू की जो बाहु बली की स्टैचू है इस रमड बेल गोला करनाटक में है उग्र नरसिं में है Statue of Kannagi यह कहां पर है मरीना भी छेननाई में 11 मूर्ति यह कहां पर है यह है डेली में महात्मा गांदी जी की सबसे उंची प्रतिमा कहां पर है गांधी मैदान पट्ना में Statue of Rishabadeva यह कहां पर है यह मांगी प्रफ़ान रखिये गई ग्यारह मूर्थी जो है यह क्या ग्यारह मूर्थी में गांधी जी और दस लोग दिखाए गए हैं जैसे आपको 500 के नोट पर दिखेंगे ठीक है वही है ग्यारह मूर्थी जो डेली में स्टैचू अफ सर्दार वल लभाई पटेल स्टैचू अफ यूनिटी बोलते हैं इसको यह साधू बेट आइलेंड गुजरात में बनाई गई है ठीक है सांची का स्टूफ आपको कहां पर देखने को मिलेगा सांची में रायसीन डिस्ट्रिक्ट एंपी में धमेक स्टूफ आपको कहां पर देखने को मिलेगा सारना तुत्तर प्रदेश में केसरिया स्टूफ आपको केसरिया नाम की जगहे पर पटना बिहार में देखने को में कोवलम तिरू में गहिर माथा कहां पर है कांदर पाड़ा ओडिशा में है और रूशी कोंड़ा ये कहां पर है ये भी विशाखा पत्नम या वाईजाग में है आंध्र प्रदेश में चोरवार ये कहां पर है जूनागर उजरात में है राधानगर ये कहां पर है ये है है आइलेंड अंडमान ने ओल्डर ड्यूडेव तो आप जानते ही चिन्नाई मद्रास ठीक है कॉलकाता को पहले कलकत्ता बोलते थे मुंबई को बॉम्बे वडोद्रा को बराउदा बोलते थे पहले कोजी कोड को कालिकट बोलते थे कोची को कोचीन सब्सक्राइब देख रहें हैं यह पुराना नाम है ठीक पहले पलक्र्कड यह पाल गहाट पहले था डॉक्टर अम्बेटकर नगर पहले महु था और कोलम ये पहले कुलोन था अलुवा ये अलवय था प्रयाग राज जी अलाहबाद था पहले आप सभी को पताए लेटेस्ट में चेंज हुआ है 2018 में पिशावर ये पहले इसको पुरुषपुर बोलते थे पुरुषपुर किस बोलते थे और बिदार को मुहमदाबाद बोलते थे गुलबर्ग को बोलते थे अहसानाबाद और अवरंगल को बोलते थे उरा गुल्लू निग्नेम्स अफ दे सिटी जैसलमेर को गोल्डन सिटी बोलते है जैपुर को पिंक सिटी जोदपुर को सन सिटी बैंगलूरू को City बोलते हैं, लखनों को City of Nawab, कच को बोलते हैं, फ्लैमिंगो City, ठीक है, उदैपूर को बोलते हैं, Lake City, Kolkata को बोलते हैं, City of Palaces, और विदार को बोलते हैं, City of Whispering Mountains, अब कौन सो City किस के लिए जाना जाता है, ये भी बहुत आता है, जैसे अडोनी है, ये Cotton Textile के लिए जाना जात है, Along with Kanpur, अलीगड़ ये जाना जाता है, अपने तालों के लिए, Locks के लिए, आनन्द ये जाना जाता है, Dairy Products के लिए, गुजरात में, और आप जानते हैं, Amul का प्लांट आनन्द में है, कोयमबटूर, इसको ये Famous अपने Wet Grinders और साडी इस के लिए, फिरोजबाद ये के समान के लिए Famous है, और Basically Bangles, ठीक है, Bangles, कानपुर में Leather बनता है, ठीक है, यहां पर बहुत High Quality के Leather, काफी सिस्टेम मिल जाता है, कानची पूरम में Silk Saadis Famous है, लुदियाना में Bicycle Parts Famous है, Siving Machine और होजरी Famous है, जलंदर में Sports Goods यानिकी खेल के समान, मुरादाबाद में Br सूरत में आपका, आपके जानते हैं, हीरे वगएरा, ठीक हीरों के वापारी महा रहते हैं, टेक्स्टाइल भी, सिवकासी में आपके fireworks और मैच्टिक बनती है, जादा तर 90% पटाके, सिवकासी में बनते हैं, नेपान अगर की बात कर लें, तो Newsprint के लिए Famous है, गडवाल य डिजाइनर कौन है, भुपाल के, राजा भोज, चंडी, गड़, लीक और वुसिर ने डिजाइन किया है, हाइदराबाद, कुली, कुतुपशार ने, और New Delhi, Edward Lutians डिजाइनर थे इसके, डेली के, जैपूर के फाउंडर कौन है, सवाई, जैसिंग, बिद्याधर, भट्ट फतेपूर सीकरी अकबर्ण डिजाइन किया है, आगरा बादल सिंग ने, नाकपूर भक्त बुलंद ने, जौनपूर फिरोज शाह तुगलक ने, उनका नाम जूना खान था ठीक है, अपना फादर जो थे उनके मुहमद बिन तुगलक या फिर उनको जूना खान बोलते थे अपने फादर के नाम पर उनके जौनपूर की स्थापना की, ठीक है किसने की फिरोज शाह तुगलक ने, हमदाबाद सुल्तान एहमद शाह ने की स्थापना, फरीदाबाद शेक फरीद ने, भाव नगर भाव सिंग जी गोहिल ने, जोदपूर की स्थापना राओ जोधा बीकनेर की राओ बीका ने, और जम्मू की राजा जम्बू लोचन ने, दुरगापूर की जोसेफ ऐलन स्थीन और बेंजामिन पॉक डिजाइनर थे इसके ठीक है, फिरोज पूर की फिरोज शाह तुगलक ने, अब डिस्कवरी ओफ एलिमेंट्स किसने क्या चीज खोजी ह आरगन की खोज किसने की है, डॉक्टर विलियम राम से और लॉड रेलिग ने, नियॉन की किसने की है, सर विलियम राम से और M.W. टैवर्स ने, क्रिप्टन की सर विलियम राम से और M.W. टैवर्स ने, जिनॉन की विलियम राम से और टैवर्स ने, रेडाउन की सर विलियम से लग और है वाइटलोग ग्रेय ने हिलियम की किसने की एक इलियम राम से और पी टी क्लीogen और लेटने यह तो बात Coach ऑगई आपकी कब बरजीलिस को यूरियन की डिस्कवरी कश्रे जाता है मार्टिन हेन्रीक क्लैप्रॉथ को प्लूटोनियुम की डिस्कवरी कश्रे जाता है काफी लोगों को ग्लेंटी सीबर्ग एडविन मैक्विलें जोसफ डबलू कैनेडी और आर्थर वॉल मड़ते हैं आगे हम लोग डिस्कवरी ओफ एलिमेंट्स की बात कर ले तो बैरियम की डिस्कवरी कश्रे जाता है हम्फरी डेवी को और यह जितने भी अलिमेंटे सब हम्फरी डेवी ने खोजे हैं ठीक है तो ऐसा आप ग्रुप बना लिजेगा कि बैरियम कैल्सियम पॉटेशियम मैगनीशियम बॉरॉन सोडियम किसने खोजे हैं हम्फरी डेवी ने अब इन्वेंटर कौन है डोमेस्टिक अप्लाइंसेस के पेंडूलम क्लॉक जो है किसने डिस्कवर किया या फिर इन्वेंट किया क्रिस्च और सिविंग मशीन ये लॉक स्टिच वाली किसने बनाई थि ये अलियास होवी ने बनाई थी रफ्रिजरेटर के इन्वेंशन कस्ते रे जाता है जैमस हैंसन और अलक्जेंडर कैटलीन को टाइप्रेटर करिचटोफर ऐल शोल्स को ग्रामाफोन कस्ते रे जाता है अबको फाउमस अल्वए अडिशन को इलेक्रीक लैम कश्रे जाता है, फाउमस अल्वा अडिशन को. पिर कह सकते हैं, AC किसने डिस्कवर किया, William Haviland Carrier ने, Carrier Company भी आरती है, आप देखते हैं, Carrier के A.C. आपते हैं, Willis Haviland Carrier, Kitchen Blender किसने डिस्कवर किया, या बनाया, Stephen Poplowski ने, TV Mechanical वाला John Loggie Baird ने बनाया था, TV Electronic वाला इन्हों ने बनाया है, अब जी, John Loggie Baird धियान रखियेगा, ठीक है, एक्जाम में इसी को ट्रू मानते हैं, और TV है तो TV पूछेंगे, Electronic Mechanical नहीं पूछते हैं, Thermos Flask किसने बनाया, Sir James Dewar ने, और Electric Iron किसने बनाया, Henry Sealy ने, Microwave Avan किसने बनाया, Percy Spencer ने, Dishwasser किसने बनाया, Josephine, Cochrane ने, Flying Shuttle किसने इन्वेंट की, John K. ने, Power Loom, E. Cartwright ने, Spinning Frame, Sir Richard Arkwright ने, Spinning Jenny, James Hargreaves ने, Spinning Mule, Samuel Crompton ने, यह invention, Industrial Revolution से related हैं, ठीक है, Aviation के फिल्ड में, यानि, Udden के छेतर में, गर हम देख लें, तो Aeroplane किसको उष्रे जाता है, इसका, Orville और Wilbur Wright को, Airship का उष्रे किसको जाता है, Henry Giffard को, Airship जो Rigid वाली है, वो किसने बनाया थी, G. F. Von Zeppelin ने, और Hot Air Balloon Jacks और Joseph Montgolfier रहे, Gliders किसने बनाया था, Sir George Kelly ने, Helicopter किसने, ATN Mission ने, Hovercraft किसने, Christopher Cockrell ने, Jet Engine किसने, Sir Frank Whittle ने, Parachute किसने, AJ Garner ने, Rocket किसने, Robert Goddard ने, Vehicles की बात कर लें, Bicycle किसको जाता है, Kirk Patrick McMillan को, Bicycle Tires का, John Boyd Dunlap को, और Petrol Car का, Karls Benz को, Carburetor का, Gottlip Damler को, Diesel Engine का, Rudolph Diesel को, Ship का, PC Perrier को, Ship Turbine वाली का, Sir C. Parsons को, Submarine David Bushnell, Motorcycle G. Damler of Kensart, आपका, Street Car किसने बनाई थी, Thomas Davenport ने, Weapons के बारें बात कर लें, नहीं, हथियार, Atomic Bomb कशरे जाता है, J. Robber, Open Hemer को, Atomic Rifle का, John Browning को, Ballistic Missile का, Werner, One Brown का, One Brown ने बनाया था, इसको, Bolt Action Rifle की बात कर लें, तो, P. One Mauser ने बनाया था, इसको, Guided Missile, Werner, One Brown ने, Hydrogen Bomb, Edward Teller ने, Neutron Bomb, Samuel Cohen ने, Tank Sir Ernest T. Swington ने, Machine Gun मनाय थी, James Puckle ने, Revolver Samuel Colt ने, A.K. 47, Mikhail Kalashnikov ने, और Dynamite की सकोचरे जाता है, Alfred Noble को, Dynamite वाला जरूर ध्यान रखिये गए, कई बार पूछा गया है, World Wide Web के Founder एक Creator माने जाते हैं, Tim Berners-Lee, Wikipedia के माने जाते हैं, Jimmy Wales, Orkut के माने जाते हैं, Orkut इनका जो भी नाम है, Facebook Mark Zuckerberg, Eduardo Severin, Dustin Moskovitz और Chris Hughes का contribution माने जाता है, Twitter किसने बनाया था, Jack Dorsey, Evan Williams, Biz Stone और Noah Glass ने, Wikileaks के Julian Assange है, Hotmail, Sabir Bhatia और Jack Smith ने, Hotmail अब नहीं जलता जाता, Google Larry Page और सर्जी ब्रिन ने, इनका नाम जो भी धियान रखेगा, Cosmix, Wenki, Harinarayan ने, और Anand Raj Ramad ने, PayPal किसने, Ken Howry, Max Levishin, Elon Musk, Luke Noseek, और Peter Thiel, WhatsApp किसने, Brian Acton, Jen Koom ने, Flipkart, Sachin और बिन्नी बंसल ने, YouTube, Steve Shen, Chad Hurley और जावेद करीम ने, Yahoo, David Philo, Jerry Yang और Pettyum किसने, विजय शेखर शर्मा ने, Software उनके Developers देख लेते हैं, C Language के Developers काउन है, Dennis M. Richie है, C++ Language के Jar, Strewprap है, Java Language के हैं, James Gosling, JavaScript Language के हैं, Brendan Eash, Python Language के हैं, Gido, Wen, Rosum, Ruby Language के हैं, Yukhiro, Matsumoto, इनके नाम है सुझे से जीप से, क्योंकि ये Japanese परसेन ज्यादा तर, ठीक है, Perl Language के हैं, Larry Wall, Creator या बनाने वाले, Pascal या Designer डवलपर, Pascal Language के डवलपर हैं, Nicholas Worth, Fortran के हैं, John Buckus, D-Base या फिर डेटा बेस के हैं, C-Wain, Ratliff, Unix Operating System के कई लोग हैं, Ken Thompson, Dennis Ritchie, Brian Cunningham, Douglas Macroill, और Joe Asana, Linux Kernel Operating System के हैं, Linus Torvalds, अब Medical Discoveries की बात कर लें, Penicillin की खोज किसने की, Alexander Fleming ने, Circulation of Blood की किसने खोज की, William Harvey ने, Chloroform की खोज किसने की, Simpson and Harrison ने, HIV वाइरिस की कोज किसने की, Montaixia और Robert Gallo ने, X-ray की कोज William Rondgen ने की थी, UPSS 2018 ने एक कोशन पूछा था, ठीक है, तो ऐसा नहीं है, कि खाली बंडे एक्जाम के लिए, State pieces के लिए बेजी के इंपोर्टन हो सकती है, Insulin के डवलपर, मतलब इंसुलिन किसने डिस्कवर किया था, Frederick Banting और Charles H. Best ने, Vaccine के डिस्कवरर्ज कोजन है, जैसे Smallpox के, Edward Jenner, Rabies के हैं, Lewis Pasture, Influenza के हैं, Thomas Francis Jr., Measles के हैं, Morris Hillman, Mumps के हैं, Morris Hillman, Chickenpox के हैं, Morris Hillman, Meningitis के हैं, Morris Hillman, Hepatitis A.B. के हैं, Morris Hillman, Anemonia के हैं, Morris Hillman, Rota Virus के हैं, Paul Offit, Rubela के हैं, Stanley Plotkin, Polio के हैं, Jonas Sock, Vitamins के, Discoverers के बारे में बात कर लें, तो Vitamin A के हैं, Elmer V. McCallum, Margaret Davis, Vitamin B1 के हैं, Casimir Funk, इनको Funk की ध्यान रखिएगा, Vitamin B2 यानि, Ribof 11 के हैं, D.T. Smith और E.G. Hendrick, Vitamin B3 यानि, Niyasin के हैं, Conrad, Elves, Vitamin B6 के हैं, Paul Georgie, Vitamin B7 यानि, Biotein के हैं, Paul Georgie, तो B6, B7 दोनों इन्होंने, Discoverer किया, B9 यानि, Folate के हैं, Lucy Wills, Vitamin C के हैं, A, Horst, T, Frolish, Vitamin D के हैं, Edward, Melanby, Vitamin A के, Catherine Bishop, Herbert, Evans, Founder ये तो सब भी को पता, Tata Steel के, J.R.D. Tata Infosys के, Narayan Murti, Vipro के, Mohamed Haashem Prêmji, और, आपके, Reliance Industries के, धिरुबाई अंबानी, Bajaj Ato के, Jamnalal Bajaj, Nirmah के, Karishan Bhai Patel, HCL के, Shiv Nadar, SR के, Shashi, Ruhiya और, Ravi Ruhiya, Genpact के हैं, Pramood Bhaseen, Asian Paints के, Champak Lal Chauksy, Surikant Dani, Arvind Vakil, Chiman Lal Chauksy, Bayocon के, Kiran Mazumdar Shaw, Dabar के, SK Burman, Lupin Limited के, Desh Bandhu Gupta, Apollo Hospital के, Pratap Siready, Ashok Leland के, Raghu Nandan Saran, Bharty Retail के, Sunil Bharty Mittal, Eskorts के, Harinanda और Yudinanda, Future Group के, Kishore Biyani, Sipla के हैं, Khwaja, Abdul Hamid, Dr. Reddy's Laboratory के हैं, K NG Ready, Aurobindu Pharma के हैं, PV, Ram Prasad Reddy, O K Nithyanand Reddy, Balaji Telefilms के, Jitendra है, Kaziranga National Park कहां पर है, Jorhart Asam में है, Manas Tiger Sanctuary कहां पर है, यह Asam में है, देखें, यहां पर District भी उन लोग ने दे दिया है, लेकिन इतना डीप नहीं आता है, अभी State ही दियान रखने हैं आपको, ठीक है, तो, Kevladev National Park कहां पर है, यह भरतपुर राजस्थान में, सुंदर्बन Tiger Sanctuary कहां पर है, 24 परगना, वेस्ट बंगाल में, बांधाउगड कहां पर है, मद्द परदेश में, कानः National Park मांड़ा मद्द परदेश में, दुधवा National Park लखीमपुर खेरी में, चंद प्रभा Sanctuary वारनक्सी उत्तर परदेश में, कॉर्बेट National Park नैनी दाल उत्तर परदेश में, राजाजी नैशनल पार्क देहरादून हरिद्वार पावडी गड़वाल उत्तरपिदेश में रचीगम नैशनल पार्क श्रीनगर जम्मू कश्मीर में रणधम बोर टाइगर सैंक्चुरी ये सवाई माधवपूर राजस्थान में घाट रभा सैंक्चुरी ये बेलगाम करनाटक में बांधिपूर नैशनल पार्क मैसूर में गिर नैशनल पार्क जुनागड में अनाल सरोवर बर्ड सैंक्चुरी ये एमदाबाद में हजारी बाग नैशनल पार्क जारखंड में एकमातर नैसल पार्क जुजार खंड में, जारीबाग नैसल पार्क, नेल पट्टू, बर्ड सैंक्चुरी ये निल लौर में, मदुमलाई सैंक्चुरी ये निलगिरी तमिल नांडू में, पेरियार सैंक्चुरी ये इडुकी केरल में, सिंप्लिफाल टाइगर सैंक्चुरी ये मयूर भंज ओडिशा में गाहिर माथा टर्टल सेंक्चुरी जहां पर नेस्टिंग साइट है ओलिव रिडले टर्टल्स की एकेंद्रपाड़ा ओडिशा में है विक्रम शिला गैंगटिक डॉल्फिन सेंक्चुरी भागलपूर में है साइललेन वेली नैस kita के कहँ पर है अंडमान निको बार में महात्मा गांदी मरीन नैस्टिवल पार कहाँ पर है अंडमान निको बार में साइंक्चुरी में कौन-ौन से एनिमलस आपको देखने को भी लेंगा जैसे काजिरंगा में one horn rhino आपको देखने को भी लेगा ठीक है एक singh वाला गेंडा असम में जंगली कधे आपको गुजरात में देखने को भी लेंगे रन ओफ कच्छ में और बाकी छेत्रों में राइनोसारेस आपको कहां पर देखने को भी लेगा ये असम में एलिफेंट आपको कहाँ पर पेरियार नैसल पार्क में, लॉयन आपको कहाँ पर देखने को भी लेगा, गिर नैसल पार्क में, ग्रेट इंडिन बस्टर्ड कहाँ पर देखने को भी लेगा, घाटी गाउं सेंचुरी मध्य प्रदेश में, रॉयल बंगाल टाइगर आपको को बिलेगा सुंदर्बन नेस्टल पार्क विस्भंग अलिव निदिले टर्टल्स है अपको अесव कह literally है ठीकया Odisha में कि डॉलफिन्स है और पर दंटाइफंस साथ कहा पर देंगे भागलपुर में वल्चरकम कहां पर देखने को को भी लेंगी आपको करणाटक में राम देवब्रत वलचर सैंक्शुरी में बियर आपको भालु नहीं कहाँ पर देखने को करणाटक कंहालों कि भी लेंगे यह हम्पी करणाटक में संगाई आपो कहा पर क्योबुल लम्जाव नैस्टल पार्क लोक्टाक लेक में और जॉडन स्कूरसर आपको नहीं पर देखने को भी लेंगे श्री लंक मलेश्वर वाइल्लाइफ सेंक्चुरी आंद्रप्रदेश में घडियाल आपको नैसल चंबल सेंक्चुरी यूपी रजत्हान मद्रप्रद पर देखने को भी लेंगे। हंगुल आपको कहां पर देखने को भी लेंगे। पर देखने को भी लेंगे। नंदा देवी बासफर रिजर्व ये चमोली, पिथावरागड, अल्मोडा डिस्ट्रिक्ट उत्राखंड में आपको देखने को मिलेगा। नीलगीरी बासफर रिजर्व ये वायनाड, नागर होल, बांधिपूर, मुदुमलाई, निलंबूर, सालेंट वैली, शिरुवानी, हिल्स, तमिलनाडू, केरल और करनाटक, विस्टरन घाट्स में आपको फैला हुआ देखने को मिलेगा। पंच मढ़ी बासफर रिजर्व जो है, ये बेतुल, होशंगाबाद, छेंदवडा डिस्ट्रिक्ट जो है, मध्य प्रदेश में, सेमी एरिड, गुजरात, राजपुताना, छेत्र में वहाँ देखने को मिलेगा। फैला सिंब्ली फाल बाजपे रिजर्व आपको खाहां पर देखने को मिलेगा। बन्ज डिस्ट्रिक्ट में ओडिशा में को नोख रेक बायसफु रिजर्व आपको आपका पर देखते हैं भी लेगा गारो खासी हिल्स में में घाले में इस्ट इमालेस में और अचनाक मर अमर कंटक बायसफु रिजर्व आपको अमध्यप्रदेश और चतीज गढ़ में द बाइस रिजर्फ जो है सिक्षिम में है वह पर कंचन जंगा नेसल पार्क भी है सबसे बड़ा Land अनिमल में ब्लू वेल घंगे बड़ते हैं नुम्लोग टॉलडमल कौन है जिराफdoors लार्जच मंकी कौन है मैंड्रिल सबसे छोटा मंकी कौन है पिजमी मार्मसेट लार्जेस्ट एप कौन है गोरिला स्मॉलेस्ट एप कौन है गिबन लार्जेस्ट रेप्टाइल कौन है साल्ट वाटर क्रोकोडाइल लार्जेस्ट लैंड कार्निवोर कौन है पूलर बियर लार्जेस्ट सबसे बडेत데 मचली कौन सी है 55 छार्कसाइस एम्फिब स्पसेंग कॉन है चाइनिज जैन्ट सेलेमेंडर है bunch of the बर्ड सबीक बता कौन है परिग्रीन फालकन बर्ड जिसके पास सबसे बड़े पंक होते हैं वो कौन है वांटरिंग अलबाट्रोस लार्जेस्ट इन्वर्टीब्रेट कौन है जाइंट स्कुईड और एनिमल जिसका सबसे लंबा लाइफ स्वैन माना गया है मेमल्स में वो टॉट्रॉइज है एनिमल और उनकी एनटमिक कंट्री जैने कि कहाँ पर वो ओरिजनल फाय जाते थे या फिर उनकी ओरिजनल स्पीजीज है वो कहां पर मौसली पाई गई थी और पाय जाती हैं अलपका आपको कहां पर देखने को बिलेगा बोलिविया में और पेरू में साफ अमेरिका कॉंटिनेंट में बनोबो आपको कहां पर देखने को बिलेगा Democratic Republic of Congo में ये अफरीका में है अब बैक्ट्रियन केमल आपको कहां पर देखने को बिलेगा Jean Shine Province देखने को भी लेगा जिंग जांग प्रोविंसव चैना मंगोलिया वहाँ पर ऐसिया में, बाक्ट्रेंध कैम्मय बिंपन्झी उअपको कहा पर देखने को भी लेगा, विभी ले को mae मरता स्ईंट्रल ऐफ्रिकान अप्रिका गोले पर देखने को मिलते हैं चिंपैन्सी पॉय एक Japon िंशु कपर देखने में को सांगṣi में न्युम據 प्रोप्रीज़ confirming चाेना में वहां पर अस्ट्रेलिया में कोवाला कहां पर देखने कुभिलता है उस्ट्रेलिया में कोवाला से चीज मुझे याद आ जाती है कोवाला को अभी 2018 में जो Commonwealth Games हुए थे उसमें Mascot बनाया गया था उसकोवाला का नाम रखा गया था अब बॉरबी के से धाए पस बारबी करा आपको याद आया होगा सी कि ल thrown को लेमूर आपको आपको देखने क्लते हैं intelig zeggen इंडिया में आपको अ इसभी के लाउंक टेल मकाग कहा कर देखने का है इंडिया में कर नाटक केरल नाडू में। लामा कहा पर देखने कमलते हैं आपको बॉलीविया, अर्जेंटीना, चिली और इकवाडोर में। साउथ अमेरिका में निलगेगी ताहर जो वाक्री है आपको कहां पर देखने मिलती है केरिला और तमिल नाडू में निलगी ताहर यहां पर तमिल नाडू की आपकी क्या है स्टेट वह है अनिमल है ओकापी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक और कॉंगो में देखने को भी लेगा एफ्रिका में वन हॉंड राइनसौरिस आपको गहां इंडोनेशिया बॉर्णियो सुमात्रा में पोलर बियर कहां पर देखने को मिलेगा भाई आपको यह देखने को मिलेगा कैनेडा अलास्का ग्रीन लैंड रशिया नौर्वे और स्वालवार्ड आर्की पिलागो में मल्टिपल कॉंटिनेंट कह सकते हैं रिंडर आपको कहा पर देखने को मिलेगा रशिया में साइबेरियन रीजन में कैनेडा में और यूएस में तस्मानिय डेविल आपको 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 निलगीदी ताहर लॉंग टेल मकाग जो है ठीक है लंगूरी आपको वेस्टरन घाट में काफी देखने को बिलते हैं बैक्टरीन कैमिल क्या होता है कि उसके दो हम्प होते हैं ठीक है इस तरही से अब एंडेमिक बर्ड्स के बारें बात कर लेते हैं एंडेमिक बर्ड्स जै निकाउने को बिलेगी बोलीविया ब्राजील परागवे अर्जेंटीना में यहां की कुकाबरा आपको कहां पर देकने पहलए और एश्ट्रेलिया और ऐसिया दोनों में इंडूनेशया में पैपधभा गिनी MOR से और ने खोह चली देख लेते हैं यानिकि जो पिल्ली की जाती से आते हैं लॉयन इसको पैंतरा लियो बोलते हैं साइंटिफिक नेम एफरिका और इंडिया दोनों मिलता है टाइगर पैंतरा टाइगरी से है बांगलादेश भुटान चाइना इंडिया, इंडिनेशिया, लाओस, मलेशिया नहीं पूरे साउथ एशिया भर में आपको देखने को मिलता है लिपोड आपको कहां पर देखने को मिलता है साउथ एशिया में, साउथ एशियन कंट्रीज में काफी सारी साउथ एशियन कंट्रीज में पार-डस इसको बोलते हैं, स्नोलि पोड्ड ये पैंध्रा अनिशिया है ये आपको अफगानिस्तान, भुटान, चाइना, चजहाकस्तान, उस्वेकिस्तान, इंडिया मिलता है, इंडिया में नाचल प्रदेस में, जम्मू में, सिक्किम में, उत्रांचल में, Clouded Lipoord आपको कहां पर देखने को मिलता है ये भी काफी South Asia हम देखने को मिलता है इनका Scientific Name जरूर देखते वे चलिएगा और चीता आपको कहां पर देखने को मिलता है ये अफरिका और इरान में और जेगवार कहां पर देखने को मिलता है North America और South America में इसको Panthera Onka बोलते है Puma, Puma कौन कलर ये आपको North America और South America में देखने को मिलेगा ठीक है तो हमारे South Asia वाले कौन कौन से बिली है चीता है, Snow Lipoord है, Clouded Lipoord है, Lipoord है, Tiger है, Lion है और South America और North America वाले कौन है Puma और Jaguar है अब domestic animals कौन कौन से breed के पाले जाते हैं इस जाती की गाएं हम पालते है और ये सूखी गाएं कौन से होती हम लोग सूखे वाली गाएं कौन से हलिकर, अमरित महल, खिलावरी, बारगर, अम्बलाश्री और अलमबादी ये गाएं हम लोग पालते हैं ड्रॉट में, ठीक है उसके लावा इंडिजनेस दोनों परपस के लिए थार परकर, हरियाना, कंकरेज और उंगोले ये स्पीसीज होती है डूवल परपस के लिए एक्जोटिक मिल्च क्या होती है, जर्सी, हॉल्स्टीन, फ्रिशियन, ब्राउन स्विस और रेड डेन इंडिजनेस ब्रीड शीप्स की यानि बकरियों की कौन सी होती है, मचेरी, चिन्नाई रेड, डककनी, महरवारी, गद्दी, केंदरपाड़ा, घरोल और चिवाडू एक्जोटिक ब्रीड इस बकरियों की कौन सी है, डॉर्सेट, सफॉल्क, मेरीनो, रॉमबुल्ट, शेवियट और साउथ डाउन, एक्जोटिक का मतलब है, जो बाहर से लाते हैं हम लोग स्पीसीज, बाहर की स्पीसीज जो यहाँ पर ग्रो करवाते हैं, या फिर जिनको ज खानाबादी, मालबरी, छेगू, छंग, ठंगी, तिरसा, गोदी, अदू, एक्जोटिक ब्रीड इस ब्रीड जो बाहर के नसल के गोड़े हैं, अरब के, पुलैंड, पॉलिश के, कोनिमेरा के, और हाफ लिंगर, बैफोलू की स्पीसीज जो फेमस हैं, जफ्रा, भदवाडी, जफ्राबादी, सूर्ती, महसाना, नागपुरी, नीली, रवी, तोटा, और ये बन्नी हैं, रैबिट की स्पीसीज जो हम पालते हैं, वो वाइट जाइंट है, ग्रे जाइंट, फ्लेमिश जाइंट, न्यूजिलैंड वाइट, न्यूजिलैंड रे पोल्ट्री, यानि की मुर्गियां, असील, चटगाओ, कड़कनात, बुसरा और कुनायन, कड़कनात मुर्गे को टैग मिला है, जी आई टैग, ठीक है, किस राजिका है ये ओरिजिन, ये है मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश का, जी आई टैग इसको दे दिया गया है, ठीक है, कब 2018 में, और गिनी फाउल, जो है कादंबरी, और चितंबरी, स्वेतंबरी, डोमेस्टिक एनिमल्स के जो नेम होते है, साइन्टिफिक वाले, जैसे कैट, फैलिस, कैटस होती है, होर्स, इक्विस, फेरस, कैबलस होता है, शीप, ओविस, एरियस होती है, ड्रोमेट्रियस होता है, बैक्ट्रियन कैमल, कैमलेस, बैक्ट्रियनस होता है, वाटर बैफिलो, बॉबलास, बॉबलीस होती है, काउ, बॉस, टॉरोस होती है, इंडियन इल्फेंट को एलिफैस, मैक्सिमस बोलते हैं, ठीक है, टाइगर को पैंथरा टाइगरिस बोलते है देख लेते हैं चीटा लिपॉर्ड में क्या डिफरेंस है पर भी और जबकि चीते में क्या होता है चीते में आपको ऐसे strips देखने को बिलती है काली वाली spots नहीं है white lining होती है eye के bottom में और इसमें क्या होता है इसमें tear lines जो होती है वो यहां पर side में होती है mouth तक में ठीक है काली-काली इसके जो पंजे होते हैं वो retractable होते हैं यानिकी अंदर खीचे जा सकते हैं जबकि इसका जो dewclaw होता है उसको छोड़ करके सारे उसमें कोई retractable नहीं होते है ठीक है इसलिए इसके चीता लिपोर्ट से ज़्यादा तेज भागता है क्योंकि इसके पंजे जो हैं यह क्रिप का काम करते हैं आगे की और उचल्डे में African Asian elephant में क्या क्या difference है जैसे छोटे कान होते है Asian वाले के African वाले के बड़े कान होते हैं ठीक है इसका बजन होता है इसका 4000-7000 kg इसका 3000-6000 kg होता है इसमें दोनों ही sex के पास यान इमेल फिमेल दोनों के पास बड़े बड़े दांत होते हैं टस्क जिसको बोलते हैं और फिमेल के पास rudimentary या फिर जल्दी टस्क नहीं होते हैं हतनी के पास Asian हतनी के पास generally टस्क होते या तो अंडवलप्ड होते या तो नहीं होते हैं इस इंडियन प्रस्नेल्टी के बारे में बात कर लेते हैं कुछ महान विक्तित्व जिन से questions आते हैं जिनके घटना करम को हमको ध्यान में रखना पड़ता है उन लोगों ने क्या क्या काम किये एनिबेसेंट के बारे में जैसे बात कर लेते सबसे पहले एक आईरिश महिला जो annual convention जो theological society का हुआ था अधियार में मदरास पे 1893 में वो अट्रेंड करने आए प्रेस्डेंट बनती हैं इंडियन नैसल कॉंग्रेस की 1917 में यह home rule movement के लिए जानी जाती है इन्होंने Central Hindu College की स्थापना की 1898 में जो की बाद में बनारस Hindu University के nucleus में आ गया ठीक है उसमें समा ग कर लें तो आपको poet, playwright और novelist यह सब तो पता ही उनके बारे में story writer, musician, artist इनका जन्मुआ था साथ में 1861 में इन्होंने noble पुरुसकार जीता गेता अंजली के लिए जो की पहले Indian और पहले Asian के दौरा literature में जीता गया पहला पुरुसकार था इनको knighthood की उपादी से सम्मानित कि किया गया था 1915 में लेकिन उन्होंने जलिया वाला बाग incident के बाद सरकार को यह वापस कर दिया था ठीक है अचार विनोभा बाव के बारे मात कर लें तो इन्हें true गांधियन मानते हैं ठीक है इनको arrest किया गया था दांडी मार्च के दौरा 1930 में और he was one of the moving spirits behind नागपुर flag स स्थ्याग रहके आधार शिला यह माने जाते हैं ठीक है इनको भूदान और सर्वोदय मूव्मेंट के लिए भी जाना जाता है बढ़ते हैं आगे हम लोग और बिंदो घोश के बारे बात कर लें तो 15 अगस्त 1822 को इनको जन्मुआ था कॉलकाता में और freedom मूव्मेंट में आगे थे 1902-1910 तक रहे थे और बाद में refugee का जीवन इन्होंने गुजारा पॉंडिचेरी में यूनिक philosophy नोंने डवलप की उस दवरान यह poet थे philosopher थे politician थे इनका famous वर्क है life divine और इनका निधर हो गया था 5 दिसंबर 1950 को बढ़ते हम लोग आगे सर सेयद हमद खान के बारे में बात कर लें तो मुस्लिम education के pointer माने जाते हैं ठीक है मुस्लिम education की सुरुवात इन्होंने करी थी और मुहम्मदन एंगलो औरिंटल कॉलेज की स्थापना इन्हों रखी थी लॉड लिटन के साथ ठीक है और काफी प्रयास रहा था इनका इस college के लिए अलिगड मुस्लिम मुखर जी की तो भारती जन संग के founder माने जाते हैं और नौर्थ कलकत्ता को रिप्रेजेंट किया था इन्होंने पहली लोग सभाव में और यह लीडर थे opposition के और इन्होंने Lion of Parliament का title मतलब रखा था लोग इनको बोलते थे तो सबसे पहले तो यह नहरू की cabinet पे थे लेकिन उ मुकस्मीर का तो उस मुद्दे पर विरोध किया सरकार का मदर टेरेसा का असली नाम क्या था इनका नाम था Agnes गौंक्षा बोजाक्षिन और इनका बरन स्कोप्ष में हुआ था Albania में जो की capital है Macedonia का ठीक है मतलब Albania में हुआ था ठीक है और उन्होंने Missionaries of Charities की स्थापना की थी निर्मल हर्दय नाम का संगठन बनाये था जो टाइंग डेस्टिट्यूट्स की help करता था पदमिश्री से इनको समानित किया गया 1861 में Nobel Peace Prize इनको मिला 1989 में और भारत रत ने इनको दिया गया 1980 में ठीक है 1980 में जय प्रकास नरायन की अगर हम बात कर ले तो Civil Disobedience Movement जो है 1930 में उन्होंने जोइन किया और इन्होंने All India Congress Socialist Party की स्थापना की अचारे नरेंदर देव के साथ में और भ्रष्टाचार मिटाव अंदोलन उन्हों चलाया था Important personalities के बारे में हम बात कर ले तो महात्मा गांधी का जन्दिवस और Data of Death से यहां पर लिखे विए जवाहर लाय लेहरू, लाल बाहदुर शास्त्री, इंद्रा गांधी, भकत सिंग, विवेका नंद, रवीन नाथ, टैगोर, बियार अंबेटकर, राजीव गांधी, श्री अ गांधी का बना है, शक्ति स्थल में, चरंड सिंग का बना है, किसान घाट में, राजीव गांधी का बना है, वीर भूमी में, जगजीवन राम का बना है, समता स्थल में, यानी जाहिल सिंग का बना है, एकता स्थल में, पीवी नरसिम राओ का बना है, पीवी ग्यान भूम यहाँ पर क्या क्या थे जैसे वालमी की गासली नाम क्या था रत्नाकर चैतन्य महाप्रभु का क्या नाम था विश्वंभर गुरु अंगत देव का नाम क्या था भाई लहना रामक्रिश्न परमहन्स का नाम था गदाधर चटो पाध्याय और स्वामी विवेकर नंद का नाम था नरेंदर नाद दत्त नाना फटनविस का था बालाजी जनारदन भानू तात्या टोपे का था राम चंद्र पांडूरंग टोपे राणी लक्ष्मी भाई का था मनी करनिका इनको मनू भी बोलते थे आपने देखा था अभी फिल्म भी आई है और तानसेन का नाम था राम तनू पांडे बीरबल का था महेश दास ठीक है अब UPSM question बना था कि तानसेन को title किस ने दिया वैसे statement वाला था question उसमें 3-4 statement थे लेकिन उसमें title था कि तानसेन को title अकबर ने दिया था ठीक है ये गलत है तानसेन को तानसेन title अकबर ने नहीं दिया था उनको title दिया था अकबर ने मिया बीरबल का नाम महेश दास था मदर टेरेसा का बताये ये आपको अभी sister निवेज़ा का था Margaret Elizabeth Noble मीरा बेन का था Madeline Slade और मुनशी प्रिमचन का था धनपत्राय ठीक है धनपत्राय ज्रिवास्तो नाम था इनका सत्य साई बाबा का नाम था सत्य नरायन राजू बाबा अम्टे का था मुरली धर देविदा साम्टे मिर्जा गालीब का था मिर्जा असदुल्ला बेग खान विनोबा भावे का था विनायक नरहरी भावे अमीर खुस्रो का था अबदुलहसन या मुद्दीन खुस्रो फिराग गोरकपुरी का था रखुपति साहय और गुल्जार का था संपूरण सिंकालरा रवी शंकर का था और रबींदर रबींदरो शंकर चोधरी ठीक है बंगाली बिस्मिल्ला कान का था कमरुद्दीन खान मौलाना बुल कलाम आजाद का था मुयुद्दीन अहमद अनक्ष ल्यालपूरी का था जस्पंत राय शर्मा बिर्जु महराज का था ब्रजमोहन मिश्रा बाबा रामदेव का था रामकृष्ण यादो और योगी अधित नात का था आजय सिंग बेश्ट ठीक है महात्मा गांधी को बापू बोलते हैं सभी को पता है दधाभाय नायरो जी को बोलते हैं Grand Old Man of India बाल गंगधर दिलक को लोकमानि बोलते हैं रवीन नात को गुरदेव बोलते हैं मदन मोहनमाल भी रे को महामना बोलते हैं अब्दुल गफ़ार खान को फ्रंटियर गांधी बोलते हैं और बात्षा खान भी बोल जाता है वल्लब भाई पटेल को आइरिन मैन आफ इंडिया यहने की लौ पुरुष लाला लाजपत राय को किंग ऑफ पंजाब पंजाब केशरी चितरंजयन दास को देश बंधू सी एफ एंड्रूस को दीन बंधू सुभास चंदरबोवस को नेता जी सी राज गोपालाचारी को राजा जी या फिर सी आर बोलते थे आपके सरोजनी नाइडिव को नाइटिंगेल बोलते थे और सी एन अन्ना दुराई को बोलते थे अन्ना जै प्रकास नरायन को लोक नायक पुरुषोत्तम दास तंडेन को राज श्री राजरशी जवार लालेरू को पंडिज जी या चाचा राजराम मोहन रॉय को मार्निंग स्टार आफ इंडियन रिनाइसिंस और डॉक्टर राजेंद प्रसाद को अजात शत्रू शेक अब्दुल्ला को शेरे कश्मीर लाला लाच पत्राय बाल गंगा तरतल्यक विपिन चंतरपाल को लाल बाल और पाल मिलखा सिंग को फ्लाइंग सिख बोलते थे पीटी उशा को पायुली एक्स्प्रेस सुनील गावसकर को लिटिल मास्टर म एके पटावदी को टाइगर बोलते थे अब यह टॉम वगेरा तो हम वेसे तो देखी चुके हैं ठीक है जयामा मस्जिद कि सम्राई था दिल्ली में शाजाने बीवी का मखबरा औरंगाबाद में आजम शाहने सलीम चिस्ती का टॉमब कि सने बनाया सलीम चिस्ति मकबरा फटेपूर सीकरी में अकबर ने अब कुछ बुक्स यहां पर जो मुगल रूल में लिखी गए इनसे बहुत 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 जबार को शनाते स्टेट पीसिस में आपके ठीक है इनको देखिए आप तुजू की बाबरी किसे लिखी है बाबर ने और चक्ताई यानि की तुर्की भाशा में लिखी थी बाद में परशियन यानि की फार्सी में इसने ट्रांसलेट किया था अब्दुल रहीम खाने खाना ने ध्यान रखिएगा काफ इंपोर्टेंट है और अकबर नामा किसे लिखी है अब्दुल फजल ने फार्सी में लिखी है हुमायू नामा गुलबदन बेगम ने हुमायू की लिखी है अब्दुल हामीर लाहौरी फार्सी में आलम गीर नामा किसे लिखी है औरंग जेप के लिए मिर्जा मुहमत काजिम ने फार्सी में एंशिंट इंडियन बुक्स के बारे में बात कर लें तो मुद्र राक्षष जो है यह विशाक दत्त की ठीक है इसमें चंद्रगुप्त की विजय का वाइडन किया गया है कि कैसे अपने गुरु कौटिल या चारक्की की सायता लेकर के उन्होंने नंद वन्ष के सासकों को बेसिकली मूल रूप से महापद नंद को पराजित किया था ठीक है पदमावत मुहमद जैसी ने लिखी है इसके बारे में बताने जरूरत है नहीं सभी को बता होगी जोहर लाउद्दीन खेल जी का चित्तोड में आना पदमिनी से अट्रैक्ट होना फाइटिंग और बाद में पदमिनी का जोहर मालवीका अग्निमित्र जो है कालिदास ने लिखी है जो पूष मित्र सूंग का पुत्र था अग्निमित्र उसके जीवन पराधारित है अग्निमित्र और मालविका की प्रेम कहानी इसमें दिखाई गई ठीक है अर्थिशास्त्र कॉटिल यह आप जैसे नाम से पता चल रहा है एकनॉमिक्स रिलेटेड बुक है ठीक है कैसे चंद्रगुप्त ने चानकी की हल्प से नंदों को पराजित किया था ठीक है और साथी साथ पॉलिटिकल रूल वहां का कैसा था चंद्रगुप्त शाशनकाल में यह सब बताया गया उसमें पंच तंत्र जो है विश्णु सर्मा कि यह संस्कृत फेबल्स हैं फेबल्स आप जानते क्या होता है वंदल्लब वह बच्चों वाली कहानी जिसमें पेड़ बोलते हैं पाउदे चलते हैं यह सारी चीज़े ठीक है और इसमें राजनीती के प्रिंस्पल्स भी बताया गया है एनिमल स्टोरीज के तुरू यानि राजा दुश्यन्त और शकुंतला की प्रेम कहानी इसमें दिखाई गई है ठीक है उसके बेटे का नाम फिर भारत होता है जिनके नाम पर हमारे कंट्री का नाम पड़ा ऐसा मानते हैं कलहन की राज तरंगीनी और इसमें क्या है कि कश्मीर में दिखाया गया कश्मीर की हिस अश्ट अध्याई जो पांड़नी की है संस्क्रिक ग्रामर की है इसमें आठ चैप्टर्स हैं 3995 सूत्र या फिर रूल है ठीक है ग्रामर के रूल से इसमें कि वेन हैं महाभाष्च जो है पतंजली का है यह दरसल एक टीका है टीका है यहने की कोमेंट्री है पांड़नी की अश्ट अध्याई पर ठीक है और एवरेज रीडर का ऐसे पांड़नी को समझ सके उसकी कॉमेंट्री है और प्रश्णोत्तर रत्न जो मलिक ने लिखी है प्रश्णोत्तर रत्न मलिक मलिका यह किसे ने लिखी है आदी शंकराचार ने ठीक है कथा सरित सागर किसे लिखी है स से का पार्ट है चरक समिता जो चरक ने लिखे थी इनको Father of Indian Medicine की नाम से जानते हैं। եीख है है। ही शुष्रूत समिता, शुष्रूत ने लिखे इनको Father of Indian Surgery की नाम से जानते हैं व हत्व में Surgical Instruments को बारे में बताया गया है। आर भाटिया किसने लिखी थी आर भट ने ठीक है और इस बुक में बताए गया कि Eclipse यानि कि ग्रहण क्यों पड़ते हैं और साथी साथ पाई क्वेलेंट जो है ये 3.1416 है भ्रेगु समिता जो महारशी भ्रगु ने लिखी थी और ये जो है डायलॉग है कैसकते हैं हम लो ये जे minder चरीतम टैकぎ Between और ये पहली हमप्ट बायोग्राफी बुद्ध पर लिखी आ है अश्वगोश किस राजा के शाषन만 काल में थे उनकी किन संुसनरक्षण में और मांश्छां के सुल्टान नुस्त्रत शाह ने अपना मुगल रूल को इंटाक्ट रखा चौसा के युद्ध में क्या हुआ था शेर शा ने हुमाईयों को हराया और मुगल रूल को ब्रेक किया बैटल ओफ कर्नौज या बिलग्राम के बारे मात कर ले तो बिलग्राम में शेर शा ने गवार फिर से हुमाईयों को हराया दूसरे पानीपत के युद्ध में अकबर नहेमू को हराया तीसरे पानीपत के युद्ध में एहमद शाह अबदाली की डिफोर्सिस ने मराठाओं को हराया ठीक है तालीकोटा के युद्ध में क्या हुआ था बैटल अफ प्लासी की बाद कर ले तो बिटिश ने सिराज उद्धावला और कोहरा कर यहां पर बिटिश अमपायर स्थापित किया मीर जफर की सायता से रहाया था बिटिश ने बिटिश ने बैटल ऑफ बन डिवास में एक बार फिर से फ्रेंच को राया था जो सैबन यएर वार्ष जो चल रही थी बिटिश ऑ फरेंच के बीच उसी का यह कह सकते हैं एक्स्तिंशन था ठीक है तीन करनाटिक वार्ष लड़ी गई थी ठीक है बिटिश ऑ फरेंच के बीच बैटल अफ बक्सर के बारे में बात कर ले तो combined forces जो मीर कासिम, शुजाउद दौला और शाह आलम सेखेंड जो की मुगल Emperor थे उनकी थी और Britishers थे, Britishers ने हराया था ठीक है इन तीनों की forces को, सामुगड के युद्ध में क्या हुआ था, औरंग जेब ने करनाल के युद्ध में क्या हुआ था, नादिर शाह ने मुगल Emperor मुहमद शाह को राया, पॉरेन इन्वेडर्स के बारे में यानि की विदेशी आकरंताओं के बारे में अगर हम देखें में फैट्स तो अलेक्जेंडर सबसे पहले, अलेक्जेंडर सबसे पहले आया था, 326 बीसी में सामान के चलते हैं जेलम नदि के किनारे युद्ध हुआ था, गींग पॉरस को उसने हराय था इस बैटल को Battle of Hideous Peace के युद्ध के नाम्स जानते हैं, ठीक है है या फिर वितसता के युद्ध के नाम्स जानते हैं घाना नंद जो था नंद डाइनस्टि का वो नौर्धरन और इस्टर इंडिया को गपजा किए हुए था उस ताइम पर अलक्जेंडर्स आर्मी ने विरोध किया था अपने ही राज्या का और सिकंदर से सिकंदर की आर्मी फिर एलक्टेंट थी आगे जाने के लिए और उनको जो था उसने कुछ यहां पर हमारी Kingdoms को जीता था जो कि इंदूस तदी के किनारे हुआ करती थी उससे में दिल्ली का शौशक इल्टूत्मीश था मुहमत बिन कासिम के बारे मैं बात कर ले तो पहला Muslim था जिसने इंडिया कोईट किया इंडिया पर आक्रमड करने वाला Muslim 712 AD में मुहमत बिन कासिम इसने सिंद और पंजाब रिजन्स जो हैं इंदूस ददी के किनारे उसको जीता लेकिन बाद में वो फर्दर आगे नहीं बढ़ सका अपने विजय अभियान को लेकर तैमूर की बात कर ले इसको तैमूर दलेम या फिर तैमूर लंग बोलते हैं ठीक है इसने इंडिया पराक आगे पराएं मुहमत शाह के द्वारा हराया गया और पीकॉग थ्रों जो था और साथ इसाथ कोहिनूर का हीड़ा ही ले गया था। इसा हम मांते हैं तो मैयूर सिंगहासन कौन ले गया था। नादिर शाह। एमद शाअबदाली अफगानिस्तान से आया था इसने इंडिया को सेवरेल बार यानि की एक दो बार आकरमड करने का प्रयास किया 1747 में 1767 में इसका most famous आकरमड 1761 माना जाता है एमद शाअबदाली का जब इसने तीसरे पानीपत की युद में मराठाओं की सेनाओं को हराया मैं गए स्थिनी इसके बारे में बात कर ले तो ambassador था ये सल्यूकस का उसका दूद था और चंद्रकुप्त मौर के कोर्ट में गया था और ग्रीक चंद्रकुप्त मौर को सेंड्रो कोर्टस बूलते थे वो इसने famous बुक लिगी थी इंडिका फाहियान के बारे में बात कर ले तो Chinese नाम से बुद्धिष्ट ये विक्रमादित थी यानि चंद्रकुप्त सेकेंड के साशनकाल में भारत आया था इसा मानते हम लोग इसने लुम्बनी में विजिट किया था जो की बुद्ध की पर्थ प्लेस है हम जानते हम इन सांग के बारे में बात कर ले तो Chinese ट्रेवलर है जिसने इंडिया को विजिट किया हर्श वर्धन के टाइम पर और इसकी बुक लिखे थी CU की The Records of Western World अलबरूनी की बात कर ले तो परिशन स्कॉलर और यह महमद महमूद गजनी के साथ आये था और इसने बुक लिखे थी तहकी के हिंद ठीक है इसको बोलते है फादर ऑफ इंडोलोजी मारको पोलो के बारे में बात कर ले तो European ट्रेवलर था इसने बहुत सारी Eastern countries को विजिट किया जिसमें इंडिया शामिल है इसने सदर इंडिया में विजिट किया जिसमें रुद्रमा देवी का शाषन था जो की काकातिया वन्ष की थी इबने बतूता के बारे में बात कर ले तो मुरको से आया था और इसने इंडिया को मुहमद बिन तुगलक के शाषनक संद्रा में और इंग्लिश और जो इंग्लिश फैक्टरी के लिए अब बन्जूरी मांगी थी उसने जर्टनल ऑफ दा मिशन टू दा मोगूल अंपायर में यह लिखा है ठीक है इस इंडिया कंपनी की तरफ से 1609 में जहांगीर के लिए लेकिन प्राप्त नहीं कर पाये जहांगीर के लिए निकोलो कॉंटी के बारे में बात कर ले तो इटैलियन मर्चैंट था जिसने इंडिया को विजिट किया देवराय फर्स्ट के शाषनकाल में जो फिजयनगर से थे अबदुल रज्जाक के बारे में बात कर ले तो पर्सियन स्कॉलर है और एमबेजडर था किंग ओफ पर्सिया का ठीक है और ये विजयनगर आया था देवराय सेकेंड के साषनकाल में सेंट थॉमस के बारे में बात कर ले तो फर्स्ट क्रिस्चिन सेंट जो इंडिया आया था वो ये हैं सेंट थॉमस बावन एडी में यानि की काफी काफी पहले फ्रेंको इस बर्णियर के बारे मात कर ले तो फ्रेंच फिजीशियन था ठीक है जो इंडिया आया था डॉक्टर और मुगल एंपरर औरंग जेब का करीब ये रहा है औरंग जेब के सासनकाल में बारा वर्ष के लिए और इन्होंने कुछ अपने अकाउंट भी लिखें चन्द बर्धाई कि इसके में थे फ्रित्विराज चौहान के में इनके कुछ important लुपर्णैंड टे अनलख सकते हैं इसे शक अबिजनान शाकुंतलन मेगदूतम ठीक है कि बाणभट के कुछ important works है हर चरित्र कादंबरी चन्द बर्दाई के important works हैं फिराज रासो भवूती के important works हैं महावीर चरित्र और मालाती माधव उत्तरम उत्तरम चरित ये किस्ते लिखिए भवूती ने अमीर खुसरों के कुछ important books है तो फतूस सिगर किरानस सादाइन श्रीप उनना ने है शांति पुराना भूवन नाई का और राम भूदय राश्क्रकूट किंग क्रश्न थर्ड के शाहनकाल में कभी थे पर्मनंद ये शिवाजी के कोट में कभी थे उन्होंने शिव भारत लिखी है पंडित गंगा धर मिश्रा ये संभल पूर के राजा बलियार सिंग के कोट म में थे उन्होंने प्रहलाद चरित्र लिखा है राथ शेखर ये गुर्जर पतिहार वर्ट के कभी थे उनके कोट में इन्होंने भाल भारत करपूर मंजरी बाल बलर मायण बाल रमायण और काव मिमान सा लिखी है ठीक है तोड़ा प्रनुनिस करने में मुश्किल है क्योंक प्रनुस के किंग अरीकेष्री सेजूर के शासन काल में कवी थे और यह उन्हों लिखी है विक्र मारजुन विजिय और पंप भारत तिरुमलाई के बारे मात किंग वडियार के कोट में थे कवी और कढ़्ड अवृतांत का थे कंथे। अलसानि पड़ान ये कृष्णदेवराय के दर्बार में कवी थे और स्वरोचिश मनु संभवम इनने लिखी है नंदित हिम्मान ये क्रिष्णदेवराय के शाषिनकाल में कवी थे और इनने लिखी है वाणि विलासं और पारिजात अपरणनम आगह हुसेन अमानत के बारे में बात कर लें तो वाजीद अली शाह के कोट में कभी और इंदर सबाय ने लिखी है राम प्रसाथ सेन, कृष्ण चंद्र जो नादिया के राजा थे उनके कोट में कभी विद्य सुंदर और शक्ति गीत इन्होंने लिखा है जयम कॉंद का ये कुल तुंगा किंग चोल फस्ट केश हासनकाल में कभी थे और इन्होंने कलिंग गट्टू परानी लिखी है रविकीर्थी अपुलकेशन दुती ये एक हासनकाल में थे और एहोल ने इन्स्क्रिप्शन में इनकी लिखी हुई है डाइनस्टी के वारे माज कर लें तो चोल वन्स की कैपिटल कहां थी यहां पर एक तरफ डाइनस्टी एक तरफ कैपिटल इनकी लिस्टिंग देखेंगे यह भी पूछा जाता है चोल वन्स की राधधानी थंजावुर और गंगाई कोंड चोलापुरम में बनी मौरी लोगों की कहां पर पाठली पुत्र में केवल पल्लवों की कांची में पांडेों की मदुरई में चालुक्यों की वातपी या वदामी में लेटर चालुक्यों ने कल्याडी को अपनी राधधानी बनाया काकतिया वन्स की सासकों ने वरंगल को बनाया सत्वाहन वन्स की सासकों ने प्रतिष्ठान को बनाया जिसको पैठान बोलते हैं मौडर्न महरास्टर में जगहे है बाहमनी वन्स की सासकों ने गुलबर्ग को बनाया और बाद में बिदार को यानि कि मुहम्मद अबाद को मरते हैं आगे हम लोग वर्मन मन्स की सासकों ने प्राग जोतिशपूर यानि गुवाहाटी को बनाये था अपनी राधधानी शुंग मन्स की सासकों ने पाटले पुत्र और बाद में विदीशा को बनाये था राश्टकूट मन्स की सासकों ने मान खेत को सोलंकी वँंस की सासकों ने अनिलवाडा को शिवाजी ने बनाए था रायगण को तीपू सुल्टान ने श्रीरंग पत्नम को बनाए था राजर रंजीट सिंग ने बनाए था लाहूर को राजढ़नी अर्शवर्द ने बनाये था पहले थाने सर को और बाद में कन्नाउच को ठीक है और कनिश्क ने बनाये था पुरुषपुर को जिसको मौडरन डे पेशावर के नाम से हम लोग जानते हैं ठीक है नंद वन्ज के चाथा महापध में यह फिर उग्रसेण और किंग घनानध मौर वनज की szakekt और अखरी था प्रहदरत गुप्त रज्थ कॉप्त पहले हैं पुष्णि-प्र पहल छुस्य-ब्चरए मित्र प्शनहे टक लगे और आखरीक ओस देवभूती शत् documentary जसे साफना की सत्वागा की मुटंस और आखरी याज्यνश सत्खाड़ी चालुक की जो व्तापि वाले थे उनका व्यंक्त्य क्विक बूक्त रूंग और आखरी ता कीरिती वर्मन चालुक के शंट्टीराचा जालर। और आखरी था आति राजेंदौर। वन्ष काह शाशक बांते हैं जिसने स्थापना की और को रुकुल कने धैवक्र और मुजयुद दीन कैकुबाद। खिलजी वन्स का शाशक था जलालुत दीन और आकरी था कुश्रो खान, तुगलक वन्स का शाशक था घ्यासुत दीन तुगलक और आकरी था फिरोश्चा तुगलक, लोधी वन्स का शाशक था बहलोल लोधी और आकरी था इबराहिम लोधी, मुगल वन्स का शाशक था बाब पर और आखरी था बहादुर शाह दुति यह अब कौन से टेंपल किस डाइनेस्टी से असोशेटेड़ है यह भी कुश्चन आते हैं खजुराहो का मंदिर जो है यह किसे जुड़ा हुआ है बुंदेलों से या फिस चंदेलों से है कहां पर छतरपूर MP में कैलास टेंपल यह चोल वन्ष के सासकों से जुड़ा हुआ है तंज्यावुर यह अफितंजोर टमिलनाडु में है कैलास टेंपल यह पल्लमों से जुड़ा हुआ है यह कहां पर है मंमलापुरम में ठीक है तमिलनाडु में दिलवाडा टेंपल यह सोलंकी वन्ष के सासकों से जुड़ा हुआ ये पटक दल करनाटक में है संटेंपल ये सोलंकियों से जुड़ा हुआ ये मोधेरा गुजरात में है विमन रूलर्स की बारे में बात कर ले अगर हम तो रानी रुद्रमा देवी ठीक है ये काकतिया वन से थी डेकें प्लेटिव में शाषन किया इन्होंने डॉक्टर इनका नाम था निदाव दो निदाद वोलू और उन्होंने वरंगल के किले के लिए युद्ध किया था ठीक है मारको पोलू जो था वो जो इनके शासनकाल में विजिट किया था इसमें ठीक है रानी दुर्गावति के बारे में बात कर ले तो इन्होंने गोंडवाना में अपने पुत्र के स्थान पर बीर नारायण जिसकी है जिनकी दलपत शाह जो रूरल से गोंडवाना की उनकी और उसके पुत्र की डथ के बाद रानी दुर्गावति ने शासन अपने हाथ पे लिया मुगल अंपरेर अकबर ने अटायक किया पंद्रा सो चौन सथ में ये का जो है आत्मत्या करनी पड़ी या फिर खुद को खत्म करना पड़ा चांद बीबी के बारे में बात करने तो चांद खातून या चांद सुल्ताना भी कहते हैं निजाम शाह पृथम ठीक है इनकी पुत्री थी है और इनकी शादी हुई थी सुल्तान आदिल शाह जो की बिजापुर के लिए युद्ध किया या फिर कह सकते हैं बिजापुर का शौशन किया एहमद नगर पर आक्रमण वान था मुगलों का 1592 में और उन्होंने उसको बचा लिया था एहमद नगर को लेकिन बाद में अकबर 1592 में फिर अटैक करता है एहमद नगर में और उसको चानवे तक माना कोजी शिंडे की वुत्री थी और इनकी शादियोई थी खांडे राओ से जिनका निधन हो गया था बैटल आफ कुम्भेर में 1754 में और इनके फादर निलाओ जो थे मलहार राओ होलकर उनकी नेतरत्व में इन्होंने शाषन किया था आ 1706 तक कितूर, राणी चिन्नम्मा की बात कर ले तो इनकी शादियोई थी राजा मूल राज, मूलस राज, जो की कितूर से थे ठीक है एक प्रिंसली स्टेट था बेलगाम करनाटक में इनके हैस्बेंड की डेथ हो जाती है और एक बच्चा छोड़कर चले जाते है ठीक है राणी ब्रिटिशर्स इसे accept नहीं किया और वो राज जिहारन करना चाहते थे फिर बाद में अपने राज को बचाने के लिए वो युद्ध करती हैं ठीक है इसने एक बार फिर से annexation की policy यानि राज जिहरन की policy अपनानी चाहिए और इस वारिस को स्विकार नहीं किया ठीक है फिर बाद में युद्ध होता है वालियर में काफी घाव इनको लग जाते हैं युद्ध में और फिर बाद में इनकी death हो जाती है राणी अवंती बाई के बारे में बात कर ले तो विक्रमादित सिंग से इनकी शादी होई थी जो रामगड स्टेट के रूलर थे विक्रमादित सिंग की कानिधर हो जाता है और वो कोई भी वारिस छोड़ कर के नहीं जाते हैं बिटिसर्स एक बार फिर से अपनी राजी हरण नीती के तहट इस राजी को हरण करना चाहते हैं लेकिन बाद में फिर ये युद्ध करती है कुछ हजार लोगों की सेना जुटा करके बिटिसर्स से 1857 में बाद में at the end of the day ये खुद को ही मार लेती हैं और बिटिसर्स के हा अबे तक शासन होता है कुतुब बुद्धी नइबक इल्तुत्मिष रज्या सुल्तान गियासुद्दीन बल्बन जो है शासन करते हैं इस वन्स की तरफ से खिलजी डाइनस्टी की बारे में बात कर ले खिलजी डाइनस्टी अलाउद्दिन खिलजी ने नीव रखी थी इ लोधी डाइनस्टी की तो इब्राहिम लोधी अब important facts देख लेते हैं कौन-कौन से रुलर काल में कौन-कौन से important event वे से जो पूछ जाते हैं कुतुब बुदी नइबक ये गुलाम था मुम्मद घोरी का ठीक है पहला सुल्तान बनता है दिल्ली का और founder है गुलाम वन्स का ठीक है या फिर मामलूक वन्स का चार साल तक शाषन किया पोलो खेलते हुए इनकी मृत्य हो जाती है काफी important fact जो पूछा गया पोलो खेलते हुए कैसे कोई मर सकता है गोड़े से गिरकर हां ठीक है कुवत अल-इस्लाम जो था इसने कुवत अल-इस्लाम मस्जिद बनवाय था और सूफी संथ जो थे कुत्व भुद्दीन बक्तियार काकी उनको डेडिकेटेट था इल्दुत्मिष बाद में इसको पूरा करवाता है अभी हम देखेंगे इसको इसको लाक बक्ष के नाम से जाना जाता है यानि कि गीवर आफ लाक्ष काफी दानवीर था यह ऐसा म सुल्वर के टका और कॉपर के जीतल चलवाय थे दो बेसिक सिक्के सल्तनेत पीरिड में ठीक है इक्तादारी सिस्टम की शुरुवात भीलतुत्मिष की सासनकाल में होती है उसने अपने एंपायर को इक्तों में बांट दिया था ठीक है यानि अद्मिनिस्ट्रेटिव यू घड़ी जो है यह पहला इस्लामिक मसूलियम जो डेली में है इसने कंस्ट्रक्ट करवाया था अपने सबसे बड़े पुत्र प्रिंस नसीरुत दीन महमूत की याद में चंगेश खान जो था मंगोलियन इंवेडर वो इसके सासनकाल में आया था यह इंदुस्तिक इनारी त रहना पड़ा लेकिन बाद में यह गद्दी पर बैठी है इलतुत्मिश के बाद अब बल्बन के बारे में करें बात कर लें तो इसका ओरिजिनल नेम था बहरुद्दीन ठीक है ग्रेटिस सुल्तान माना जाता है गुलाम बन्स का ठीक है और यह स्लेव था एक्चुली बह करेंगे और पॉलिसी ओफ बलड और आयरेन इसने फॉलो की थी रीबल्स ट्रेटर्स और रॉबर्स के खिलाफ यह इसने उलुक खान का टाइटल मंगोलों को हरा करके हाशल किया था रिबिलियस ट्राइब जो थी जो विरोध करने वाली जंजाती थी मियो उसका इसने दमन किया था ठीक है मियो कौन लोग थे यह मेवात के रहने वाले थे जो दिल्ली के लोगों को दिन में ही लूट लिया करते थे बल्बन ने बहुत कह सकते कड़ा शॉशन किया था ठीक है इसने चिहलगानी जो सिस्टम चलता था चालीस नोबल्स का इसको तोड़ दिया ठीक है पहले चाहलगानी सिस्टम चलता था अलतुत्मिश के टाइम पर उसको उसने बंद किया अलाउद्दीन खिलजी के बारे में बात कर ले तो सेकेंड रूलर है खिलजी बंश का और मोस्ट पावरफुल रूलर माना जाता है अपने चाचा जलालुद्दीन खिलजी की हत्या कर रहे बाद ये शाषन अपने हाथ में लेता है और एस्पिरिनिस सिस्टम इसका काफी मस्बूत था यानि कि कह सकते हैं जासूसी वाला सिस्टम इसके गुप्तिचर काफी मस्बूत थे ये पहला इसा सुल्तान था जिसने स्टेंडिंग आर्मी रखी थी कि पहले क्या होता था कि युद्ध होता था सभी आर्मी गठित की जाती थी लेकिन स्टेंडिंग आर्मी रखी थी इसने पहली बार जिसको ये खाना वना भी देते थे अलब सेलरी भी देते थे पहला सु सिस्टम लाया एकनॉमिक रिफॉर्म सिसी के शॉषनकाल में शुरुवात हुई थी और कोहिनूर जो था डाइमंड ये मालवा के शॉषक थे इसने कपजा कर लिया गयासुद दिन तुगलक के बारे मात कर ले तो इसका असली नाम है गाजी मलिक और तुगलकाबाद सिटी की स्थापना इसने की या फिर कैसकते इसको बनवाया गियासद दिन तुगलक कैसे मरा था जो पवेलियन इसके लिए बनवाया गया था बैटने का वो गिर गया था मुहम्मद बिन तुगलक के बारे में बात कर ले तो इसका असली नाम है जूना खान इसको लॉजिक, फिलोसफी, मैथमेटिक्स और अस्ट्रोनॉमी का स्कॉलर माना जाता है ठीक है उसको मेंडिसिन की काफी नॉलिज थी ठीक है और कैलिग्राफर भी था ये तो काफी महत्पूर्ण चीजें इसको आती थी और उसको कई भाषाएं भी आती थी परिशन अट्राविक, तुर्किश और संस्कृत भी इसने टोकन करेंशी शुरू की थी ब्रास और कॉपर के सिक्कों से ठीक है और इसने अपनी कैपिटल दिल्ली से देवगिरी शिफ्ट की थी जो कि इसकी सबसे बड़ी भूल मानी जाती है इबन बतूता मुरक्कन ट्रैवलर था वो इसके शासनकाल में आया था फिरोज शात उगलक के बारे में बात कर ले तो ये हिंदू प्रिंसस जो दिपालपूर की थी उसका बेटा माना जाता है फिरोज शात उगलक और इसने नेटवर्क आफ कैनाल्स पनाये थे यहां पर पूरा नेटवर्क बिचाये था उसने कुछ शिटीज की स्थापना की जैसे कि जौनपूर, फिरोजपूर, फिरोजशा को उटला और हिसार फिरोजा इसने कुतुब मिनार के दो ऊपर के फ्लोर सही करवाया थे जो बिजली गिरने के कारण 1368 में खराब हो गए थे और शिकारगड इसने बनवाया था जिसको कुशक महल से जाना जाता है ये ती सिकंदर लोधी की बारे में बात कर ले तो इसने मौडरन जो आगरा है उसको बनवाया था इसमानते हैं इब्राहिम लोधी ये लास्ट दिल्ली सुल्तान था ठीक है और ये फस्ट बैटल ऑफ पानीपत में बाबर के द्वारा हराया गया और फिर मुगल रूल चालू होता है यहां से मुगल रूल के बारे में अगर हम बाद कर ले तो बाबर सबसे पहले इसको सहिरुद्दीन मुहमद बाबर बोलते हैं 1526 से 1530 तक इसे रूल किया हुमाइव इसके बाद आता है इसको इसका असली नाम है नसीरुद्दीन मुहमद 1530 खीट से ओन्म्द चालिस तक मुगल फैमली की जो विमन हैं उनका कहां कहां पर क्या कह रोल रहा है यह देखते हैं गुलबदन बेगम यह सिस्टर थी हुमायू की और हुमायू नामा की लेखिक के नाम से जानी जाती है मायू नामा इसने लिखा था गुलबदन बेगम ने मराइजम उस जमानी ठीक है हरका बाई या हीरा कुनवारी इनके दूसरे नाम थे यह तीसरी बीवी थी अकबर की और जहांगीर की असली माँ ठीक है राजा भरमाल जो अंबेर के थे उनकी पुत्री माने जाती राजा भगवान दास अकबर का कंपेनियन था इनका अबरदर था ठीक है अनूर जहां के बारे में बात कर लें तो महरून निसा इनका असली नाम था और ये वाइस की जहांगीर की डॉटर थी घ्यास बेग थी यानि इद्मत उद्दौला की और इनको कहते हैं कि वो वो पावर मिली है जो आज तक किसी भी मुगल शासनकाल में किसी भी महिला को नहीं मिली मुमताज महल के बारे में बात कर लें तो अंजुमन बानु बेगम इनका नाम था ये शाजां की पत्नी थी ये चौदा बच्चों की माँ थी जिसमें औरंग जीब दाराशिकोह चहानारा बेगम थे और शाजां ने इनकी याद में ताज बहल बनवाए था ठीक है जहान आरा के बारे में बात कर लें तो शाजां की पुत्री और ये जानी जाती है औरंग जीब की देखरे करने के लिए जब वो कैप्टी के बारे में बात कर लें तो दिलरास बानु बेगम इनका नाम था ये औरंग जीब की पहली पत्नी थी और बीबी का मकबरा जो है औ 1726 में इब्राहिम लोधी को रा करके मुगल रूल की स्थाफना होती इंडिया में खाणवा का युद्ध ये किससे हुआ था बाबर ने राणा सांगा को राया था मेवड़का ठीक है और उसके अलाइस को भी घागरा के युद्ध में बाबर ने राया था अफगान और बंग ग्रुप्स दे सन्यासीस के उसको बैटल ऑफ तुकरोई में अकबर नहराय था बंगल के सुल्तानों को और बिहार के सुल्तान को बैटल ऑफ हल्दी घाटी में राजामान सिंग और राजामान सिंग ने मुगल आर्मी की तरब से राणा प्रताप जो मेवड़के देश से दीमिद किया था बैटल ऑफ सामूगड की अगरम बात कर ले तो अरंग जेब और मुराद बक्ष ने दारशिको को बैटल आउव खाजवा में क्या हुआ था औरंग जेब ने अपने ब्रदर शासुजा को बैटल ऑफ सराय घाट में क्या हुआ था लचित बोरपुखन जो अहूम वन्ष के थे अहूम की उंडम के उसने मुगल आर्मी को हराया वो मुगल आर्मी से हार गए मुगल आर्मी को उन्होंने हराया राम सिंग के नेतरत में ठीक है ये काफी important यूद है ठीक है क्योंकि मुगल जनरली जीतने के लिए जाने जाते हैं बैटल आफ सराय घाट हारे थे मुगल बैटल आफ करनाल के बारे में बात कर ले तो नादिरिशा ने मुगल एंपरर मुहम्मद शाह को हराया और साथी साथ मुगल ट्रेजरी को लूटा मयूर सिंगहासन को और कोहिनूर डायमेंट को भी ले गया नादिर्शा बैटल आफ करनाल में अकबर के कोट की जो नौरतन थे जैसे अबुल फजल के बारे में बात कर ले तो ठीक है यह क्रोनिकलर था ठीक है जो रिकॉर्ड वगारे रखते थे अकबर की बायोग्राफि जो है अकबर रामा ये अबुल फजल ने लिखी है जो था यह रिवेन्यू मिनिस्टर हुआ करता था शेर्शा सूरी का ठीक है और अकबर के कोट में भी उसने अपनी पोजीशन जारी रखी अब्दुल रहीम खान ने खाना के बारे में बात कर ले तो यह बेटा था अकबर के जनरल बैरम खान का ठीक है बैरम खान ने अकबर की देख रेक की थी और जो यह था अब्दुल रहीम खान खाना इसको जाना जाता है अपने दोहों के लिए रहीम के दोहे बोलते हैं लोग तान सेन के बारे मबात कर लें तो तान सेन, इसका ओरिजिनल राम था राम तनु पांडे, ठीक है इसको बहुत से महथपूर रागों की स्रजन के ली जाना जाता है जैसे कि मिया की मलहार, मिया की तोडी और दरबारी कनाद तानसेन को अकबर ने टाइटल दिया था मिया का मिया राजामान सिंग की अगर मबात कर ले तो ये ट्रस्टेड लेटिनेंट था अकबर का और ग्रैंट सिंथ था अकबर के फादर इनलाओ का राजमान सिंग ने अकबर की help की थी बैटल अफ हल्दी घाटी में और साथी साथ अकबर के ओडिशा के अभियान हमें फकीर अजियाओ दीन के बारें बात कर ले तो ये अकबर का राजदार था कह सकते हैं और अकबर इनके अडवाइस काफी मानते थे मुला दो प्याजा तो ये भी अडवाइसर था अकबर के कोट में और अपने बुद्धी मत्ता के लिए जाना जाता था बीरबल का नाम महेश दास था और ये कोट जेस्टर था यानि की विदूसक हसाने वाला जोक मारने वाला हम लोग hills and mountains इसके बारे में बात कर लेते हैं क्या important facts रहें कि इंडिया के hills और mountains के उनको देखना शुरू करते हैं तो पहले highest mountain of India काओना है ये कंचंचंगा है ठीक है highest mountain in India अगर हम P.O.K को यानि की पाक occupied गश्मीर को अपना मान ले तो mount K2 है ठीक है समझ गए तो जबी भी ऐसा पूछे तो ये आपको पूरा पता होना चाहिए कि अगर P.O.K को include कर ले अपनी इंडियन territory में तब Godwin Austin है वरना कंचंचंगा है oldest mountain range कौन सी इंडिया में अरावली है highest peak कौन सी Western Ghats की और साथ इसाथ South India की सबसे highest peak है अनाई मोडी अनाई मोडी highest peak जो अरावली की कौन सी है यह है गुरू शिखर Mount Taboo राजिस्थान के करीब रैसीना hills चुन न्यू डेली में एरिया पड़ता है जहां पर राष्टफती भहन लोकेटेड है यह किस hills का extension माना जाता है यह extension है अरावली का hill ranges जो geographically इंडिया को Northern India और टेकन प्लैट्यू में डिवाइट करती है वह है विंद Western Ghats जाने जाते हैं सही आदरी hills के नाम से उस hill का नाम क्या है जहां पर वैस्णू देवी सिच्टेड है वह है त्रिकूट परवत Mount Kailas जो Award of Shiv माना गया है हिंदू mythology में वह कहां पर है तिब्बत में हम hill ranges के बारे में बात कर लें तो Eastern Ghats जो है हीली रेंज है तमिल नाडू करनाटक आंद प्रदेश ओडिशा वेस्ट बंगाल इसमें आती है कितने राजियों में फैली हुई है पांच में Western Ghats की अगरम बात कर लें तो तमिल नाडू केरल करनाटक गोवा महरास्ट्र यह आती है पांच राजियों में रावली इसकी बात कर लें तो गुजरात राजिस्थान और रियाना में कुछ से इसके पाई जाते हैं रावली के Cardamom Hills की बात कर लें तो केरल तमिल नाडू यहां पर आपको Contamom Hills देखने को मिलेंगे अन्नमलाई हिल्स आपको केरलो तमिलनाडू में देखने को मिलेंगे नेलगिरी हिल्स आपको तमिलनाडू केरल करनाटक में देखने को मिलेंगे पलानी हिल्स आपको तमिलनाडू में कार कॉरम आपको लद्दाक रीजन जम्मू कश्मीर में है पर महरास्थ्र में सहाध्री हिल्स का यह पार्ट है नाली हिल कुलोओग वैली में कमाज़व्प्रुदेश में माउंट आभू में मसूरी यह घड़वाल माउंटेन रेंज का या फिर हिल्स का उत्राखंड में नैनी ताल ये कुमाउं हिल्स का पार्ट है उत्राखंड में पंच मढ़ी ये सत्पुड़ा हिल्स का पार्ट है मद्ध प्रदेश में उटी या फिर उधा मंडलम ये निलगरी हिल्स का पार्ट है तमिल नाडू में कुनूर ये निलगरी हिल्स का पार्ट है तमिल में ही और सत्पुड़ा ये सह्याधरी हिल्स का पार्ट है गुजरात में होर्सली हिल्स ये आंधपुर्देश में है Highest Mountain of Indian State के बारे में बात कर लेगा हम और वनाचल प्रदेश का Highest Point क्या है कांग तो ये Eastern हिमालियास ये फिर Eastern Range का हिस्सा है हिमाचल प्रदेश का सबसे उंचा Point क्या है रियो पूर्गिल ये Western हिमालियास का पार्ट है जमू कश्मीर का Highest आपका कौन सा Point है Mount Ketu ये कारकोरम Range का पार्ट है करनाटक में मुल्यांगरी जो है ये पॉइंट है ये Western Ghats का सबसे उंचा Point है ठीक है महराश की बात कर दे तो कलसु बाई जो है ये Highest Point ये जनित है ये सहाधरी Hills का पार्ट है और मिजोरम में फानगुई जो है ये Highest Point है लुशाई Hills का पार्ट है नागा लैंड में सरामती जो है ये नागा Hills का पार्ट है ठीक है ओडिशा में जो देव माली है ये Eastern Ghats का पार्ट है राजस्थान में जो गुरु शिखार है ये रावली Hills का पार्ट है सिक्की में जो कंचन जंगा है ये Eastern Himalayas का पार्ट है तर्फप्रा में जो बेत लोंग शिप है ये जमुई Hills का पार्ट है उत्राखंड का सबसे उचा पीक नंदा देवी हमालयास का पार्ट है और वेस्ट बंगाल में संडाकफु जो है ये Eastern Himalayas का पार्ट है अंडमान और निकोबार में सैडल पीक हाईस पोईंट है Mountain of the World हाईस माउंट अफ द वर्ड माउंट एवरेस ते सबी जानते ठीक है 88-49 मेटर इसकी हाइट नेपाल में है ठीक है highest mountain जो आफ्रिका का है ये माउंट किलो मेंजारो है तंजानिया कंट्री में है highest mountain जो ऑस्ट्रेलिया का है द्यान रखिएगा Australia का अलग है Australian continent का अलग है ठीक है ओशियाना जिसको बोलते हैं तो highest mountain ऑस्ट्रेलिया का है माउंट कोशिस को और highest mountain Europe का है Mount Elbrus, जो कि रशिया में है, highest mountain जो North America का है, वो है Mount Denali, highest mountain जो South America का है, वो Mount Econ Kegua है, highest mountain जो Antarctica का है, वो Mount Winston Massif है, highest mountain जो Oceana, यानि कि Australia, Country और New Guinea को मिला करके जो है, वो है पंककक जाया, ठीक है, पंकक जाया, इसको Mount Carson भी बोलते है, तो यह आपको ध्यान में रखना है, Mount Denali को पहले Mount McKinley बोलते थे, और इसका रिज नेमिंग हुई है, 2015 में, तो यह ध्यान रखिएगा आप, 8000 से मीटर उची वाली हाइट के Mount Everest, नेपाल में Mount Ketu या फिगौडविन ऑस्टिन प्योके में है, कारकोरम रेंज में, कंचन जंगा यह सिक्किम में है, Mount Lodse यह नेपाल और चाइना में है, मकालू यह नेपाल चाइना में है, छो ओयू यह नेपाल में है, नेपाल चाइना में थळौला घिरी यह नेपाल में है, मनास्लू यह नेपाल में, नंगा पर्बत यह कारकोरम प्योके में, और अन पूड़न यह नेपाल में है, mountain ranges of the world के बारे में बात कर लें तो जो apps है यह इसका highest point है mount blank ठीक है mountain range जो north में है rockies उसका highest part है mount albert mountain ranges जो south america में है वो है andies और उसका सबसे उंचा part है mount एकनक हुआ mountain range जो अफ्रिका में है वो ट्रेकेंस पर के zenith हो यह थाबना में है थाबना range का हिस्सा है mount range जो ऑस्ट्रेलिया में है the great dividing range इसका क्या नाम से mountain range है उसका highest point है आपका mount kosisko mountain जो एशिया में हिमाले है उसका highest point mount Everest है mount range जो एशिया में है वो कार कोरम है और mount kato उसका highest point है mountain range जो अंतर्क्रिका में है ट्रांस आक्टिक mountain range जो टी एम बोलते इसको mount करकट्रिक इसका highest point है ठीक है तो यह जान रखना है आपको alps जो है यह किस-किस country में फैला हुआ है mountain ranges जो वल्ड के हैं वो किन-किन country में इस्टेंट होते हैं तो apps आपके France, Austria, Slovenia, Lichenstein और Italy, Germany और Switzerland में है Rockies आपका US Canada में है Andies आपका Ecuador, Chile, Columbia, Peru, Argentina, Bolivia, Venezuela में है Drakensburg आपका South Africa, Lesotho और Swaziland में है हिमाले आपका Afghanistan, Pakistan, India, Nepal, China, Bhutan और में अनमार में है Car Coram आपका India, China, Pakistan में, Hindu कुष आपका Pakistan, Afghanistan में Amount Everest पर चड़ाई करने वाले सबसे पहले व्यक्ति कौन है First Persons जो सबसे पहले व्यक्ति वो Edmund Hillary और Tenzing Norgay है 29 में 1953 को First Women Janko Tabai है 16 में 1972 को जिसने सम्मिट दो बार करी वो है Nawang Gombu 1963 में 1965 में First Women जिसने सम्मिट दो बार की वो संतोश यादो 1992 में, 1993 में Oldest Person कौन है? Yushiro Muvira 23 में 2013 में Oldest Women कौन है? Tamai, 99, 73 वर्ष की आयू में 19 में 2012 में Youngest Person कौन है? Jordan Romera 19 में 2012 में Youngest Female कौन है? Malwath Purnah 13 वर्ष 11 मंद की आयू में 25 में 2014 को First Women, Bachendri Paul है First Women, Bachendri Paul है First Twins कौन है? Tashi और Nungshi Malik First Indian जो without oxygen गये थे वो हैं Foo, Dorzi First Female, Amputi कौन है? Arudima, Sinha Most Number of Times Kamirita Sharpa 23 बार ये गये हैं अपा Sharpa, Hurba, Tashi Sharpa 21 बार First Blind Person Eric, Vihin Mehr और States के Basic Fact देख लेते हैं हम लोग Desi Rate इतना है, Female State Bird Rose Ringed Parakeet है यानि Tota State Animal Black Buck है इनको 2018 में ही घोशित करा गया है ठीक है? State Flower है, Jasmine State Tree है, Neem First Governor और ये सब आपको नहीं ध्यान रखना है ठीक है, First Governor एक स्टेट के लोग ध्यान रखेंगे जैसे आप उत्तर प्रदेश के हैं तो आप उत्तर प्रदेश वाले ये वाली चीज़े देखेंगे मैं इनको Skip कर रहा हूँ अब नाचल प्रदेश के अगर हम बात कर ले Formation 20 Feb 1987, Capital इटानगर High Court ये गवाटी High Court की बेंच लगती है इटानगर में Area के इसाब से रैंक 15 ही है और Population के इसाब से रैंक 27 ही है State Bird है, The Great Horn Bill State Animal है, गयाल ठीक है? या फिर मिथुन बोलते हैं इसको State Flower है, Fox Tail, Orchid और State Tree है, How Long ठीक है? ये State Bird, State Animal State Flower, State Tree काफी important है ठीक है? District 20 है, Largest District Upper Dihang Valley है, Official Language हिंदी और English है असम के बारे मैं अगर में बात कर लो, तो Formation 15 गसुन 47, Capital इसपूर है High Court की Location Goaati Area के इसाब से रैंक 17 ही Population के इसाब से रैंक 15 ही State Bird है, White Winged Wood Duck State Animal है, One Horned Rhinosaurus State Tree है, How Long State Flower है, Fox Tail, Orchid ठीक है? First Chief Minister है Gopinath, Baradol, Loi Number of District है, 33, Largest District है Carby, Anglong ठीक है? बिहार के बारे में बात कर लें तो Patna, Capital है Location High Court, Patna है बिहार दिवस, 22 मार्च, 1912 को मनाये जाता है ठीक है? आगे बढ़ते हैं लोग Area के इसाब से रैंक 13 है Population के इसाब से रैंक 3 है State Bird है, House Pairro State Animal है, Indian Vision State Tree है, People State Tree है, People State Flower है, Kachnaar State First Governor है, Jai Ram Jai Ram Das, Dawlat Ram First Chief Minister, Shri Krishna Sina Number of District, 28 है BPSC वाले जरूर देख लिजेगा, यह बले fact Number of District 38, largest district है West Champarn IIT पटना में है, IAM बोध गया में है और इसका Equal Area approximately Hungary और Jordan को मिला करके है Hindi और Urdu official languages है Nagaland की बात कर लूँ मैं December 1963 को स्थापना Capital Coima में है Guwahati High Court की Coima Bench लगती है High Court के रूप में Area के हिसापस रेंग 26 भी है Population के हिसापस रेंग 25 भी है State Bird है, Blitz Tragopan ठीक है State Animal है, Mithun State Tree है, Alder State Flower है, Arododendron First Governor है, Vishnu Sahay Nagaland का Largist District है, Tunesang Odisha की बात कर ले हैं तो इसमें Capital है, Bhubaneswar High Court की location, Kattak में है Area के हिसापस रेंग है, Navi Population के हिसापस रेंग है, Agyarmi State Bird है, Indian Roller यानि की Blue Jay State Animal है, Sambhar State Flower है, Ashok State Tree है, People यानि Ficus Bangalensis First Governor है, Kailashnaath Kartju ठीक है आगे बढ़ते हैं हम लोग Number of District 30 हैं इसमें Largest District जो है, मयूर भंज है ठीक है, मयूर भंज Punjab के बारे में अगर हम बात कर ले तो Formation एक November 1966 को Capital Chandigarh, Location of High Court Chandigarh Area के हिसापसे 20 वी रेंक, 29 राज्यों में Population के हिसापसे 16 वी रेंक State Bird है, Bars State Animal है, Black Buck State Tree है, Sisham और बाकी आप देख सकते हैं Number of District 22 है, सबसे बड़ा District फिरोजपूर है MLS और MPs की गिंति हम देखे चुके इस वीडियो की शुरुआत में Number of MLCs निल हैं क्योंकि Unicameral लग इसले चरह हैं आपर राजिस्तान के बारें बात कर लिए 26 जर्मडी 1950 को स्थापना Capital जैपूर है Location of High Court जोदपूर है Area के हिसापसे रेंके पहली ठीक है मैंने सबसे बड़ा State है, मारा Area Vice Population के हिसापसे रेंके सात्वी Great Indian Bustard इनका State Bird है State Animal है, चिंकारा यानिकी फिर से Black Buck State Flower है, रोहिडा और State Tree है, खेजरी इरलाल शास्तरी फर्स चीफ पिनिस्टर है गुरुमुक निहाल सिंग फर्स गौर्णर, नमबर अफ डिस्टिक्ट 33 सब्सब्रा डिस्टिक्ट जैसल मेर 25 सीट्स MPs की होती है MLA's होती है, 200 ठीक है, MLCs यहां पर नहीं होती है यह भी Unicameral है सिक्किम के गरम बात कर लें तो Capital गंटोक है Location High Court की गंटोक है Area के हिसाब से रहेंग 28 वी है Population के हिसाब से रहेंग 29 वी है यानि की सबसे कम population की सराज में है सिक्किम में स्टेट बड है Blood Pheasant स्टेट अनिमल है Red Panda स्टेट फ्लार है नोबाइल और्किड और स्टेट ट्री है रोडोटेंट्रॉन Number of District 6 में 4 है Number of MPs 1 है Number of MLS 32 है Tamil Nadu की बात कर लें 27950 को स्थापना Capital चिन्नई है Location of High Court चिन्नई Area के हिसाब से 11 सबसे बड़ा स्टेट है Population के हिसाब से छटा सबसे बड़ा स्टेट है स्टेट बर्ड यहाँ पर मरकथा पुरा है इसको Emerald Dove बोलते है स्टेट अनिमल निलगीरी ताहर है हमने बताया था आपको निलगीरी ताहर बकरी यहाँ की स्टेट अनिमल है और शेंग कांधल यहाँ की ग्लोरियोसा लिली यहाँ की स्टेट फ्लार है स्टेट ट्री है कारपाहा वेरुक्षम लाजेस डिस्टिक्ट इरोड है यहाँ का नमबर ओफ एम्पी सुंतिस नमबर ओफ मेलेस दोसो चाउंतिस और यहाँ यहाँ नहीं क्योंकि उनिकाइम्प्रेल है तेलंगाना की बात कर लें दो जून 2014 को फॉर्मेशन हाइदरबाद कैप्टल लोकेशन आफ हाई कोट हाइदरबाद एरिया के इसाफ से बारवा सबसे बड़ा और पॉपलेशन के इसाफ से बारवा सबसे बड़ा स्टेट बड है इंडियन रोलर यानि ब्लू जे स्पॉर्ट है डियर कैप्टल स्टेट ट्री है जामी छेत्तु यानि की प्रॉस्पिस सिनरेरिया स्टेट फ्लार है तंगेदू पूवू स्टेट फेस्टिवल है बॉनालू नंबर ओफ डिस्टिक्ट है 31 लाज़िस डिस्टिक्ट है बदरादी नंबर ओफ कैप्टल 17 नंबर ओफ हमिलेश 111 नंबर ओफ हमिलेश 40 ठीक है वेस्ट प्रंगाल 26 जनवरी 1950 को फॉर्मेशन कैप्टल कोलकाता लोकेशन अफ आई कोट कलकत्ता एरिया के हिसाप से रेंक 4 पॉपलेशन के हिसाप से रेंक 4 स्टेट बर्ड है वाइट थ्रोटेट किंग फिशर स्टेट अनिमल है फिशिंग कैट स्टेट फ्लार है नाइट फ्लारिंग जैस्मीन स्टेट ट्री है डेविल ट्री यानि अलस्टोनिया स्कलोरिस स्कॉलरिस फर्स्ट गॉर्णर जॉन आस्टन हबक फर्स्ट चीफ मिनिस्टर प्रफुल लेचंद्र गोश लार्जेस डिस्ट्रिक्ट है चॉबीस परगना और MPs 42 है ठीक है और MLS 94 होते हैं में IIM कहां पर कोलकाता में IIT घड़कपूर में है उत्तर प्रदेश ठीक है पॉपलेशन के हिसाब से सबसे बड़ा स्टेट हमारा एजिया के हिसाब से 14 सबसे बड़ा स्टेट लोकेशन ऑफ हाई कोड अलाबाद लोकेशन कैपिटल की लखनव और सौरस क्रेन यहां की स्टेट बर्ड है स्टेट अनिमल है स्वैंप टियर स्टेट ट्री है अशोक और स्टेट फ्लार है पलाश फर्स्ट गॉवर्णर है हरमास जी पेशा मोदी और फर्स चीफ निश्टर गोविंवलल पंथ फर्स्ट नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट 75 लाजस्ट डिस्ट्रिक्ट लखीमपुर खीरी एंपीज होते हैं असी मलेज होते चारसो तीज मलेजिस लेचर है कानपूर और वारणसी में आई एटीज हैं आई एम लखनोव में हैं ठीक है उत्राखंड नॉम्बर 2000 को फर्मेशन होता है बहुत इंपॉस्टन्ट द्यान रखिएगा कैपिटल दहरादून में है लोकेशन आफ हाई कोट नैनी ताल में है एरिया के इसाप से 19 वह सबसे बड़ा स्टेट पॉपलेशन के इसाप से 20 वह सबसे बड़ा स्टेट स्टेट बर्ड हिमालियन मोनल स्टेट अनिमल है अल्पाइन मस्क डियर स्टेट फ्लार है ब्रंभ कमल और स्टेट ट्री है बुरांश यानि रोडो डेंड्रॉन अर्बोरियम फर्स्ट गौवर्णर सुरजीत सिंग बर्नाला फर्स्ट चीफ फिनिस्टर नित्यानन्द स्वामी ठीक है और फर्स्ट लार्जेस डिस्ट्रिक्ट है उत्तर काशी और इसमें उता दिया गया है नंबर आफ एमपी कितने पांच हमेलेस कितने उते 70 त्रिप्रा की बात कर अगर हम तो कैप्टिल अगरतला लोकेशन हम फाइक वोट अगरतला में एरिया के इसाफसे रैंक 27 पॉपलेशन के इसाफसे रैंक 22 वी स्टेट वर्ड है ग्रीन इंपीरियल पिजिन स्टेट एनिमल है लंगूर और स्टेट फ्रूट है क्वीन पाइनेपल 2018 में रानी अनन दिस्ट्रिक्ट धलाई है ठीक है अब्रिवेशन यह बात कर लेते हैं अगर हम यह भी आते हैं अपीडा का फुल फॉर्म होता है अग्रिकल्चर अल प्रॉसेच्ट फूर्ड प्रॉडट्स एक्सपोर्ट एंड डवल्लप्मेंट अथॉर्टी CIA का मतलब है Confederation of Indian Industries CSIR का मतलब है Council for Scientific and Industrial Research ठीक है Fasal का मतलब है Forecasting Agricultural Output Using Space, Agro, Meteorological and Land Observations Fikki का मतलब है Federation of Indian Chambers of Commerce and Industries ICAR का मतलब है Indian Council of Agricultural Research ICRISAT का मतलब है International Crops Research Institute for Semi-Arid Tropics RFCO का मतलब है Indian Farmers Fertilizers Cooperative Limited ISOPOM का मतलब है Integrated Scheme for Oil Seeds, Pulses, Oil Palm and Mace CRIPCO का मतलब है Krishak Bharti Cooperative Limited MPLATS का मतलब है Member of Parliament Local Area Development Scheme Member of Parliament Local Area Development Scheme की तहत किते मिलते हैं मतलब MLA को MP को 5 करोड NABAD NABAD का मतलब National Bank for Agricultural and Rural Development NAFET का मतलब है National Agricultural Cooperative Marketing Federation NEGP का मतलब है National E Governance Plan NDDB का मतलब है National Dairy Development Board और NARIGS का मतलब है National Rural Employment Guarantee Scheme SWAND JNT Grams वरोजगार योजना SSSGSY का मतलब है TRIFET का मतलब है Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India Gandhi का मतलब है Green Action for National Dandy Heritage Initiative REDD का मतलब है Reducing Emissions from Deforestation and Forest Degradation JNNURM का मतलब है Jawahar Gala Leheru National Urban Renewable Mission और KAPAAT का मतलब है Council for Advancement of People, Action and Rural Technology Revised Action Tuberculosis Control Program R&TTCP का PIK का मतलब है Panchayat, Yuva, Krida और Khela Bhyan Inspire का मतलब Innovation in Science Pursuit for Inspired Research HRDAI का मतलब है Heritage City Development and Augmentation योजना, NITI का मतलब National Institution for Transforming India Investigative Unit on Crime Against Women ठीक है Banking related जो हमारे term में उनके बारे में हम देख लेते हैं क्या क्या important यहां पर terms है सबसे पहले तो most common मारा ITM इसको automated teller machine बोलते हैं इसको transaction machine या कुछ और ऐसा नहीं समझ लीज़ेगा Camels का मतलब है Capital advocacy, Assets Management, Capability, Earnings, Liquidity और Sensitivity Car का मतलब है Capital equidacy ratio, CBS का मतलब है Core Banking Solutions CTS का मतलब है Check Truncation System CRR का मतलब है Cash Reserve Ratio, ECS का मतलब Electronic Clearing Machine EMI का मतलब है Equated Monthly Installments FCNR का मतलब है Foreign Currency Non Resident IDBI का मतलब Industrial Development Bank of India IFSC का मतलब है Indian Financial System Code IFSC कितने अंकों का होता यह चीज़ हमको comment करके बताईए Comment करने वाले को मिलेगा एक Heart मेरी तरफ से ठीक है KWIC का मतलब है New York Customer Libor का मतलब है London Interbank Offered Rate MICR का मतलब है Magnetic Inc. Character Recognition Magnetic Inc. Character Recognition BFC का मतलब है Non Banking Financial Company NEFT का मतलब है National Electronic Fund Transfer NPA का मतलब है Non Performing Assets RTGS का मतलब है Real Time Cross Settlement System MDR का मतलब है Merchant Discount Rate SLR का मतलब है Statistry Liquidity Ratio UPI का मतलब है United Payment Interface और अब Related Observations देख लेते हैं ASBA का मतलब है Application Supported by Blocked Amount ठीक है Associated Chamber of Commerce and Industries of India SOCM बोलेंगे इसको BSR का मतलब है Basic Statistical Return BIAS का मतलब है Bureau of Indian Standard CIA का मतलब है Confederation of Indian Industries CPI का मतलब है Consumer Price Index DICGC का मतलब है Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation of India ECB का मतलब है External Commercial Borrowing FCCCB का मतलब है Foreign Currency Convertible Bond FDI का मतलब है Foreign Direct Investment FICCI का मतलब है Federation of Indian Chamber of Commerce and Industries FII का मतलब है Foreign Institutional Investors FPO का मतलब है Follow-on Public Order GUT का मतलब है General Agreement for Tariff and Trade Global Depository Receipt GDR हो गया IMF का मतलब है International Monetary Fund IPO का मतलब है Initial Public Offering NASDAQ का मतलब है National Association of Security Dealers Automated Quotation NAB का मतलब है Net Asset Value NSTL का मतलब है National Securities Depository Limited NYSE का मतलब है New York Stock Exchange Old Task का मतलब है Online Tax Accounting System PAN का मतलब है Permanent Account Number SDR का मतलब है Special Drawing Rights STT का मतलब है Securities Transaction Tax TAN का मतलब है Tax Deduction and Collection Account Number OTIN का मतलब है Tax Information Network OTDS का मतलब है Tax Deduction at Source UNCTAD का मतलब है United Nations Conference on Trade and Development VAT का मतलब है Value Added Tax Abbreviation यांपर Technologies Related UEFI का मतलब है Unified Extensible Firmware Interface ASCI-I का मतलब है American Standard Code for Information Interchange HTML का मतलब है Hypertext Markup Language HTTP का मतलब है Hypertext Transfer Protocol URL का मतलब है Uniform Resource Locator CGI का मतलब है Common Gateway Interface FTP का मतलब है File Transfer Protocol RSS का मतलब है Really Single Syndicate Blog का मतलब है Web Log WISIWYG का मतलब है What You See Is What You Get ठीक है तो यह आप लिख सकते हैं कोई पूछे तो आप बता भी सकते हैं XML का मतलब है Extensible Markup Language BIOS का मतलब है Basic Input Output System SQL का मतलब है Structured Query Language CDMA का मतलब है Code Division Multiple Access TCP का मतलब है Transmission Control Protocol Internet Protocol ठीक है और Modem का मतलब है Modulation Demodulation ASP का मतलब है Active Server Pages SIM का मतलब है Subscriber Identity Module ठीक है और PDF का मतलब है Portable Document Format IMEI का मतलब है International Mobile Equipment Identity ADD का मतलब है Attention Deficit Disorder BMI का मतलब Body Mass Index COPD का मतलब है Chronic Obstructive Pulmonary Disease CT का मतलब क्या होता है CT Scan का मतलब है Computerized Tomography CABG का मतलब है Coronary Artery Bypass Graft CAT का मतलब है Computerized Axial Tomography DNA का मतलब है Deoxyribonucleic Acid DNC का मतलब है Dilation and Cutrage DPD का मतलब है Diphtheria Pertuversis or Titness ECG का मतलब है Electrocardiogram ELISA का मतलब है Enzyme Linked Immunosorbent Assay FDA का मतलब है Food and Drug Administration HB का Hemoglobin ICU का Intensive Care Unit LDL का Low Density Lipoproteins Low Density Lipoproteins MMR का मतलब है Measles Mumps, Rubella MRI का मतलब है Magnetic Inks Magnetic Resource Resonance Imaging NAD का मतलब है No Apparent Disease NAD Reports भी लिखके आता है ठीक है जब सारे टेस्स लगभग नॉर्मल होते है Poofa का मतलब है Poly Unsaturated Fatty Acid QD का मतलब है Every Day QID का मतलब है 4 Times a Day TID का मतलब है 3 Times a Day BID का मतलब है 2 Times a Day यह गोलियों के सास लिखा रहता है Information की गोलियां कितनी बार खानी एक दिन में Hs का मतलब है Bed Time ठीक है RX का मतलब है Prescription RBC का मतलब है Red Blood Cells WBC का White Blood Cells CRISPR का मतलब है Clustered Regularly Inter Spaced Short Short Palindromic Repeats Anatomy अब देख लेते हैं नमारे Human Anatomy में क्या क्या फीचर से Longest Bone कौन से होती है Femur यानि की Thigh Bone Smallest Bone कौन से होती है Step is Middle Ear में Hardest material जो Human में पाए जाता है वो Tooth का Enamel होता है यानि की Crown ठीक है आगे बढ़ते है Strongest Muscle Jaw Muscle होती है Largest Muscle होती है Glutus Maximus यानि बटक Muscle और Largest Organ होता है Skin, Largest Internal Organ होता है Lever, Smallest Gland होता है Penal Gland, Largest Artery होती है Aorta, Smallest Blood Weasle होती है Capillary, हमारे Body में सबसे Common Element आपको कौन से देखने को मिलेगा Oxygen करीब 65% है Most Common जो है Human Body में ठीक है, Mineral वो Calcium है, उसी से हमारी Bones पगएरा बनती है Most Common Compound कौन से होते Human Body में Water होता है Pigment जो हमारी Skin को Dark या Light Skin प्रदान करता है, वो होता है Melanin Melanin कम होता है, तो साफ रंग होता है, वरना काले की तरफ Shade होते है Muscles जो हमारे Bones से Attach होते हैं, किस Connective Tissue को दवरा? Connective Tissue है Tendon, और Bones, Bones से Attach होती है, Ligament के दवरा Volume of Blood in Adults, यानि कि हमारे Adult एक Human Being में 4.7 से लेकर 5 L तक Blood आपको देखने को भी लेगा Blood भी एक Connective Tissue है हमारा Longest Bone Consuming Body में Femur है, हम देखी चुके है, Total Number of Bones के इतने महारे Human Body में दोस्च है Most Common Type का Blood Troupe आपको देखने मिलता है, ओ, Plus ठीक है, Most Uncommon हो गए यहां प्रवे से, ठीक है, Most Uncommon Important Facts अगर हम देख लें, तो Study of Blood को क्या कहते है, Hematology बोलते है Normal Human Blood के इतना होता है, देखी चुके है, Humoglobin क्या होता है, Protein होता है, Red Blood Cells में होगा, हमारे पाया जाता है Oxygen को Other Cells से जो है, मतलब Oxygen ले करके जाता है, हमारे Body के Other Cells तक, इसमें Iron होता है Oxygen के साथ मिल जाता है, तो Blood को Red Color देता है, ठीक है तब यह हमारा Blood Red होता है, किसके जाता है, Humoglobin, Protein के जाता है Blood जो है, यह Purify की जाता है, mainly Lungs के द्वारा ठीक है Gases Impurities जो CO2 और Kidneys के द्वारा निकाली जाती है, ठीक है Kidney Other Impurities निकालता है Blood से और Gases Impurities Blood से कौन निकालता है, Lungs यानि हमारे फेफडे कोई Drug या Chemical जो Blood को यहां पर Clot होने से बचाती है, ठीक है, ठक के जमने से बचाती है, वो है Anticoglent William Harvey जो है, यह पहला यहां पर Scientist है जिन्होंने Actually Describe किया था कि हमारे Blood Circulation का Process किया है, कैसे हर्ट से Pump होता है और हमारे पूरे बाकी शरीर तक पहुंचता है Blood Card Land Steiner के बात कर लें, तो इन्होंने Classify किया था Human beings में Blood को इन्होंने बताया था कि हमारे Blood रूप होते हैं, कितनी तरीके होते हैं, यह होते हैं A, B, AB और O, चार तरहे कि ठीक है और O होता है Universal Donor और A, B होता है Universal Acceptor यानि कि अगर परसन के पास O Blood Group है तो उसमें A भी चड़ सकता है, B भी चड़ सकता है A, B भी चड़ सकता है, कोई भी चड़ सकता है, O, B चड़ सकता है, Sorry, Sorry, Sorry यहांपर मिश्टेक हो रही है O Blood Group का अगर परसन है, तो वो Blood दे तो सकता है किसी को भी, O परसन A वाले को भी Blood दे सकता है, ठीक है O परसन का Blood A वाले Blood Group वाले परसन को भी चड़ जाएगा, B वाले Blood Group वाले परसन को भी चड़ जाएगा और A B वाले को भी ठीक है लेकिन ओ वाले परसन को अगर ज़रुड़त है ब्लड रूप को तो ना A का काम आएगा ना B का ना A B का ओ वाले परसन को कौन ब्लड देगा ओ ही दे पाएगा ठीक है आरे च ब्लड रूप इस्टम में किसने डिस्कवर किया था का एट कारल आंस्टेइणर ने और एएएस वीनर ने इच ब्लड रूप के यहां पर महनी आरे पॉसिटिव और निगेटिव हो सकते हैं अब नौर्मल ब्लड प्रेशर की रेंज या होती है है ड़ट प्रेशर करेंज होती 120 चाशीं टॉप जो हैetu गैसी सिस्टालिक नंबर दिखाता है और जो जो ऐसी नंबर एक डिश्टालिक नंबर दिखाता économ । ताइप की अगे फाहने मेंडबा आ कि कि वहींद तो आपको नप्टाल में अब यहांपर relation between दिखाया गया है father और mother के blood group में ठीक है आप देख सकते हैं आगर यहांपर father का blood रूप A होगा और mother का blood group अगर A होगा तो child का blood रूप क्या हो सकता है A या O हो सकता है अगर B है father का, mother का B है तो बच्चे का हो सकता है A B, A B या B या O हो सकता है, ठीक है, तो यह दिखाया गया, पूरो वैसे इतना नहीं आपको जानना होता है, हम आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे जो फीचर से, जैसे आर्टरी का क्या फीचर या फंक्शन है, आर्टरी जो है oxygenated blood, यानि शुद्ध किया हुआ blood, ले करके जाती है, high pressure स हर्ट से लेकर पूरे बांकी body parts तक, यह आपको याद रखना है, ठीक है, वीन्स का क्या काम है, वीन्स जो है de oxygenated blood, जो है इखटा करती है हमारे organs और tissues से और इसको हर्ट तक ले जाती है, लेकिन capillary क्या directly नहीं, capillary connect होती है, arteries और वीन्स से, capillary सबसे छोटी unit होती है, आप जा oxygenated blood या फिर शुद्ध blood भेजने के लिए, heart में शुद्ध होने के लिए, हम में फंक्शन देख लेते हैं, अलग-अलग artery, capillary और वीन्स का, तो artery में सबसे पहले orta, यह largest principle artery इसको भूलते है, इसका काम होता है, oxygenated blood जो है, यह सारे parts में ले करके जाना, अपनी branches बनाते हुए जर important artery है, coronary artery, यह branch एक और्टा से निकलती है, जो कि oxygenated blood पहुचाती है, heart के tissues को, heart भी एक organ है और उसके tissues को भी oxygenated blood मिलना जरूरी है, तो heart के tissues को, यानि उसके उतकों को, oxygenated blood पहुचाता है, coronary artery, ठीक है, pulmonary artery कहा करती है, कि यह एक artery है, यह only artery है, जो deoxygenated blood कैरी करती है, यह कई बार question, cbsc वाले पूचते हैं अपने exam में, heart end के exam में, ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, कि एक मात्र artery जो deoxygenated blood कैरी करती है, वैसे तो सारी की सारी arteries oxygenated blood कैरी करती है, ठीक है, यह ध्यान रखना है आपको, तो यह blood कैरी करती है, heart से और lungs तक ले जाती है, purification के लिए, carotid artery क्या होती है, यह artery जो है, यह oxidated blood supply करती है, head और neck region को, wings की बारे में बात कर लेते हैं, कुछ important wings भी है, जैसे inferior superior vena keva, तो superior vena keva क्या करती है, यह deoxygenated blood जो है, यह वापस heart तक ले के जाती है, purification के लिए, कहां से लेके जाती है, thorax region से, head से, arm से, हाथों से, thorax region से और head से, inferior vena keva क्या करती है, deoxygenated blood जो है, abdomen और leg region से heart तक पहुंचाती है, coronary wings क्या करती है, कि यह deoxygenated blood को heart muscles तक पहुंचाती है, ठीक है, heart muscles से heart तक deoxygenated blood पहुंचाती है, purification के लिए, wings जो सारी होंगी, वो deoxygenated blood carry करती है, four pulmonary wings होती है, ठीक है, इन में से दो, क्या करती है, कि oxidated blood लेके आती है, lung से इसको heart तक पहुंचाती है, ठीक है, pulmonary wings, jugular wings क्या करती है, deoxygenated blood जो है, यह head region से superior venakeva से होते हुए heart तक ले जाती है, ठीक है, यह काम है इसका, आप चाहिए तो screenshot ले सकते हैं, अगर आपको ना याद रहे तो, बड़ते हैं हम लोग आगे, blood and its functions के बारे में बात कर लेते हैं, red blood cells या फिरित्रोसाइट्स क्या करते हैं, यह protein hemoglobin को carry करते हैं, जो oxygen को transport करता है, lung से लेकर rest of the body तक, white blood cells यानि की leukocytes क्या होते हैं, यह primarily responsible होते हैं, body को infection से बचाने के लिए, platelets या thrombocytes इनका क्या काम होता है, clotting का, यानि किरक्त के ठक्के जमाने का, जिसको coagulation में बोलते हैं, ठीक है, जहां पर injury होती है, वहां पर blood सूक सूक के एक network या फिर net बना देता है, ठीक है, ऐसा ऐसा net बना देता है, बहुत fine, इससे जो और ज्यादा blood होता है, वो बाहर नहीं आ पाता है, उससे, तो यह fine network बनना ही coagulation कहलाता है, अगर आपने BSC किया है, जो logic है, तो आपको पूरी process की पता होगी, कौन सा activate, कौन enzyme activate करता है, कौन सा vitamin इसमें जरूरी होता है, पूरी process उसमें बता जाती है BSC में, लेकिन हम लोग खाली competitive exam के रियारी करना है, तो हमको इतना detail जानना जरूरी नहीं है Plasma के बारे में बात कर लें, तो liquid component होता है blood का, ठीक है, और blood cells को पूरी body में पहुचाने का काम करता है, blood cells को nutrient पहुचाने का, waste products उससे हटाने का, antibodies बनाने का, protein जो clotting में required होते हैं, वो यहाँ पर होते हैं, chemical messengers, hormones, सब इसमें flow होते हैं, ठीक है Plasma में, अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, white blood cells के component, white blood cells के भी यहाँ पर division होते हैं, ठीक है, इनके parts होते हैं, अलग-अलग function करते हैं, functions को देख लेते हैं, अगर बहुत tough level की science पूछेंग, railway वगारा में, तो यह आ सकता है, basophils के होते हैं, normal white blood cells होते हैं, जो bone marrow में बढ़ते हैं, ठीक है, bone marrow में बनते हैं और इनकी संख्या तब तब बढ़ती जाती है, जब bone marrow के cells जो हैं, वो damage होते जाते हैं, parasites, infections और allergic reactions जहां पर भी होता है, तो वहां पर यह बढ़ जाते हैं, उससे लड़ने के लिए, isnofils क्या होते हैं, कि यह white blood cells के अंदर होते हैं, और इनका काम होता है, उन mechanism को control करना, जो दो तरह है कि lymphocyte होते हैं, ठीक है, T lymphocyte होते हैं, ठीक है, और एक B lymphocyte होते हैं, T lymphocyte क्या करते हैं कि हमारे immune cells को regulate करने के काम करते हैं, और infected cells जो गो सात हैं, बाड़ि में, directly उन पर attack करते हैं, ठीक है, इनफेक्टेट इम्वेक्टी ने को अटेक करते हैं, पिल लिंभ उसा इसको खा जाता है उसको चबा जाता है यह सकते हैं लोग या फिर उसको । अच्छराआ करता है और फोरेन् पाइटिकल्स इसको भी उसको घेर करके खत्म करता है। नूट्रोफिल क्या होता है यह बहुत common type का white blood cell है और body को infection से बचाने का normal काम इसका होता है, बढ़ते हम लोग आगे, अब blood related जो disorders है, जो diseases हो जाती है, जैसे iron deficiency, anemia, यह किसी कमी से होती है, यह होती है, पूर nutrition की बज़े से, blood में iron का content कम हो जाता है, ठीक है, यह जो तो होता है प्रेगनसी की दोरान ज्यादा तर विमेंस को उनका blood loss होता है, तो anemia के उनको लक्षन देखने को मिल जाते हैं, vitamin deficiency की बारे में बात कर लें, ठीक है, vitamin deficiency से हुआ anemia जो है, यह low level जब vitamin B12 या फोलिक एसिड का हो जाता है, poor nutrition के कारण, गलत खान पान कारण, तो यह इस तरह का पाती है, यह viral infection के कारण हो सकता है, drugs लेने कारण हो सकता है, या तो autoimmune diseases जो होती है, उसके कारण से हो सकता है, hemolytic anemia के बारे में बात कर लेंगर हम इसमें क्या होता है, कि जो red blood cells होते हैं, उनकी life कम हो जाती है, ठीक है, red blood cells जो होते हैं, जिनकी life 120 days होती है, वह जल्दी ही degener generate होकर मरने लगते हैं, खर्ट मोने लगते हैं, तब इस तरह का hemolytic anemia होता है, sickle cell anemia क्या होता है, यह hereditary blood disorder है, इसके बारे में भी और चर्चा करेंगे, आगे जब hereditary disease का चार्ट देखेंगे, hereditary disease का मतलब है कि अनुवानशिक होती है, यह विरासत की रूपे मिलती है म आता है या पिता से, ठीक है, red blood cells क्या होता है, इसमें एक rigid और sickle के shape में आ जाता है, sickle समझ रहे है, sickle का मतलब होता है, हसिया, ठीक है, हसिया से अगर आपके घर में सबजी काटी होगी, तो काटी जाती होगी, आपने इसका shape देखा होगा, हसिया के shape के हो जाते हैं, तो क् होना चाहिए, उतना नहीं रहता है, इतना surface area यहां पर कम हो गया, तो यहां पर क्या होता है, oxygen ज्यादा retain नहीं हो पाता है, RBC में, तो flexibility उसकी कम हो जाती है, और life threatening complications भी हो सकती है, bleeding disorder के बारे में बात कर लें, hemophilia, बहुत rare और inherited यह disorder है, ठीक है, ज्यादातर UK का जो kingdom था, उ इसमें क्या होता है, X chromosome में जो genetic defect होता है, उसके कारण होता है, यानि कि यह father से मिलता है, ठीक है, अपने बच्चों को, इसमें क्या होता है, कि blood clotting जो है, वो पूरी तरह से रुख जाती है, जो protein चाहिए होता है, blood में clot करने के लिए blood को, वो नहीं मिलता है, माल लिजे, इस रोग के होने वाले व्यक्ति को अगर कोई घाव हुआ, तो उसका blood जो है, रुकता ही नहीं है, उसके घाव से बहता ही जाता है, बहता ही जाता है, और पूरा 4.7 से 5 लीटर जो होता है, वो खाली हो जाता है, तो बहुत ही dangerous disease है, तो उस परिवार के बच्चों को, जिसको य इमोफीलिया में, इसमें भी एक हमारा जो clotting के लिए required factor होता है, जिसको wild brand factor बोलते हैं, यह scientist के नाम पर रखा गया, इस factor के नाम, देखो मैं आपको बता दू, coagulation जो है, बहुत complicated process है, ठीक है, इसमें बहुत सारे factor काम करते हैं, बहुत सारे protein काम करते हैं, बहुत सारे enzyme काम करते हैं, vitamins काम करते हैं, बहुत लंबा process होता है, जिससे रक्त का ठक्का जमता है, अगर किसी ने BSC किया होगा, जो logic से, तो second year या third year में आपने इसके बारे में जरूरूरू किसे पढ़ा होगा, डिटेल में, लेकिन अभी हम competitive exam के बात करते हैं, तो उतना ही आप ध्यान आता है factor, ठीक है, तो इस वज़े से उनका ठक्त का ठक्का नहीं जमता और उनको काफी बच करके रहना पड़ता है, छोटी मोटी injuries से, leukemia में क्या होता है, कि rapid production होता है, white blood cells का, ठीक है, abnormal तरीके से white blood cells जो है, वो बढ़ते जाते हैं, और वो अच्छी quality के नहीं होते हैं, वो bone marrow में इतने जादा हो जाते हैं, कि red blood cells और platelets को भी block करने लगते हैं, तो यह होता है, leukemia में, blood cancers की category में आता है leukemia, ठीक है, lymphoma blood cancer में क्या होता है, कि इसमें lymphocytes जो है, जो white blood cells, जो important हमारे immune system का part होते हैं, बहुत जल्दी जल्दी divide करने लगते हैं, और बहुत दिन तक जीवि ठीक होते हैं, माईलोमा cancer में क्या होता है, कि यह plasma cells को effect करता है, ठीक है, तो plasma cells को अगर एफेक्ट करता है, तो हमारा immune system weak हो जाता है, थलिसीमिया में क्या होता है, यह भी inherited disorder ठीक है, इनफ पोटीन जो है, हीमोगलोबीर नहीं बनता है, जिनको थलिसीमिया हो जाता है, ठीक ह उनका white blood cells जो है, उनके red blood cells जो है, उनमें enough oxygen नहीं carry हो पाता है, अब हमारी आँखों से related, ठीक है, आइस से related जो disorder है, उसके बारे में बात कर लेते हैं, हाँपर, कौन-कौन से disorder, किसके कारणर से होते हैं, कौन-कौन से lens लगाए जाते हैं, उन disorders को ठीक करने के लिए, सब से इसको short sightedness भी बोलते हैं, ठीक है, या near sightedness बोलते हैं, इसमें क्या होता है, कि जिस person को यह हो जाता है, उसको past की चीज़ें, तो अच्छे से दिखती है, दूर की चीज़ें वो नहीं देख पाता है, ठीक है, और यह किस कारण से होता है, यह अगर पूछ ले तो light ray जो है, ठीक है, वो retina के आगे बनती है, जैसे retina होती है, आपकी यह, ठीक है, आँखों के अंदर जो nerve carry करती है, तो focus उसका यहाँ पर बनना चाहिए, focus पहले ही बन जाता है, ठीक है, यहाँ पर, यहाँ बन जाता है, distance के कारण से आपका myopia हो जाता है, ठीक है, यह physics में भी आपने lens, इसमें क्या होता है, जैसे array पड़ती है, यहाँ पर, थोड़ा सा ऐसे file जाती है, ठीक है, तो जो focus आगे बन रहा होता है, रेटिना के, वो पूरा हो करके यहाँ बनने लगता है, ठीक है, तो बस यह सही हो जाता है, फिर, hypermetropia के बारें बात कर लें, तो just opposite होता है, myopia के इसमें person को, tour का तो दिखता है, लेकिन pass का नहीं दिखता है, ठीक है, refractive errors होती है, यह दोनों ही disease आई की, इसमें क्या करते हैं, यह वाला lens लगाते हैं, ठीक है, यह जो मैंने बनाया हुआ है, अच्छे बना देते हैं, इसको concave lens बोलते हैं, तो जब ray पड़ती है, यहाँ तो थोड़ा सा और converge होती है, तो जो image कहीं जाकर के retina के पीछे बन रही होती है, वो retina में बनने लगती है, ठीक है, इसकी पूरी testing होती है, और test करके यह चस्मा आपको लगवाय जाता है, ठीक है, Ampliopia के बारम बात कर लें, इसको lazy eye disease भी बोलते हैं, lazy eye disorder जो है, इसमें क्या होता है, कि एक आख से नहीं दिखता है, ठीक है, आदमियों को, मतलब जिनको यह हो जाता है, उनको एक आख से दिखना बंद हो जाता है, ऐसा इस कारण से होता है, कि हमारा brain जो होता है, वो एक ही आई को power देने लगता है, देखने की शक्ति की, ठीक है, एक आख से छिंग जाती है, प्रेज बारम बात कर लें, तो यह age related eye disorder होता है, ठीक है, इसमें eye जो है, मतलब हमारी आख जो है, उसका lens जो होता है, फोकस नहीं कर पाता है, रेटना पर, जो light ray पढ़नी चाहिए, ऐसे converge होकर, रेटना पर, इस वो रेटना मान लेते हैं, यहाँ पर पढ़नी चाहिए, तो जो यह lens लगा होता है, आई में, यह old age की कारण से थोड़ा खराब होने लगता है, ठीक है, तो इस disorder को कहते हैं, प्रस बायोपिया, ग्लुकोमा के बारे में बात कर लें, इसमें क्या हो कारण हो जाता है, हाई ग्लुकोस के कारण, और इसका क्या है कि इस से अगर आँखे चली गए तो बिल्कुल भी बच नहीं पाती है, ठीक है, मतलब उनको recover नहीं किया जा सकता है, एक क्रूमेटॉप्स, इसको क्या बोलेंगे, इसको color blindness बोलते हैं, या फिर color vision deficiency बोलते हैं, ठीक है, CBD, इसमें differentiate नहीं कर पाता आदमी colors में, और ऐसा आदमी railway में नहीं जा पाता है, ठीक है, एक बार फिर से genetic disorder एक्स क्रोमोजोम में होने वाले genes की वजह से होता है, ठीक है, इसलिए men's में जादा पाया जाता है, ठीक है, इसको इसी हारा color test से जो है, डागनॉस करते है color blindness भी इसमें कई type के होते है, protonopia होती है, जिसमें red color नहीं दिखता है अदमी को, ठीक है, डुट्रोनापियो में क्या होता है, कि green color नहीं दिखता है, और tritonopia में क्या होता है, कि blue color नहीं दिखता है men को, ठीक है, cataract के बारे मात कर लें तो clouding, ठीक है, lens के आगे एक जाला ब बन जाता है, ठीक है, तो जिससे क्या होता है, कि lens में cloud बन जाता है, और clump हो जाते हैं, protein, तो surgery से इस cloud को अटाना पड़ता है, ठीक है, तो cataract जो है, यह सही कीजा सकता है, operation से, strapismus क्या होता है, इसको cross dive बोलते हैं, यह तो आपने देखा ही होगा, कुछ लोग क्या करते हैं, कि उनकी eye जो है, वो same direction में line up नहीं होती है, ठीक है, मतलब आपने देखा होगा, कि कोई वक्ति आपने जरूर देखा होगा अपने life में, कि उनकी eyeballs जो होती है, वो इस side होती है ठीक है, इस side, तो वो देखते कहीं हो और है, उनको दिखता कहीं हो और है, ठीक है, या तो वो बिल्कुल एक ही तरफ देख रहे होते हैं, और उनको सब तरफ दिखता है, तो इसको बोलते हैं, disorder को strebsmus, इस disorder होता क्यों है, इसकी simple बात कर लेते हैं, कि जब उनकी eye muscles जो होती सब्सक्ति का मजाक नहीं उडाना चाहिए, बोन्स के बारे में important facts अगर हम लोग देखें तो, बोन्स की study को astrology बोलते हैं, ठीक है सबसे पहली चाहीज हो गई, जब बच्चे का जर्म होता infant के रूप में, तो 300 bone होती है उसकी body में, और जो fuse होती जाती है बाद में, तो 206 जाता है और आपके state pieces वाले भी इसको पूछ सकते की collagen कौन साओ protein है जिससे bone बनती है calcium phosphate के साथ मिल करें, longest bone कौन हमारी human body में femur है, smallest bone कौन है step is है, और bones से bones जो जुडते है, tough fibrous tissue से उसको बोलते हैं ligament, ठीक है, और bone muscle से किस से जुडती है, tendon नाम के, आपके connective tissue से, flexible tissue जो हम bone marrow बोलते हैं, तो इसी flexible tissue के अंदर, red और white blood cells जो हमारे शरीच के बनते है, bone marrow में, ठीक है, highloid bone क्या होती है, located होती है, base of the tongue में, और ये एकमात रहसी bone है, जो body में कहीं भी किसी दूसरी bone से attached नहीं है, ये काफ़ important question बन सकता है, axial skeleton जो होता है, इसमें bones होती है, skull की, ear की, rib cage की, verbal column की, sternum की, और highloid bone, total 80 bone होती है, हमारे axial skeleton में, ठीक है, appendicular skeleton में क्या होता है, बांकी की 126 bone होती है, osteoporosis जो होती है, ये bone disease है, जिसमें क्या होता है, कि bone का mass जो है, और density, घटी जाती है, ठीक है, उनका calcium जढ़ता जाता है, कहते हैं, आम पूल चल की भाषा में, और fracture कर रिस्क बढ़ जाता है, ज्यादा तर old age में, या pregnant women's में, या फिर जो women's, जिनमें calcium की कमी पाई जाती है, उनमें सीजने देखने हो की मिलती है, रिकेट्स के बारे में बात कर लेते हैं, तो bones जो है, बच्चों में, छोटे बच्चों में, दस साल से कम उमर के बच्चों में, vitamin D के कारण soft होने लगती है, ठीक है, उनके हाँ जो हैं, श्ट्रेट नहीं रहते हैं, बलकि spongy हो जाते हैं, क्योंकि bones उनकी spongy हो जाती है, इसको भी गठिया भाई बोलते हैं, कैलिशियम जो हमारा nutrient होता है, bones के build-up होने में, ठीक है, तो कैलिशियम की गोलियां लोग खाते हैं, जिनकी bones नहीं अच्छी build-up हो रहे होती हैं, बच्चों को tablet दी जाती है, प्रेगनेट विमें इसको कैलिशियम के dose दी जाते हैं, ठी ठीक है, तो vitamin D इसलिए necessary होता है, vitamin D directly नहीं काम आता है, लेकिन body को कैलिशियम absorb करने में help करता है, अब bones के बारे में बात कर लेते हैं, तो skull में 22 bone होती है, उनका division दिया हुआ है, कि cervical vertebrae में 7, thoracic और dorsal vertebrae में 12, lumbar vertebrae में 5, sacral vertebrae में 1, और coccygeal vertebrae में 1, ठीक है, ribs, ribs कित ठीक है, 14 pair में होती है, 28 एक हाथ में, toe bones और phalanges ये 14 होती है, इस foot में 28 हो गई, wrist और carpals ये 8 होती है, इस wrist में, याने कि 16, ankle bones और tarsals ये इच ankle में 7, याने कि total body में 14, metacarpals याने कि 5, एक तरफ तो 2, तरफ 10, metatarsals ये 5, एक तरफ 10, दो तरफ, ears में 3-3 तो 6 हो गई है, ठीक है ठीक है, total number of bones हो गई, 184, बची, single bones, single bones कौन कौन सी है, sternum, जो chest में होती है, high weight, जो neck में होती है, और number of single bones के बल दो होती है, याने कि, एक हड़ी, ठीक है, एक ऐसी साबूत हड़ी, मतलब जो जादा किसी से joint नहीं बनाती है, और pair of bones, जो हमारी body में होती है, जैसे scapula, ठीक femur, tibia, fibula, humerus, ulna, radius, pelvic bone, total कितनी हो गई, 20, ये pair में होती है, ठीक है, मतलब, दो दो के pair में होती है, अब types के बारे में बात कर लेते है, long bone किसको बोलते है, radius को, ulna को, humerus को, femur को, tibia को, और fibula को, short bone, wrist or ankle bones हो गई, flat bones हो गई, skull bones, sesmoid bone हो गई, patla, irregular bone हो गई, pelvic bone, bones of spine, types of joint के बारे में बात करें, तो ball and socket joint कहां पर पाया जाता है, आपके shoulder और hip region में, hinge joint कहां पर पाया जाता है, knee और elbow में, pivot joint कहां पर पाया जाता है, neck में, ellipsoidal joint कहां पर पाया जाता है, base of the index finger में, saddle joint कहां पर पाया जाता है, base of the thumb में, gliding joint कहां पर पाया जाता है, wrist और ankle में, ठ लिवरी ग्लैंड के दोरा सिख्रीट होता है इसका काम क्या होता है स्टार्च को माल्टोज में कनवर्ट करना ठीक है इंग्रेडियन्स या फिर सिंपल कंपोनेंट्स में तोड़ना ठीक है यह समझना है आप उकल भिलाके तो कोई भी अगर एंजाइम का फंक्शन लिखाओ तो क्या करेगा वो जो कॉंप्लेक्स मेटिरियल होगा जैसे कि स्टार्च उसको सिंपल मेटिरियल जैसे माल्टोज मे कनवर्ट करेगा गैस्ट्रिक लाइपेज यह स्टमक में बनता है इसका मतलब इसका काम होता है बटर फैट को फैटी असीड या ग्लिस्रॉल में कनवर्ट करना ट्रिप्सिन जो पैंक्रियास में बनता है इसका काम होता है प्रोटीन को पेप्टाइड्स में कनवर्ट करना काइमो ट्रिप्सिन का काम होता है प्रोटीन को पेप्टाइड्स में कनवर्ट करना स्टिप्सिन यानि पैंक्रियाटिक लाइपेस का काम होता है फैट्स को फैटी एसिट्स और ग्लिस्टरॉल में कनवर्ट करना कार्वॉपॉली पेब्टाइड का क्याम होता है v装ंकरियास में बन पेप्टाight को अंपी एस्द रह्लेज की सब्सक्राम होता है । करना किं एक चीज़ ओर ध्छान रखिये हां कि एकुआम को पहचानने काक्ट एक फॉर्मॉला होता है यह वी कैसे अगे लगा होना है थिक है heart Conte專न करने के जिए जो ऑफ करना है ces enons के कहान हुटार है हम्ल एंस और डृक यहां पर करना है Maltase जो कि Small Intestine भी बनता हैок माल्टोस को Glucose की किiram में डाइजेस्ट करना। सुक्रेजिस का काम होता है सुक्रोस को Glucoseा और Fructose में तोड़ना या डाइजेट करना। Lactase का काम होता है Lactose को Glucose और Galactose में तोड़कर डाइजेस्ट करना है हमारे बॉडी में मिनेरल के क्या क्या फंक्शन है कालिश्यम का क्या है formation of bones or teeth के clotting of blood में काम आता है और nerves और muscles को भी कहीं न कहीं control करता है उनके contraction relaxation में फास्वोरस का क्या है important component है हमारे ATP का NDA का RNA का NADP का FAD का तो इसका immense role है molecular level पर और self function में यह mineral जो हमारा help करता है teeth और bones को formation में human body में और acid based balance को हमारे body में control करता है iron का क्या काम है iron का काम है blood hemoglobin में और cytokromes में ठीक है myoglobin बनाने में इसका important role है इस mineral का sulfur के बारे में बात कर ले तो अलग अलगतर है कि amino acids बनाने में इसका important role है यह coenzyme A बनाने में काम करता है iodine की बारे में बात कर लें तो जो thyroid hormone जो होते है T4 और T3 तो indirectly जो है help करता है basal metabolic rate में sodium का काम क्या होता है sodium strictly required है हमारे nervous impulse के लिए ठीक है और water और acid base balance जो होता है body में उसको बना रखने के लिए इसको important osmotic controller मना गया है calcium की तरह potassium भी nerve impulse के conduction के लिए जरूरी है और osmotic controller के रूप में काम करता है magnesium के बारे में बात कर लें तो as a core factor इसका बहुत important role है enzyme linked psychological processes में और ATP dependent metabolic reactions में ठीक है ये neuromuscular functions को control करता है chlorine के बारे में बात कर लें important mineral है gastric juice का जो की HCL बनाने में help करता है और acid base balance जो stomach में है उसको maintain करने में help करता है और कुछ important hormones लेख लेते हैं major वाले gastrin यह स्टमक में बनता है इसका काम होता है stomach को stimulate करना जिससे gastric acid release करे और stomach lining की growth को आगे बढ़ाए ग्लुकागोन यह कहां से release होता है isolates of langer and cells जो होते हैं इसका काम होता है blood glucose level जो है उसको बहुत कम होने से रोकना ठीक है insulin यह pancreas में बनता है इसका काम होता है कि यह regulate करना कि body कितना carbohydrate और fat जो है वह use कर रही है हमारे food का ठीक है यह करता क्या है कि liver cells को stimulate करता है skeletal muscles को कि fat tissues को जो है उनको absorb किया जाए fat tissues और हमारे जो liver के cells है वो खाने में glucose को absorb करें blood के थूँ यह इसका काम होता है और बांकी और भी खाफी major काम है insulin के लेकिन अभी आप खाली मोटा मोटा इतना ही जाने ठीक है कि हमारा body कैसे carbohydrate और fat को हमारे खाने में जो मौझूद है उसको कैसी use करता है यह regulate करना काम है कॉलेक साइटो काइनन क्या होता है यह duodenum में बनता है ठीक है यह production of bile को stimulate करता है और एक तरह से digestion में improvement को promote करता है ठीक है अब बड़ी आंत का part होता है ठीक है और फूड को जो है तुरंत तुरंत स्टमक में खाली होने से रोकता भी है मेलटॉन यह पीनियल ग्लैंड भी बनता है ठीक है इसको sleep hormone बोलते हैं यह हमको को अच्छे से सुलाने में मदद करता है यानि कि जब हम अच्छा सोते हैं तो मेलेटॉन कहीं न कहीं release होता है इस्ट्रडाइयोल या फिर इस्ट्रडाइयोल इसको बोलते हैं इसको में फंक्शन है कि reproductive system जो females में होता है उसको mature करना और maintain करना estriol इसको E3 बोलते हैं ठीक है E3 estriol ये placenta से निकलता है ठीक है placenta से obviously अगर placenta से निकल रहा है तो जायर सी बात है कि pregnancy में इसका high level देखने को बिलेगा खास कर कि child के birth से पहले आपको इसका high level देखने को बिलेगा estriol जिस chemical से बनता है ये majorly कहां से मिलता है ये adrenal gland जो होता है baby का उससे निकलता है तो अगर estriol का level जो है high पाया जाता है तो ये इस चीज का indicator है जो कि जो fetus जो है वो पल रहा है मदर के womb में वो स्वस्थ है ठीक है estriol ये even होता है ठीक है तो E3, E2, E1 इनका नाम जोरू जहान रखिएगा जो major estrogen होता है उसके तीन ये important part है तो E1 क्या करता है ये ovaries में बनता है सबसे पहले तो adipose tissue और adrenal glands में बनता है ठीक है ये post menopausal women में काम आता है ठीक है जिनका क्या करते हैं कि menstrual cycle बंद हो जाती है उस women में ये काम करता है ठीक है ऑक्सिटोसिन की बारे में बात कर ले तो ये hypothelmess में बनता है ये contraction में help करता है warm के child birth or lactation में ठीक है जिसे बच्चे का जन्म होता है वो मा से बाहर आता है मिल्क का movement होता है ये breast तक ये इसको promote करता है milk जो है वो निपल से बाहर आया और बच्चे को मिले उसको उसमें भी oxytocin का काम होता है ठीक है sexual arousal में mother infant bonding में ठीक है और coital pleasure में इसका रोल होता है प्रोजिस्टेरॉन के बारे में बात कर ले तो corpus luteum जो है वहां पर बनता है corpus luteum कहां पर है ठीक है corpus luteum जो है structure cup बनता है ठीक है ये allical follicle का remnant होता है ठीक है उसका बचा हुआ पार्ट होता है जो egg के formation के दोरान उस इसको in close करता है ठीक है यह सब चीज़ें जो है lost हो जाती है period के बाद ठीक है यह तो पता ही होगा आपको लेकिन अगर अगर conceive करती अभी में तब इसका रोल होता है प्रोजिस्टेरॉन release होता है ठीक है इसके द्वारा यह pregnancy में help करने के लिए release होता है fertilized egg जो निकलता है उस दौरान तो अगर तो pregnancy achieve हो पाती है तब तो इसका काम आगे बढ़ता है वरना यह वहीं पर degenerate हो जाता है breakdown हो जाता है प्रोजिस्टेरॉन का जो level of all हो जाता है और new menstrual cycle के लिए prepare हो जाता है testosterone के बारें बात कर ले कि यह तो testis में बनता है men के ovaries में बनता है women के लेकिन कहुत कम मात्रा में men में क्या होता है कि male का जो internal external reproductive organ है उनके development में help करता है ठीक है fetus phase में भी mature phase में भी production of sperm जो है adult life में उसको regulate करता है testosterone testosterone इसका में boys के जो facial hairs होते जो weirds निकलती है उसमें important role होता है इसका testosterone का women में testosterone थोड़ा थोड़ा पाये जाता है और female sex hormone जो है estradiol में यह आखरी में estradiol में convert हो जाता है अब कुछ diseases के बारें बात कर लेते हैं type of diseases यानि कि कौन से disease किस type की होती है जैसे कौन genital disease hair lip club foot mongolism spastic paraplegia ठीक है तो यह कौन genital disease है hereditary disease जो मितलब अनुवानशिक होती है वो है hemifolia और albinism albinism क्या होता है कि इसमें पूरी body में melanin होता ही नहीं है या फिर बहुत ही कम मात्रा में होता है तो जिसको albinism होता है उस person को albino बोलते है albino person क्या होता है कि बहुत ही pink color की उसकी skin होती है ठीक है बहुत ही pink और धूप में बहुत ज्यादा reddish हो जाती है dietary deficiency diseases के बारे मात कर ले तो scurvy, rickets, beriberi, anemia यहने की जो food nutrients जो मिलना चाहिए नॉर्मली वो अगर कम मिल रहा है तो यह होती है hormonal diseases, goiter, diabetes, mellitus, acromigaly, dwarfism यह hormonal diseases है hormonal imbalance से होती है goiter, diabetes, mellitus, acromigaly, dwarfism जो मारा thyroid से नहीं काम करता है उसके विज़े से यह होती है infectious disease जो viral होती है जो virus से होती है वो AIDS है, chicken pox है AIDS वैसे तो नहीं होता है कि खाने पीने से या किसी के saliva से AIDS जनरली sexual intercourse के बाद, मतलब infected person के साथ sexual intercourse के बाद होता है chicken pox, common cold, german measles, influenza, jaundice, measles, mumps, poliomyelitis, rabies, dengue fever, laasa fever यह infected person के साथ रहने से, उनका saliva share करने से, उनके droplet share करने से नाक मुह से निकले वी उनसे होता है, infectious disease जो bacteria से होती है वो है cholera, whooping cough, diptheria, gonorrhea, leprosy, demonia, syphilis, titnes, typhoid, tuberculosis, plague infectious disease जो fungal होती है, ringworm, athletes, foot, thrush, protozoven disease कौन से होती है malaria, amoebic, dysentery, sleeping sickness का laser, infectious disease जो warm से होती है वो malaria होता है, tape warm होता है, pin warm होता है, degenerative disease होती है यानि कि उम्र धलने पर, ठीक है, जवानी उतरने पर होती है, वो है बालों का गंजापन, बालों का गिरना, presbyopia, cataract, आँखों की लेंस में वो cloud जम जाना, cataract जम ने देखा ही, osteoarthritis यानि की calcium का कम होना bones में, Parkinson's disease और osteosclerosis, arthrosclerosis, immunological disease के बारे में बात कर लें, तो hay fever, asthma, rheumatid arthritis, और nettle rash, ठीक है, यानि immune system के बीक होने से जो होती है, neoplasty disorders, जो है, वो warts है, moles है, और cancer है, organism, जो disease cause करते हैं, या फिर disease को आगे बढ़ाते हैं, transmit करते हैं, जैसे vibrocalorie, यह किस से होता है, vibrocalorie जो organism है, यह जो आपका virus है, यह क्या करता है, यह cholera करवाता होता है, salmonella typhi bacteria, इससे typhoid होती है, salmonella paratyphi, इससे paratyphoid होती है, यह सब bacteria है, ठीक है, जहां पर जो चीज़ा भी बताऊंगा, plasmodium जैसे, plasmodium क्या है, यह bacteria नहीं है, इससे malaria होता है, varicella zooster से chicken pox होता है, rubella virus से measles होता है, rubella virus से german measles होता है, इस baudeterilla produces bacteria से whooping cough होता है, corny bacterium diptheria, इस bacteria से diptheria हो जाता है, niseria coronaria, यह जो है बहुत गंदी disease मानी जाती है, जनरली आपको नहीं इंडिया में देखने को बिलती है, यह western origin की disease है, ठीक है, prostitute से साथ sexual intercourse जो जादा करते हैं, उनको होती है, इसमें degeneration होने लगता है, sexual parts का, private parts का, mycobacterium lipri, illeprosi हो जाती है, इस bacteria से, tryponema palladium इस bacteria से syphilis हो जाता है, closterium titani, इस bacteria से ditney होता है, mycoplasma pneumonia, ठीक है, इस जो amoeba से क्या होता है, इस से pneumonia होता है, यर्षीनिय, pest zajas season Rum Artist, mycobacterium tuberculosis इस bacteria से tuberculosis होता है, trypneos期, सिक्ष noi, sleeping sickness हो जाती है, sleeping sickness, leishmania से क्या होता है, kalasar होता है, ins fifteen virus, Leptospirosis होता है, H1N1 से क्या होता है, Swine flu, H5N1 से क्या होता है habion influenza जायानि historically by प्रुट हेवाँ मनें की भुटा को आप नाइड ब्लेंड नेसिपसे होता है किसकी कमी से're ोष्र्षर नियर्टिंस में अगर इस स्की कमी है तो ये होगा नाइड ब्लेंड ये विटामिन एकि कमीसे बेरी बेरी विटामिन बी पुलते एको एनेमिय यह में पुन सकता पूल गया इंपेरड ब्लड लॉटिंग विटामिन के कमीसे osteoporosis ये calcium की कमी से goiter ये iodine की कमी से coacher कर ये protein की कमी से zerophthalmia ये vitamin A की कमी से hypokalemia ये potassium की कमी से hyponatremia ये sodium की कमी से hypomagnosemia ये magnesium की कमी से pelagra ये niyasin की कमी से common और alternative name जो हैं disease के जैसे leprosy ये hansin disease बोलते है इसको heart attack को myocardial infraction बोलते है medical की भाशा में आपका rabies को hydrophobia बोलते है ठीक है पानी से डरने लगने लगती जिसको kutta काट लेता है जिसको rabies वाला kutta काट लेता है उसको blood cancer को leukemia बोलते है baldness को alopecia बोलते baldness को एम बाशा फे Wi- 56Beam whooping of को क्या बोलते है! resulting Burtusis को बोलते है short side को kya बोलते है मायोपिया बोलते हैं, लॉंग साइट को हाइपरमेट्रोपिया बोलते हैं, नाइट ब्लेंडनेस को निक्टैल्पिया बोलते हैं, रैबिट फीबर को ट्लुरेमिया बोलते हैं, और कलर ब्लेंडनेस को एक्रोमेटोप्सिया बोलते हैं, लेजी आई को एम्लायोपिया बोलत आप लीट्स फूट को टीनिया पेडिस क्या हो गाला अजर ब्लैक फीवर और डमडम फीवर इसको क्या बोलते हैं विश्रल लिश्मैनियस स्लीपिंग सिक्नेस को बोलते हैं लेकिन अगर एक्जाम दे रहें तो यह वन लाइन रो बनाती हैं अगर स्टेट पीसेश दे रहें तो बहुत बड़ी-बड़ी मैचिंग बनाती हैं और मैचिंग करना उतना असान नहीं है आपको सारे मैचिस पता होने चाहिए ठीक है आप से आ सकता है कि यहां पर लिखा हुआ डिसीज का नाम ठीक है डिसीज और यहां पर लिखा हुआ है बॉडी पार्ट एफेक्टेड तो तब ही आप कर पाएंगे जब आपको पूरी जानकारी होगी बढ़ते हैं आगे लिस्टिंग देखते हैं ग्लुकोमा किसको एफेक्ट करता है आखों को ट्रैकोमा किसको एफेक्ट करता है आखों को सकर्वी गम्स में होता है यानि मसूडों में रिकेट से बॉन्स में होता है मैलेडिया स्प्लीन को एफेक्ट करता है टाइफॉड इंटस्टाइन को यानि आतों को गवाइटर किसको एफेक्ट करता है थाइर इस्किन में विटिलीगो इस्किन में लेप्रॉसी इस्किन और परिफेरल नर्वस में पॉजनिंग डिसीज यानि कि कौन सा पॉजन कौन सा अलिमेंट पॉजनिस बनता है और यह भी डिसीज होती है प्लमबिमिजम यह लेड़ पॉजनिंग से होती है इटाई इटाई यह कड्मियम पॉजनिंग से होती है मैड हेटर्स डिसीज ये मरकरी पॉजनिंग से होती है, मिनमेटर डिसीज ये मरकरी पॉजनिंग से होती है, मीजो थेलमिया ये अबस्टस से होती है, बिसिनोसिस ये ब्राउन लंग डिसीज ये कॉटन डस्ट से होती है, ब्लैक लंग डिसीज ये कॉल डस्ट से होती है, सिल टांसमिट होती है उसके बारें बात कर लिए अगर हम सेक्थ सेast fly ہے उससे क्या होती है sleeping sickness कि अप्ठेल होती है उससे क्या होता है कालाजर ट्रान्समिट होता है ऐनोहाफ्सलीज मस्कीटो या मेलेडिया को ट्राण्समिट करते हैं एक परसन से दूसरे परसन तक ड्रोडेंट्स जो ट्रांसफर करते हैं डिसीज वो है विबोनिक प्लेग रोडेंट्स लेप्टोस्पिरोसिस को ट्रांसफर करते हैं एक परसन से दूसरे परसन रोडेंट्स यहां पर लिखा है तो कोई भी हो सकता है रोडेंट्स सब्सक्राइब करते हैं कोई भी अनिमल दांतों वाला रैबिट से ट्लिरेमिया ट्रांसफर होता है ठीक है पोल्टरी से एवियन इंफ्लेंजा और बड़ फ्लू ट्रांसफर होता है पिग्स पिग्स में क्यूलेक्स मस्कीटों के तुरू जैपनिस इंसफलाइटिस ट्रांस होता है ठीक है टिक्ट कम दा च्रों गैंतुएं फ्रूट बैट से निपा वारे सटांसफर हुआ था केरल में मामला आया था बहुत यह चर्चा में रहा था अगर आपको ययाद हो तो तो पार्किंस हं इसमें डिर्वर करता है ते और सेंटल नर्वश सिस्टम को मतलब मीन करता है इसको खराब करता है motor skills cognitive processes और other functions Parkinson's disease में nervous system प्रभावित होता है degenerative disease यानि कि उम्र के ढलने के कारण Alzheimer's disease यह एक dementia है ठीक है और इसमें क्या होता है कि memory loss होती है thinking change होती है person की और behavior में change आता है down syndrome में क्या होता है यह trisomy 21 कहते हैं इसको इसमें क्या condition होती है कि extra genetic material जो होता है यह आ जाता है chromosome का नंबर जो है change होता है और child जो है physically or mentally गलत तरीके से develop होता है ठीक है या तो under developed हो जाता है या तो फिर abnormally developed होता है course of course disease syndrome में क्या होता है कि neurological disorder होता है और thymine यानि vitamin B1 की कमी से brain को effect करता है bulimia क्या यह eating disorder है और इसमें क्या होता है कि food intake जो है वह प्रभावित होता है यानि कि person तो बहुत जादा खाना खाता है या बहुत कम खाता है बहुत लंबे समय तक food intake को delay करता है बहुत जादा खाना खाता है या फिर बाद में उसको self low तो इस्टीम जो है होने लगता है ठीक है तो यह खान इस रिलेटेड डिसॉर्डर है अन्रोक्षिया में क्या होता है यह इतिंग डिसॉर्डर है ठीक है इसमें healthy body weight जो है maintain नहीं कर पाता person और इसको एक obsessive fear हो जाता है बहुत भयानक डर बजन को बढ़ने से ठीक है और distorted self-esteem और यह manipulation के कारण मतलब इसके symptoms है प्रोजेडिया में क्या होता है कि extreme rare genetic condition होता है जिसमें बहुत ही कम उम्र में आपको देखने को मिलने लगते हैं बुढ़ापे के symptoms उस पच्चे में ठीक है यह condition आपकी पा नाम की movie में दिखाई गई थी अकर आपको यादो अमिताब बच्चन के character को disease दिखाई गई थी dyslexia में क्या होता है कि developmental reading disorder होता है ठीक है और dyslexia किसको दिखाया गया था तारे जमीन पर जो film आई थी उसमें उसमें जो बच्चा होता है उसका नाम नहीं recall कर पा रहा हूं उसको दिखाया गया था इसमें dyslexia जिसको होता है कि brief detail क्या क्या है जैसे सबसे पहले graves, grave disease में क्या होता है कि Robert Grave के नाम पर इसका नाम रखा गया है जिस डॉक्टर ने इसको सबसे पहले describe किया एक autoimmune thyroid disease या disorder इसमें thyroid gland stimulate हो जाता है, auto antibodies के द्वारा over reactive हो जाता है और thyroid hormone प्रोडक्शन बहुत ज्यादा होने लगता है तो abnormal conditions हो जाती है additions disease के बारे में बात करने तो इसमें क्या होता है कि adrenal gland जो है जो हमारा body response और stress और balance को control करता है body salt or water को यह effect होता है additions disease में diabetes mellitus में क्या होता है कि body में insulin नहीं बनने लगता है ठीक है, isolates of langerans निकलता है हमारा pancreas से insulin वो कम निकलता है जिसके current से high level देखा जाता है sugar का body में diabetes mellitus की बात कर रहा हूं ठीक है diabetes insipidus नहीं acromegaly condition में क्या होता है कि growth hormone जो है बहुत ज्यादा स्त्राव इसका होने लगता है जिससे बहुत ज्यादा person की height ज्यादा मेल्स में देखा जाता है कम females में में क्या होता है कि बहुत ज्यादा height बढ़ा देता है person की उसके हाथों के size abnormal तरीके से बढ़ जाते हैं ठीक है appearance face का बहुत अलग हो जाता है चिंपैंजी जैसा हो जाता है वगयर वगयर कुशिंग syndrome की बारें बात कर लेते तो excess production जो cortisol का होता है या फिर excess जो steroid ले ले लेते हैं लोग उनको अस्थमा या eczema हो जाती है तो इसको कहते है कुशिंग syndrome अब कौन से doctor किसके specialist होते हैं देख लेते हैं जैसे neurologist nervous system का specialist होता है 시क दीटिस्ञ नेफिरोलोजिस्ट किडणी का होता है एंडैस्टरेंट्री女ोजिस्ट qisterail illness का होता है dub AO also का होता है घमेटिलोजिस्ट ब्लेड का होता है और हेमेटिलोजिस्ट जॉइंटS मसल और बॉन्स का होता है पल्मॉन लॉजिस्ट होता है Lawrence Tradition का offhthalmologist होता है आय का on belongings होता है Cancer का certificat dllä nanos dmouth之 a skin का gerontologist होता है लिज्ट परसन का झाफ Chiroprosy Deutrition होता है Infant और Children का Podiates किसा होता है Feed का यानि पेरों का Types of Medicine के बारे में बाद कर लें Jau Anti-paratric Medicine होती है वो किसले होती है Body का Temperature कम करने के लिए Antiesitamine क्या होता है कि Medicine जो Allergies और Cuff से यहाँ पर निजात दिलाने के लिए प्रवाइट कि जाती है लिखी जाती है लॉकटर की दौराprogram Vki दॉरा Antiflatulence क्या होता है Intestinal gas को कम करने के लिए लिखते हैं दॉक्तर Antispasmolic क्या होता है, medicine जक्यों ở 자蝕 स्टमक में होते हैं उसको Reduce deposits करने के लिए Anticid क्या होता है कि stomach acidity क्या होता है Anti-Helmin, ठीक क्या होता है, कि Body को, Body में जो Parasitic, Sorry, Worms आ जाते हैं, उसको हटाने के लिए होता है Anti- Sorry, Eftamine, Eftamine क्या होता है, Energy बढ़ाने के लिए और भूँख कम करने के लिए, ठीक है Anabolic Steroids क्या होता है, Medicine जो Muscles को, मतलब Muscles को, उसके Performance को Improve करने के लिए Sports में इस्तमाल की जाती है Antibiotic, जो Bacterial Infection को Cure करने के लिए, Beta Blocker क्या होती है, कि Heart जो है, कम Work करें, ठीक है, जिनको High Blood Pressure होता है, उनके लिए Beta Blocker दी जाती है Decongestant क्या होता है, कि Medicine जो उन लोगों को दी जाती है, जिनको Lung Infection होती है, जिससे वो आसानी से सांस ले सकें ठीक है, Congestion, Lung में कम करने के लिए, Diuretics क्या होती है, कि जो Discharge होता है, Urine का Urinary Bladder से, उसको बढ़ाने के लिए Expectortant क्या होता है, Medicine जो Help करती है, Mucus Lung से निकाल ले में, ठीक है, जो कफ जम जाता है फेफडों में, उसको निकालने में जो Help करती है, वो Expectortant होती है Lexative क्या होती है, Constipation से जो रहा दिलाती है, ठीक है, कबस से Statin क्या होती है, कि Medicine जो Cholesterol को Maintain करती है, Regulate करती बॉड़ी में, वो Statin है, Transclosure क्या होता है, Anxiety को Reduce करती है, और Calmness ले करके आती है, इसको जनरली लोग नशा करने के लिए उसकरने लगते हैं, आजकल Commonly Used Drug कौन सी है, Paracetamol, यह किसले यूज़ की जाती है, Fever को Treat करने के लिए, Pain Killer के फॉर्म में यूज़ की जाती है, अब Drug जो Asthma के Treatment में इस्तमाल की जाती है, वो क्या होती है, Cellbutamol होती है, Drug जो यूज़ की जाती है, Cold को Treat करने के लिए, Allergy Symptoms, जो Sneezing, Itching, Watery Eyes और Aninose के होते हैं, वो है, Satrizyn, यह दी जाती है, ठीक है, मतलब जुकाम में, जो यूज़ की जाती है, Viral Infection, Swine Flu को Treat करने के लिए, वो क्या है, Tamiflu, जो Drug Commonly Use की जाती है, Maladia को Treat करने के लिए, वो है, Cloroconine, अब कुछ important drugs हैं, जरूरी नहीं है कि यह सारे exam में आए, कुछ में आ सकता है, ठीक है, जैसे anti-inflammatory drug जो है, यह animals को दी जाती है, ठीक है, यह ज़्यादा तर Vultures की death होती है, चीलों की उसका कारण यह बना है, ठीक है, जो anti-inflammatory drug लेने वाले animals की body को खाते हैं, उनके मर्दे के बाद, तो वो कौन सी drug को पाई जाती है उन animals में, या फिर मरी हुई Vultures में कौन सी पाई जाती है, डाइकलोफिनेक, इस pesticide को, यह pesticide है, जो की ban कर दिया गया है Western countries में, लेकिन इंडिया में अभी पी चल रहा है, harmless insect जो होते हैं, जो हमारे खाने को बरबात करते हैं, ठीक है चिडियों के खाने को बरबात करते हैं, ठीक है, उनको मारने के लिए दियाने माला यह pesticide कौन सा है, endosulfan, यह ban कर दिया क्या है Western countries में, इंडिया में भी चल रहा है, जो drug जो है go pill, ठीक है, यह pilots के दोरा यूज़ की जाता है अपनी performance बढ़ाने के लिए long duration में, ठीक है, और जिससे कि उनको नीद ना आए और उनको जल्दी थकान ना हो इसके लिए खाते हैं, वो है modafinil, जो pain killer बैंड कर दी गई ज्यादातर countries में, लिवर toxicity के लिए, तो यह है नाइम सलाइड, अब यह बैंड कर दिया गया है, cows बैफेलो में, milk output बढ़ाने के लिए लोग इसको इ ले बेच सकते हैं, जो drug Viagra के नाम से बेची जाती है, वो क्या है, वो है sildenafil citrate, और Viagra का use पता ही होगा आपको, बढ़ते हैं common और scientific names of vitamins, ठीक है, retinol, इसका common name क्या है, vitamin A, scientific name thiamin है, common name है B1, riboflavin है, B2 common name है, pentothenic acid का है B5, pyridoxin का है B6, niacin का है B3, biotin का है B7, folic acid का है B9, cobalmine का है B12, ascorbic acid का है vitamin C, calciferol का है vitamin D, tocopherol का है vitamin E, और phytomenadion का है vitamin K, vitamin A का एक form है, ठीक है, retinol किसका form है vitamin A का, बढ़ते हैं आगे हम लोग, important standard of human health, इसके बारे में अगर हम बात कर लें तो pulse rate जो है, यह 72 pulses per minute के इसाब से चलता है, ठीक है 72 बार हमारा दिल normally एक minute में धड़कता है, blood pressure systolic होना चाहिए 120 mmHg का, Hg के मतलब mercury और diastolic होना चाहिए 80 mmHg से, body mass index या फिर इसको cutelate index बोलते हैं 20 से 25 होना चाहिए 20 के नीचे तो आप underweight 25 के उपर हैं, तो आप overweight हैं, मेरा यहां पर है करीब 26 के उपर, body temperature is 37 degree Celsius, और Fahrenheit में 98.6 Fahrenheit होना चाहिए, दोनों इमें यह आपको पता होना चाहिए, डिगरी में भी और Fahrenheit में, pH level जो human blood का कितना है, 7.35 से लेकर 7.45 तक, eyesight 6x6 की होनी चाहिए, normal cholesterol level 200 mg पर DL होना चाहिए, पर decaliter, normal hemoglobin level males में होना चाहिए 13.8 से लेकर 17.2 females में होना चाहिए 12 से 15, roads और highways के बारे में यह नहीं देखेंगे क्योंकि यह roads की network बदल गए है, roads का जो latest data आया है हमारे चैनल पर वो जबूर देख लीजेगा आप लोग, और उसी से question आएगा, अब railway के training institutes कौन कौन से है, national academy of Indian railway से कहां पर वडूदरा में, इसको railway staff college भी बोलते हैं, Indian Railway Institute of Civil Engineering ये पुड़े में है, Indian Railway Institute of Signal Engineering and Telecommunications सिखंदराबाद में है, Indian Railway Institute of Mechanical and Electrical Engineering ये जमालपुर में है, Indian Railway Institute of Electrical Engineering ये नासिक में है, Indian Railway Institute of Transport Management इलखनों में, Indian Railway Institute of Financial Management ये सिखंदराबाद में, manufacturing unit की बात करने तो चितरंजन लोकोमोटिक वर्क्स ये चितरंजन वेश्क बंगाल में है, Central Organization for Railway Electrification ये अलाहबाद उत्तर प्रदेश में है, Diesel Locomotive Works ये वारनसी में, Diesel Locomodernization Works ये पटियाला पंजाब में, Integral Coach Factory ये चेन्नाई तमिलनाडु में, Rail Coach Factory ये कपूर्थला पंजाब में, Rail Wheel Factory ये बैंगलोर करनाटक में, Modern Coach Factory ये रायबरेली उत्तर प्रदेश में, Rail Wheel Plant ये छपरा बिहार में, और Diesel Component Factory ये दंकुनी वेस्ट बंगाल में, Roads और Highways के बारे में हम बताई चुके हैं, आपको ये डेटा चेंज हो चुका है, और हमारे चैनल पर Latest Update इसके बारे में बताई गई है, Important Highways अब देख लेते हैं, हमारा Highway नंबर NH44 ये लॉंगेस्ट Highway ठीक है, और इसकी लंबाई है 3745 किलोमेटर, तो इसका नाम जरूर ध्यान रखिएगा, सबसे लंबा सबसे बड़ा जो पूचे जाता है, उसमें एक कुश्चन आ सकता है, ठीक है, तो NH44, NH27 जो है, इसकी लंबाई है 3507 किलोमेटर, ये कहां कहां जाता है, वैसे इतना important नहीं होता है, हर चीज नहीं यहां पर फूच जाती है, नैसल हाईवे 48, ये 2807 किलोमेटर का है, नैसल हाईवे 16, ये 1669 किलोमेटर का, नैसल हाईवे नंबर 19, ये 1435 का, और नैसल हाईवे नंबर 33, 1781 किलोमेटर का, एएरपोर्ट्स वाले बहुत कोशनातें अयमदाबाद में है सरदारवललब भाई पटेल इंटरनेशनल एएरपोर्ट ओन्ड वाइए एरपोर्ट ऑफ इंडिया ठीक है अमरिद सर का भी Airport Authority of India के द्वारा उंड है श्री गुरु रामदास जी International Airport है बैंगलुरु का केमप गोड़ा International Airport इसका ओनर है चन्नाई International Airport ये चन्नाई में है Airport Authority of India का है कोचीन का है कोचीन International Airport गोवा का है गोवा International Airport और गुवाटी का है लोग प्रिया International Airport लोग प्रिया गोवपीनाद भरदोल लोई International Airport है राजीव गांधी International Airport और कोलकाता में है नेताजी सुपास चंद्रबोर्स International Airport मुंबई में है छात्रपती शिवाजी International Airport दिल्ली में इंद्रा गांधी International Airport तिर्वननत्पुरम में त्रिवेंद्रम International Airport पोर्ट ब्लेर में वीर सावरकर International Airport कालीकट में कालीकट International Airport नागपूर में बाबसाहिबंबेटकर International Airport जैपूर में जैपूर International Airport लखनों में चौदरी चर्ण सिंग International Airport वारनसी में लाल बाहदुर सास्त्री International Airport मैंगलूर में मैंगलूर International Airport तिरुचण रापली में एंटरनाशुनल एेरपोर्ट वेयंबटल में कोंवजिवर्णल में पतनाय का एरपोर्ट , इम्फाल में इम्फाल एेरपोर्ट विजयवर्ट में नंद मुड़ी ,nonad mu di tarakatarakram rao request in improve mandate एेरपोर्ट विजयवडाय पोर्ट को जो है इंटरनेशनल स्टेटस पर आप्त हुआ था मैं 2017 में ठीक है ये अपडेट धियान रख सकते हैं अब पोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं तो कोलकाता डॉक सिस्टम ये वस्ट बंगाल में हल्दिया डॉक्स कॉंप्लेक्स ये वस्ट बंगा जाल लहट रिउकल इमारां महरास्ट्र में मुंबए महरास्ट्र में पो어war बेर् अंडुमान निकवबार नॉन मेजर पोर्ट Kitty महराश्च्ट के तिर्व्पन गुजरात मैं 40 यह आप अपने स्टेट के जोपतेनर र कांड्ला गुजरात में Port Blair अंडमान निककोबार में non major port महाराष्ट में कितने हैं तिर्पन गुजरात में 40 या आप अपने अपने स्टेट के जुरूर ध्यान रखिएगा कि हमारे स्टेट में कितने हैं महराश्ट का कोई देख रहा है तो तिरपन ध्यान रखे गुजरात का कोई देख रहा है 40 तमिल का तो बहुत कम जनता है हमारी तो 15 ध्यान रखिएगा आप लोग उत्तर प्रदेश वाले देख लिए कि आपके में कितने हैं उत्तर प्रदेश में नहीं होंगे और समुद्र रही है विश्ट बंगाल में एक लक्षदीप में दस धमन दीव में दो और पॉंडी चेरी में एक गोवा में पांच और करनाटक में दस आंध्त देश में बारा और केरल में तेरा यह नॉन मेजर एयरपॉर्ट की संख्या है मेजर आप मेजर आपके जो यह है पोर्ट्स वो हल्दिया वेश्ट बंगाल में मतुरा उत्तरप्रदेश में दिखबोई असम में किसके द्वारा ओन की गई है यह जनरली नहीं पूछ जाता है ठीक है तो यह आप चार्ट अठा सकते हैं कौन सी प्लेस पर कौन सी स्टेट में यह है यह ध्यान रखने जरूरी है मनाली यह व ताती पाका यह कहां पर है आन्दप्रदेश में मैंगलोर यह करनाटक में जामनगर गुजरात में वाडिनार गुजरात में भटिंडा पंजाब में ठीक है ओल्फिल्ड कहां कहां पर है दिखबोई ओल्फिल्ड आपका सम में है बंबे हाई अरेबियन सी में है मंगला यह complex वेनिजुएला में रुमाईला ये इराक में तेंगीज ये कहां पर है कदाकस्तान में किरकुक इराक में दुखान ये कतर में और बोसकन फिल्ड वेनिजुएला में तूट ये कहां पर है पाकस्तान में सारीर ये लीबिया में डेकिंग ये चाइना में इगल विल ये कहां एपर यूएस में प्रावरि हूप यह कहां पर रश्य यूइस में सैम अटल ओर यह पर रश्या में वेलिक कोई रश्या वैंकूर रश्या और आजडेगन इय्रान यादवारन इय्रान अब चोन इस ब्रूर्ट्र एंदर आते हैं में इसको स्टील प्लांट ये बुर्णूपूर में वेश्बंगाल में सलेम स्टील प्लांट ये तमिल में विश्वेश्वरयया स्टील प्लांट ये भद्रावती करनाटक में स्टील प्लांट तो राश्ट्री इसपात निगम लिम्टेट के अंदर आता है वो है विशाका करनातक में जिंदाल स्टील दि यंपर लिंटेट के उठीज वहोग्युग जिनंग्ट करनातक पदें के पिए का एक अब आ जाते हैं से बेर ब्रहें जीजन फार्ट से बलकि मोईर भी इंपॉर्टेंट जो चीज हां वह पता कर लेते हैं पर sacred text of Hinduism सबसे पहले इसी को देखेंगे जिसमें सबसे पहले रामायन, महाभारत और भागवत गीता आएंगे इनके important points देखते हैं रामायन की बात कर ले तो इसमें 24,000 verses हैं ठीक है किसने लिखी है सेज यानि की संत वालमीकी ने सबसे पहले इसको संस्क्रित में ओरिजिनली लिखा था छै कांड हैं इसमें सात्वा कांड जो है उत्तर कांड में ऐसा मना जाता है कि वालमीकी रामायन में इसको जोड़ा गया था ठीक है कंबन जो हैं जिन्होंने तमिल वर्जन लिखा था रमायन का उसको इराम अवतारम लिखा था ठीक है तेलगू वर्जन रमायन का किसने लिखा था रंगनाथ रमायन के नाम से गोण बुद्ध रेडी ने क्रत वासी रमायड ये बंगाली वर्जन रमायड का किस ने लिखा था ये लिखा था कृति बास ओजाने और राम चरित मानस ये तुलसी दास ने आवधी में लिखी थी जो हमारा हिंदी की एक बोली यानि की डायलेक्ट है महाँभारत वेद वयास ने लिखी थी संस्कृत में वर्जड की लार्जस्ट इपिक है इसमें एक लाग से अधिक स्लोक हैं और अठारः पर्व हैं इसमें भागवद गीता में 700 श्लोक हैं ठीक है और ये महाँभारत का पार्ट है वेद जो है यह समाने जाता है कि कृष्ण द्वीपायन ने कमपाइल किये थे ठीक है जिनको वेद वियास के नाम से जाना जाता है वेदों को वैदिक संस्रित में लिखा गया है चार वेद हैं रिगवेद, यजुरवेद, सामवेद, अथरवेद रिगवेद जो सबसे लार्जिस्ट और सबसे ओल्ड है रिगवेद में हाइम्स हैं कुछ डाइटीज हैं उनकी प्रिसंसा में उनके गुणगान लिखे हुए हैं और खासकर इंद्र और अगनी के बारे में हैं गायत्री मंत्र जो है ये रिगवेद में है ठीक है ये इन्वोकेशन है सन गौड के लिए सामवेद जो है इंटाइरली ये रिगवेद पर अधारित है अधर जो हैं जो हमारा इंडिन क्लास्किल म्यूजिक का हुआ है उसका अधार है सामवेद ऐसा मानते हैं येजिरवेद की दो ब्रांचा है एक क्रश्न और एक सुक्ल ठीक है यजुरवेद में mainly chants हैं और ancient rites हैं ठीक है यनि कि बली दानों के बारे में बताया गया है बली और sacrifices हवनों के बारे में अधरवेद जो है जिसमें spells होते हैं चार्म्स होते हैं जिससे की बिमारियों को और मुरी शक्तियों को भगाया जा सकता है ऐसा माना जाता है आयुरवेद का origin कहां से होता है अधरवेद से ठीक है उपवेद कौन से हैं आयुरवेद धनुरवेद गंधरवेद और शिल्पवेद ठीक है आयुरवेद धनुरवेद शिल्पवेद और गंधरवेद प्रिंस्पल उपनिशद कितनी हैं तेरा एत्रे उपनिशद ब्रह्म दारन्यक उपनिशद कोशिता की उपनिशद तैत्रे उपनिशद चंडोग उपनिशद कथा उपनिशद केन उपनिशद मुंडोग उपनिशद ठीक है और मैत्री उपनिशद मंडू की उपनिशद इसावस्य उपनिशद और स्वेतावस्तार फिलोसफी से बहुत सारे matching question आते हैं अभी हरियाना PCS का जो exam हुआ था उन लोगों ने एक matching इसी पूरी list से करवाई थी ठीक है तो ऐसा नहीं कि question नहीं आते question directly एक line का नहीं आता है लेकिन आपसे ज़्यादा भी पूछ सकते हैं ठीक है तो हरियाना में सेमिसी matching से question आया था अगर आपके यादो तो इसमें एक तरफ philosophy से किसने found किया था इसको match करना था जो सांख दर्शन के प्रतिपादक कौन है एक अपिल है योग दर्शन के पतंजली नियाय और logical school के कौन है गौतम वैशेशिक और atomic school के कौन है प्रतिपादक यह है कनाद पूर्व मिमान सा और digitalistic school के कौन है जैमिनी उत्तर विमान सा और the logical school के कौन है व्यास हैं से मानते हैं कि कनाद ने यह atomic school found किया था इन्होंने बताया था कि हम कि जितना भी सब बना हुआ है पूरा प्रित्वी और पूरा यह जितना भी system है यह परमाणूं से बना हुआ है ठीक है और मेंली अनू से तो अनू smallest particle इन्होंने बताया था ठीक है इंपोर्टन पिल्ग्रिमेज सेंटर कहां कहां पर है जिसे नासिक कहां पर है गोदावरी की नदी के किनारे उज्जैन कहां है शिप्रा नदी के किनारे प्रया कहां है यह आप जानते संगम में है किसके संगम में जमना श्रस्वती के संगम में हरिद्वार की और किनारे हैं उत्राखंड में बना हुआ है आपका चार धाम कहां पर है पूरी में है जगनात को dedicated वोडिशा में बद्रिनाथ की श्रीबद्दी नाराएंड को dedicated है उत्राखंड में दवार का यह श्रीगृष्ण को dedicated घुजरा बारा जोति निंग एक सौमनाथ में है सौराश्थर में है एक मलीकारिजुन श्री सलम आंario महाकालश्वर उजयन में है eum great खुर । मब्ध्यु प्रद ये बरेश्रम मरं वाज़िना रेवंगर जहर्खण धरा केंडिवयर आकेश्वर ये सेट उैदंध में नागेश्वर ये दरुकावन में है विश्वेश्वर वानरसी में है और त्रिम्बकेश्वर ये नासिक में है केदारेश्वर केदारात में और घुर्मेश्वर ये विशाकलम में इस्लाम से रिलेटेड पॉइंट इनका केलेंडर क्या होता है। इनका हिज्री केलेंडर फॉलो करते हैं। यह होता है शवाल का, Islamic calendar का जो दसवा मंथ होता है उसका, ठीक है, इद मिलाद, जो है यह festival, इसमें क्या होता है, कि मुहमद जो प्रॉफट थे, उनका बर्थ मनाया जाता है, ठीक है, मुहरम डे अफ मोर्निंग होता है, ठीक शिया, अपने अली की डेस को मनाते हैं, ठीक है, चालिफ या खलीफा थे इस्लाम के शिया के उनकी डेथ हुई थी, ठीक है, मुहरम क्या होता है कि इसलामिक कलेंडर का पहला दे होता है, मुहरम जो है, टेंथ को फॉल होता है, ठीक है, इदुल अजोहा या फिर बकरी एद क्यों मनाते हैं, लिखा हुआ है, कि अबराहम की य कड़ाय कुल विलाकर ऐसा कुछ था तो फिर जब उसको मारते हैं तो फिर अबराहम का वो बच्चा बच जाता है इसमाइल और एक बकरा वहाँ पर मरा पाया जाता है पांच टीनेट्स बताया गए है मुसलिम डिवोट को ठीक है पांच बार नमाज पढ़ना ठीक है कि नो गौड बट अल्लाह कोई भगवान नहीं सिर्फ अल्लाह है और मक्का अपनी लाइफ में जाना जरूरी है हज करना जिसको कहते हैं गरीबों को दान करना और रमजान में यह फास्ट रखना फेमस दरगा काँ कहांपर है शेख शलीम चिस्ती की दरगा फतेपुर्ची सीक्री में है हाजी अली की वरली मुंबई में है मुहिन दीन चिस्ती की अजमेर में है खुआजा निजाम-ुद्दीन ओलिया की यह डेली में है करिस्ट्यानिटि के बारे में इंपोर्टेंट पॉइंट यह जीजस का बार्ट कहां पर हो था बेतलम में ठीक है यह वेस्ट बैंक जो पलिस्टीन में वहां पर 40 days का period जो fasting का होता है फिर good Friday मना जाता है ठीक है उसको lent बोलते है good Friday जो है Jesus की death का होता है जब कि Easter का जो Sunday होता है ये good Friday का बात जो Sunday आता है उसको Easter बोलते है जब फिर Jesus जो है फिर जिन्दा हो गए था उनका resurrection हुआ था जुडास Iscariot उनके बारा ओरिजिनल एपोस्टल में से एक था जिसने उनको दोका दिया था first Christian saint जो इंडिया आये थे मानते हैं Saint Thomas ये बावन AD में आये थे हैं समानते हैं highest number of Christian जो है पूरे वर्ल्ड में वो कहां पर है US में है first authorized version जो Bible का है वो King James का वर्जन है जो की 1611 AD में publish हुआ था ठीक है जो 10 commandments जो है लोगों के द्वारा लाया गया था वो किसके द्वारा Moses के द्वारा Gregorian calendar जिसको Christian एरा बोलते हैं ये 1582 से आया था Pope George 13 ने यहां पर correction किये थे Julian calendar में Pope Roman Catholic Church के head होते हैं Vatican City में रहते हैं यह लैंड लॉक्ड कंट्री है इटली में Vatican City smallest country है पूरे वर्ल्ड में ठीक है अब Buddhism से related important points देख लेते हैं लॉंबिनी में गौतम बुद्ध का जन्म होता है जो प्रेजिएंट नेपाल में है गौतम बुद्ध का ओरिजिनल नेम सिध्धार था और वो किंग सुधोधन जो कपिल वस्तु के किंग थे वहां के added लॉगंञा के पुत्र थे ठीक है और इसलगे अपना का मुद्ध चो univers если कहां पर oli्हार में आंन बुद्धिस्ट विहार से और की आधारीड थे जहां पर बुद्धिस्ट मोंक्स वहां पड़ा थे ठीक है वैशाकी पूर्डिमा पहला दिन होता है बुद्धिस्ट केलेंडर का वैशाक या फिर बुद्ध पूर्डिमा वो डे होता है बुद्ध के बर्थ का इनलाइट्मेंट का और बुद्ध के यहां से शरीर छोड़ने का जहां पर लार्जस्ट बुद्धिस्ट पॉ एक सौ सालों उनकी डेद के सौ साल के बाद, ठीक है, एम्परिर अशोका के दौरान 3rd century BC में, किंग कनिश्क के दौरान 100 century AD में, और 1888 से 1871 के बीच मांडले बर्मा में, और 1954 से 1956 के बीच रंगून बर्मा में आखरी हुई थी, ठीक है, फितप से नहीं है, ये काउंसिल, देलेशन जायंट बुद्ध जो है, चाइना में ये tallest stone बुद्ध की statue है, ठीक है, पत्थर से बनोई बुद्ध की सबसे tallest statue है, लेशन जायंट बुद्धा, बोरुबुदुर टेम्पल जो है, जावा, इंडुनेशिया में largest बुद्धिस टेम्पल है, पूरे वल्ड में, जा बुद्धिजम के अब मुनाश्ट्री के बारे में बात कर लेते हैं नामग्याल मुनाश्ट्री कहां पर है धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में है मिंद्रोलिंग मुनाश्ट्री दहरा में दहरदूर में तावांग मुनास्ट्री है, अरुनाचर प्रदेश में, बॉम दिला में, काई मुनास्ट्री है, कहां पर एश पीटी में, रूम टेग मुनास्ट्री सिक्हिं में, फुक्टाल मुनास्ट्री ज्रसकर में, जेन्ड के में, और तिर्कसे लदाक में. जैनिजम के बारे important fact वर्द्भान महावीर का जन्म होता है वैशाली में जो की बिहार में इस समय सिद्धार्थ के पुतर थे और उनकी माता का नाम त्रिश्ला था ठीक है तीर्थंकर किसको मानते हैं जैनिजम में ये savior होता है ठीक है यानि कि रक्षक माना जाता है ठीक है पारफ्ष नात जो थे वो तेईसमें तीर्थंकर थे जैन वर्ड जो है वो जिन से आता है ठीक है जिन का मतलब है विजेता conqueror महावीर ने अपनी पहली सर्मन कहां पर करी थी दिव विध्वनी ये कहां पर है माउंट विपुल राजग्रह में ठीक है जनर कुपतमर ने जैनिसंम अपना लिया था अपनी डेथ के बाद शेट अंबर हो दिकांबर जो दो M sle醒्ट होते है जैनिसंम के शेथांबड क्या करते हैं कि çok/. वाईट कपड़े पहले हैं ठीक है पैला सर्मन जो जैन काउंसिल का हुआ था वो फाटली पुत्र में हुआ था थूल बद्र के चेर्मेंशिप में ठीक है बारा अंग जो थे उन्होंने चौदा पूरवास को रिप्लेस किया था ठीक है सेकेंड जैन काउंसिल काहां पर हुए थी वल्ला भी वे देवर्धी की कह सकते हैं चेर्मेंशिप में अब एक कंपेरिजन देखा है बुद्ध और महावीर में प्लेस ओफ बर्थ लुंबनी है बुद्ध का महावीर का वैशाली है प्लेस ओफ बर्थ, sorry स्वार येयर ओफ बिर्थ, पांसलड़जञप बी सी है महावीर का ओरिजिनल लेम शुदार्थ थां इनका वर्धhofान थ टीचिंग जो इनकी थी वो त्रिपिटक में बताई गई है और इनकी 14 पूर्वों में फादर का नाम सुद्धोधन और इनके फादर का नाम सिध्धार्थ वाइफ का नाम यशोधरा और इनकी वाइफ का नाम यशोधा कुशी नगर गोरकपूर में इनकी अम्रित्यू होती या फिर ये शरीर छोड़ते हैं कह सकते हैं राजगीर विहार में शरीर छोड़ते हैं अपना महावीर अब जैनिजम के बार important points यह है कि founder जो जैनिजम के वर्दमान महावीर उनका जन्म वैशाली में हुआ था सिधार्थ, मदर्थ, रिशला यह देखी चुके हैं हम लोग सिखिजम से related important point का है गुरु नानक जो सिखिजम के founder माने जाते हैं तलवंडी, लाहौल, डिस्ट्रिक्ट में पाकिस्तान में जो इस समय इनका जन्म हुआ था ठीक है इन्होंने यह लंगर की शुरुवात करवाई थी यहने की गुर्दवारे विजिट करने वालों को food दिया जाए गुरु नानक का जन्म मनाते हैं कार्थिक मंत की पूर्णिमा को लोग गुरु अंगद ने गुरु मुखि स्क्रिप्ट जो है इन्मेंट की थी गुरु रामदास जो है यह अमरित सर को बसाने के लिए जाने जाते हैं ठीक है अमरित सर के establishment के लिए गुरु रामदास जाने जाते हैं गुरु अर्जुन देव जो है यह author मान जाते हैं गुरु ग्रंद साहिब के और गुरु अर्जुन देव नहीं माना जाता है बनवाया था गुल्डन टेंपल यानि की स्वन मंदिर अमरित सर्व में मुगल शाशक जहांगीर ने कहते हैं कि बहुत निर्मम हत्या करवाई थी अर्जुन देव की गुरु अर्जुन देव ने फाउंडेशन करवाय था गुल्डन टेंपल यानि की हर्बंदिर साहिब का और इसकी नीव रखी थी संत हजरत मिया मीर जी जो लाहौर के थे उन्होंने गुरु गोविन सिंग जिन्होंने अपको सच्चा बात्षा बताया था ठीक है जो कॉंसेट्ट था मीरी पीर का ये गुरु हर्गोविन ने शुरू किया था ठीक है जो दो क्रपाण लगाते थे पहली क्रपाण मीरी के लिए यानि की टेंपुरिल अथोर्टी और दूसरी अपनी पीरी बताने के लिए यानि की स्प्रिच्वल अथोर्टी गुरु हर्गोविन को यहाँ पर गौली और फोर्ट में तीन साल के लिए जहांगीर ने रखवाये था और उन्हों बंदी छोड बाबा के नाम से जाना जाता है ठीक है बावन हिंदू प्रिंसेस को राजकुमार को उन्होंने वहाँ से आजात करवाये था गुरु तेक बाधुर की हत्या मतलब उनको फांसी किसने दिलवाई थी होरंग जेब ने और गुरुद्वारा शीश गंज जो है दिली बे उनकी वहाँ पर ठीक है गुरु गोबिन सिंग जो लास्ट गुरु थे ठीक है उन्होंने खालसा सेक्टर फांड किया था और पांच यहाँ पर कर्म बताये थे पांच के बताये थे सिखों के लिए क्रपाण यानि की स्वोड कच्छा यानि की शौट्स केष यानि की लॉंग हेर और कड़ा यानि की जो कड़ा होता है बैंगल पहना जाता है स्टील का चप्राइकऄ हा गुरु नानक देव का जन्म कहां पर होता है ननकाना साहिब में ठीक है और उनकी डेथ होती ही करतारपुर साहिब में गुरु अंगत देव का जन्म होता है मुक्तसार पंजाब में और डेथ होती है खादूर साहिब में गुरु अमर्दास का जन्म होता है अमरित्सर में और डेथ होती है गोविंदवाल साहिब पंजाब में गुरु रामदास का जन्मोता है लाहौर में और गोविंदवाल पंजाब में इनकी डेथ होती है गुरु अरजुन देव गोंडिवाल में जन्मुए थे और लाहौर पाकिस्तान में इनकी डेथ हुई थी गुरु हर गोविंद अमरिध सर में जनमलिय और करतार पुर साहिब में इनकी डेथ हुई अब बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर बहाईल फेथ की ठीक है बहाईल फेथ कहां से शुरूआ था इरान में ठीक है और इसका फाउंटर माने जाता है बहाईल फेथ में क्या होता है कि Lotus Temple जो है निवडेली का वो बाहिल फेथ पर आधरित है जुदाइज्म का क्या मतलब है जुदाइज्म ये religion जो जीवस ने found किया था ठीक है जुदाइज्म के संस्था पर कौन माने जाता है Moses जो यहूदियों का sacred text है वो क्या है जो राह और जीवस जहां पर वर्षिप करते हैं उसको क्या कहते हैं सिनगोग जोरोराष्ट्रिन के founder कौन है ये है जोरोराष्टर या जरुस्थर इनको बोलते है 6th century BC में ये अस्तित में आता इरान में जोरोराष्ट्रिन को पार्सीज बोलते हैं हम लोग इनका जो sacred text है वो क्या है वो है सेंद अविस्ता प्लेस और बर्षिप है इनकी fire temple और पार्सी निवियर होता है नवरोज तो tower of silence या जो दखमा बना हुआ है वहाँ पर पार्सी अपने death लोगों को मतलब वहाँ पर बरी करते हैं ठीक है वहाँ पर दफनाते हैं Confucianism की बात करने तो Confucius जो Chinese teacher था जो 599 चारसुन नियासी बीसी तक से रहा और Analects जो है यह Confucian's का sacred text था Physical science के important facts देख लेते elements वगारे के बारे में AUPAC ने element को define किया है इस तरीके से कि जो pure chemical substance होता है जो atom से मिल करके बना होता है और same number of proton उसके atomic nucleus में होते हैं ठीक है और जितने भी atom होते हैं एक element के उसमें same number of proton भी होगे किसी भी element के atoms में different number electron और neutron के हो सकते हैं बढ़ते हैं आगे हम लोगी basic definition के आगे जो एक element का variant होता है जिसमें neutron के number different होते हैं तो वो variant होता है isotop physical form किसी element का जाना जाता है allotrop के नाम से ठीक है allotrop के नाम से जाना जाता है physical form किसी भी element का graphite और diamond जैसे की example हमारे पूरे universe में सबस्जादा क्या पाया जाता है hydrogen element एक form में हमारे human body element के form में सबस्जादा क्या पाया जाता है oxygen element जो 10 million compounds बना सकता है वो है carbon element जिसका lowest melting और boiling point है वो है helium highest melting point carbon का है highest boiling point tungsten का है highest density ओस्मियम की है lowest density hydrogen की है highest electron negativity फ्लोरीन की है lowest electron negativity या फिर कह सकते है highest electropositivity किसकी है फ्रांसियम की है element जिसको सबसे पहले artificially produce किया गया था वो है technetium जिसमें वो element जिसमें जो most corrosion resistant है ठीक है जिसमें जंग नहीं लगती है कभी भी वो कौन सा है उसमें chemical acid या फिर हवा किसी जंग में लगती है वो है iridium element जो discover किया गया सा sun में लेकिन बाद में अर्थ में वो है helium non metallic element जो liquid होता है room temperature पे वो है bromine metallic element जो liquid होता है room temperature पे वो है mercury most reactive element कौन सा है fluorine periodic table की से create की थी जिमिट्री मेंडलीव ने एक रश्यन केमिस्ट और प्रोफेसर ने 1879 में periodic table में साथ रो और periods होते हैं साथ रो या फिर कह सकते हैं periods periodic table में केवल 188 elements की जगह है ठीक है length nights जो यह group है 15 elements का atomic number 57 से 71 तक उसमें scandium यू लिक्ट्रियम आ जाते हैं इनको rare earth metals बोलते हैं rare earth metals जो है वो 17 है ठीक है वो actually rare नहीं है ज्यादा तर commonly found हो जाते हैं मिल जाते हैं प्रिथवी पर अक्टिनाइट्स जो है यह पंदरा element का group है atomic number 89 से 103 तक यह radioactive है सारे ठीक है प्रिडिक टेबल में 17 column और या groups है important groups कौन कौन से हैं group 1 alkali metals या फिर इनको lithium group का बोलते हैं lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium इसमें आते हैं hydrogen जो है यह एक alkali metal नहीं है तब भी इसको इसमें जगह दी गई है alkaline earth metals की बात कर ले तो बरीलियम group में आ जाता है इसमें बरीलियम, magnesium, calcium, strontium, barium और रेडियम आ जाएंगे group 15 में आ जाएंगे nitrogen या nitrogen group के सदस्य जैसे कि nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth या फिर muscovium group 16 में चालकुजन्स आ जाते हैं फिर oxygen group के oxygen, sulfur, selenium, telurium, polonium या livermorium group 17 में हैलोजन्स आ जाते हैं या फिर fluorine group के fluorine, chlorine, bromine, iodine, astetine और tennissine group 18 में आ जाते हैं noble gas, helium या फिर neon group के helium, neon, argon, krypton, xenon, radon या organeson गैसे के बारे में अगर हम बात कर लें, most abundant gas दुपाई जाती ही हर्थ में वो है nitrogen, percentage जो oxygen का earth के atmosphere में होता है, वो है कीस परसेंट, lightest gas जो है वो hydrogen है, heaviest gas जो है वो redon है, tear gas जो है copper gas, methane, CO2 और hydrogen, gas जिसमें fouls में लाती ही सड़े हुए अंडो की वो hydrogen sulfide, gas जो mix की जाती ही oxygen में और patients को दी जाती है, जिनको restricted breathing होती है, वो है helium, major air pollutant जिसका percentage में presence चेक किये जाता है, जब pollution test होता है vehicles में यानि गाडियों में, तो monoxide का level चेक किये जाता है, CO का, carbon monoxide का gas जो responsible है, brown air formation के लिए traffic में और congested cities जैसे डेली में, वो है nitrogen dioxide major gases pollutants जो है, जहाँ पर thermal power stations होते हैं, वहाँ पर पाय जाता है, SO2 strong smelling substance जो है, जो LPG मिला जाता है, वो है ethylmer captain, या फिर ethyanthiol voltage को gas जो responsible है, ozone layer के depletion के लिए हो है, chlorofluorocarbons gas responsible, जो acid drain के लिए वो है, sulfur dioxide, gas जो gas welding में इस्तमाल की जाती है और फलों को पकाने में वो है acid line, gas जो यूज की जाती है, electric bulps में वो है argon, बढ़ते हैं आगे gas जो यूज की जाती है, fluorescent lamps में वो है mercury vapor, gas जो यूज की जाती है, LPG में वो है butane, propane, ethane, gas जो यूज की जाती है, refrigeration में वो है freon gas जो anesthetic के रूप में dental surgery में उसकी जाती है, वो है nitrous oxide metal इसके बारे में fats देख लेते हैं हम लोग, highest melting point किसका है tungsten का, metal जिसका highest thermal conductivity है वो है silver, metal जिसकी highest electrical conductivity है वो है silver, metal जिसकी highest density है वो है osmium, metal जिसकी lowest density है वो है lithium malleable or ductile है सबसे ज्यादा वो है gold, malleable ductile के मतलब है कि उसको thin sheets में क्या डाल सकते हैं तो आपको पता है कि gold को तो इतना पतला कर सकते हैं कि सोने का work भी बना सकते हैं चांदी का भी work बना सकते हैं लेकिन gold को सबसे ज्यादा ठीक है least reactive metal कौन सा होता है platinum होता है earth crust में सबसे ज्यादा पारे जाने माला metal कौन सा है हो है aluminum ठीक है aluminum metal जो amalgams बनाता है अधार लिबेंट के साथ वह है mercury metal जो fuse wire या फिर का सकते solder में इस्तमाल की जाता है वह है lead tin alloy ठीक है इसको solder बोलते है lead tin alloy को metal जो उसकी जाता है bulb को filament में हो है tungsten metal जो pollute करता है air को ठीक है जहां पर ज्यादा वीकल्स होते हैं वह है lead ठीक है unleaded petrol डलाना चाहिए इसलिए अगर petrol में lead होगा तो वह lead वाला pollution जो है फैलाएगा अब तो खेर unleaded petrol ही बिखता है lead वाला petrol हमारे यहां बैन कर दिया गया ज्यादातर metal जो filament electric heaters के filament में होते हैं वह है नाइक्रोम और metal जो radiation shield के रूप में उसकी जाता है वह है lead metal जो उसकी जाता है metal जो नाव बनाने में इस्तमाल किये जाता है कि यह कभी जल्दी को रोड नहीं होता इसमें जंग ने लगती है पानी वाला पानी और एसिट से वह है titanium तो बोर्स बनाने में के combination से बिलकर के बना है इसमें बहुत question आते हैं इसमें इसमें अल्मूनियम कॉपर मिक्स किया जाता है इस अलोई को बनाने में ब्रास में कॉपर और जिंक ब्रॉंज में कॉपर और टिन काफे confused हो जाते हैं आप लोग ठीक है अच्छे से इसको देख लीजेगा अल्मूनियम कॉपर ब्रास में कॉपर जिंक ब्रॉंज में कॉपर टिन इन्वार में आइरेन निकल स्टेनलेस स्टील में आइरेन निकल आइरेन क्रोमियम निकल जर्मन सिल्वर में कॉपर निकल और जिंक गन मेटल में कॉपर टिन और जिंक solder में lead और tin electrum में gold और silver constantin में copper और nickel manganin में copper, magneez और nickel ठीक है manganin जो है trademarked name है ओर्स के बारे में बात कर लें कि किस ओर से कौन साम लोग metal निकालते हैं bauxite से निकालते हैं halvonium beryl से निकालते हैं beryllium chromite से निकालते हैं chromium cobaltite से cobalt निकालते हैं bornite चालकोलाइट से copper निकालते हैं quartz से gold निकालते हैं magnetite से iron निकालते हैं galena से lead निकालते हैं pyro pyriliside से निकालते हैं manganese cinabar से निकालते हैं mercury pentalindite से निकालते हैं nickel kasterite से tin wolf pride से और sheath light से tungsten argentite से silver or uranium earnite से uranium and spherlite से zinc अब इन और से निकालते क्या हैं तो देख लिए लेकिन processes क्या होती हैं सबसे पहली process is annealing इसमें गया होता है कि metal को heat की जाता है specific temperature पर फिर ठंडा क्या जाता है ठीक है जिससे metal को cutting और shaping यानि कि उसको cut की जा सके और उसका अकार बदला जा सके तो यह annealing होता है यानि कि कि किसी मेटल को किसी विधातू को कलाना अब यह और का process नहीं है ठीक है हम यह बता रहे हैं कि metal में कौन-कौन से process होती है hardening process क्या होता है कि मेटल को heat की जाता है specific temperature तक फिर cool की जाता है अचानक से जिससे कि metal को hard बनाए जा सके ठीक है यह metal को brittle भी बना सकता है यानि कि बहुत क्या करते हैं जिससे metal को tough बनाया जा सके ठीक है इसमें क्या करते हैं कि इसमें drills बनाते हैं इससे chisels बनाते हैं files बनाते हैं यह बहुत hard और tempered होती है ठीक है गलबनाइजेशन में क्या होता है कि protective zinc coating लगाई जाती है iron के उपकरणों के उपर जिससे उसको rust से यह जंग से बचाया जा सके welding तो आपको सभी को पता है कि similar metals को melt करते हैं फ्यूज कर देते हैं base metal से और चाहे उसको filler metal भी कह सकते हैं हम लोग ठीक है welding में आप तो ज्यादातर iron based metal को या उनके alloys को जूडते हैं जैसे कि steel को stainless steel को welding के temperature range कि इतनी होती 800 से लेकर 1635 degrees Celsius तक होती centigrade welded joints जो होते हैं यह strongest मने जाते हैं ठीक है brazing में क्या होता है कि close fitting parts जो होते हैं यह filler metal से join कि जाते हैं इसके melting point से उपर इसको heat कि जाता है और gap में पूरा भर दिये जाता है chemical cleaning agent जो होता है flux से यह use कि जाता है metal के oxidation के लिए heat के दौरान की oxidized ना हो जाए यह धियान रखा जाता है 4500 से उपर degree centigrade temperature चाहिए रहता है आपका brazing के लिए soldering के मतलब क्या होता है यह brazing के similar है लेकि filler metal जो है यह low melting point वाला होता है solder ज्यादतर में क्या होता है कि tin और lead का लाई होता है हमने देखा पहले ही soldering जो है यह weakest होता है weakest joint होता है और इसमें आपको पता है कि यह बहुत बड़े बड़े pipes नहीं पतले पतले तारों के connection को जोड़ने के लिए soldering की जाती है जैसे कि mobile में हो गया आपका छोटी छोटी devices में soldering होती है टेलिविजन पुराने टेलिविजन वाले में इलेक्ट्रो प्लेटिंग क्या होती है कि electric current जो है electric current के माध्यम से ions को एक metal के ion को दूसरे metal में deposit की जाता है ठीक है chromium plate को इस्तमाल कर सकते हैं chromium की plate को iron bar में चड़ाने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं और से निकालने का process होता है ठीक है इसको melting point से उपर जलाया जाता है flux की use किया जाता है slack को निकालने के लिए तो गंदगी बाहर आ जाती हो pure metal गल के बाहर आ जाता है हम लोग कुछ important laws की बात कर लेते हैं सबसे पहला law है avogadro का law अब इसमें important बातें आपको याद रखनी है कि avogadro का number क्या होता है तो 6.022 into 10 raised to the power 23 यानि कि यह ऐसा number है जो कि बताता है कि किसी gas में same time पे कितने molecules हो सकते हैं और वो gas कितनी होनी चाहिए वो gas 22.4 एक लीटर की होनी चाहिए और यह volume और यह number यह दो के दोनों data hydrogen के लिए भी true है जो कि सबसे lightest gas होती है सबसे हलकी और जो सबसे भारी gas होती है carbon dioxide और bromine इनके लिए भी true होता है इसको बनाया गया था साल 1911 में sorry 1811 में Avogadro ने इसको state किया था अब देखते हैं boils law यह भी gas से ही related है इसके अनुसार अगर मान लीजिए किसी container में आपने gas इखटा करके रखे हुई है तो उस gas का अगर आप pressure बढ़ाएंगे तो volume कम होगा and wise versa pressure आप कम कर देंगे तो volume बढ़ेगा आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि अगर आप एक को दो गुना कर रहे हैं तो दूसरा आधा हो जाएगा ऐसे भी आप इसको देख सकते हैं Robert Boyle जो की Ireland से बिलॉंग करते थे इन्होंने इसको दिया था state किया था मतलब ऐसे ही एक Charles है जिनका law बहुत popular होता है gas की case में तो यहाँ पर यह gas के expansions related है यानि कि अगर gas का temperature आप बढ़ा देंगे तो वो expand हो जाएगे उसका volume बढ़ जाएगा लेकिन pressure constant होना चाहिए Gale user law जिन्होंने दिया था उन्होंने इसको 1802 में publish किया था और 1780 में भी कुछ काम हुआ था जो की publish नहीं हो पाया था उन्होंने उसको भी credit दिया था इसलिए Charles law को आगे जाके बोला गया Gale user law उसके बाद बाद कर लेते हैं Coulomb's law की Electrostatics का है यह जिन्होंने class 12 में physics से किया होगा वो लोग इसके बारे में जानते होंगे अगर मान लीजी दो charges आपके पास में हैं वो positive negative कितने के भी हो सकते हैं अगर like charges होंगे तो repulsion लगेगा unlike charges होंगे plus minus तो attraction लगेगा अब जैसा भी force हो attraction हो चाहिए repulsion हो इनके distance के square के relation में vary करेगा यानि inversely proportional to r square अगर आप इनके distance को 2 unit से बढ़ाते हैं तो force कम हो जाएगा 4 unit से क्योंकि 2 का square 4 होता है अगर आप 3 गुना distance बढ़ा देते हैं तो force कम हो जाएगा 9 गुना इसी तरीके से आप समझ सकते हैं तो यह है इसमें अब उसके बाद अगली बात करेंगे हम electromagnetic induction की electromagnetic induction का एक law होता है फराडेस law इस equation को आप जानते होंगे e is equal to minus d5 by dt यह हमें यह बताता है कि अगर हमारे पास में current current conductor है और साथी साथ एक magnet है और उन दोनों के बीच में relative motion हो रहा है यानि कि कोई भी एक स्थिर है और दूसरा उसके respect में move कर रहा है तो एक emf generate होगा simple बास हमें बताएं तो voltage generate होगा और इसमें अगर हम ohms law लगा दें तो voltage जब generate होता है तो current भी generate होता है तो इसका मतलब ये है अब time जितना आप कम करेंगे उतना ही emf आपको ज़्यादा मिलेगा ये चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है Michael Faraday ने 1831 में इसको दिया था उसके बाद है hooks law of elasticity ये class 11th की physics का है कि किसी भी elastic material पर आप जितना ज़्यादा force लगाएंगे वो elastic material अपनी position से उतना ही हटता चला जाएगा provided उसकी समता कितनी है उसकी strength कितनी है ये brittle material के लिए true नहीं है elastic material के लिए ही true है अब इसको discover किया था Robert hook ने 1660 में उसके बाद Jules law देख लीजिए Jules law बहुत popular law है और ये daily life में काफी use भी होता है इसके कहने का मतलब ये है कि अगर किसी device में आप खूब जादा देर तक current flow कराते रहेंगे तो एक time ऐसा आएगा कि वो device गर्म हो जाएगी और उस device में जितनी heat produce होगी वो directly proportional होगी current के और time और ये सब आप इसमें एक चीज सीदे से याद रख सकते हैं h is equal to i square r t बस इसी को याद करके आपको सारी चीजें पता लग जाएंगी इस topic से बहुत ज़्यादा question आपके exam में बनते हैं कि कौन से physical quantity का क्या unit होता है length meter में, mass, kilogram में, time second में और current, ampere में ये तो basic unit हो गए ये सबी को by default पता होनी चाहिए temperature Kelvin में, amount of substance mole में ये important है, और luminous intensity candle में इन दोनों को अच्छे से याद कर लिजेगा basic unit के बाद कुछ ऐसी unit पे हम बात करेंगे जो की उन basic unit के through ही हमें पता चली है ये by default हमें पता नहीं थी जैसे frequency hertz, force newton weight खुदी एक force होता है जो की newton है angle को radian में measure करते हैं pressure को pascal में या फिर newton पर meter square में energy को joule में, work खुदी energy के proportional होता है तो वो भी joule में, similarly heat भी joule में power watt में, electric charge कुलोंब में कुलोंब, हाँ वही कुलोंब जिनोंने ये law दिया था अभी अभी हमने discuss करा potential difference या फिर voltage जो घरों में आता है, वो वोल्ट में EMF खुदी voltage होता है तो वोल्ट में, resistance ohm में capacitance farad में आगे देखे इसमें conductance Siemens में conductance का मतलब one upon resistance और उसमें देखे inductance, inductance का use आप OHE में करते हैं जो electric engines जिस बिजली को खीचते हैं वहाँ पे कोई short circuit ना हो जाए तो inductance वहाँ पे use करते हैं उसको measure करते हैं Henry में flux को vapor में magnetic flux density को यानि कि इसी को area से divide कर दीजे तो ये Tesla में radio activity को back किरल लें क्योंकि सबसे पहले इनोंने ही radio activity की discovery की थी उसके बाद equivalent unit यहाँ पे मतलब एक unit को दूसरे में ले जाएंगे तो क्या फरक पड़ेगा unit of length एक inch में लगबग 20 cm होता है एक cm में करीबन 0.4 inches होते हैं एक yard में मीटर से थोड़ा कम यानि कि जो गज होता है yard वो मीटर से छोटा होता है जैसे मान लीजे cricket की pitch वो 22 कच की होती है लेकिन अगर आप इसे मीटर में convert करेंगे तो करीबन 20 मीटर के आसपास मिलेगा इसी तरीके से एक mile एक mile में लगबग 1.6 km होते हैं और इसके बाद आगे देखिए nautical mile nautical mile आखिर है क्या यह वो distance है जो नाविक लोग यूज करते हैं नाव को चलाते time या फिर बड़े बड़े जहाजों में भी इसी unit को measure किया जाता है exam में आ सकता ही है इसमें करीबन 2 km होते हैं उससे थोड़ा सकम फैथम फैथम क्या होता है यह भी बहुत important है यह वो unit होती है जिसके थुरू आप समुद्र की गहराई नापते है तो यह 6 feet के बराबर होता है यानि कि हमारे जो superstar है मिताब बच्चन उनको लोग 6 foot का मानते हैं लेकिन वो उससे थोड़े से उपर है तो उनके जितनी height को एक फैथम माना जाता है एक mile 528 feet यानि की करीबन 5000 के आसपास feet उसके बाद weight की unit देखिए ओंस cricket की ball को ओंस में नापते हैं तो एक ओंस में कितना होता है करीबन 28 gram एक pound में कितने gram होते हैं तो 400 के आसपास एक bale में कितने होते हैं 170 kilo cotton जो भारत में नापा जाता है उसको bale में ही नापते हैं उसके बाद volume के बारे में बात करें volume liquid और gases के लिए defined होती हैं एक gallon में करीबन 4 liter बड़ी बड़ी टंकियों जिनके जहां पे कालोनी में पानी आता है वहां पे लिखा होता है कि something gallon तो उसको आप liter में ऐसे convert कर सकते हैं एक लिटर में 1000 cubic centimeter एक लिटर में करीबन दो pints होते हैं barrel बहुत popular unit होती है कच्चे तेल की volume को इसी के थुरू नापा जाता है करीबन 169 liter के आसपास होता है एक barrel और अगर आप US में जाएं तो 42 gallon के बराबर होता है एक barrel unit of area अगर हम देगें एक एक एकड में 404 4046 दिसम्बलो 85 स्क्वाइर मीटर एक स्क्वाइर में इतना एकड एक हेक्टेर में 10,000 स्क्वाइर मीटर quantity के unit में तो एक क्वाइर में 25 sheets होती है एक रियम में होती है 500 sheets जैसे अगर आप लोग photocopy से जुड़े हुए है अगर आपने कभी भी photocopy वाले papers करीदे है तो एक रियम आता है ठीक है या दो रियम आता है तो एक रियम में 500 sheets होती है paper की एक बेल में 5000 sheets होती है एक ग्रॉस में 12 dozen होता है एक dozen में 12 unit होते है एक बंडल में 12 sheets होती है ठीक है अब कौन से instrument किस काम में आता है बोलो मीटर किस काम में आता है इंस्ट्रॉमेंट रेडियेशन मेजर करने के लिए ठीक है जो भी temperature बढ़ने से जो रेडियेशन होता है उसको मेजर करने के लिए हाइडरो मीटर किसले इस काम आता है यहाँ पर density लिक्विट्स की मेजर करने के लिए हाइडरो मीटर किस काम आता है humidity जो air या gas की मेजर करने के लिए लेक्टो मीटर कितना amount है मतलब milk में water का कितना amount है मेजर करने के लिए अनीमो मीटर किस काम आता है instrument wind force मेजरिंग करने के लिए Salinometer किसलिए जैसे नामस बता चल रहा है Salinity measure करने के लिए किसी भी solution की Altimeter किसकाम आता है Altitude यानि उचाइम आपने के लिए किसी भी aircraft से Galvanometer ये detect करने के लिए और measure करने के लिए electric current को Scopes यहाँ पर जो lenses किसकाम आते है Telescope ये optical instrument है इसमें lenses mirrors का इस्तमाल होता है को बढ़ा देखने के लिए Microscope बहुत छोटे-छोटे cells को detect करने के लिए Stethoscope किसलिए इस्तमाल के जाता है Heart और lungs में सुनने के लिए Doctors के मतलब का है ये सब को ने मिलता Doctors इसको अपने गले में पहने रहते है आपने देखा होगा Stethoscope ये Greek word है बात कर लें तो ये interior hollow organ में या cavity जो मतलब खाली जगह होती बौडी में उसके examination के लिए डाला जाता है ठीक है इसमें camera लगा रहता है पूरा examination endoscope से हो जाता है ये मुह में और कह सकते हैं हमारे Food pipe में जनरली कुछ खराबी हो जाती है उसको चेक करने के लिए डाला जाता है oskyloscope के बारे में बात कर ले तो oscillations जो होते हैं cathodary tube से screen पर उसको यहाँ पर देखने के लिए इस्तिमाल की जाता है periscope के बारे में बात कर ले तो ज़्यादा तर ये submarines वाले इस्तिमाल करते हैं इसमें tube होता है कि यह force direction जो earthquake का होता है उसको मापने के लिए इस्तिमाल की जाता है cardiograph क्या होता है heart movements record करने के लिए हेलियोग्राफ क्या होता है signaling apparatus होता है sunlight को flashes में reflect करने के लिए radiograph क्या होता है intensity radiation की measure करने के लिए speed sound की 343 meter per second होती है audible range जो human ear सुन सकता है वो कितनी है 20 hertz से लेकर 20,000 hertz level अगर उस level वो level कौन सा है कि अगर लगतार उस level की sound हमारे human के कानों तक आती रही तो अपना पूरा सुनने की शक्ति गवा सकता है 85 decibel तक अगर आप ज़्यादा तर expose रहते हैं तो आपकी सुनने की शक्ति को खत्रा हो जाता है women's की voice male की compare में shrill क्यों होती है ठीक है ये क्यों होती है pitch के कारण वो प्रॉपरिटी है pitch वो animal कौन से हैं जो high pitch of frequency की voice से एक दूसरे को communicate करते हैं और locate करते हैं elephant और dolphins loudness कैसे measure की जाती है sound की decibels में stringed instrument जो boxes से attach होते हैं ये किसले इस्तमाल की जाते हैं loudness को यहां पर बढ़ाने के लिए ठीक है वो minimum distance required क्या है eco सुनने के लिए वो है 17 meter source of the sound और sound के टकराने के बीच में 17 meter का अगर गया पर तो आप eco सुन सकते हैं ठीक है यानि प्रतीध धनी system of sound reflection जो depth oceans की find करने के लिए यानि कि समुद्रों की गहराई कितनी ये find करने के लिए इस्तमाल की जाता है यह है sound navigation and ranging system यानि कि सुनार phenomena जो sound की मतलब आती हुई train की sound को shrill बनाता है वो है Doppler effect sound जो है यह vacuum में travel नहीं कर सकती है आपको पता है metals में faster travel करती है air में कम तेजी से travel करती है sonic booms तब आते हैं जब supersonic aircraft sound barrier को cross करते हैं अब light waves और sound waves में difference दिया हुआ है साफ साफ light waves जो है इनको medium नहीं चाहिए sound waves को medium चाहिए travel करने के लिए light की speed यहां पर दिवी है 3 into 10 to power 8 meter per second sound की speed किती है 332 meter per second light waves electromagnetic होती है sound waves mechanical waves होती है variation जब light की frequency में होता है तो अलग-अलग color निकलते हैं अगर frequency sound waves की बदली जाती है तो अलग-अलग pitch निकलती है पीछ अलग हो जाती है light waves जो है बहुत लंबा distance ट्रैवल कर सकती है sound जो है बहुत लंबा नहीं ट्रैवल कर सकती है और खो जाती है अब images अलग-अलग lenses से क्या बनती है जैसे infinity पर object है तो image की position क्या होगी focus पर image कैसी बनेगी real, diminished और inverted अगर 2F पर है तो यह convex lens की हम लोग बात कर रहे हैं यानि की इस तरह के lens से क्या क्या positions बनेगी image की जगर object कहां कहां पर होगा तो तो अगर object यहां पर है F और 2F के बीच में तो यह 2F के beyond बनेगे real, enlarged और inverted image बनेगी अगर focus F पर है तो image नहीं बनेगी ठीक है यह race जो है reflect होकर parallel चली जाएंगी जैसे यह focus हम इसको माल लेते हैं तो यह race यहां से निकलेगी और parallel चली जाएंगी यह infinity भी मिलती है अब infinity यानि की कहीं भी इस universe में तो no image कहने के बज़ा हम कह सकते हैं कि infinity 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 f और lens के बीच में अगर object है तो same side पर image बन जाती जहांपर object है virtual, enlarged और upright image convex lens का use क्या होता है magnifying glass में use होता है long sighted persons जो होती है उनकी side को correct करने के लिए जिन persons को long sighted ने सुझाती है जिनको pass का नहीं दिखता है तो उनके convex lens लगा देते हैं ठीक है इस तरह का होता है structure इससे कैसी image बनती है यह देखते हैं अगर infinity पे है तो यह focus पर बनती है माल लिए infinity से आ रही है race तो यह जाकर focus पर बना देती है image f पर और अगर infinity और f के बीच में है तो यह object और lens के बीच में image बनती है virtual diminished और upright बनती है concave lens का इस्तुमाल क्या होता है spy holes जो door में होते है visitors को check करने के लिए को क्या कर रहे है गमरे में अंदर और short sighted persons की vision को correct करने के लिए real images क्या होती है real image होती है जो screen पर project की जाती है ठीक है यानि कि उल्टी होती है सीढ़ी होके screen पर दिखती है ठीक है screen पर project करते है तो एकदम सीधी आ जाती है real image जो है यह mirror के front में और lens के पीछे बनती है real image जो है inverted होती है और कभी भी upright नहीं होती है ठीक है यानि उल्टी image होती है जब screen पर focus मारते है इस image को तफ सीधी हो दिखती है concave lenses, convex lenses और plane mirror जो है वर्चूल images देते हैं और कभी भी real images नहीं देते हैं ठीक है आपने देखा होगा plane mirror में खुद को तो आपको अगर आप दाहिना आत उठाते हैं अपना तो mirror बाया दिखाता है lens के front में दिखती है हमको virtual images हमें सा upright होती है और inverted कभी नहीं होती है तो इनको screen पर नहीं दिखा सकते हैं अगर infinity पर object का location है तो focus पर बनती है image real diminished inverted बनती है c पर है तो c पर ही बनती है real same size और inverted c और f के बीच में है तो c के beyond बनती है real indulged और inverted f और p के बीच में अगर बनती है तो mirror के पीछे virtual inward और upright ठीक है concave mirror का और इस्तमाल क्या है कि doctors के द्वारा ear में ठीक है यनि कानों में light focus करने के लिए mouth में और throat में concave mirror ही होते हैं जो shaving mirror के रूप में इस्तमाल की जाते हैं इसे face के छोटे छोटे बाल दाड़ी के दिखें reflectors के रूप में उसकी जाते हैं torches में vehicle headlights में powerful beam बनाने के लिए concave mirrors का इस्तमाल होता है concave mirror का convex mirror का इस्तमाल कहां पर होता है irrespective of the position concave mirror में जमेशा behind the mirror बनती है virtual diminished और upright इसका प्रयोग कहां पर होता है driving license में ठीक है तो जिससे की पीछे का आप traffic देखते हैं उसमें इस्तमाल होता है blind corner जो होते है road drivers के वहां पर traffic को दिखाने के लिए इस्तमाल होता है एक बाद ध्यान रखिएगा convex mirror की positions अलग है concave and convex lenses की position अलग है इनको mix मत करिएगा plane mirror का इस्तमाल कहां पर होता है looking glass के रूप में periscope जो ships और aircraft यूज करते हैं kaleidoscope और बच्चों के खिलानों में electrical और electrical components की बात करने तो register इसका description का है register एक device है जो current के flow को register करती है circuit में और voltage को घटाती है जो load के लिए available होता है इसका use के यह conventional regulator जो fan का होता है वो register ही होता है capacitor क्या होता है जो timer, phase और splitter के रूप में इस्तमाल की जाता है domestic fan में capacitors होते हैं जो AC को split करते हैं AC के phase को split करते हैं और starter के रूप में tube light में इस्तमाल की जाता है वो भी capacitor होता है inductor एक device होती है जो electric current के change को resist करती है ठीक है इसमें conductor होता है जैसे कि wire और एक coil के form में वो wound कर दिये जाता है घुमा दिये जाता है mode के Inductor जो है ये current में change को oppose करता है ये ध्यान रखना है और register जो है वो पूरे current के flow को ही resist करता है ये ध्यान रखना है जैसे chowk है वो inductor है ठीक है चोक जो होती है ट्यूबलाइट में वो इंडक्टर है इसके बाद बाद करेंगे हम लोग ट्रांसफॉर्मर की ट्रांसफॉर्मर ऐसी डिवाइस होती है जिसमें इलेक्ट्रोमेगनेटिक इंडक्शन के द्वारा वोल्टेज को हाई या फिर लो किया जाता है जैसे अगर आप एक्जामपल देखें मुबाइल चार्जर का तो 230 वोल्ट 50 हर्ट्स की सप्प्लाई को 10 से 12 वोल्ट के बीच में वो स्टेप डाउन कर देता है और यही रीजन है कि हमको उसमें करेंट कभी भी नहीं लगता भले ही स्विच ऑन क्यों ना हो इसी थरीके से एक डिवाइस होती है डायोड यह एक ऐसी एलेक्ट्रोनिक डिवाइस है जो करेंट को सिर्फ एक डिरेक्शन में फ्लो करवाती है जबकि दूसरी डिरेक्शन में ब्लॉक करवा देती है डायोट का सबसे common example होता है rectifier rectifier भी हमारे mobile charger में use होता है एक और reason इसमें ये हो गया कि mobile charger current क्यों नहीं मरता है क्योंकि वहाँ पे AC को DC में convert कर दिया जाता है एक और device देखिए इसके बाद transistor transistor ऐसी device होती है जो की resistance को transfer कर देती है और अगर आप example के तोर पर देखें तो जैसे कि आज की date में जो speaker होते हैं अच्छी quality के sound क्यों provide कर वा पाते हैं क्योंकि वहाँ पे resistance को change कर दिया जाता है अपनी जरूरत के हिसाब से ऐसे कुछ और device यूज होती है radio TV यहाँ पे भी transistor का use होता है और इसमें हम अपने हिसाब से current को flow कर वा सकते हैं किसी भी electronic device में जबकि diode में current को हम एक direction में block जरूर करा देते हैं लेकिन control नहीं करा पाते हैं यहाँ पे controlling हो पाती है उसके बाद कुछ scientific name देख लीजे sodium के compound के बारे में बात कर लेते हैं यानि कि जितने भी compound है सब में NA compulsory रूप से present होगा जैसे washing soda यह होता है NA2CO3 कभी-कभी .10H2OVS को लिखते हैं baking soda sodium hydrogen carbonate इसको बोलते हैं NaHCO3 borax होता है यह NA2B407.10H2O brine कुछ नहीं नमक पानी का solution होता है NaCl, caustic soda, NaOH और hypo sodium deosulfate Na2S2O3 calcium के कुछ uses देख लीजे और calcium से कौन-कौन से compound बनते हैं उनको भी जैसे bleaching powder calcium और chlorine के थ्रूँ यह बनता है CA, CLO का hole twice उसके बाद quick lime यह CAO, marble जो आज की date में जो पत्थर हम लोग लगवाते हैं अपने घरों में calcium carbonate होता है वो modified form होता है वो उसका CACO3, plaster of paris CASO4.half H2O यह होगा यह chalk का मतलब calcium carbonate फिर से CACO3 लेकिन इन दोनों में फरक होता है modification का gypsum gypsum का formula same to same plaster of paris की तरीके से होता है लेकिन H2O के पहले दो लगता है half नहीं लगता उसके बाद कुछ दूसरे देख लीजिए aqua regia बहुत ज़्यादा important होता है इसमें और इसमें कौन कौन से acid present होते है nitric acid और hydrochloric acid और इसमें ratio कभी कभी आप से पूंच सकते हैं 1 is to 3 होता है HNO3 versus HCL अब इसको याद रखने का तरीका क्या है HNO3 हम जानते हैं ज़्यादा dangerous होता है तो उसको कम मात्रा में लेते हैं HCL जो comparatively less dangerous होता है इसको ज़्यादा मात्रा में लेते हैं और बांकी तो सब आप देख सकते हैं यह aspirin जिसकी tablets वगेरा बनती हैं इसको ऐसे लिखते हैं यह आपका organic compound है और बांकी alum जो जिससे आप fitkeri बनाते हैं उसको ऐसे लिखते हैं यह सब चीज़ें इतनी important नहीं है Aquaragia को एक बर जरूर से देख लीजेगा कुछ और चीज़ें देख लेते हैं Dry ice बहुत ज़्यादा important है लगबग हर exam में question आता है कि इसको बोलते क्या है Carbon dioxide का solid form होता है Epsom salt MgSO4.7H2O इसको यह बोलते है Heavy water से भी कई बार question आ चुका है कि यह होता क्या है Deuterium के oxide होती है यह D2O उसके बाद में pearl ash यह क्या होता है इससे भी सवाल आ चुके है यह potassium का carbonate होता है बस और इसके बाद Jewelers rub यह क्या होता है जिससे Jewelers वगेरा अपने समान को साफ करते है Iron के oxide होती है यह और इसमें देख लीजिए सारे की सारे important तो नहीं है Vinegar और Table sugar यह बहुत जादा important हो सकता है और यह जो powder हम लोग अपने शरीर में लगाते है यह क्या होता है इसका formula तो इतना important नहीं है लेकिन इसका scientific name important है यह होता है magnesium silicate Vinegar का मतला basitic acid Vinegar में कौन सा acid present होता है यह भी सवाल आता है और क्या बचा इसका formula बहुत जादा important है Table sugar का यानि जो शक्कर हम लोग घरों में यूज़ करते हैं उसको कैसे लिखा जाता है C12, H22, O11 CHO लिखिए और 12, 21, 11 ऐसे लिख दीजे और इसको बोलते क्या है तो सुक्रोस graphite को C लिखते हैं खाली ठीक है क्योंकि यह carbon kailotrop है इसको plumbago बोलते है prosic acid का मतलब है hydrogen cyanide यानि कि SCN और आपका salt peter का मतलब है ज़रूर से ज़रूर कोश्चन आता है कि हम chemicals का use कहां पर करते है अपरी डेली लाइफ में यह M.C की हो सकता है मैचिंग कोश्चन हो सकता है chemical with which fluorescent lamp are coated for providing illumination यानि कि जो fluorescent lamp होते हैं उनमें coating की जाती है किस chemical की जिससे वो रोशनी दे सके तो phosphorus की coating की जाती है यह यहां पर fluorescent की कौन से कौन से चीज़ हो सकती है bulb और tube lights chemical जो rust हटाने के लिए ठीक है rust के दाग हटाने के लिए कपड़ों से इस्तमाल की जाता है कपड़ों में से rust यानि जंग के दाग हटाने के लिए oxalic acid इस्तमाल करा जाता है अब कौन से chemical है जो photographic films में चड़ाया जाता है वो है silver bromide gold किस में घुल जाता है यह aquarigia बोलते हैं हमने देखा जब हम एक लेते हैं H2O तीर लेते हैं H93 तो royal water यानि की aquarigia बनता है ठीक है aquarigia में gold घुल जाता है chemical with which non-stick cookware is coated non-stick cookware किस से coat की जाते हैं teflon से chemical जो यूज़ की जाता है माचिस बनाने में manufacturing of matches phosphorus है ठीक है water को verify करने के लिए जो disinfectant के रूप में यूज़ की जाता है वो है chlorine chemical जो यूज़ की जाता है antiseptic के रूप में mouth freshener, toothpaste, etc. में वो है hydrogen peroxide आगे बढ़ते हैं chemical जो यूज़ की जाता है breath test के लिए drunken driver जो जाने की PAO जो चालक होते हैं उनको चेक करने के लिए chemical इस्तमाल करते हैं potassium dichromate और sulfuric acid Mumbai policies का इस्तमाल करती है chemical जो परगेटिव के रूप में यूज़ होता है magnesium sulfide magnesium sulfide chemical जो यूज़ करा जाता है cloud seeding के लिए वो है silver iodide chemical जो यूज़ की जाता है fixing agent के रूप में photography में और जर्मी साइड की वाशिंग के लिए ठीक है photography वाशिंग के लिए sorry और जर्मी साइड के रूप में जर्म को खत्म करने के लिए जो इस्तमाल की जाता है वो है sodium thaiosulfide chemical जी उस की जाता है explosive devices के में और fertilizer में ammonium nitrate है substance जो की capsule cells जिससे बनती है आपने देखा होका जो दवाई capsule के रूप मिलती है उसके अंदर वो तो होती तो capsule है ऐसे और जब वो तोड़ देते हैं जो की पेट्रोल से ब्लेंड करके आज कल इंडिया में मेचा जा रहा है ठीक है यह 4.5 परसेंट करीब रहता है ठीक है तो यह क्या है यह इथनॉल है इथनॉल इथाईल एल्गोहल भी बोल सकते हैं इसको केमिकल लिए हम लोग आर्गनिक कंपाउंड जो की इसको पर इस बोलते हैं ठीक है पहले डायरेक्ट्ली पैट्रोल का इसत्माल करते हैं लेकिन अब अब टेट्राक्लोरोइथ्लीन से ड्राइ क्लिनिंग हो रही है चैमिकल जो यूश की जाता है बेबी डाइपर्स में एहाँ इसकी सूपर absorbent properties के विज़े से वो है sodium polycrylate chemical use की जाता है bodies को bodies में लगाने के लिए ठीक है खास करकि animal specimens तो tissue specimens खास करकि आपकी zoology lab में जो रखे जाते हैं वो formalin liquid में डुबो करके रखे जाते हैं आप जानते हैं कि अगर acquitted body है तो degenerate होगी disintegrate होगी लेकिन अगर formulin के solution में उसको रख देंगे aqueous solution जो formaldehyde का होता है उसमें तो वह सड़ता नहीं है और लंबे समय तक preserve करके रखा जा सकता है एक compound जो हमारी moisturizing cream में यूज़ की जाता है और soaps में इसकी hygroscopic properties के लिए glycerol है अपनों पता होगा वह advertisement में भी आता है glycerol यूक्त साबून केमिकल जो यूज़ की जाता है fog या smoke जो है theoretical stages में produce करने के लिए जो theater होते हैं उसमें जो effect effect डाले जाते हैं ठीक है धमाके का effect या फिर संसनी खेज effect तो वह dry ice और या तो glycol और water mix करके यूज़ की जाता है जिससे धूँ आउट साइट ही टर में नाटा खेलते समय केमिकल यूज़ की जाता है एक एंटी कोगलेंट के रूप में अंटी कोगलेंट हम बताई चुक्क है इस वीडियो में प्रिवेसली जो हम ब्लड के बारे में बात कर रहे थे कि ब्लड कलेक्शन जो किया जाता है ट्यूब में बोतलों में उसमें रखा हुआ ब्लड जम ना जाए तो उसमें सोडियम सिट्रेट डाला जाता है जिससे ब्लड जम ना जाए वहीं पर यह आप जानते हैं ब्लड में कोगलेशन होता है प्लाजमा में प्रिजेंट प्रॉप साइड है important organic acids के बारे में अगरम बात कर लें तो लैक्स लैक्टिक एसिड किसमें मिलता है आपको खट्टे दूद में ठीक है यानि कि जो दूद थोड़ा सा रखा हुआ होता फटने वाला होता उसमें लैक्टिक एसिड आपको विनेगर मिलेगा और फॉर्मिक एसेड इसको मिथेन मेथनुफनोग एसिड बोलते हैं यह एंट विणों में होता है यानि की चीनटी के जहर में कि टंक में सित्ट्रीक एसिड़ीद सिट्रस फ्रूट में मिलता है लैमन लाइम औरंगें इसमें सीशिक एच ए आपको अंगूरों में और पाइनपल में मिलेगा यूरिक आपको कहां पर भी लेगा रेपसी डॉयल में और मस्टर्ड उयल में अशेट की प्रॉपर्टीज क्या है अशेट का पी एच हमें साल लेस देन सेवन होता है अशेट ब्लू लिटमस पेपर को रेड में कनवर्ट करते हैं यह आपका फिजिकल टेस्ट अशेट का टेस्ट खट्टा होता है बेसिस के साथ रियक्शन करके सॉल्ट और वाटर करते हैं सिट्स मेटल्स के साथ रियट करके सॉल्ट और हाइड्रोजन बनाते हैं कभी विंजुव हैड्रोजन के टेस्ट होता है तो हमेशा आशेट्स और मेटल से करवा के हाइड्रोजन निखाली जाती है रखेट्रूरीक एसीट का फोमला हैसे और कॉमन यूज उस गया Sulfuric Acid H3PO4 होता है, इलेक्ट्रोलाइट के रूप में, लेड एसिड बैटरी में इस्तमाल की जाता है, इसको Oil of Vitrol बोलते थे पुराने समय में, Phosphoric Acid क्या होता है, H3PO4, बेवरेजिस में, यानि की पीने की ड्रिंक्स में इस्तमाल की जाता है, कोला बगैरा में, ठीक है, कार्बनिक एसिड के बारे में बात कर लें, तो soft drinks और other बुलबुलों वाली drink बनाने में इसका इस्तमाल करते हैं, बोरिक एसिड ये antiseptic के रूप में, आई वॉश के रूप में, सॉक्स और शूज में इस्तमाल की जाता है, जिससे athletes foot वाली disease को बचाए जा सके, chemical processes देख लेते हैं हम लोग, electrolysis में क्या होता है, कि electric current पास करते है, substance से और chemical change होता है, इसका usage क्या है, electroplating, यानि कि कोई एक metal है, उसके उपर दूसरे metal की परत चड़ाने के लिए पतली से, ठीक है, saponification क्या होता है, fat को soup में convert करना, alkali से treat करने पर, manufacture of soup का process क्या होता है, saponification, fermentation में क्या होता है, metabolic process है, sugar और या carbohydrate जो है, उसको acid, gas या alcohol में convert के जाता है, fermentation में, wine बनाने के लिए, liquor यानि शराब बनाने के लिए, दही बनाने के लिए, इस प्रोसेस को, vulcanization, इसमें क्या होता है, natural rubber जो होती है, उसको treat किया जाता है, latex मतलब हम निकालते हैं, trees से, उसको treat किया जाता है, sulfur के साथ, जिसे उसे और durable, और elastic बनाया जा सके, तो vulcanization का process आपको किस industry में देखने को मिलता है, tire industry में, tire बनाने के लिए, emulsification के क्या मतलब होता है, large fat globules जो distribute हो जाते हैं, emulsion बना देते हैं, तो इसका इस्तमाल कहां का power होता है, paint industry में, cosmetic industry में, medicine में, sublimation का मितलब क्या होता है, कि directly solid जो है, वो gas में बदलता है, बिना liquid बने, ठीक है, frost free refrigerators जो होते हैं, वहाँ पर इसका इस्तमाल देखने मिलता है, pasteurization, इसका क्या होता है, heat treatment करते है खाद्य पदारत का और उसमें bacteria मार देते हैं, वो liquid food हो सकता है, या फिर पीने वाले drink हो सकती है, कोई, उसको गरम करके ठंडा करते हैं, तो milk के preservation के लिए ज्यादा तर यूश की जाता है, लिए पास्चर ने ये तखनीक बताई थी, जिनके नाम पर pasturization नाम पढ़ा है, carbonation क में क्या होता है कि components से impurities हटाई जाती है, फिर दो liquid को separate किया जाता है, इसको कहते है selective evaporation और condensation, तो इसको इसको इस्तमाल किया जाता है कि gasoline से, जो हमारा gasoline होता है जिनको cardium डालते हैं, वो crude petroleum से निकालने में distillation का इस्तमाल करते हैं, distillation से जादे ध्यान रखेगा selective evaporation और condensation, यानि दो liquid जिनका boiling point अलग अलग है, उनको एक साथ हुबा लेंगे, जो जल्दी अपना boiling point रीच कर लेगा, उसको condensed करके निकाल लेंगे, plants के बारे में कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, भले ही आपको botany में इंट्रेस्ट हो या फिर नहीं, study of plant क्या होता है, botany हो smallest flower कौन है, रफलीशिया है, रफलीशिया, और smallest flowering plant कौन है, वुल्फिया है, जान रखिएगा, यहाँ पर largest flower की बात करते हो, यहाँ पर flowering plant की, तो वुल्फिया smallest flowering plant है और largest flower है आपका रफलेशिया, largest tree grown fruit है, यह जैक फ्रूट यानि की कटहल, tallest grass क्या है, बैंबू है, और largest seed क्या है, लुडूशिया, माल्डिविशिया, इसको sea coconut बोलते हैं, ठीक है, largest herb है बनाना plant, और fastest growing plant है bamboo, बढ़ते हैं हम लोग आगे, parts of plants देख लेते हैं, ठीक है, वैसे तो पूरे-पूरे chapters होते हैं, BSC में पूरे-पूरे mechanism पढ़ने पढ़ते हैं, लेकिन एक basic understanding जो सब ही को होनी चाहिए, किसी भी stream के student को बताते हैं आपको, पार्ट जिससे plant जो है respire करता है, ठीक है, जैसे सांस लेता है, वो है leaf, उसमें stomata होते हैं, small pores जिनसे water भी निकलता है, ठीक है, excess water भी remove किया जाता है, stomata से, किस process के थूँ, transpiration के थूँ, अगर आपसे बूच ले, किस process के थूँ, transpiration, transpiration और गटेशन, दो process होते हैं, जिससे plant जो है water loose करता है, अब flower का part जिससे, जो pollen grain को receive करता है, पॉलिनेशन के दौरण वो है stigma, pigment जो की plant में पाया जाता है, जो उनको green color देता है, वो है chlorophyll, plant processes के बारे में बात कर लें, तो plant जिससे अपना खाना बनाता है, food manufacture करता है, उसको कहते है, photosynthesis, वो process जिसके दौरा roots, water, minerals, absorb करती है, soil से वो है, osmosis, वो process जिससे plant जो है water अपना करता है, leaves के थुरू, stem के थुरू, flowers के थुरू, वो क्या है, transpiration, ठीक है, और वो phenomena क्या है, कि जिससे plants की growth, जो है, light की तरफ होती है, कि जहां से light आ रही होती है, वहीं तरफ plant grow करता है, उसको बोलते है, photo tropism, वो phenomena या फिर वो process क्या है, जिससे plant जो है, respond करते है, touch से वो है, thick more tropism, आगे बढ़ते हैं, लोग, plant और उनसे product क्या बनते है, ये भी बहुत question बनता है, part जिस, plant जिससे opium बनता है, ठीक है, morphine का जो जिस सोर्स होता है, opium, वो किससे बनता है, poppy से, poppy common name है, असली name है, paperware, so many firm, मारी जुवाना किससे बनता है, यानि कि गांजा cannabis plant से, Indian hemp plant इस जो है, coca plant, plant जिससे anti-malarial drug quinine बनता है, वो है, syncona plant, syncona, plant जिससे anti-hypertensive drug, जो है, respirene बनता है, respirene बनता है, respirene बनता है, ravalphaia serpentina से, plant जिससे, chicory, जो कि commonly substitute होता है, coffee का बनता है, वो बनता है, chicoryum intibus से, tree जिससे turpentine बनता है, वो है pine tree, ठीक है, tree जो aromatic medicinal oil जो देता है, उसको निलगिरी oil बोलते है, वो है eucalyptus, plant इससे blue dye जो है, textile industry की आप्टेन की जाती है, वो है indigo, indigo, biodiesel किसे बनता है, जत्रोफा से, जत्रोफा, biodiesel अभी obtain किया गया था, ठीक है, और आप जानते हैं भी, august 2018 में टेस्ट किया गया था, air turbine fuel की जगह है, हमने, bio fuel इस्तमाल किया था, हमारे jet में, और उसको उड़ाया भी गया था, किस company का वो jet था, यह हमको आप comment करके बता सकते हैं, ठीक है, किस company का jet था, उसमें भी जत्रोफा, oil से बनाय गया था, bio diesel, ठीक है, CSIR ने बनाय था, CSIR के NERI institute ने, फ्लार जिसके पीटल से इस्तमाल की जाते हैं, गुलकंद बनाने में, ठीक है, जो भारती पान होता है, मीठा वाला, उसमें गुलकंद डाली जाती है, वो गुलकंद किसे बनाते हैं, रोज, यानि गुलाब की पंखुडियों से, प्लांट पार्ट के बारे में बात करना है कि Clove, जो इस लॉंग होती है, प्लांट का कौन सा पार्ट होती है, तो प्लांट के flower bud होते हैं, और यह जो cinnamon ट्री से जो हमारा condiment निकलता है, इसको दाल चीनी बोलते हैं, जाल होती है, पोटेटो जिंजर अद्रक और आलू ये क्या होते हैं स्टेम होते हैं जो कोकोनेट का पाइट हम लोग खाते हैं वो क्या होता है सीड कॉफी जो हम लोग निकालते हैं वो भी सीड से निकलती है शुगर हम लोग शुगर केन से निकालते हैं तो शुगर केन क्या है स्टेम है बिसिकली स्टेम से निकालते है शुगर केन की सैफरेन स्पाइस जो है यह स्टिगमास होते है बिसिकली फ्लार्स के और जो jute fiber की जाता है जr 주 used पवदy की बार्क से चाहल से और cotton fiber obtained के जाता है fruit से вже सीड के अरउंड hairs सो ते हैं उनहीं से Nिकाला जाता है cotton fiber और अगर मिझे बात करें rubber किसे बनाते हैं तो supplant से लेटेक्स निकलता है उससे if I plan propagated by vegetative method अबर टेटीव मेثट से निकलते को सक्किस प्लांट से किस वेघटेटीश मेठिट से उगाया जाता है जैसे क्षपर ग्राफ्टिंग से लेवनिंग उर्ज भी ग्राफ्टिंग से ग्रेफूर्ट भी ग्राफ्टिंग से डेट यानि की आपका पाउंड वू क्या क प्राइब होता है रोस्तंग गरेंस होते हैं वह जाकर के धिस्रीब्रीट अब यहां पर पॉलिनेशन पॉलिनेशन किस चीजों के द्वारा होता है पॉलनेशन आप समझ लेजे सिंपल सी बात है कि जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो जाकर के डिस्ट्रिब्यूट हो जाते हैं और या फिर कह सकते हैं पहुंच जाते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव फ्लावर के पार्ट्स तक ठीक है तो वही होता है तो पॉलनेशन हो जाता है और पॉलनेशन के बाद होता है फैटलाईजैशन और फिर आपका वह टूब बनती है और फिर फ्रूट बनता है पूरी प्रोसेस है सिम्पल अनमोफिली का क्या मतलब होता है कि पॉलनेशन किस्से होता है विन्ट के तवारा ठीक है पॉलन ग्रेन्स हवा में ऊड़ जाते ह और फिर female reproductive part फ्लार तक पहुँच जाते हैं hydrophily में pollen grains पानिम बहते हैं melitophily में pollen grains मक्षियां ले जाते हैं मद मक्षियां गई एक nectar लिया एक फ्लार से और कुछ pollen grains उसमें चिपक गए दूसरे फ्लार पर बैठी तो fertilization खरवा दिया psychophily butterfly के दौरा पहले नोफिली मौत के दौरा और मायोफिली फ्लाई के दौरा मक्षि दौरा और्थिनोफिली यानि की चिडियां गई pollen grains उनमें असाथ ले गई अपने साथ गिरा गई दूसरे फ्लार में फिमेल फ्लार में और चाइरो किरो टेरिफिली यह कि इसका मतलब है बैट्स के दौरा यानि की चमगाद़ों के दौरा pollen grains एक मेल फ्लार से फिमेल फ्लार तक चले गए और कैंथरो फिली का मतलब है बीटल से बीटल से plant nutrients के बारे में बात कर ले primary nutrient क्या है plant के nitrogen potassium phosphorus secondary क्या है calcium magnesium sulfur micronutrients क्या है boron copper iron chloride magnesium molybdenum zinc और non mineral nutrients क्या है hydrogen carbon oxygen अब studies जो plants related है horticulture के क्या मतलब है cultivation of flowers fruits vegetables और ornamental plants floriculture का मतलब है flowering plant और ornamental plant उगाना viticulture का मतलब है science production और study of grapes यानि अंगूर उगाने की उनका production करने की study है वो है viticulture arboriculture का मतलब है vegetable growing यानि सबजीयां उगाना और herbaceous plants को उगाना arboriculture का मतलब है की cultivation management individual trees shrubs wines और perennial woody plants यानि लकडी वाले बाधों और पेड़ों को उगाना और उनकी देखभाल करना उनको study करना pomology का मतलब है fruits और fruit growing plants को study करना phycology का मतलब है algae और seaweeds को study करना mycology का मतलब है fungus को study करना pale botany का मतलब है fossil plants को study करना scientific names यहाँ पर देख लेते हैं जैसे alien sepa scientific name कि इसका है हमारे प्याज का और mango किसका है magnifera indica का solenum tubersum है potato याने आलू का पायरस मैलस यह apple का है क्यूक्यूमिस सटाइवा सी कॉकंबर का है यानि खीरे का citrus vulgaris वाटरवेलन का है लेक्टुशा सटाइवा यह लेट्यूस का है citrus lemon lemon का है यानि नीबू का scientific name और डॉकस करोटा यह carrot का है और citrus orange का है यह सब आप ध्यान रखिए कर कॉमेंट नेम भी पूछे जाते हैं scientific name के साथ मिलाने को आ सकते हैं like po declining intent यह क्या है टुमाटो है म्यूसा परडिशयम यह बनाना है का क्या है पॉयर एक्प्टिकम फ्रुटक्पीररे दिएक्सरी को स्पेश्ट सि कम यह कॉद्ट०ो cabinet स्फ्टओंै मिर्च है यह ओर आपका स्पिनासिया शीन ओलरेशिया यह क्या है यह स्पिदेच यह यानि इसत नेम मे खोड़े Meg toggle and और इजयस अटाइवा यह चावल का साइंटिफिक नेम है, गेहु यानि वीट का साइंटिफिक नेम है, ट्रिटिकम, एस्टिवम, जुवार का है, सोर्घं, वल्गेर, और हॉर्स क्राम का है, यानि चने का है, डोलिकोस, बाइफस, कोजुनस, शिजायन का है, रेड ग्राम यानि लाल चना, हरे चने का है, फेशलीस, और ब्लैक ग्राम यानि काले चने का है, प्लैशियस, मुंगो, अब जिंजर ओफिशनेल का है, जिंजर, एलियम सटाइबम का है, गार्लिक, पाइपर निग्रम का है, ब्लैक पेपर, शाइजियम, और मेटीकम का है, क्लोव, यान बंगलानिसिस हमारा बैनिन ट्री है और निकोटीना टोबैकम है टोबैको यानि तमाकू और बंबोसा आडिनेरिया फोलिया है बैंबू ठीक है और मोरिंगा ओली फेरा है ड्रम स्टिक ओशिमम सैंक्टम है तुलसी सेंटलम एल्बम है सेंडल वोड यानि की चंदन गॉसी प प्लांट इसको डेविल सी भी बूलते हैं मुराया कोईंगी है करी प्लांट यानि करी पत्ता मैंथा और वेंशिस है मिंट यानि पुदीने का पाउधा कोरियंड्रम स्टाइबम है धनिया का पाउधा और लॉस्वेनिया इनर्मिस का है हीना यानि महंदी इंडियन रिवर हैं यह चार तरह से क्लासिफाई की गई है हिमाल्रें डिवर्स डक्कन यानि की पैनिसिल्वल पैनिसुलर इंडियम पाई जाती है कॉस्टल रिवर्स और रिवर्स ऑफ इन्लैंड वाटर या फिर ड्रेनेज सिस्टम ठीक है अब अब हम देख लेते कि इन डिवीजन में क्या मतलब हुआ कि अपना पानी ओश्यन में नहीं गिराती है ठीक है यह इनका पानी क्या होता है कि इसे रेत में ही खत्म हो जाता है रेत में ही सूख जाता है यह नदियों में गिराती है इनका पानी रेत में सूख जाता है सुबर्ण रेखा वंसधारा नागवली वैगा और लॉंगेस्ट रिवर है इंडिया की गैंगेस और गंगा उसके बाद गोदावरी है दूसरी सबसे बड़ी और फिर यमुना है कृष्णा है फिर नर्मदा है तो यह अब सीरियल भी ध्यान रख सकते हैं तो लॉंगेस्ट रिवर के बाद कर लें जो पूरे इंडिया में जाती है वह है इंडूस रिवर ठीका तिबत में ऊरिजिनेट होती है पाकिस्तान में जाती है फिर अरेबियन शी में गिर आती है गैंगे इसको भागी रती भी कहते हैं गिंग भागी रती इसको अपने पुर्खों को तारने के लिए श्वर्ग से लेकर आये थे सब मानते हैं कि रिवर्गंगा के जो पार्ट्स आपको बांगलादेश में बैता वह देखने हो को मिलते हैं तो वहां उसे पदमा के नाम से जाना जाता है इंडिन रिवर्ग जो है मोसली बेव बंगाल में अपना घिर जाती है अपना खत्म होती है लेकिन नर्मदा अपती नेत्रावति तो पेरियार जो है यह अरेबियन सी में गिरती है कुछ नदियां ठीक है आगे में बात कर लें तो पंजाब में जो फाइव रिवर्स है वो है सतलज, रावी, ब्यास, जहेलम और चेनाब इस वज़े से पंजाब कहते हैं वहाँ पर दक्षिन गंगा गोदावरी है यारलंग सांगपो का जाता है बर्वमपूत्र को तिबबत में जब य अरवनाचल प्रदेश में आ जाती है तो इसको दिहांग कहने लगते हैं बर्वमपूत्र रिवर को जोमुना कहते हैं बंगलदेश में ठीक है जोमुना हमारी इंदुस रिवर को सिंगी कहंबन की नाम से जाना जाता है ठीक है कहां पर तिब्बत में बंगाल की सौरो यानि बंगाल का शोक किसको कहते हैं रधा मोदर नदीगो ठीक है ऐसे ही बिहार का शोक किसको कहते हैं बिहार सौरो वो है कोसी रिवर कोसी प्रयाव अलाहबाद जो है यह संगम माना जाता है गंगा यमना उसरस्वती का नंबर अफ इंडियन रिवर्स जो की ग्लासिफाई करी गई है गौर्रमेंट के द्वारा वो है 12 मेजर रिवर्स गौर्रमेंट ने 12 बानी है यह बहुत इंपोर्टन नंबर है तीन ट्रांस हिमालियन रिवर्स है जो की ओरिजिनेट होती है हाई टिबटेन फ्लेट्टिव से और हिमालियन रेंजेस को कट करती है वह है इंदूस ब्रहंपुत्र और सत्लज यह हैं ट्रांस हिमालियन रिवर्स अब कौन सी सिटी के किनारे कौन सी नदी बहती है दिल्ली यमुना के किनारे आगरा यमुना किनारे पटना गंगा किनारे हरिद्वार गंगा किनारे अलाबाद गंगा और यमुना के संगम में वारनसी गंगा किनारे गुवाहाटी ब्रंपूत्र के किनारे कानपूर गंगा क सूरत ताप्ति तिरवचरापल्ली कावेरी कटक माहानदी अयोध्या शरीउ लुधियाना सत्लज कुल्लू ब्यास उज्जय किसे कीनारे शिप्रा नदीक कीनारे हमपी ये तुंगबद्रा किनारे, पुने ये मुथा नदीक किनारे, वडोधरा ये विश्वा मित्री किनारे, मधुरा ये वाइगाई नदीक किनारे, कोयमबटूर ये नोईयल किनारे, गोरकपुर राप्तिक किनारे, नेलोर ये पैननक किनारे, कुर्नोल तुंगबद्रा पर बना हुआ है क्रिश्चन नदी पर पोच पोचमबद यह कहां पर बना हुआ है गोदावरी पर तेलंगाना में यह भी तेलंगाना में स्री सलम डैम यह कहां पर बना हुआ है क्रिश्चन नदी पर सरदार सरवर डैम यह कहां पर बना हुआ है नर्मदा पर उकाई डैम कहां पर बना हुआ है तप्ति पर हीराकुट डैम कहां पर बना हुआ है महानदी पर और भाकडानंगल कहां पर बना हुआ है सतलज पर पोंग डैम इसको महाराना प्रताप सागर भी बोलते हैं कहां पर बना हुआ है ब्यास नदी पर थीन यानि की रंजीत सागर डैम ये कहां पर बना हुआ है रावी पर पंजाब में भागिलार डैम या बगलिहार डैम ये कहां पर बना हुआ है चेनाब नदी पर बना हुआ है जम्मु कश्मीर में चूटक डैम ये कहां पर बना हुआ है सुरू नदी पर जम्मु कश्मीर में पंचेट कहां पर बना हुआ है दामोदा रिवर पर जारखंड में मैथोन कहां प कहां पर बना हुआ है कोईना नदी पर महराष्ट में में तूर डैम कावेरी में आपका क्रश्ण राजा सागर कहां पर कावेरी में अलामत्ती कहां पर क्रश्ण नदी पर करनाटक में मुल्ल पेरियार डैम पूछा गया था हाल में कहां पर बना हुआ है पेरियार नदी पर केरल में कांदी सागर कहां पर बना हुआ है चंबल में निमू बाजगो कहां पर बना हुआ है इंदूस में अब ये कुछ important world के famous डैम है क्योंकि ये UPSC ने पूंचा था जिसे हम इसको ध्यान में रखेंगे अलांकि अब ये सब नहीं आता है रिवर पर देख लेते हैं अब रिवर उनका और उरीजिन देख लेते हैं गंगा का औरजगो अरिटी से यमुना का होता है सावर मती का उता है नागरी टाहुंग डूंग दूंग तिबबत से और सतलच का होता है मांट कैलास तिबबत से ब्यास नदी का उरिजिन कहां से होता है रोहतांग पास हिमाचल प्रदेश से, गुदावरी का नासिक महराश्टर से, कर्षना का महाबलेश्वर महराश्टर से, कावेरी का ब्रह्मगरी हिल्स कुर्ग करनाटक से, साबरमती का उदैपूर रावली हिल्स राजिस्थान से, रावी का होता है चंबा हिमाचल है जनपाव इंदोर विंध मांटेंज MP से तिस्ता का होता है चोलामू लेक सिक्किम से और रंगीत रिवर का होता है राथांग ग्लेशियर सिक्किम से क्रिष्णा कुन कौन से स्तेट इनवाल में कृस्टन स्था रिवर डिस्प्यूट किन किन राजियों के बीच आंध्र प्रदेश और ओडिशा के बीच कावेरी वाटर डिस्प्यूट जो काफी चर्चा में रहता है वह तमिल नाडू करनाटक केरल और पॉंडी चैरी के बीच बभाली बैरेज इशू ये किसके किसके बीच है आंध्र प्रदेश के बीच है महरास्टर के बीच मुल पेरिया डैम इशू ये तमिल नाडू के बीच है महानदी वाटर डिस्प्यूट ये चतीजगड और ओडिशा के बीच है अब बात कर लेते हैं रिवर और उनकी साहयक ये लिस्ट भी बहुत बहुत इंपोर्टेंट है गंगा की साहयक नदिय कौन सी है गोमती घागरा गंडक कोसी यमुना सोन और राम गंगा यमुना की कौन सी है चंबल सिंध बेतवा केन टोन्स और हिंडन गुदावरी की है इंद्रावती मंजीरा बिंदुसारा सरबारी पेन गंगा और प्राढख हीता अकृषना डिवर की है तोंग बत्रा घाट प्रभा माल प्रभा भीमा विदावती और कोईना कावेरी की है काबिनी हेमवती सिम्हा सिम्ष। अरकावती अभवाने नरमदा की है अमरावती भूकी तावा और बांगेर इंदुस की है बंपुत्र की है दिबांग, लोहीत, जिया, भुरेली, कामेंग, दिखोव, सुबानसिरी और मानस तामुदर रिवर की है बडाकर रिवर, कोनार रिवर रावी की है बुधील, नाई, सियूल और उज मानदी की है सिवनाथ, हस्देव, जोंग, मांड और इब, और ओंग और तेल ठीक है, चंबल की है बानस, काली सिंद, शिपरा, परबती और मेज रिवर अब अल्टरनेट नेम क्या है जैसे इंदुस को सिंधू, एंशेंट नेम में बोला जाता था सिंगी, खंबन, टिबर्ट में बोलते हैं इसको, जेलम को वितस्ता पुराने नाम में बोले जाता था हाइडस पीस, इसको बोलते थे ग्रीक में, जैसे हाइडस पीस का युद्दूआ था सिंगंदर और पोरस के बीच रावी, परुषणी इसको बोलते थे, एंशेंट नेम में और आयरावती बोलते थे ठीक है, चेनाब को अस्किडी बोलते थे, हमारे एंशेंट इंडिया में और चंद्र भागा बोलते थे ब्यास को विपासा बोलते थे, पुराने नाम में और हाइफसीस बोलते थे क्रिश्णा को क्रश्णवेण, क्रश्णवेडी और कान पेन बोलते हैं ancient names में नर्मदा को नामेदी बोलते थे ग्रीक में लूनी को सागर्मती और लवडावती बोलते थे salt content की वज़े से बेतवा को वित्रावती बोलते थे चंबल को चर्मानवती बोलते थे गंड़क को सदनीरा बोलते थे, कोसी को कोसी का, अगागरा को करनाली, काबुल को कुभा रिवर बोलते थे और स्वात को सुवस्तु बोलते थे अब रिवर जहां पर उनका संगम होता है जैसे अलकननदा और धौली गंगा का संगम कहां पर आपको देखने बिलता है विश्नु प्रयाग में, अलकननदा और नंदाकिनी का कहां पर नंद प्रयाग में, अलकननदा और पिंडर का कहां पर करेंड प्रयाग में, अलकननदा और मंदाकिनी का रुद्ध प्रयाग में, अलकननदा और भागी रती का बहुत इंपोर्टेंट है देव प्रयाग में गंगा और यमुना के बारे में बात कर लें तो अलाहबाद में यमुना चंबल पाहू जो सिंद और कुवारी इसका कहां पर होता है पंचनद में इटावर डिस्ट्रिक्ट है यूपी में वहां पर गंगेस और कोसी का कहां पर होता है कुरुसेल में कटिहार डिस्ट्रिक्ट है जो भीहार का वहां पर यमुना उबेतवा का पर संगम होता है हमीरपुर में कृष्णा और तूग ब泦्र मिलतीय का अलमपुर में गोदावरी और गंडग कहां पर मिलती है हाजीपूर बिहार में सतलज और बियास पर मिलती है हरीके वेटलैंड में और सुबड रेखा और खरकाई कहां पर मिलते हैं जमशेदपूर में ठीक है देख लेते हैं वर्ड की इंपौर्टन्ट रिवर से लेटेट कुछ इंपौर्टन फैट जिसे लॉंगेस्ट रिवर अगर पूरे वर्ड की बात करें तो कौन सी नायल नदी ठीक है इसकी लंबाई है है 6,650 ya Jeżeli Iike, यूरोप की यॡश य कॉंटिनेंट के वह होल्गा। में अस्या की लॉघ यॉन्गेस रिवर यंग श्ती रिवर रह Bali इस बुरे यूचना कोवर कर लेती हैं copper compare पहनने ऐनें वाली सबसे लंबी रिवर भी यंक्स्तने हैं ठीक्वें है Missouri Mississippi longest river जो चाइना की वो भी यंगस्ते है लॉंगेस्ट रिवर जो इंडियअ सबकॉंटिनेंट की वो है इंदूौ्स давaggi उस्ट्रेलिया की वह estनो यू अओं रेटार्लिंग मरेे डार्लिंग कि डीपेस्ट रिवर पूरे व्ल्ट की कौन सी है कॉंगो ठीक है इसको जायर रिवर के नाम से भी जाना जाता है व्ल्ट की रिवर से रिलेटेट कुछ important facts रिवर डेनूब जो है ये चार capital cities से होकर गुजरती है UPSC ने बहुत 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 बार लगातारी से question पूछा है हंगरी बल्ग्रेड ये सर्बिया की capital बुड़ापेस्ट हंगरी की capital आस्ट्रिया की capital वियेना से गुजरती है और स्लोवाकिया की capital ब्रास्तिलावा से गुजरती है ये टच करती है 10 countries को जर्मनी, उस्ट्रिया, स्लोवाकिया, हंगरी, क्रोएशिया, सर्बिया, बुल्गारिया, रोमानिया, यूक्रेन और मल्डोवा रिवर जो क्रॉस करती है equator को दो बार वो है जायर रिवर ठीक है इसको Congo रिवर भोलते हम लो और रिवर जो क्रोस करती है Tropic of Capricorn को दो बार, Tropic of Capricorn को दो बार क्रोस करती है लिमपो पो रिवर, चाइना की सौरो कही जाती है रिवर हुआंग हो या फिर येलो रिवर, ये है चाइना की सौरो रिवर जो इक्वेटर के साउथ से शुरू होती है, ट्रॉपिक आफ्ट कैंसर को क्रॉस करती है, वह है नाइल रिवर जो रिवर जिसमें कोई भी ब्रिज नहीं है, ठीक है, पूरी लेंथ में इसमें कोई भी ब्रिज नहीं बनाया गया है, वह है Amazon रिवर example जो कुछ countries का जिनके पास कोई भी रिवर नहीं है वो है Saudi Arab, Kuwait, Yemen, बहराइन और Qatar इनके पास कोई भी रिवर नहीं है अब cities of the world देख लेते हैं जैसे बगदाद जो है ये टाइगरिस रिवर के किनारे है Bangkok ये छाओ फ्राया रिवर के किनारे है बल्ग्रेड ये डनूब रिवर के किनारे बर्लिन ये स्प्री हैविल रिवर के किनारे वुडापेस्ट ये डनूब रिवर के किनारे केरो नाइल रिवर के किनारे धाका ये बूढ़ी गंगर रिवर के किनारे और फ्रैंकफर्ट ये मेन रिवर के किनारे कराची इंदूस के खिनारे, काठमांडू बागमती रिवर के खिनारे, लहोर रावी के खिनारे, लिस्बन टागर्स के खिनारे, लंडन ये थेम्स नदीक के खिनारे, मॉंट्रियल ये सेंट लॉरेंस नदीक के खिनारे, मॉस्को ये मॉस्कोवा नदीक के खिनारे, का आउटफ्लो है Atlantic Ocean में नाइल का है Mediterranean Sea में Mississippi कहां गिरती है Gulf of Mexico में यांगस्ते कहां पर गिरती है East China Sea में यलो रिवर ये बुहाई सी में गिरती है ओब रिवर ये Gulf of Ove में गिरती है Arctic Ocean में Congo ये Atlantic में गिरती है Niger ये Gulf of Guinea में गिरती है मरे रिवर ये गिरती है Southern Ocean में वुलगा गिरती है Caspian Sea में Danube गिरती है Black Sea में इरावडी गिरती है अंडुमान सी में थेम्स गिरती है North Sea में इंदूस गिरती है Arabian Sea में राइन गिरती है North Sea में अमूर गिरती है Study of river होता है Potamology, aluvial का मतलब है Deposit by river, aluvial deposits में क्या क्या चीज़ आ जाती है, Sand, Mud, Gravel और Organic Matter, और aluvial deposits जो है, flood plains बनाते हैं और delta बनाते हैं, पूरे world का जितना भी supply हो रहा है, tin ore का और खास कर कि gold, platinum, gemstone का ये aluvial, soil से ही हमको मिल रहा है, brackish water की बारे हम बात कर लें, ये क्या होता है, कि water जो है, ये river के पानी से ज़्यादा salty होता है, लेकिन समुद्र का पानी होता है, sea water उससे कम salty होता है, तो इसको कहते हैं brackish water, triangular tracked होता है, ठीक है, और deposit होता है mouth of the river में यह है delta ठीक है और sand होती है इसमें silt होती है clay जो river लेके आती है और काफी productive होता है agriculture हम बात कर लिए तो काफी उपजाओ जमीन होती है delta की भाटे की और इसमें bird food delta, caspade delta और arcuate delta जो है fan shaped यह बनते है shape of the river पर depend करता है ठीक है तो अलग-अलग river अलग-अलग delta बनाती है food बनाती है कोई कोई caspade बनाती है कोई arcuate बनाती है estuary के बात कर लें तो यहाँ पर river sea से meet होती है mouth of the river पर वह होता है estuary कुछ rivers estuary बनाती है कुछ delta बनाती है अलग-अलग headwaters के बारे मात कर लें तो यह source होता है headwaters river का क्या होता है वो farthest place होता है river में उसकी estuary या फिर उसका यहां पर भी दूसरी river से संगम होता है उससे farthest place oxbow lake क्या होता है एक u-shaped water body होती है और जब wider minder जो होता है में जो stem stem होती river की वह अलग हो जाती है ठीक है मनलो river इसी यजा रही है एससे जा रही है और फिर river कट हो गई मान लीजें यहांसे कट हो गई ठीक है यहां से कट हो गई फिर यहां पर एक छोटा सा late एक बन जाता है इसे तो वही होता है Oxbow लेक आक्स बो के नाम पर पड़ा हुआ है यानि कि जैसे रिवर बेसिन क्या होता है यह area of land जो है जो कि रिवर के दोरा drain की जाता है या फिर कह सकते हैं कि area of land जितने में river जो है flow करती है ठीक है जितने में river का water पूरा flow करता है land में उसको कहते है river basin इसको drainage basin भी कहते हैं जो area river basin में आता है उसको catchment area भी कहा जाता है अब largest geographical features क्या है पूरे world में जैसे largest continent Asia है largest ocean Pacific Ocean है largest bay है bay of bangal largest gulf है Gulf of Mexico largest peninsula है Arabian peninsula largest island है greenland largest coral reef है great barrier reef Australia continent में पढ़ता है largest और highest plateau है पामीर टिबट में है ठीक है चाइना में largest आर्टी पिलागों है Malay आर्टी पिलागों जिसमें इंडोनेशिया फिलिपीन भी country आ जाती है largest desert है hot desert है सहारा desert largest desert अंटाक्टिका वैसे तो largest glacier है लैंबर्ट glacier अंटाक्टिका में largest river है Amazon South America में largest lake है Caspian Sea ठीक है इसमें हम अभी salty और non salty lake की बात नहीं कर रहें largest lake आपका lake यह Caspian Sea है largest swamp कहां पर है Pantanal में है South America में largest गैंगेस डेल्टा या सुंदर बन डेल्टा है इंडिया पंगलदेश इसको share करते हैं largest volcano है sub-arial इसको माना लोगा या फिर हवाई भी बोल सकते हैं हवाई में है ठीक माना लोगा हवाई में है लार्जेस्ट टॉलेस्ट वोल कैनो ओजेस्ट इल्सलैडो है यह चिली अर्जेंटीना बॉर्डर पर है यह तॉलेस्ट है यह तॉलेस्ट है सब-arial वाला ठीक है द चलेंजर डीप इसको बोलेंगे यह पैसिफिक ओशन में है मारियाना ट्रेंच में डेजर्ट ऑफ द वर्ल्ड के बारे में बात कर लें तो सहरा डेजर्ट यह कहां कहां पर फैलता है अलजीरिया चैड एजिप्ट लीबिया माली मौरीशियाना मुरक्को नाइजर और जॉर्डन, एराक, कुवायत, उम्मान, कतर, साओधी अरब और لا यामन में एइंजल्ट मैं डेजर्ट मनें एस्न के एपकीशियानगे देन जीड़र眑 Area में एज 보र fluffy ऑन थार पाकिस्तान फैला है तकला माकंबर देजर्ट में चाइना में हैं सीरेन ड़र्ट में हैं स यूएस में मुजावी डज़र्ट यूएस में और करकम डज़र्ट ये तुर्कमेनिस्तान में डज़र्ट के बारे में फैक्ट देख लेते हैं ज़र्ट उन एरियास को बोलते हैं जो 25 cm से कम rainfall रिजीव करते हैं एक यर में वन थर्ड जो है अर्थ सरफेस का वो डज़र्ट क द्वारा कबर किया गया है largest desert है अंताक्टिका largest hot desert है सहारा, अटकामर desert है यह driest desert है पुरे world का यूरोप है, यह only continent है जिसके पास कोई भी major desert नहीं है Lakes of India पर आजाते हैं Lakes of India के बार हम facts deepest lake है पुरे world में वो बैकाल है fresh water वाली, ठीक है largest fresh water lake कौन सी है फ्रेश की बाद कर लें चाहिए ब्रैकिश वाटर की बाद कर लें लेकिन लार्जेस्ट कैस्पियन सी ही है ठीक है सॉल्टियस्ट लेक कौन है सबसे ज़्यादा ब्रैकिश वाटर वाली लेक है वो है डेड़ सी लोवेस्ट लेक कौन है पुरे वल्ड में डेड़ सी ही है पुलिकाट लेक आंद्रप्रदेश में गंट्री जो लैंड ऑफ थाउजंड लेक्स के नाम से जानी जाती है वो है फिन लैंड फिन लैंड लेक्स इन इंडिया कोल्रू लेक्स आंद्रप्रदेश में पुलिकाट लेक्स अमिलनाडू और अंद्रप्रदेश में हुसाइन सा ये हैदरबाद में, उलसूर लेक ये बैंगलूरू करनाटक में, सांभर लेक ये राजिस्थान में, पिछोला लेक ये उदैपूर राजिस्थान में, डल लेक ये श्रीनगर जम्मू कश्मीर में, वुलर लेक ये बांधिपूर जम्मू कश्मीर में है, पंगोंग लेक ये सिक्किम में है उदयपूर ये लेग को लेग सिटी के नाम जानते हैं पंगोंग लेग जो है ये ट्रान्स पाउंडरी लेग है ठीक है वाटर फॉल्स के बारे में बात करने तो कुचिकल फॉल्स जो है इसकी हाइट है चाओदा सब्सक्राइब फीट वराही रिवर पर करनाठक में है यह बहुत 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 डिस्प्यूटेट यह कोश्चन था यूपीपीशेस 2018 का ठीक है यूपीपीशेस दे इसको मान लिय लोग वहां पर जॉपीशेस देने नहीं माना है कि यही यह सबसे ज़्यादा हालांकि यह टीएड वाटर फॉल्स है जबकि अब ऐसा कुछ नहीं दिया है कि टीएड है कि नॉन्ट यह लेकिन उन्होंने अपना कुचिकल ही माना है तो मैं चाहूंगा कि आप से सब ही किंशी में है मिघाले में किंशी रिवर पर बना हुए मिघाले में दुद्सागर फॉल्स यह मंडोवी रिवर पर बना हुआ है गोवा में नो कलीकाई फॉल्स यह मिघाले में है जॉक फॉल्स या गोरसप्पा फॉल्स या प्लंज वाटर फॉल्स यह श्रावस्ति में है करनाटक में मगोड फॉल्स ये कहां पर है बेथरी रिवर पर 685 फीट उचा लुशिंग्टन फॉल्स या उचाली फॉल्स या किपप जॉग इसको बोलते हैं ये आगांक्षी पर है करनाटक में सिव सुंदरम फॉल्स ये कावेरी पर है हुंदरू फॉल्स ये सुबयन रेखा पर है कपिल धारा फॉल्स ये नर्मदा पर है टीर्ड वाटल फॉल्स ये लेंड की सर्फेस को टच करते हैं एक से या एक से ज़्यादा जगह पर ठीक है बॉटम में पहुंचने से पहले जबकि प्लंज वाटर फॉल्स क्या होते हैं कि डारेक्ट बॉटम में गिरते हैं अब ये ध्यान रखेएगा कि वैसे तो बहुत सारे वाटर फॉल्स हैं परलब सौत त्यों सो तीन सो हो जाएंगे यहाँ पर एक्जाइम पॉइंट उफ्यू से इंपोर्टन वाले बताये गए ठीक है आगे बढ़ते हैं हम लोग वाटर फॉल्स पूरे वर्ल्ड के यह जो आय हुए हैं वही वाले बहें ठीक है प्रिवीर से एर में जो पूछे गए हैं नियागरा फॉल्स नियागरा में कैनедा युएस में पुक्टोरिया वाल जैंबेजि-जैंबिया में एनजल वाल चुरून में वैंगू इलिक और वाखु षी और काकु रिवर पिर्जंटीना में काइटूर फाउल्स पोटायरो रिवर पर गुयाना में पर पुड़ते हैं आगे हम लोग अब आईलेंड के बारे में बात कर लेते हैं श्री हरी कोटा आईलेंड जो है यह पुलिकाट ले कांद प्रदेश में है ठीक है इंडिया का सैटलाइट लॉंच चेंटर है सथीज्डवन स्पेस सेंटर हैं यहां पर बहुत सारे सेटलाइट यहां से उड़ाय गए हैं अब्दुलकलाम आइलेंड ये बेव बंगाल में है ये ओडिशा के उधर है तट पर इसमें इंडियन मिसाइलिस का परिक्षण किया गया है शिव सुंद्रम आइलेंड जो है काविरी रिवर पर बना हुआ है ठीक है सागर आइलेंड ये बेई बंगाल में है विस्ट बंगाल में और इसमें इंडेद बंगाल टाइगर स्कू रख गया है ठीक है हेव लॉक आइलेंड ये अंडमांस में है इसमें जन्वरी 2011 को जल हन्स इंडिया का पहला सी प्लेन सर्विस जो थी वो लॉंच की गई थी ठीक है पवन हन्स और अड्मिनिस्ट्रेशन आफ अंडमान और निकोबार को कनेट करता था ये पोर्ट ब्लेर और हेव लॉक आइले और कच्छ थी वो ये कहां पर है पार्क स्ट्रेट में है ठीक है अन इन्हाबिटेट आइलेंड यहां पर कोई न रहता है श्री लंका को ये 1974 में कंडिशनल बेसिस पर दिया गया था ठीक है इसमें कैथलिक श्राइन बनाया गया था और सेक्रेड एरिया घोशित कर दिया स्ट्रिलंका ने इसको अब यह बात न्यूज में आए दी जब तमिल नाडू के सीम ने पेटीशन फाइल किये था सुप्रीम कोट में इंडिया पर यह आरूप लगाते हुए कि आइलेंड को स्ट्रिलंका को सुपूर्द कर दिया गया मजूली आइलेंड यह ब्रहंपुत इसको सेव करने के लिए प्रयास करती रहते है यूनेस्को के वल्ड हरिटेज साइट की लिष्ट में माजूली सामिल है यह सबसे बड़ा नदीद वीफ है पूरे इंडिया का ठीक है लार्जस रिवर्राइन आइलेंड है पूरे इंडिया का यह बहुत इंपॉर्टेंट ह में फाइनल की गई थी रामसर कंवेंशन जो हुआ था इरान में 1971 में इंडिया ने हलंकी इसको बाद में रेटिफाइए कि 1984 में इंडिया में वेटलेंड कौन-कौन से हैं विम्गानट कोल वेटलेंड है यह केरल में है चिलका लेक यह ओडिशा में है कोलरू लेक यह पानफूर में अपर गंगा रिवर जो भिरिफट से नर औरा स्रेक्ष रख जाती है यह वह अचल्च बाति है सांभर लेक ऒएटलेंड में वूलर लेक वटलेंग में पुंग डैम लेक इंधशी रिवूर परदेश में अभी वेटलेंड में अब केनाल सेराइट के बारे म 파क्टिक सी को जो एल्क और ओशिन और साइबरिया में ठीश है तेस्ट को दिवाइट करता है वाटर बाड्रीइज को झोड़ता है वही झोता है आपका स्ट्रेट या झानल तो स्टेट ओ जिब्रालटर आफ़िप्रिका ओर यूर्पको अलग करता है और Pacific Atlantic Ocean को मिला देता है English Channel जो है फ्रांस और England को अलग करता है North Sea और Atlantic Ocean को मिला देता है St. George Channel जो है Ireland और Wales को अलग करता है Irish Sea और Atlantic Ocean को मिला देता है Cook Strait क्या करता है North South Island जो है New Zealand में उसको अलग करता है Tasman Sea और South Pacific Ocean को मिला देता है 10 degree channel अंडमान और निकोबार आइलेंड को अलग करता है बोस्फोरस आइलेंड यह इस्तानबुल टर्की को सेपरेट करता है एशियन पार्ट जो है टर्की का उसके यूरोपियन पार्ट से ब्लैक सी और सी ऑफ मर्मरा को मिलाता है डंकन पासेज जो है यह रूत लैंड आइलेंड ग्रेट अंडमान और लेटिल अंडमान को अलग करता है बेव बंगल और अंडमान सी को मिलाता है एट डिग्री चैनल क्या करता है अरेबियन सी को यहां पर मतलब अरेबियन सी में है यह मिनिकोई को मालदीव से अलग करता है ठीक है एट डीघ्री चैनल डिफेनिस रिएटड़ यहां पर करेंट इफैर्स देख लेते हैं मैं सुरी यहां पर फैक्ट्स देख लेते पुरा ने फिर्स्ट कमांडर इंचीफ जो हैं इंडियन आर्मी के वो है सर जनरल रॉबर्ट लॉखार्ट फिर्स्ट इंडियन कमांडर इंचीफ हैं इंडियन आर्मी के वो हैं जनरल के एम करियप्पा जो की बाद में फिल्ड मार्शल बने फ़स्ट चीफ औफ आर्मी स्टाफ है जनरल राजेंदर सिंग जी राजेंदर सिंग ही और चीफ आर्मी स्टाफ उनिसवान में ते जनरल पी अन धापर चीफ आर्मी 1965 के युद्धि में थे जनरल जैन चौधरी 1971 पाकिस्तान के साथ जो युद्धुआ था उसमें थे हमारे फिल्ड मार्शल SHFJ मानिक्षा पहले चीफ आर्मी चीफ जो फिल्ड मार्शल बने वो है मानिक्षा पहले सिख जो चीफ आर्मी स्टाफ बने वो है जनरल जे जे सिंग पहले चीफ आर्मी चीफ जो युद्त में शहीद हुए हो है जनरल बीजि जोशी 1st चीफ आफ नेवल स्टाफ है eder College Thomas Mark Pizzi 1st चीफ आफ नेवल स्टाफ है आपके आडमिरल R.D. Kartari 1st नेवल चीफ इन दर रैंक आडमिरल है Admiral A.K. Chatterjee फर्स्ट दचीफ आफ नेवल स्टाफ जो कि रहे 1962-1965 की युद में वो है वाइस एड्मिरल बी ए सुमान 1971 की युद में नेवल स्टाफ के चीफ कौन रहे था एड्मिरल एसम नंदा फर्स्ट चीफ आफ एयर स्टाफ है हमारे एयर मार्शल थॉमस अल्मिरिस्ट फर्स्ट चीफ आफ इंडियन चीफ आफ एयर स्टाफ है एयर मार्शल सुब्रतो मुखरजी फर्स्ट चीफ इन दा रैंक आफ एयर चीफ मार्शल ये है एयर चीफ मार्शल अर्जन सिंग First Marshal of the Indian Air Force है Air Chief Marshal Arjun Singh Chief of Air Staff 1962 के युद में थे AM Engineer 1965 के युद में थे Air Chief Marshal Arjun Singh Chief of Air Staff 1971 के युद में थे Air Chief Marshal PC Lal Chief of Integrated Service Commander Lieutenant General Pankaj S. Joshi अब मारी Military और Pyramilitary जो Organizations है उनका Formation Day क्या है और उनका आधर्षवाक क्या है Indian Army का Day मनाते हैं हम लोग 15 जन्वरी को इनका आधर्षवाक की कुछ नहीं है Indian Navy का Day हम लोग मनाते हैं 4 December को इनका आधर्षवाक है शम्नो वरुना यानि May the Lord of Oceans be auspicious into us ठीक है और Indian Forces का है Touching the Sky with Glory और Coast Guard का है वी प्रोटेक्ट यानि कि वयम रक्षा में Indian Army का Day हम लोग 15 जन्वरी को मनाते हैं जब Lieutenant General जो बाग में Field Marshal बने केम करियपपा जो कि हमारे पहले First Commander इंचीफ बने थे Indian Army के उन्होंने General Sir Francis Butcher से अपना पद लिया था ठीक है जो कि Last British Commander इंचीफ थे इंडिया के 15 जन्वरी 1949 तक Indian Navy Day हम लोग मनाते हैं चार दिसंबर को जो हमारा Operation Trident जो सक्सेस्फुल हुआ था 1971 में इंडिया पाकिस्तान वार में उसके उपलक्ष में Central Reserve Police Force का Raising Day होता है 27 July 1949 को और इनका आधर्ष वाक्य है Peace Keeper to the Nation Border Security Force 1 December 1965 को अस्तित में आती है या फिर इनका डे मनाते हैं और इनका आधर्ष वाक्य है करतव जीवन पर रहनती यानि Duty Unto Death Territorial Army का डे मनाते हैं हम लोग 9 October 1991 को इनका कोई ऐसा आधर्ष वाक्य नहीं है Indo-Tibetan Border Force का आधर्ष वाक्य है Valor Steadfastness and Commitment Central Industrial Security Force का आधर्ष वाक्य है Protection and Security शसत्र सीमा बल का है आपका Service, Security and Brotherhood National Cadet Corps का है Unity and Discipline इनका डे मनाते हैं हम लोग 15 July 1940 को और National Security Guards का है आधर्ष वाक्य सर्वता, सर्वत्र सर्वोत्तम शुरक्षा और National Nursing Services का है Service with a Smile National Disaster Response Force का है Saving Lives and Beyond अब Defense Training का Establishment कहां कहां पर बना हुआ है जैसे Defense Institute of Advanced Technology कहां पर है पुणे में National Academy of Defense Financial Management ये भी पुणे में National Institute of Defense State Management ही डेली में Defense Institute of Psychological Research ही कहां पर है डेली में Defense Institute of High Altitude Research ही कहां पर है लेह में Defense College of Defense Management ही सिकंद्रा में National Defense College ही डेली में National Defense Staff College ही वेलिंग्टन में National Defense Academy ही खडक वासला पुणे में Institute for Defense Studies and Analysis ही निव डेली में High Altitude Warfare School ये गुलमर्ग में Indian National Defense University जो की प्रपोस की जा रही है प्रस्तावीत ही गुणगाव हर्याना में खुलेगी प्रते हम लोग आगे Training Establishment Indian Military Academy देहरादूर में Officers Training Academy HNI में Officers Training Academy गया में Military College of Electronics and Mechanical Engineering सिकंद्रा में College of Combat ये महू में Counter Insurgency and Jungle Warfare School ये वरिंगेट में यहाँ पर युदभ्यास भी होते रहते हैं Infantry Schools ये महू और बिलगावी में School of Artillery ये देवलाली में College of Military Engineering ये पुणे में Military College of Telecommunication Engineering ये महू में EME School वडोदरा में Defense Manufacturing Unit की बात कर लेगर हम HAL इसकी Location से दी हुई है भारत Electronics Limited इसके यहाँ पर Locations दी हुई है जहाँ पर Production लोग करते हैं भारत Earth Movers Limited यानी B.E.M.L. का है Bangalore मैसूर Kolar पलककड में भारत Dynamics का हैदरबाद में मजगाओं का मुंबई में Garden Research Ship Builders इंजीनियर कोलकाता में गोवा Shipyards Limited ये गोवा में हिंदुस्तान Shipyards Limited ये विशाखा पत्नम में मिश्र धातू निगम Limited ये हैदरबाद में विज्ञान Industry Limited ये कहाँ पर है तरिकीर चिकमंगलूर करनाटक में अब ये अब कमांड्स आर्मी नेवी और एरफोर्स ही जैस वेस्टर्न कमांड्स इनका है क्वाटर कहां पर है चांदी मंदिर में चंडी मंदिर में और इस्टर्न कमांड कहां पर है कोलकाता में नर्दन कमांड कहां है उधंपूर में सदर्न कमांड का पोड़े में सेंट्रल कमांड का लखनव में आर्मी ट्रेनिंग कमांड का शिमला में और साउथ वेस्टर्न कमांड का जैपुर में इंडिय नेवी की कमांड वेस्टर्न नेवल कमांड की मुंबाई में इस्टर्न नेवल कमांड विशाखापत्नम में और सदर्न कोचीन में Western Air Command Delhi, वेस्टर वेस्टर एर कमांड गांधिनेकर, सेंट्रल एअर कमांड इलाहबाद, इस्टरन एयर कमांड शिलॉंग, सदर्न एयर कमांड तिर्achment पुरम, टरेनिग कमांड बंगलीवुरू, मेंटेनिंस कमांड नागपुर, western region coast guard region अब देख लेते हैं ठीक है अब तुब देखते बजाएं western region का मुबई में eastern region चेन्नाइबे नौर्थ eastern region कॉलकाता में regional headquarters कहां पर है इनके coast guard के अंडमान में है पोर्ट ब्लेर में और नौर्थ western कहां पर है गांधी नगर में ट्रेनिंग establishment इंडियन नेवी और एर फोर्स के जैसे इंडियन नेवल अकैडमी एजिमाला के रिल में आइनेस चिलका ये खुर्दा में आइनेस शिवाजी ये लोनावला महराष्ट में आइनेस वाला सुर ये जामनगर में आइनेस हमला ये मुंबई में आइनेस कुंजाली मुंबई में आइनेस अग्रणी ये कोईमबटूर में आइनेस घरुण ये कोची केरल में नेवल वार कॉलेज ये कहां पर है गोवा में नेवी शिप्राइट स्कूल ये विशाखापत्नम में, आइनेस द्रोणाचार ये कोची में, इंस्ट्टूट अफ नेवल मेडिसिन ये कुलाबा में, एरफोर्स एडिनिस्ट्रेटिव कॉलेज ये कहां पर कोईमटूर में, एरफोर्स अकैडमी हाइदरबाद में, एरफोर्स टेकनिकल कॉलेज ये वंगलूरू में, फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर स्कूल ये तंबारम में, एलिबिन्टरी फ्लाइंग स्कूल ये विदार में, ट्रेंचिब विंग ये लांगे इंश्चुट ओफ एवीयेशन मेडिसिन इभे कलूरू में द्श्ट प्रैंच सवान त्रेंटियरस अगरह बात जए जनीդ इम प्रतविंग नी शुट हर् contenido को कहा है इसका रश्या में खि़िक करता है हमारे है origin का मतलब है किस country से हमने इसको buy किया है या procure किया है यह मतलब है Sea Harrier यह कहां का है यह Great Britain का है ठीक है यह fighter है इसको decommission कर दिये गए था मैं 2016 में Dornier यह Germany का है यह transport का है हमारा aircraft Illusion 38 aircraft Soviet Union से लिया था हमने transport aircraft है Boeing P-81 यह US का है यह long range maritime reconnaissance and anti-submarine warfare aircraft है TU-140M यह Soviet Union का long range maritime patrol aircraft है इसको de-induct किया गया है हमार 2017 में है HAL का ALH helicopter यह India ने मतलब indigenously develop किया है यह transport helicopter है HAL का France का यह transport helicopter है चेतक Speaking Seeking 42 यह UK का है यह transport helicopter है Submarines के बारे मात कर लें तो सबसे पहली इंपोर्टन सब्मरीन चक्र है I.N.S. चक्र इसको K-152 NERPA बोलते हैं यह Russian Navy से हमने लिया है Nuclear powered है सिंदु गोश क्या है आइनस सिंदु गोश आइनस सिंदु वज आइनस सिंधु राज सिंधु वीर सिंधु रत्न सिंधु केसरी यह सारे डीजल इलेक्ट्रिक वाले हैं ठीक है शिशुकुमार, आइनस शिशुकुमार, आइनस शंकुष, आइनस शालकी, आइनस शंकुल यह सारे के सारे डीजल इलेक्ट्रिक वाले हैं एरक्राफ्ट कैरियर्स हमारे हैं बहुत ज़्यादा नहीं है आइनस विराट की बात कर लें तो HMS हरमीस इसको बोलते थे यह सेंटार क्लास का था और हमने यह यूके से प्रोक्यूर किया था आइनस विक्रमादित यह एड्मिरल गौर्ख शोव इसको बोलते थे क्यू क्लास का है रशिया से हमने इसको लिया था आइनस विक्रांत ठीक है है 1997 में और शिप ब्रेकिंग इसकी हुई थी 2014 में बजाज की वी मोटर साइकिल जो आती है आइनस वी उसको नाम दिया गया है वो इसी के मेटल से बनाई गई है बताते हैं एरक्राफ्ट बहुत-बहुत सारे हैं ठीक है एरक्राफ्ट मेजर की बात कर लेते हैं सुखोई 30 MK1 यह रश्या का ऐघ॰िष्ञ अएंत एरक्राफ्ट है मारा MG 2019 यह भी सोविएत उइन से लिया यह भी फाइटर हैं मि Cincinnati हैं यह सोविएत उनियन से लिया घृतर अपर्ण हैं जैग्वर्स अंड युकि यह फाईटर अर्फ्ट हैं मिग 21 इननका फ्याटर अरवत मिग्वन इ TetIR Super Hercules यह United States का Transport Airkraft है Antonin Rove यह Soviet Union का Transport Aircraft है Hawker Sidley यह UK का हमारा Transport Aircraft है Boeing 737 यह US का Transport Aircraft है Dornier DO 2228 यह reden का Transport Aircraft है Bayhawk यह है UK का Trainer Aircraft यह इंडिया ने इंडिजिटली डवलप किया यह ट्रेनर एरक्राफ्ट है पिलेटस PC-7 शुट्जर लैंड से लिया यह वी ट्रेनर एरक्राफ्ट है बिरीव A50 यह रश्या से लिया यह भी हमारा अब बात कर लेते हैं H.A.L. रुद्र की यह हलिकॉप्टर से अब हम इंडिया के यह ट्याक हलिकॉप्टर से है H.A.L. R.O.D.R H.A.L. L.C.H. यह भी अट्याक हलिकॉप्टर है MI-35 यह सोविट उनियन से हमने लिया यह अट्याक हलिकॉप्टर चिनुक यूएस का है ये ट्रांस्पोर्ट हेलिकॉप्टर है MI-8, MI-17 ये सोवियत उनियन से लिए ये ट्रांस्पोर्ट हेलिकॉप्टर है MI-26 ये सोवियत उनियन से लिए ये ट्रांस्पोर्ट हेलिकॉप्टर है आपका H.A.L. द्रूब ये इंडिजिनिसली डेवलब्ड ट्रांस्पोर्ट हेलिकॉप्टर H.A.L. चीता ये फ्रांस से लिया गया ट्रांस्पोर्ट हेलिकॉप्टर आफिसर रैंक्स के बारे में बात कर लेते हैं जो इंडियन आर्मी में जनरल होता है इंडियन नेवी में एड्मिरल होता है चीफ और एर चीफ मार्शल होता है टॉप रैंक हमारे एर फोर्सेस में जनरल के बाद इंडियन आर्मी में लेफ्टेनेंट जनरल होता है जबकि इं करनल होता है फिर इंडियन नेवी में कैप्टन होता है और इंडियन एर फोर्स में ग्रूप कैप्टन होता है लेफटन करनल होता है करनल के बाद और इसमें हमारे नेवी में कमांडर होता है और इसमें विंग कमांडर होता है जैसे अभिनंदन जो थे वो विंग कमांडर थे इसमें फिर major होता है इसमें lieutenant commander होता है इसमें squadron leader होता है फिर captain होता है फिर इसमें और फिर इसमें होता है lieutenant इसमें होता है flight lieutenant इसमें होता है lieutenant फिर sub lieutenant फिर flying officer अब Personal Officer Rank के बिलो जो होते हैं यह है तुबेदार Major और फिर India Navy में होता है Master Chief Petty Officer, First Class और इसमें होता है Master Warrant Officer उसके बाद सुबेदार होता है तो यह है Master Chief Petty Officer, इंडिया नेवी में और इसमें Air Forces में Warrant Officer नायब तैसिलदार के equivalent इंडियन नेवी में होता है Chief Petty Officer और इंडियन Air Force में होता है Junior Warrant Officer उसके बाद हवलदार की बोस्ट होती है उसके equivalent होता है इंडियन नेवी में Petty Officer और इंडियन Air Forces में होता है Sergeant नायब के equivalent होता है इंडियन नेवी में Able Seaman और इसमें होता है Corporal होता है इसमें सी मैन होता है इसमें एरक्राफ्ट मैन होता है मेजर मिलिटरी का ऑपरेशन जो वे उनके बारे मात कर लें ऑपरेशन पराक्रम की 13 दिसंबर 2001 को हुआ था जब इंडियन पारलेमेंट पर अटेक किया गया था ठीक है उसमें बहुत सारे हमारे सैनिक गये थे वह हमला होने वाला था ठीक है तो हमारे तीनों ही सेवाओं ने इंडियन नेवी इंडियन आर्मी और एरफोर्स ने जो लोग हमला करने वाले थे उनको पकड़ लिया ऑपरेशन ट्राइडेंट यह बहुत फेमस ऑपरेशन था हमारे इंडियन नेवी का 1971 के पाकिस्तानी वार म इपना चार दिसंबर को इस वज़े से नेवी डे भी बनाती है हमने डिसकस किया ऑपरेशन विजय उन्ने सुएक्सेट में वहा था पॉर्टुगीज के खिलाफ पॉर्टिगीज से गोवा को अजात करवाया गया था ऑपरेशन विजय के बारे मात करने तो इंडियन ऑपर ऑपरेशन गुस्पैटियों को कारगिल सेक्टर से बाहर भगा दिया गया था ऑपरेशन विजय इसको बोलते हैं ऑपरेशन वज्र शक्ति जोजार दू सेप्टेंबर में वहा था अक्षर धाम टेंपल जो है इसको टेर्रिस्ट से इवैक्वेट करवाया गया था उन्निसो चोरासी में सिख मिलिटेंट्स के खिलाफ चलाया गया था ठीक है ओल्डें टेंपिल से ऑपरेशन ब्लैक कमांडो नैसल सेक्योर्टी गार्ड से नेश जी ने सबीस समबर दोजार आठ खो टर्रिस्ट अटैक हुआ था मुंबई में उसके खिलाफ चलाया था इंडिया कोरिडॉर में जो नकसल से उनके खिलाफ ऑपरेशन ब्रास टैक्स यह लाँच किया गया था इंडियन आर्मी के दवारा नॉमबर 1986 में और ऑपरेशन में एक दूद के बारे मात कर लें तो इंडियन मिलिट्री के दवारा लाँच किया गया था और इसमें स्याच फिरफीर कर लिया गया था इंडिया 24 में ठीक है पूरे सीयाचें गलेशईर पर 1984 में फिर इंडिया कब्जा हो गया था ऑप्रेशन पंबन ये कोडद के दीया गया था इंडियन पीस कीपिंश की द्वार त्विक है Old Sak पाफना में लेट 1987 में कंट्रोल किया गया था ऑप्रेशन सफेद सागर के बारे में बात कर लें इंडिया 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 पाकिस्तान का उन्होंने सपोर्ट किया था हमारी आर्मी को ऑप्रेशन तल्वार के बारे में बात कर लें तो नेवल फ्लीट जो हैं नॉर्थ अरेबियन सी में तो कारगिल में जो कंफिक्ट हुआ था इंडिया पाकिस्तान के दौपन निसितान इन्थ में इन्थे नेयन जूअ-पाकिस्तान कैंटम्क में इन्थ लख्षमी as रश्या करता है एविया इंद्र करता है इंडिया रश्या वो एयर के एक्ससाइज होती है कि एविया इंद्र सिम्बेक्स ये इंडिया सिंगापूर करते हैं अगनी वारियर ये इंडिया सिंगापूर करते हैं बोल्ड कुरुक्षेत्र इंडिया और सिंगापूर करते हैं ठीक है सैल्वेक्स ये इंडिया ये युएस करते हैं युद्धभ्यास ये इंडिया युएस करते हैं वजर प्रहार, इंडिया और यूएस, स्लाइनेक्स के नाम से इंडिया और श्रिलंका करते हैं, ये नेवी के एक्सराइज होती है, ठीक है, मित्र शक्ति ये आर्मी के एक्सराइज होती है, और संप्रीती ये भी आर्मी के एक्सराइज होती है, अभी हुई भी थी है, नॉम के exercise होती है सूर की रन इंडिया नेपाल करते हैं यह भी आर्मी के exercise होती है इस साल में दो बार होती है ठीक है एक बार नेपाल में एक बार इंडिया में जाइमेक्स के बारे में बात कर ले हम तो इंडिया और जापान की पहली नेवल एक्सराइज थी नेवल एक्सराइज और सायोग काजिन ये इंडिया जापान करते हैं ये आर्मी किससाइज थी गरूड ये इंडिया इंडिया इंडियो इसिया करते हैं ठीक है गरूड शक्ति लमाइती ये इंडिया और सीशेल्स करते हैं इंडिया और सीशेल्स नसीमल बहर ये इंडिया उमान करते हैं अलनागा इ इंडिया किर्गिस्तान की आर्मिक एक्ससाइज है मैत्री इंडिया थाइलेंड की आर्मिक एक्ससाइज है अजेव वारियर इंडिया यूके की एक्ससाइज है कॉंकर्ड इंडिया यूके की एक्ससाइज है एक्वीरिन यह इंडिया और मालदीव की exercise है हरी महू शक्ति यह आर्मी की exercise है इंडिया और मलेशिया में हुई थी ठीक है हुलू लंगट नाम के जंगलों में हुई थी मिलान मिलान है यह multinational naval exercise in the Indian ocean multimlital exercise है ठीक है कि दोस्तिक दोस्ति एक इंडिया श्री लंका और मालदीव के बीच हुई थी 2012 में ठीक है मलाबार मलाबार एक्सराइज ट्राइलेटरल एक्सराइज है यूएस जापान और इंडिया ने करी थी इसको आर्ट एंड कल्चर के बारे मबात करने हैं तो क्लासिकल डान्स और उसका स्टेट भारत नाट्यम कहां पर फेमस है तमिल में कथक कली केरल में मोहिनी अट्टम केरल में ओडिशी ओडिशा में कुचीपूरी आंदप्रदेश में मनिपूरी मनिपूर में कथक नौर्थ इंड पंजाब में भांगडा पंजाब में यकषगान करनाटक में मैयूर भंज च्छव ओडिशा में त्訴कि मैयूर भंज नैसनल पार्क भी हों पर पुरुलिया च्छो ये महरास्टर में लामडी महरास्टर में कलबेलिया ये राजस्थान में बिहू असम में कोच्ची गोडी ये आपका राजस्थान में कच्ची गोडी राउफ ये होता है जम्मू कश्मीर में राउट नाच ये होता है चतिसगड में कार कट्टम होता है ये तमिल नाडु में और होजागिरी होता है त्रिप्रा में डान्स पर्फॉर्मिंग आर्ट और परसन एसोशियेटेड कत्थक से कौन लोग रिलेटेड है उनकराम दिया हुआ है यहां पर बिर्जु महराज गोपी किशन शंभु महराज सितारा देवी प्रिणा देवी सुनायना हजारी लाल कुमुद्नी लाखिया भारत नाटेम से जो रिलेटेड है उनका नाम दिया हुआ है रुखमिडी देवी का बहुत बार पूछा गया है ठीक है और टी बाले सरस्वती मणी पूरी से रिलेटेड है हुआ ह बिनो देवी राजकुमार सिंग जीत सिंग मुहिनी अट्टम से रिलेटेड है श्रीमती काल मंडलम शेव महवथी पवित्रन डॉक्टर श्रीमती कनक रेले छो कौन कौन फेमस है इससे आर्टिस्ट मकर धोज दरोगा पंडित गोपाल प्रसाद दुबे ओडिशी से रिले पी के कुंजु कुरूप, काल मंडलम राजन, मदवूर, वासुदेवन नैयर, कुचीपूरी से रिलेटेड है राजा रेड़ी, राधा रेड़ी, वैजनती कशी, विंपती चिन सत्यम, यक्षगान से रिलेटेड है रामचंद्र, सुब्रय, हेगडे, सत्रिय से रिलेटे और क्रियेटिव डान्स और कोरियोग्राफी से उदाय शंकर, राजारवी वर्मा पेंटर हैं, अम्रिता शेर्गिली ये पेंटर, नंदलाल बोस पेंटर, विनोद बिहारी मुखरजी पेंटर, एमेफ उसाइन पेंटर, शतीज गुजराल ये पेंटर, स्कल्प्चर, आर् जनराज भगत स्कल्प्चर, रगुनात मोहपातराट आर्किटेक्ट और स्कल्प्चर, वी गणपती स्थापती स्कल्प्चर और टेंपल आर्किटेक्ट अनिश्कपूर स्कल्प्चर, केश अंकर पिल्ला ये काल्टूनिस्ट, आर्केलक्षमन काल्टूनिस्ट, और मारिय मारियो मिरांडा ये कार्टूनिस्ट, होमी व्यारवल, ये फोटो जर्नलिस्ट, रघूरा ये फोटोग्राफर, सुधर्शन पतनायक, सैंड आर्टिस्ट, अब वुगा देवी, मदुबनी आर्टिस्ट अब किस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से कौन-कौन से परसन एसोशेटेड हैं, संतूर से पंडित शिवकुमार शर्मा, और फ्लूट से हरी प्रसाच चौरस्य पन्नालाल घोष, तबला से जाकिर हुसाइन, अल्ला रखा, सब्बीर, पंडित किशन महराज, ग्यान गोष और संदीब दास, सरोज से अलाउद्दीन खान, अली अकबर खान, अमजद अली खान, बुद्ध देव दास, गुपता, शैनाई से बिस्मिल्ला खान, क्रिश्न राम चाओधरी, अली एहमद हुसैन, सितार से पंडित रवी शंकर, सारंगी से शकूर खान, पंडित राम नरायन, रमेश, मिश्रा, ही समनाम आप लोग देख लीजेगा, ठीक है, अच्छे से इसका स्रीन्शॉट चाहे तो आप ले सकते हैं, बहुत बार आता है, लेकिन याद करना भी थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि ज्यादा तर नाम एकी जैसे है, वीना से गुपाल कृष्णन, श्रीमती, एम राजम, ठीक है, अगहाटम से रिलेटेड है, टी एच, विनायकरम, मृदंगम से रिलेटेड है, केवी प्रसाद, एस्वी राजराव, मंडोलिन से रिलेटेड है, यू स्रीनिवास, पकवाद से रिलेटेड है, तोताराम शर्मा, और स तुब्दू लक्षमे, M. बाल मुरली क्रश्न, D. के पट्टमल, ठीक है, इनके नाम आप देख लीजेगा, हिंदुस्तानी म्यूजिक्स रिलेटेड हैं, वह है कुमार घंदर्व, मलिकारजुन, भीम सेन जोशी, पंडित जसराज, गंगुबाई हंगल, किशोरी अमुंकर, ठीक है, गुलाम अली खान, रहीम फहीम उद्दीन डागर, छनूलाल मिश्रा, रामकांत गुडेचा, उमाकांत गुडेचा, राजन और साजन मिश्रा, अब विंड इंस्ट्रुमेंट होता है, फ्लूट, क्लैरिनेट, शेहनाई, सैक्सोफोन, और बैक पाइपर, और तब स्ट्रिंग इंस्ट्रुमेंट जिसमें स्ट्रिंग लगी होती है, ऐसे ऐसे उनको जनकारते हैं, जैसे गिटार, वॉयलिन, सितार, बैंजो, सरोद, ठीक है, बढ़ते हैं, आगे हम लोग, हर्मोनिका भी हमारा विंड इंस्ट्रुमेंट है, ट्रंपेट भी, पियानो भी, जैलोफोन, घाटम, पकवाज, बैल्स, और सारंगी, वीना, सुर्बहार, मंडोलिन, यह स्ट्रिंग इंस्ट्रुमेंट है, इंपोर्टन फेर्स ऑफ इंडिया, मेलों के बारे में बात कर लें हम, अंबू बाची मेला कहां लगता है, यह लगता है, कमाख्या टेंपल असम में, ठीक है, और बानेश्वर मेला कहां लगता है, दूर्गापुर महादेव टेंपल राजिस्थान में लगता है, फरवरी में, चंद्रभागा फेर कहां लगता है, यह लगता है, आपके जहलरा पाटन जहलवर्ड डिस्क्रिक्ट राजिस्थान में, गंगा सागर मेला में लगता है गंगा सागर आइलेंड वेस्क बंगाल में कुम्ब मेला यह नासिक जैन अलाबाद अरिद्वार में लगता है स्टार पोजीशन के हिसाब से यह सिच्वेशन वैरी करती है पुशकर मेला यह पुशकर राजस्थान में लगता है सोनपूर कैटल फेर सोनपूर पशु मेला यह कहां लगता है यहां पर hardware गंडक का भिहार में थीकर है कारतिक मंत में होता है फूरे भारत का सबसे बड़ा पशु मेला होता है gray कि नोचन्डी फ्यर यह साल में रलता है मेरेट यूपी में कि सूरज कुंड एर हैंडी क्राफ्ट में लगता है फरीदाबाद हर्याना में यह 15 फरवरी तक चलता है ठीक है और हर साल इसमें कोई ना कोई थीम स्टेट होता जैसे इस बार का थीम स्टेट उत्तर प्रदेश था था उजर अठारा में त्रिसूर पूरम ये लगता है मल्यालम मन्थ मेदम में ये लगता है वाद कुटनाद टेंपल जो त्रिसूर केरल में है मेदाराम जत्रा या फिर कह सकते हैं सम्मक सरलाम्मा जत्रा ये कहां लगता है मेदाराम वरंगल तेलंगाना में माधवपूर मेला ये कहा लगता है माधवपूर घेड में लगता है पौरबंदर गुजरात में अब इनों इसको के Intangible Cultural Heritage की लिष्ट देख लेते हैं Intangible का क्या मतलब हुआ जिनको आप देख नहीं सकते हल यो अब्जर्व कर सकते हैं जैसे कि व्यदिक चैंटिंग दोजराठ में इसको इंक्लूट किया गया था रामिल्ला जो ट्रेडिशन परफॉमेंस होती है ट्रेडिशनल परफॉमेंस होती रामायड की 2008 में इसको शामिल किया गया था सौरी-सौरी बहुत मुहाफी चाहूँगा राम लीला है ठीक है राम लीला इंगा कुट्टैयम यह संस्कृत थीयेटर इसको 2008 में इंटैंजिबल कलिचेर्ट रेसके शामिल कर लिया गया था रम्ण जह रिलिज्जेस फेस्टिवल होता है रिच्वल थीटर गडवाल- defenders नव्रोज इसको 2009 में मुद्ययत्त्य रिच्वल थीटर और रांस कहलों ब्डान्स को 2010 में रिच्वल को होता है। आज्ड़र 10 में और काल वैलिया फोक्स आउंग और डॉंसेs को 2010 में चो ठीक है ठटेरों के बीच जंडियाला गुरु पंजाब में उसको योग को 2017 कुममेला को 2017 में ठीक है फिल्म्स के बारे में बात कर लेते हैं फिल्म फिल्म है राजा हरिषेंडर ये मूक फिल्म थी म्यूट ठीक है म्यूट अब फर्स्ट इंडियन टॉकी यानि की फिल्म विट साउंड ये कौन है आलमारा जिसमें मतलब आवास थी फर्स्ट इंडियन कलर फिल्म है किसान कन्या 1937 में आई थी पहली इंडियन संस्कृत फिल्म है आदिशंकराचार थ्रीडी फिल्म है कुट्टी चाथन ठीक फेमस डिरेक्टर राजा हर्षचन के डिरेक्टर थे इनके नाम पर दादा साथ फाल के अवर्ट दिय जाता है बेस्ट एक्टर को हर साल राश्ट्री फिल्म पर रुसकारों में आला मारा आरदीशर इरानी की थी मुगले आजम के आसिफ डिरेक्टर थे मदर इंडिया के महभूब खान थे पाथिर पंचाली के सत्य जीत रे और सत्रंज के खिलाडी के सत्य जीत रे दो बीगा जमीन के भी मल रहो है फर्स्ट विनर जो दादा साफ आलके के हैं वो है देवी क्यारानी फर्स्ट विनर जो फिल्म फेर बेस्ट एक्टर के हैं वो है दिलीब कुमार फर्स्ट विनर फिल्म फेर बेस्ट एक्टरिस की है मीना कुमारी फर्स्ट इंडियन फिल्म जिसने नैसनल फिल्म आवर्ड जीता था वो थी मिर्जा गालिब और फर्स्ट इंडियन फिल्म जिसको बेस्ट फिल्म अकाइडमी आवर्ड मिला था विंग्स को ठीक है विंग्स को Academy Award का मतलब है Oscar Awards ठीक है पहली भारती फिल्म जिसको Oscar Award के लिए Best Foreign Film के कटेगरी में नॉमिनेट किया गया था वो है Mother India First Indian Film जिसने Academy Award जीता competitive कटेगरी में वह है भानू थाया ये costume के लिए जीता था costume design गांधी फिल्म के लिए जीता था भानू थाया ने पहला Indian Director जिसने Lifetime Achievement Academy Award जीता था निश्वानवे में सत्य जीत रेने Indian Music Director जिन्होंने Academy Award जीता था Best Original Score के लिए वो है A.R. Rehmann 2009 में Slumdog करोड़ पती है फिल्म डॉक मिलिनियर नाम के फिल्म के लिए Indian Music Director लिरिसिस्ट जिन्होंने Academy Award जीता था Best Original Song के लिए वो है A.R. Rehmann और Gulzar Slumdog मिलिनियर के लिए पहली Indian जिन्होंने Academy Award जीता था Best Sound Mixing के लिए यह है रसूल पुकुट्टी Slumdog मिलिनियर के लिए थ्री फिल्म जिन्होंने Best Foreign Language Film के के लिए जीता है अभी जो नॉमिनेट हुई है वो है मदर इंडिया सलाम बॉम्बे और लगान चौथा और एट कर लिजिए नूटन अलंकि इसको मिला नहीं था वर्ड अब हम ब्रिटिश गवर्नर जनरल वाइस रॉइस के बारे मात कर लेते हैं पहले गवर्नर जनरल इंडिया के ठीक है पहले जो गवर्नर जनरल फोर्ट विलियम कॉलकाता के ठीक है और इनके कारकाल में जो महत्पूर्ण इवेंट हुए है वो क्या है रोहिला बार और नंद कुमार का ट्राइल और एक्सिक्यूशन राजा चैत चंद और बेगम आफ अवद का यहां पर जो भी मतलब मामला हुआ था वो इनको अपनी रॉंग डूइंग्स के लिए इंग्लैंड में इंपीच कर दिया गया था लौड कॉर्ण वालिस पर्मेंट लाने वाले यह थे स्थाई बंदवस्त इस्ट इंडिया कंपनी और बंगाली लैंडलोड के ब बारे में बात कर लेते हैं तो गौर्णर जनरल ऑफ इंडिया बनने वाले पहले हैं और इन्होंने प्रैक्टिस ऑफ सती को खत्म किया था सती प्रथा को इंग्लिस एजुकेशन की शुरुवात करी थी इंडिया में यह दो चीजें बेंटिक के बारे में ध्यान रखिएग Lord Dalhousie Doctrine of Laps इनका बहुत famous है ठीक है और डेलवे और टेलिग्राफ लाने का भारत में श्रेनी को जाता है और इन्हें कहते हैं maker of modern इंडिया ठीक है Lord Canning ठीक है he was the governor general of ये governor general थे पहली आजादी की लड़ाई में ठीक है 1857 की uprising में ये थे हमारे governor general Lord Canning Lord Canning की सबसे पहले voice roi बनते हैं हमारे 1857 के युद्ध के बाद और queen's declaration के बाद Lord Maio के बारे में बात कर लें तो voice roi थे इंडिया के इन्होंने अपनी जान कवाई थी अंडुमान आइलेंड में का प्राधी के हां थो और first census जो था इंडिया में conduct करवाये था इन्होंने Lord Maio ने सबसे पहले करवाये था अलंकि विवस्तिक धंग से नहीं करवाये था इन्होंने इन्होंने कुछ territories को शामिल नहीं किया था लेकिन पहली बार census करवाने का प्रयास Lord Maio का ही था Lord Litton Lord Litton के समय में दिल्ली दरबार हुआ था Queen Victoria को कैसरे हिंद घोशित कर दिया गया था ठीक है एक जन्वरी उठार सतर से वर्नाकुलर प्रेस एक्ट बहुत ही कुख्यात इनके समय में आया था ठीक है Lord Rippon Lord Rippon के समय में डूवल गवर्नेंट शुरू हुआ था ठीक है और इन्होंने फर्स्ट सिंक्रोनस सेंसस करवाये था British Territories का 1881 में तो पहला हमारा प्रॉपर सेंसस का हुआ कह सकते है Lord Rippon क के समय इन्हें father of local self-government in India कहा जाता है ठीक है भारत में शुसासन के जनक इन्हीं को कहते हैं बहुत बार कुशन आ चुका है Lord Rippon के बारे में बात करने तो इंडियन नाशनल कॉंग्रेस फॉर्म हुई थी इन्हीं के समय Lord Curzon Partition और बंगाल के लिए काफी famous स्वदेशी movement भी नहीं के समय launch वी थी Lord Hardinge इन्होंने capital कलकत्ता से डेली shift की थी 1911 में George V जो की king थे इंग्लैंड के वो इंडिया आये थे दिली दरबार हुआ था एक बार फिर से 1911 में ठीक है Lord Champs Ford के बारे में बात कर लें तो जलिया वाला बाग tragedy इन्हीं के समय हुए थी Montech चल फॉर्म रिफॉर्म आये थे रोलेट एक्ट और खिलाफत movement जो है इवेंट्स हुए थे इसमें Lord Reading के समय चौरा चौरी चौरा incident होती है महत्मा गांधी पहली बार यहां पर इंडिया में जेल जाते है लॉर्ड अर्विन ठीक है First Round Table Conference Simon Commission गांधी अर्विन पैक्ट और दांडी मार्चिनी के समय हुआ था Lord Willington Second or Third Round Table इनके कारेकाल में हुए थी Communal Award दिया गया था PM राम से मकडॉनल्ड और के द्वारा ठीक है पूरा पैक्ट यहां पर डॉक्टर मेटकर गांधी के भी साइन किया गया था इनके साशनकाल में लॉर्ड लिंधिंग लो क्रिप्स मिशन भारत आया था कुट इंडिया रिजॉल्यूशन पास किया गया था लॉर्ड वेवल 1947 से 1947 तक सिमला कॉन्फरेंच कैबनेट मिशन यह इनसे रिलेटेड है इंडियनेशनल कॉंग्रेस के बारे में इपॉर्टन फैक्ट गर हम देखें तो पहले इंडियनेशनल कॉंग्रेस के प्रेसिडेंट थे वुमेश चंद्र पैनर जी पहला सेशन हुआ था इंसी का 1885 मुंबई में मात्मा गांधी ने बेलगाम सेशन के उपर प्रसाइट किया था 1924 में फर्स्ट विमेन प्रेसिडेंट आ इंसी की थी मिसिस एनी बेसिंट फर्स्ट इंडियन विमन प्रेसिडेंट आइंसी की थी मिसिस सरोजनी नाइडू फर्स्ट इंग्लिश मन जो प्रेसिडेंट बने था आइंसी के वो थे जौर्ज यूल फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट आइंसी के बदरुद्दीन तैयब जी प्रेजडेंट आइनसी के इंडिया की इंडिपेंडेंस की समय थे अचार जेबी क्रपलानी इंपोर्टन सेशन जो हुए थे इंडिया नेसल कॉंग्रेस के वो 1887 मदरास में ठीक हैं बदरुद्दीन तैयब जी यहाँ पर प्रेसिडेंट फर्स्ट सेशन पहली बार किसी मुस्लिम ने प्रसाइट किया था अलाबाद 1988 का सेशन प्रेसिडेंट जोर्ज यूल पहली बार कोई इंग्लिश मैंने यहाँ पर अध्यक्ष बना था कॉंग्रेस का कुलकाता में 1889 में हुआ था रह्मत अला यहाँ पर रह्मत अला एम सयानी यहाँ पर प्रेसिडेंट बनते हैं वंदे मातरम पहली बार गाया गया था 1907 में बात कर लें तो रास बिहारी घोष प्रेसिडेंट आएनसी दो भागों में स्प्लिट हो जाती है और इस सेशन को सूरत स्प्लिट के नाम से जानते हैं ठीक है एक्स्ट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स यहाँ पर अलग हो गये थे मॉडरेट्स के कह सकते हैं मॉडरेट्स को लीड करने वाले गोपाल करश्न को खले और एक्स्ट्रीमिस्ट को लीड करने वाले बाल गंग अधर तिलक फर्सट लेडी यहाँ पर प्रेशडेंट बनी थी कांगरेस की कानपूर में से स्टेंट में शुआ था 1925 में स्वरोज्णी नायडू बनी थी यह पहली इंडियन लेडी बनी थी कंग्रेस सेशन को प्रसाइट करने वाली चूंकि आनिवेसें इसेंट तो आईरिश लेडी थी ना 1929 में लाहॉर में शेशन हुआ था पंडित जवार लाले रुए यहां पर अध्यक्ष थे 26 जन्वरी को टोटल इंडिपेंडेंडेंस दे मनाया गया था मेरट में वह था सेशन अचार जेबी करपलानी बने थे लास्ट प्री इिंडिपेंडेंडेंस सेशन था था इंडिय का 19 च्रोट इंडियक्त 7 c आत्श fourteen में जैपूर में सेशन हरा धा डॉक्टर पटाबी सीटा रमयया बने थे यह फ्री इंडिया पुलिस टेशन को भड़की भीड ने आग लगा दी थी और 23 लोग वहां पर जिंदा जल करके मारे गए थे गांधी जी को नॉन कॉपरेशन मुव्मेंट 1920 में फिर बंद करना पड़ा था इस गटना कर्ण चार फरविड़ी 1922 को हुआ था ये इंसिडेंट थी का इसको चौरी चौरा कांड बोलते हैं काकोरी ये लखनौ डिस्ट्रिक्ट के पास जगह है काकोरी ट्रेंड कैती 9 अगस 1925 को भी थी राम प्रसाद बिस्मिल अश्वाकुला खान चंदर शेखर आजाद ने ट्रेंड र चटगाओं आर्मरी रेड इसको बोलते हैं सूरसेन जो आत्ताई थे आक्रमणकारी इन्होंने रेड की थी सूरसेन ने एक ग्रुप और्गनाइस किया था युवा लोगों का और पुलिस आर्मरी आर्मरी का मतलब समझ रहा है मतलब उनके हथियार सीज करने का उन पर फैरा देते हैं कि चंपारण भी काफी इंपॉर्टेंड इंडिगो उगाने के लिए मजबूर किया जाता था ठीक है अगर जो लोग नहीं उगाते थे उन पर तरह तरह के कर लगाए जाते थे उनका उत्पीडन हो रहा था ठीक है गांधी जी को राजकुमार शुक्ल के आ मिले थे और साथी साथ उन्होंने प्रशासन से आग्रे भी किया था और उनी के प्रयासों कारण फिर गौर्वर्मेंट को चंपारन अग्रेरिया लौ जो है पास करने पड़ी थी उनिस सो अठारा में धांडी गुल्फ ऑफ खंबात में छोटा सगावा अरेबियन सी के पा गांदी जी अपनी लोगों के साथ पहुंचे थे और नमक कानून का उलंगन किया था ठीक है और सिविल डिसिवीडियन्स मूब्मेंट की शुरुवाद भी यहीं से होती है टाइम एक्जीन ने हाल ही में सॉल्ट सत्यक्राइज जो गांदी जी के द्वारा किया गया था न मिस्टर साउंडर्स का जो मर्डर हुआ था उसमें यह शामिल थे लाला लाज-पत्राए क이 हत्या का बदला लेने के लिए उनकी हत्या को विवेंच करने के लिए उनके और उनके साथियों ने यह मर्डर और्णाइस किया था ह Hindुस्त्न रिप्ब्लिक और्गन एर्गने क्यों हूँ इन्होंने डिक्लेर किया था लाहा और आई कोट में कि दस्वूर्ड ऑफ रिवल्यूशन इस सार्प शार्पेंड बाइदा वेटिंग स्टोन ऑफ आइडियास बटुकेश्वर डर्थ के साथ इन्होंने असेंबली में असेंबली चैंबर में बम फेके थे दिल्ली में पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट बिल पास होने के खिलाफत में ठीक है और इनको राजगुरु सुग्देव के साथ 23 माच 1931 को लाहा और जेल में फांसी दी गई थी चंदर शेखर आजाद चंदर शेखर तिवारी उनका रियल नेम है नोने अपने आपको सरनेम दे दिया था आजाद और ठीक है उन्होंने कसम खाय थी को बिटिशर्स के कभी हाथ नहीं आएंगे जिंदा कभी नहीं पकड़े जाएंगे इंदुस्तान रिपब्लिकन सोचलिस्ट एसोशियेशन उनको चीफ और और्गनाईजर बनाया गया था राम प्रसाद बिस्मिल की डेथ के बाद काकोरी ट्रेन डगैती में इन्वाल्व थे लेकिन राम प्रसाद बिस्मिल पकड़े गया थे हलांकि ये बच निकले थे और उन्होंने अल्फरेट पार किलाबाद में 27-1931 में बिटिश इंकाउंटर के समय खुद को ही गोली मार कर अपना जीवन खत्म कर लिया राम प्रसाद बिस्मिल ने शर्फ रोशी की तम्मना जो पोयम लिखी है उसके लिए बहुत फेमस है और उन्होंने काकोरी ट्रेन डगैती को अश्वाकुल्ला खान के साथ और्ग्नाइस किया था हिंदुस्तान रिपबिकन एसोशीएशन सेचींद्रनाथ सानियाल के साथ हिनों ने शुरू की थी प्रिटिचर्स ने इनको 19 दिसंबर 1927 को गुरकपुर जेल में फासी दी थी सेचींद्रनाथ सानियाल हिंदुस्तान रिपबिकन एसोशीएशन के co-founder कह सकते हैं को रामपरसाद बिस्मिल के साथ और बंदी जीवन नाम की किताब इनों लिखी थी काकोरी ट्रेन टकायती में शामिल थे इनको अंडमान में सेलिलर जेल भेज दिया गया था और गदर कॉंस्पिरेसी केस में भी शामिल थे अश्वाक उल्ला खान जो है यह हिंदुस्तान रिपब्लिकन असोशियेशन को विंबर काकोरी ट्रेन टकायती में शामिल थे रामपरसाद बिस्मिल के साथ और इनको 19 डिसंबर 1927 को फाइजाबाद जेल में फांसी दी गई थी गांधी जीवन में जो इवेंट से उनको कवर करना जरूरी है इनका बर्थ होता है 1869 में यह बैरिस्टर बनने के लिए इंगलेंड जाते हैं 1888 में ठीक है और वहां से बैरिस्टर बनने के बाद वापस आते हैं 1891 में साथ अफरिका जाते हैं 1893 में फीनिक्स फार्म साथ अफरिका में स्टैबलिश करते हैं 1904 में इंडिया साथ अफरिका से इंडिया आते 1915 में स्थाबरमती आश्रम स्टैबलिश करते 1915 में चमपारण इंडीगो वरकर्स के लिए इन्होंने शुरू किया था 1917 में काम और एक्टिव प्लिटिक्स में आ गए थे जान कायी है हम थरे प्फा इन्होंने अटेंड की 1931 में और सेवाराम विलेज वर्धा में रहने लगे 1936 में ब्रिटिश सेक्विट इंडिया मुव्मेंट की अपील की गई 1942 में और नाथुराम गोट से के द्वारा इनका इनकी हत्या की गई 1908 बढ़ते हम दोग आगे गांधी जी के मात्मूर्ण फास्ट इसको अनिशन बोलते हैं 1919 में इन्होंने जलियां वाला बाग हत्या कांड के लिए फास्ट रखा था और साथी साथ मुंबई में जो दंगे वे था उनके लिए रखा था 1922 में इन्होंने 414 कांड के लिए फास्ट रखा था 1922 में नोंने कम्यूनल अवार्ड यहां पर रामसे मकडॉनल्ड भाहां के दोर दीया गया था पुरदान किया गया था उसके लिए फास्ट रखा था 1922 में में उन्होंने गॉर्मेंट जो कॉंग्रेस पर आरोप लगा रही थी उसके खिलाब फास्ट रखा था उन्होंने कलकत्ता में जो कम्यूनल राइट्स हुए थे उसके लिए फास्ट रखा था अवर्ड विनिंग बुक्स के बारे में देख लेते हैं वैसे तो अब नई बुक्स ही बोच जाते हैं लेकिन फिर भी नहीं इसको मिस करेंगे बुक्स नॉबल लोरियेटिस के दौरे जिनको जिनको नॉबल प्रोषकार मिला जैसे गीतांजली के लिए मिला था रभीदनाथ टैगोर को विस नायपॉल को मिला था इना फ्री स्टेट के लिए अमर्थ सेन को और्गुमेंटेटिव इंडियन के लिए गोरा इनकी है, अबेंड इन दा रिवर इनकी है, ग्रोथ इकोनोमिक समर्थ सेन की, गार्डनर ये रभीदनाथ की है, अटेजी धियान रखिएगा कि खाली इस किताब को और इस किताब को नॉबल मिला आया थीगा बागी की सारी किताब इनकी दी हुई है इनको प्राइज नहीं मिले है पोस्ट आफिस ये मैंने पढ़ी है ये रभीन नात की ये काफ़ इंपोर्टेंट और मिस्टिक महसूर ये भी वियस नायपॉल की है और इकनॉमिक एक्वेल्टी ये भी अमर्थ सेन की है ये कुछ किताबे जो डिसेन पे पूछी गई है इसके लिए बुकर प्राइज जीता था ये पहली किताब थी अरुंदती की इन्होंने इसके लिए प्राइस जीता था बुकर अवार्ड, ब्रोकन रिपब्लिक, दा एंड ओफ इमाजिनेशन, पावर पलिटिक्स, दा इलजबरा ओफ इंफिनाइट जस्टिस, ये इनकी लेटेस्ट है ठीक है और सबसे लेटेस्ट एरुंदती की अमिनिस्ट्री ओफ अट्मोस्ट हैपिनेस, उसके बाद इन्होंने नहीं लिखी है लिस्निंग टू ग्रास होपर्स, एन ओडिनेरी परसन्स गाइड टू एम्पायर और सलमान रजदी की ग्रिमस, अग दग्राउंड बिनित हर फीट सिलेक्शन डे अर्विन दडिक की है, क्रिस्मस इन बैंदरा ये अर्विन दडिक की है लास्ट ये अर्विन दडिक की है, दवाइड टाइगर इसके लिए इन्होंने जीता था मैन बुकर पुरुसकार दोजार पांच में ये भी काफ़ इंपोर्टन्ट है दा इनरिटेनिस ओफ लॉस ये किरन दिसाई की है हला बलो इंदा गवावा आर्चोड ये किरन दिसाई की है प्रॉमिनेंट लीडर्स के जोरा दो बूक लिकी गई है माइए एक्ष्परिमेंट वे टृथ ये महात्मागान्दी की लेत लुकर जवावा आर्चोड बोस की माइडर्थ ये इंदरा गांदी की गोल्डन थे शर ओड़ रूग न इडू की The Feather of Dawn, Sarojini Naidu की The Captured Flute, Songs of India, Sarojini की India Divided, Rajendra Prashad India Wins Freedom, Maulana Abul Kalam Azad Gubar Ik Khathir, Maulana Abul Kalam Azad Unhappy India, Lalala Aspat Rai Poverty and Un-British Rule in India, Dadabhaina Roji Geetha Rehes, Bal Ganga Dhartilak The Arctic Home of Vidass, Bal Ganga Dhartilak The Indian War of Independence of 1857, B.D. Savarkar The Insider, P.V. Narasimha Rao My Country, My Life, L.K. Adwani Wings of Fire, APJ Abdull Kalam Ignited Minds, APJ Abdull Kalam You are Unique, APJ India 2020, APJ Indomitable Spirit, APJ की है Target 3 Billion, APJ, Abdull Kalam Sreejan Pal Singh की है Turning Points, Journey Through Challenges यह है APJ Abdull Kalam की Journey Transforming Dreams into Action APJ Abdull Kalam की Governance for Growth in India APJ Abdull Kalam की Jobs for our millions मेंन कैम यह अडोल फिटलर की My Presidential Years, R. Venkha Trumman My Own Boswell, M. Hidayatullah Prison Diaries, Jai Prakash Narayan Midnight Diaries, J. Boris Yelstein The Audacity of Hope, Barack Obama Dreams of My Father, Barack Obama Indian Philosophy, Dr. S. Radha Krishnan The Hindu View of Life, S. Radha Krishnan Matters of Discretion Autobiography यह इंदरकुमार Gujaral की थी A View from Outside यह P.J.C. Dambram की Undaunted Saving Idea of India यह P.J.C. Dambram की Latest यह Back to Work, Bill Clinton Hard Choices, Hillary Clinton Long Walk to Freedom, Nelson Mandila Beyond Survival, Emerging Dimensions of Indian Economy Pranam Mukherjee Saga of Struggle and Sacrifice Shri Pranam Mukherjee Challenges Before Nation Pranam Mukherjee Dramatic Decade The Days of Indira Gandhi Shri Pranam Mukherjee Changing India Dr. Manmohan Singh Exam Warriors Narendra Modi My Unforgettable Memory Mumtab Energy Citizen and Society Hamid Ansari Citizen Life My Life My Times Shila Dixit India Unmade Yashwant Sinha और यह Scientist के दोरा जो Books है इसमें चाज़तर Darwin की है Origin of Species Voice of the Beagle Radioactive Substance Marie Curie Ream of Nebula Edwin Hubble की A Brief History of Time Stephen Hawking The Grand Design Stephen Hawking Black Holes and the Baby Universe Stephen Hawking Brief Answers to the Big Question Stephen Hawking The Selfish Gene Richard Dawkins Pale Blue Dot Yikar Sagan Ideas and Opinions Albert Einstein Relativity The Special and General Theory Albert The World as I See It Albert Einstein The Meaning of Relativity Albert Einstein The Double Helix James D. Watson Micrographia Robert Hooke On the Revolutionary of Heavenly Bodies Nicholas Copernicus If This Is a Man Primo Levi Periodic Table Primo Levi General Introduction to Psycho Analysis Sigmund Fried The Interpretation of Dreams The Interpretation of Dreams Sigmund Fried Principia MacMedecia Alfred North Whitehead And Bertrand Russell Goal The Race of My Life Milka Singh At Close of Play Rickey Pounting Unbreakable MC Mericom Playing It My Way Chachin Tendulkar And Boria Majumdar A Short at History My Obsessive Journey To Olympic Gold Bino Bindra Six Machine I Don't Like Cricket I Love It Chris Gale Ace Against Odd Sanya Mirza Playing To Win Sanya Nehwal Serve To Win Nwak Jokovic Burn Against The Mountain This is a Aarunima Sinha Wide Angle Straight From The Heart Cricket My Style This is a couple Dev Along Innings This is a Vijay Hajar One More Over This is a E.S. Prasanna Sunny Days Idols Runs and Ruins This is a Sunil Gavaskar The Test of My Life This is a Yuvraaz Sing All Round View This is a Imran Khan This is a Vaseem This is a Vaseem Akram Controversially This is a Shoyi Bakhtar Faster Than Lightning My Story Usain Bolt Open An Autobiography Andrew Agassi No Limits Will To Succeed Michael Phelps Jynhounne 6 Gold Nikalee Thay 2016 Olympic Rafa My Story Rafa Nidal Undisputed Truth Mike Tyson It's Not About The Bike My Journey Back To Life Lance Armstrong No Holding Back Michael Holding Minis Dennis Lili Hitting Across The Line Hitting Across The Line Vivian Richard Shape Yourself Killer Instinct Tennis My Way Maritina Navrutilowa Head On Beefy's Cricket Tail See Unbothom One Century Is Not Enough Sauravaganguli Imporfect TSNJ Mange Raker No Spin Shane Warren Unguarded Mithali Raja Famous Economist Nen Jokitab Jis The Wealth of Nation Adam Smith The Invisible Hand Adam Smith The Theory of Moral Sentiments Adam Smith The Money Game Adam Smith The General Theory of Employment Interest in Money JM Keens The Economic Consequences The Economic Consequences of the Peace JM Keens Assays in Persuasion JM Keens The Treatise of Money JM Keens Indian Currency and Finance JM Keens Capitalism and Freedom Milton Friedman Money Mischief Why Government Is The Problem Milton Friedman There Is No Such Thing As A Free Lunch Milton Friedman Price Theory Milton Friedman Road to Serfdom F.A. Hayek Pure Theory of Capital F.A. Hayek The Fatal Conceit The Errors of Socialism F.A. Hayek The Constitution of Liberty F.A. Hayek Das Capital Karl Marx Theories of Surplus Value Karl Marx Wage Labor and Capital Karl Marx The Poverty of Philosophy Karl Marx Principle of Economics Alfred Marshall Money Credit and Commerce Selfred Marshall Principles of Political Economy Thomas Malthas Indra Goswami यह सामी में लिखती है तारशंकर बंदोपाद्या बंगाली में आशापूर्णा देवी बंगाली में महाश्वेता देवी बंगाली में पन्ना लाल पटेल गुजराती में राजेंद्र चाह गुजराती में पन्ना लाल पटेल गुजराती में निजमल वर्मा हिंदी में के शिवराम करंथ ये कंणड में मस्ती वेंकटेश्वर अईंगर कंणड में गिरीश करनाड कंणड में चंदर शेखर कंबर कंणड में रह्मान राही कश्मीरी में रमींद्र केलकर के लेकर ये कुंकडी में ओ एन वेलु कुरूप ये मल्यालम में टी सिव संकर पिल्ले ये मल्यालम में विंद करंडिकर ये मराठी में बाल चंदर नेमडे ये मराठी में सचिदान्द राउतरो ये ओडिया में, सीता कांत महपात्रा ओडिया में, प्रतिभार ये ओडिया, अमृता प्रीतम पंजाबी, गुर्दयाल सिंग पंजाबी, सत्य वरत साहनी संस्कृत, पीवी, अकीलन ये तमिल, और विश्वनाथ सत्य नारायन ये तेलगू, रवूरी भार्दवाज ये तेलगू, और फिराग गोरकपूरी उर्दू, लेटेस्ट बुक्स है जैसे कि बियॉंड रिलीजन, एथिक्स ओफ अफ होल्ड वर्ड ये दलाई लामा की है, आई विटनेस, पारशल अब्जर्वेशन, ये कपिल सिब्बल की, दा आर्ट ओफ की, अबेटर इंडिया, अबेटर वर्ल्ड, एन आर नारायन मूर्थी की, इंडिया, माई बिलाविड, ये है दोमिनिक, लेपायर की, देर तू दू फॉर दू निव जनरेशन, किरन बेदी की, कश्मीर, दा अन्रिटन हिस्ट्री, क्रिस्टोफर, स्नेडन की, वाकिंग व वायु पुत्रास, ये अमिष्ट्री पाथी की, दे ग्रेट गाट्स भी, F. Scott Fitzgerald की, इंडिया, अबेटर इस नाओ, शशी थरूर, गो सेता वाच्मन, हर्पर ली, एन देन वन दे, नसीरुदीन शाह, अन गेटिंग बाक उन ट्रैक, इंडिया, गेटिंग बाक उन ट्रैक रतन टाटा, नो, वन लाइफ is not enough, नत्वर सिंग, नोट जिस अन अकाउंटेंट, दियरी अफ नेशन, कंसिन स्कीपर, विनू द्राय, हाफ लाइन, हाव पीवी नर्सिंभा राव, ट्रांसफोर्ड इंडिया, विने सत्पती, वो मुवड माई इंट्रेस रेट, डॉक्ट नंदन नीले कणी और वीरल शाह की, मिसिस फनी बॉन्स, ट्विंकल खन्ना की, इनकी एक और आईए, पजामास और फॉर्गीविंग ट्विंकल खन्ना, दा केस देट शुक इंडिया, ये है प्रसान धूशन, लोन फॉक्स डांसिंग, ये है रसकिन बॉन्ड, गन्स एन थ ये है रगुराम राजन की, एन दन वन डे, नशिर्वदीन शाह, वी आर डिस्प्लेज़, मलाला यूसुफ जई, थर्ड पिलर, रगुराम राजन, क्विकट, ये है रसलमान रश्दी की, एज आप दे टाइम, ये है, जीन, पियर, हैरिसन की बायोग्राफी एक अलपना चाहुला की, ग्रेट सोल, महत्मा गांधी, हैंडी स्ट्रगल विद इंडिया, ये है जोसफ, लिविड की, या इस पर महराज सरकार बैन लगाना चाहा रही थी, दा एम्परेर ऑफ आल मेलेडीज, बायोग्राफी ऑफ कैंसर, सिधार्थ मुकर जी, ये प्लिजर प्राइस बुक थी, पैरेंटिंग पर अधारित, बियोंड दा लाइन स्कुल दीप नईयर, ठीक है, दक्का कूस कॉलिंग, ये है रोबर्ट केलब्रेथ की, एक्सिदेंटल प्राइम मिनिस्टर संजे बारु की है, ठीक, कॉन्ट्रोवर्शिल बुक, मीडिया अड्वाइजर थे, दोक्टर मनमोन सिंग के, दा सब्स्टेंस एंड दा शैडव, ये है उदै तारा नायर की, ये बाइग्राफी है, फिल्म स्टार दिलीप कुमार पर, दा सेंस ओफ इंडिंग, ये है जूलियन बार्निस की, 2011 मैन बुकर प्राइज इन उन जीता, ब्रिंग अप दा बॉड़ सॉंडर्स की, मिल्क मैन है एना बर्न्स की, ठीक है, ट्राइंग टू से गुडबाई, ये है आदिल जुस्सा वाला की, हाई तक हैडवी ओड के लिए इन्वन जीता था, क्रोनिकल्स ओफ दा कॉर्फ वियरर, ये है साइरेस मिस्तरी की, डियस साउथ एशन लिट्रेजर प पृषकार जीता, स्लीपिंग उन जुपिटर, अरुंदती रोय की है, डियस साउथ एशन लिट्रेचर पृषकार जीता, अस्टोरी ऑफ ब्रीफ मैरेज ये अनुक अरुद प्रकासम की है, 2017 डियस साउथ एशन लिट्रेचर के लिए, हुम मॉवड माई इंट्रेस मिनिस्ट्री ऑफ अट्मोस्ट हैपनेस ये आकरी किताब है, अरुंदती रोय की, और लॉंग लिस्ट में इसको सामिल किया गया मैन बुकर में, हलांकि नहीं जीत पाई ये किताब, दा ओवर स्टोरी ये है रिचार्ड पावर्स की, और सोलो है राणा दासुपता की, इसक इसलम प्रुषकार की विनर बता दी गई है, सेलेस्टियल बॉडिस किताब का नाम है, ठीक है, सेलेस्टियल बॉडिस, इसकी ऑथर कौन है ये आप उनको कमेंट में लिख करके बताएंगे, ठीक है, कमेंट में लिख करके बताएंगे कौन है इसकी ऑथर, important organization उनके headquarter देख इसमें, United Nations Education, Scientific and Cultural Organization यानि की UNESCO का है, फ्रांस में, पैरिस में, Organization of Economic Corporation and Development, OECD का पैरिस फ्रांस में है, United Nations Industrial Development Organization इसका विना उस्ट्रिया में है, International Atomic Energy Agency ये विना उस्ट्रिया में है, Organization of Petroleum Exporting Countries ये विना उस्ट्रिया में है, International Monetary Fund का Washington DC में है, World Bank का Washington DC में है, Amnesty International का लेंडन में है, International Maritime Organization का लेंडन में, Consumers International का लेंडन में, Commonwealth of Nations का लेंडन में, Food and Agricultural Organization का Rome में, North Atlantic Treaty Organization का Belgium की Capital Brussels में, और आपका Transparency International का Berlin, Germany में, International Renewable Energy Agency का अबुधाभी में, South Asian Association for Regional Corporation का Kathmandu में, Association of South East Asian Nation यानि आसियान का कहां पर है, Jakarta, Indonesia में, जहांपर आपका Asian Games भी हुए थे अभी हाल में, 2018 में, August September में, Asia Pacific Economic Corporation का कहां पर है, Singapore में, Corporation of Islamic Corporation या जिद्दा, Saudi में है, Indian Ocean Dream Association for Regional Corporation या कहां पर है, Ibn Mauritius में, Organization for the Prohibition of Chemical Weapons या कहां पर है, The Hague, Netherlands में, International Hydrographic Organization या कहां पर है, Monaco में, International Chamber of Commerce या कहां पर है, Paris में, International Corporation of Assigned Names and Numbers या ICAN इसका कहां पर है, Los Angeles में, International Council for Monuments and Sites, ECOMOS ये, Paris में, Biotechnology Innovation Organization ये, Washington में, South Asian Wildlife ये, Kathmandu में, South Asian Wildlife Enforcement Network ये, इसको 7 बोलते है, Kolkata मिनों ने अपनी एक बार मेटिंग रखी थी, 2018 में, International Organization ये, Switzerland में है, United Nations Conference of Trade and Development अंक्टाड ये, Geneva, Switzerland में, World Health Organization ये, Geneva, Switzerland में, और International Labor Organization ये, Geneva, Switzerland में, International Committee of the Red Cross ये, Geneva, Switzerland में, World Trade Organization ये, Geneva, Switzerland में, World Metrological Organization ये, Geneva, Switzerland में, World Intellectual Property Organization ये, Geneva में, International Organization for Standardization ये, Geneva में, World Economic Forum जिनेवा में और ये Doctors Without Borders ये कहां पर है जिनेवा में और International Organization for Migration ये कहां पर है जिनेवा में International Union of Pure and Applied Chemistry जिवरिच स्विट्जर लैंड में है Worldwide Fund for Nature ये Gland स्विट्जर लैंड में है International Union for Conservation of Nature IUCN ये कहां पर है Gland स्विट्जर लैंड में और Universal Postal Union ये बर्न स्विट्जर लैंड में International Organizations के आदर्श वाके क्या है ठीक है जिसे World Bank का है Working for a World Free of Poverty Amnesty का है It is Better to Light a Candle Than to Curse the Darkness North Atlantic Treaty Organization का है Animus in Consolidu Library इसका मतलब है A Mind Unfettered in Deliberation ASEAN का है One Vision, One Identity and One Community International Chamber of Commerce का है The World Business Organization Internet Corporation of Assigned Names and Numbers का है One World, One Internet World Economic Forum का है Committed to Improving the State of the World International Union for Pure and Applied Chemistry का है Advancing Chemistry Worldwide Worldwide Fund for Nature का है Build a Future in Which People and Nature Thrive African Union का है Ununited and Stronger Africa International Olympic का है Faster, Higher and Stronger Federation International Football Association का है For the Game for the World World Chess or Federation का है We are One People International Federation of Hockey या फिर F.I.H. का है Fair Play Friendship Forever ICC का है Great Sport, Great Spirit International Basketball Federation का है We are Basketball International Committee of Red Cross का Motto है Inter-Arma Caritas यानि In-War Charity UN के बारे में Fact दिये हुए है ये existence में का आया है United Nations Conference हुई थी International Organizations की San Francisco में 1945 में ठीक है UN Charter United Nations Charter ड्रॉप किया गया UN Charter साइन किया गया 26 January 1945 को 51 founding members के द्वारा Declaration of United Nations draft की गई Franklin Roosevelt, Winston Churchill और Harry Hopkins के द्वारा और चार पुलिसमेन यहां पर बताये गए थे इस पूरे organization की US UK, Soviet Union और China US President Franklin D. Roosevelt ने United Nations term coin किया है यह काफी important है Charter force में कब आया 24 October 1945 को और इस दिन हम लोग UN Day मनाते हैं ठीक है First Secretary General है TRIG Lee Norwean Foreign Minister ठीक है TRIG Lee थे जो नौर्वे के Foreign Minister थे इसका Headquarter Manhattan, New York में है US में इसका Office Geneva, Vienna और Nairobi में भी है Nairobi जो है Kenya की Capital है Vienna जो है जो Australia की Capital है Official Language UN की 6 है Arabic, Chinese, English, French, Russian और Spanish Total Number Member State September 2017 तक है 1993 दो Observer State है Holy See यानि की Vatican City और Palestine Six Principal Organ है General Assembly, Security Council, Economic और Social Council, Secretariat, International Court of Justice, UN Trusteeship जो की Inactive है 1994 थे ठीक है Organization को Nobel Prize मिला था 2001 में Sark, ASEAN और OPEC की Member Countries देख लेते हैं इनका Headquarter यहां पर दिये हैं एक बात यहां पर ध्यान रखिएगा कि कोलम्बो के अलावा जैवर्द ने पुरे कोटे भी Capital है अब ठीक है बढ़ते हैं आगे आशियान, आशियान का Headquarter जकार्ता में है इसकी Country है Member कितनी है? 10 बुरुनेई यह डारुसलम है कमबोडिया है इंडोनेशिया है लाव, लावस है लाव PDR है मलेशिया है, मैनमार है, फिलिपीन, सिंगापूर, थाइलेंड औ वियतनाम OPEC का Headquarter कहां पर है? वियना में अस्ट्रिया की Capital वियना में Algeria, Angola, Ecuador, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq ठीक है? कुएट, लीबिया, नाइजिरिया, साओधी एरब, UAE, वेनिजुएला की Capital है कतर ने अपनी Membership जो है यह हटा ली है जनुरी 2019 से ठीक है? European Union Member Countries Austria, European Union की Member Countries है ठीक है? इसका Headquarter ब्रसल्स में है यह European Union का Headquarter ब्रसल्स में हम देखी चुके हैं इसकी Member Countries है Austria, Belgium, Bulgaria, Cyprus, Czech Republic, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Ireland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxemburg, Malta, Netherlands, Poland, Portugal, Romania, Slovenia, Slovenia, Spain, Sweden, Sweden, United Kingdom, Croatia, ठीक है? Japan, Germany, Italy, Canada, Russia रॉकेट लॉंचिंग स्टेशन कुरू यह कहां पर है? फ्रेंच गुआना यह फ्रांस की टेरिट्री जो सौथ अमेरिका में है वहां पर है बैकुनूर यह कदाकस्तान में है ठीक है? श्री हरी कोटा आंदर प्रदेश इंडिया में वुमिरा यह उस्ट्रेलिया में जीकान स्पेस लॉंच सेंटर यह चाइना में अल अनबर यह इराक में और यह पालशिम एयर बेस इसराइल में यूशिनोरा स्पेस सेंटर यह कागोशिमा जपान में इमाम शाहर यह इरान में है कपुस्तीन यार यह रश्या में प्लेस्टेक्स कास्मोट्रोम यह रश्या में केप कैनविरल यह फ्लोरिडा में Kennedy Space Center ये Merit Island, Florida में, Edwards Air Base ये California, US में, Space Based Navigation Systems, Global Positioning System, GPS ये United States of America का है, Glonass ये Russia का है, Indian Regional Navigation Satellite System, IR NSS ये India का है, Video Navigation Satellite System ये China का है, Galilio Positioning System ये UN का है, UN Countries का है, Quasi Zenith Satellite System ये जपान का है, Famous Logans और इनके Author इंकलाब जिन्दायवाद ये भगत सिंग का है, वद्दे मातर में बमकिम चंद चटो पाध्या का है, Quitt India ये महात्मा गांदी का है, स्वतंसरा मेरा जन्म से दधिकार है, मैं इसे लेकर रहों का बाल गंगर धर्दी लग का, तो मुझे खून तो मैं आजादी दूँगा, ये सुबास चंदर बोस का, जैहिंद सुबास प्रदीप, सारे जहां से अच्छा इंदूस्तान हमारा महमध इकपाल, एकला चलो रहे, रमीना टैगोर, सर्वरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, रामप्रसाद बिस्मिल, वंदे मातरम तो आपको पताई है, बमकिम चंद चटो पाध्या है, इंडिन लीडर्स की द यानि कि अगर भगवान चुआ चूट मानता है, तो मैं उस भगवान को नहीं मानता हूँ, गोपाल क्रेशन गोखले ने गांधी जी के लिए कहा था कि he has him in the marvelous spiritual power to turn ordinary men around him into heroes and martyrs, यह कि महात्मा गांधी में कुछ अद्बुत शक्ती है, जिससे वो अपने लोगों को शहीदो में और hero में convert कर सकते हैं, यानि कि लड़ाकों जाबाजों में, information newspapers के बारे में, total number of newspapers of periodical, यानि कि जो मासिक, अर्ध मासिक, एक मन्त में चपने वाली, 15 दिन में चपने वाली पत्रिकाओं, नुस पेपर मिला के संख्या कितनी है, 31,3,2018 तक 1,18,230, ठीक है, उसके बाद, largest number of newspaper किस language में चपते हैं, भारत में, हिंदी में सबसे ज़्यादा, ठीक है, largest circulated daily कौन सी है, अनन्द बजार पत्र का, ये बंगाली में चपती है, second largest circulated daily कौन है, हिंदुस्तान टाइम्स, जो इंग्लिश में चपता है, largest circulated periodical ये है, the Sunday, Times of India का, जो दो संडे आता है, हर एक वी कर, largest circulated, second largest circulated multi-edition daily है, the Times of India, English, the state with largest number of registered publications, ये है, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा publication है, government के publication और उसके publishers, India, जो yearbook आती है, ministry of information broadcasting उसको publish करती है, employment, news जायर, रोजगार, समचार, जो है, ये information, ministry of information broadcasting चापती है, योजना, ये economic development की monthly magazine है, 13 languages में चापती है, ministry of information broadcasting के द्वारा, बाल भारती ये हिंदी में चापती है, ministry of information broadcasting की है, आज कल, ये international literary और cultural उर्दू जनरल है, ये ministry of information broadcasting की द्वारा चापती है, कुरुक शेत्र, इंगलीश और हिंदी, rural uplift और development इसका focus है, ministry of information broadcasting की द्वारा चापती है, इसकी समरी भी हमारे channel पर upload की जाती है, energy statistics, central statistical organization की द्वारा चापती है, national account statistics, central statistical organization की द्वारा, compendium of environment statistics in इंडिया, central statistical organization की द्वारा, rail bandhu, Indian railways की द्वारा, Indian pharmacy, Indian pharmacy, ये एक चापती है, ministry of health and family welfare की द्वारा, languages of the world देख लेते हैं, total number of languages पूरे वल्ड में, इथन लॉक के द्वारा किती बताई गई है, 7,097, highest number of speakers किसके हैं, Chinese के, Mandarin के, सबसे ज़्यादा लोग Mandarin बोलते हैं पूरे वल्ड में, ठीक है, second largest number of speakers किसके हैं, Spanish के, the language जिसके third, fourth, fifth number हैं speakers के, वो है English, फिर Arabic और फिर Hindi, पूरे जो सबसे ज़्यादा बोली जाती है, official language के रूप में, maximum countries में, वो है English, इंडिया के लावा किस country की official language हिंदी है, फिजी, Singapore और श्री लंका में, क्या official language है, तमिल, Pakistan की official language उर्दू है, largest number of native speaker जो है, पाकिस्तान के, और वो क्या बोलते हैं, पंजाबी बोलते हैं, official language भूटान की है, जोंखा, official language ब्राजील की है, हर्ब्रिव, official language अफगानिस्तान की है, डैरी और पश्तो, official language जो स्विजर लेंड की है, जर्मन, फ्रेंच, यह परसेंटेज में दिया हुआ है, ठीक है, फ्रांस के लोगों के दोवारा, यूएस के लोगों को यह gift थी, statue of liberty, ठीक है, तो 4 जुलाई को, declaration of independence माना जाता है, इस एक लिए, Christ the Redeemer, यह गहाँ पर बना हुआ है, रियो डिजिनेरियो ब्राजील में, 1931 में, soap stone से बना हुआ है, French sculpture, Pold Landovski ने बनाया था इसको, Little mermaid, यह आपका Copenhagen, Denmark में है, bronze से बनाया गया है, mannequin piece, यह Brussels में है, install किया गया है, 1929 में, bronze से बनाया गया है, Mount Rushmore National Memorial, यह Mount Rushmore, Black Hills, Keystone, South Dakota, US में है, 1925 में, यह carve किया गया है, mountain पर, ठीक है, यह 4 faces दिखाया गया है, इसमें, George Washington, Thomas Jefferson, Theodore Roosevelt, और Abraham Lincoln, Statue of Amida Buddha, यह 1252 में, bronze से बनाया गया है, यह जपान में है, ठीक है, Lation Giant Buddha, यह Shishuan में है, यह Shishuo Peak पर यह carve की गया है, यह तीन river बहती है, मिनी जांग, दादू और किंगाई, ओल्ड नेम कंट्रीज के, यह Thailand को सियाम बोलते थे, माली को सुदानीज रिपबलिक, मलावी को न्यासलेंड, जैंबिया को नॉर्धर्न रोडेशिया, बोट्सवाना को बिश्वाना लेंड, लोसोथो को बैस्टू लेंड बोलते थे, बसूटो लेंड, बांगलदेश को इस्ट पाकिस्तान बोलते थे, श्रिलंका को सिलोन बोलते थे, उन्य सुबहत्तर तक, तुवालू को एलिस आइलेंड बोलते थे, वनुवातू को न्यू हैब्रेडीस बोलते थे, जिंबाबवे को सदर्न रोडोशिया बोलते थे और बुर्किनो फैसो बोलते थे अपर वोल्टा को म्यानमार को बर्मा नेमिबिया को सौथ वेस्ट आफ्रीका बोलते थे Democratic Republic of Congo बोलते थे Zaire को Cambodia बोलते थे Campuchia को Cities भी कुछ उनके नाम जो change हुए है Sankara को पहले Angora बोलते थे Beijing को Packing बोलते थे Istanbul को ये बोलते थे Ho Chi Minh City को Saigon बोलते थे Jakarta को Batavia बोलते थे Harare को Salisbury बोलते थे Vologograd को बोलते थे Stalingrad Saint Petersburg को Leningrad बोलते थे यंगून को रंगून बोलते थे Oslo को कृस्टानिया बोलते थे Nicknames Countries के Sugar Bowl of the World कौन है Cuba है Land of the Golden Fleece Australia है Gift of the Nile है Egypt Land of the Thousand Lakes है Finland Land of the White Elephants है Thailand Land of the Midnight सेने Norway Land of the Rising सेने Japan Cockpit of Europe ये है Belgium Land of the Thunderbolt है Bhutan Land of the Morning Calm है South Korea है Hermit Kingdom है North Korea Land of the Golden Pagoda है Myanmar Playground of Europe है Switzerland Rainbow Nation है South Korea Ski of the Mediterranean ये जिब्राल्टर है Eternal City, City of the Seven Hills से रोम है, City of the Golden Gate ये San Francisco है, City of the Peace ये येरूशलम है City of the Dreaming Spires ये Oxford है Big Apple ये निव्यॉयॉक है Ministry of Departments के बारे बात कर लेते हैं जैसे Prime Minister के अंडर आता है Department of Space, Department of Atomic Energy Funds में Prime Minister's National Relief Fund Prime Minister's Fund for Promotion of Four Card, Prime Minister's Aid to Students Fund, National Defense Fund ठीक है Chairmanship किसकी हो, PM के पास Chairmanship होती है, NETIO की National Water Resources Council की National Development Council की National Integration Council की National Disaster Management Authority की Indian Board of Wildlife की आप चाहें तो हमारे पेट डूप जॉइन कर सकते हैं आप चल रहा है UPPSS के लिए, MPPSS के लिए, BPSC के लिए भी प्री ओमेंस के लिए इस वाले नंबर पर आप Contact करिएगा, ठीक है, इस वाले नंबर पर Hello दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत एक बर फिर से Study for Civil Services के आज हमारे चैनल पर एक Basic GK Topic करेंग जो हमेशा Monday Exams में आता है, हमेशा Monday Exams में इससे Questions बनते हैं यह Topic हम लोग भी कई बार कर चुके हैं, लगए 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 पार्ट्स में Other YouTube चैनल पर भी आपको मिल जाएगा हम लोग पूरा Comprehensive कवर करेंगे इस Topic को जिसका नाम है First इस Topic का नाम है First, यहाँ पर First in India लगा दें तो First in India बन जाएगा, First in World लगा दें First Person, First Awardee, First Women इन सारे First को हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं और जरूर से जरूर आपको एक्जाम में एक नंबर ही वीडियो दिला सकता है वीडियो लंबा थोड़ा सा इस फुज़े से बन सकता है क्योंकि हमने सारे Topics को यहाँ पर कवर करने का प्रयास किया है First in India, First in State और बांके सारे जो important चीज़ें हैं detailing वो यहाँ पर आपको देखने को भी लेंगी Awards and Honors वगएरा, Recipient जो है, World में First क्या हुआ वो सारे चीज़ें हम कवर करेंगे जैसे First in the World, Men इन सभी चीज़ों को हम कवर करेंगे चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले शुरुआत करते हैं, First Appointees of India इन से questions आते हैं, हालांकि अब जादा नहीं आते हैं इस topic से तो एक सरसरी निगाह डालेंगे इस पर पहले राश्टप्रती आप जानते हैं हमारे राजेहन्र प्रसादी, Vice President एसराधा कृष्णन First Prime Minister, of course पंडित जवाहरलाल लहरू, वल्लभाई पतेल, Home Minister, यह चीज़ें ज्यादा पूछ जाते हैं, First Defense Minister कौन थे, Finance Minister क्योंकि जंदली इस पर नहीं ध्यान जाता है लोगों का First Railway Minister थे हमारे जौन मथाई, हमारे First रक्षा मंतरी थे सर्दार बलदेव सिंग, First Finance Minister थे हमारे आर के शानमुगम शेट्टी, और External Affairs Minister थे जवाहरलाल लहरू, First Law Minister थे डॉक्टर बी आरमबेटकर, First Education Minister थे मौलाना अबुलकलामाजाद, सी राज गोपालाचारी हमारे पहले ग First Government General, ठीक, ध्यान रखिएगा इसको, First Government General Independent India के हम Lord Mountbatten को ही मानते हैं, तो Independent India First Government General ही थोड़ा सा देख के option के हिसाब से आप चूस करेंगे, First लोगपाल हमारे की पिनाकी चंद्र घोसे इनका भी appointment हुआ है, April 2019 में, तो यह काफी important चीज है, जो आपको ध्यान में रखनी है, First Election Commissioner सुकुमार सेवन है, इस समय हमारे जो CEC है वो कौन है, वो है आपके सुनील अरोडा, ठीक है, तो Present वाले का विध्यान रखिएगा जरूर, हमारे CEC है श्री सुनील अरोडा, First Chief Election Commissioner कौन है, Chief Information Commissioner कौन थे, वजाहत हभी बुल्ला, इस से हमारे CIC कौन है, बताई लिक करके आप कौमेंट में, First हमारे Chief Information Commissioner ये थे, प्रेजेंट में कौन है, 2019 में हमारे Chief Information Commissioner कौन है, कमेंट करके हमको बताईए, First Speaker of लोगसभा, जीवी मालवंकर, इनका कई बार पूचा जा चुका है नाम, First Attorney General पूचा जा चुका है, M.C. सीतलवार, N.R. पिल्लाई हमारे Cabinet Secretary थे, First Chief of Army Staff थे General राजेंदर सिंग जी, और First Chief of Air Staff थे हमारे Air Marshal Thomas Elmrist, First Chief of Naval Staff थे हमारे Vice Admiral R.D. कटारी है, Chief of Air Staff 2019 की बात कर लें, तो है हमारे करमबीर सिंग, ठीक है जी, करमबीर सिंग नाम इनका ध्यान रखिएगा आप, First हम इस समय हमारे, ठीक है, 2019 के Chief of Naval Staff को ने, ये हैं, बिरेंद सिंग इनको BS धनोवा, इनको BS धनोवा हम लिखते हैं, इस समय हमारे Chief of Army Staff को ने, ये आप हमको कमेंट करके बताएगा, थोड़ा सा involved होई है, सेशन में, कमेंट करिए, अब इवेंट्स की बात कर लेते हैं, सबसे पहला न्यूस्पेपर भारत में कौन सा छापा था, ये था आपक कलकत्ता गजट, ये किसने छापा था, हिकी ने, ये आईरिश परसंथेक, फर्स्ट इशू अफ पोस्टल स्टैम्प, सबसे पहला स्टैम्प, ठीक है, पहला स्टैम्प, कब छापा गया था, 1825 में, सिंध में, पहली टेलिग्राफ लाइन कहां पर डाली गए थी, कलकत्ता से, डाइमंड हारबर तक, 1851 में, डालाओजी के टाइम पर, रेलवे कब शुरू हुई थी, 1853 में, फर्स्ट एयर मेल इन इंडिया, एंड वर्ल्ड, एयर मेल कब भेजा गया था, इंडिया से वर्ल्ड में, तो 1911 में, ठीक है, ये बुमरॉली से अलाहबाद भेजा गया छह माइल की दूरी तक के वल, ब्रॉड कास्टिंग कब स्टार्ट हुई थी, यानि कि प्रसारन कब शुरू हुआ था, 1927 में, अब बात कर लेते हैं कि इंडिया में इवेंट क्या हुए थे, भारत में पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन कब चलती है, ये पूरी डेट ध्यान यानि कि नाभगी ये उर्जा संयत्र, कब शुरू हुआ था, 1979 में, पहला नुक्लियर टेस्ट हमने कब विए था, 18 मई 1974, ठीक है, भारत का पहला सेटलाइट आरिभट जो है, जो हमारा उग्रह कब लांच हुआ था, 19 अप्रेल, 1975 में, कलर टीवी के शुरुआत कब हुई थी, 1982 में, भारत में पहली मेट्रो रेल कहां से चली थी, कलकत्ता से, 1984 से, इंटरनेट भारत कब आये था, 15 अगस, 1995, ठीक है, बेसनल लेकर के आया था, इंटरनेट को, हमारा पहला, चंदर पर भारत का पहला अभियान कब शुरू हुआ था, 22 अक्टूबर, 2008 को, इसको चं पर, MP में करी गई थी, देखिए, फैक्ट्स आपको लग रहा होगा, कि बच्चों वाले हैं, लेकिन आप देखोगे, कि एक्जाम में सब पूछ ले जाते हैं, कभी-कभी, और अगर आप भारती हैं, तो आपको इस सब चीजें, बेसिक जानकारी तो पता होनी चाहिए, अ 154 में, अब बात कर लेते हैं, हमारे स्टेट्स के पहले चीफ मिनिस्टर्स कौन थे, ठीक है, लिस्टिंग देख लेते हैं, आंधर प्रदेश के पहले थे, तंगूतुरी, प्रकाशम, पंतलू, हैदरबाद के थे, एम के विलोडी, आंधर प्रदेश से थे, नीलम 14 से बनेंगे, के चंदर सेखर राओ, अरुनाचल प्रदेश के प्रेम खांडू थूंगन, इनको पेमा खांडू बोल देते हैं, ठीक है, असाम के गोपिनाद बर्दोल लोई, बिहार के श्री कृष्ण सिन्हा, आपके 36 गड़ के अजीद जोगी, डेली के चौधरी ब्रह सिंग, चौधरी ब्रह्म प्रकाश, गोवा, दमन और दीव, दयानन्द बंदोदकर थे और गोवा के थे प्रताप सिंग राणे, ठीक है, गुजरात के थे जीवराज, नारायन महता, हर्याना से थे पंडित भगवत दयाल शर्मा, हिमाचल प्रदेश के थे यश्वंत सिंग परमार, जमूर कश्पीर के थे गुलाम मुहमत सादिक, चारकंड से थे बाबुलार मरांडी, करनाटक से थे के चिंगार लेया रेड़ी, और केरेल की तरफ से EMS, नंबूदरी पाद इनका नाम है, और रभिशंकर शुकला मद्द प्रदेश के बने थे, बंबे स्ट पहले स्टेट का इत्ता डिवीजन तो हुआ नहीं थे 47 में, तो आपको ऐसे याद रखना पड़ेगा, महराज के थे यस्वंतराव चौहान, ठीक है, यस्वंतराव चौहान अवार्ड भी दी जाता है, इनके नाम पर, 2019 का किसको मिला है, बताए कोमेंट करके, या लेटेस आओ, और हरे कृष्ण महताब बने थे ओडिशा के, ओडिशा के एक बार पूछा गया था एक्जाम में, पंजाब से बने थे गोपी चंद भारगव, पंजाब जब हर्याना से अलग वा था तो ग्यानी गुर्मुख सिंग बने थे, मुसाफिर सिक्कम के बने थे, काजी, एलेंडूप, दोरजी, और हीरालाल शास्त्री राजिस्थान के बने थे, तमिल नाडू के सी एन, अन्ना दुराई बने थे, मदरा स्टेट के बने थे, सी राज गोपालाचारी, ओपी रामसामी, रेडियार बने थे, मदरा स्टेट के, ये 1947 से 49 तक और ये 1952 से 1954 तक, तिर उत्राघंड के नित्यानन्द स्वामी बने थे, उत्राघंड जब लग हुआ था, उत्तर प्रदेश से, वेस्ट बंगाल के बने थे, प्रफुल चंद्र घोष, लोग बात कर लेते हैं, फर्स्ट विमेन इन इंडिया की, ठीक है, भारत में प्रथम महिला, तो इसमें जो नाइडू, पहली चीफ मिनिस्टर किसी भी स्टेट की बने थी, सुचेता करप लाने, हमारे पहले, लेडी मिनिस्टर किसी भी, मतलब पोस्ट पर लेडी मिनिस्टर सबसे पहले कौन बने थी, राजकुमारी, अमृत काँर, ठीक है, फर्स्ट विमेन प्रेशिडएंट अस एक ममेंबर आफ आजा चुनाव आयोग की सबसे पहली महिला अध्यक्ष रामा देवी है, नहीं और शाहतुमर्स दीपक संधु जरूर ध्यान रखेगा यह अभी तक नहीं पूछे गए nego पिशेए cre जाधा हमारी पहली लोग सभा स्पीकर थी मीरा कुमार आप जानते हैं पिछले टर्म में 2014 से पहले तक First Women President of UN General Assembly ये कई बार पूछा गया संयुक्त राश्टर सभा के पहली महिला अध्यक्ष मिसिस विजय लक्ष्मी पंडित सबसे पहली महिला Advocate कौन थी हमारी देश की सबसे पहली महिला अधिवक्ता थी Cornelia सोराब जी अब उनको बताना है यहांपर भारत की पहली महिला जज़ कौन थी यह फिर हम कह सकते हैं की High Court की सबसे पहली महिला जज़ कौन थी आजादी से पहले बनाई गई थी नयाय मूर्ती अन्ना चांडी नाम ध्यान रखेगा ठीक है अगर आपसे पूछे कि आजादी के बाद वाला ठीक है हाई कोड के बाद मुख्य नायदीश बनने वाली कौन थी तो ये थी लीला सेट याजादी के पहले उन्हें सुसैथिस बनी थी और लीला सेट बनी थी आफ्टर इंडिपेंडेंस सुप्रीम कोड में मुख्य नायदीश बनने वाली पहली महिला कौन थी एम फातिमा बीवी इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम महिला कौन थी प्रथम भारती महिला थी आरती साहा ओलंपिक मेडल जीतने वाली पहली महिला ये कई बार पूछा गया ससी बे आगे पूछ सकते हैं करणम मलेश्वरी नोंने वेट लिफ्टिंग में जीता था ठीक है वेट लिफ्टिंग भारुत तोलन में फर्स्ट इंडिन वुमें टुम विन एशियाड मेडल यानि की एशियाड एशियन गेम्स पहले मेडल किसने निकाला था कमल जीत संधू ने माउंट एवरेस पर चड़ाई करने वाली प्रथम महिला बचेंद्री पाल साउथ पोल तक जाने वाली है साउथ पोल पर जंडा फेराने वाली हमारी प्रथम भारती महिला है रीना कौशल धर्म शक्तु ना मैं एक गवार फिर से बोलूँगा रीमा कौशल धर्म शक्तु वीरतापदा प्राप्त करने वाली प्रतम महिला ठीक है जिसे सेना में मैडल मिला हो कोई भी तो ये कौन थी हमारी मेजर मिताली मधुमिता इननों ब्रेफ़री दिखाई थी अफगानिस्तान में उसके लिए उनको सेना मैडल मिला था अगला है हमारा की first women to join territorial army as a जवान यानि जवान के रूप में भारती सेना जोइन करने वाली पहली भारती महला बनी थी शांती तिगा एक जवान के रूप में शामिल होने वाली पहली भारती महला शांती है अगला हमारा Miss Asia Pacific का title जीतने वाली Miss Asia Pacific का किताब जीतने वाली पहली सुंदरी कौन? जीना तमान ठीक है Miss Universe का title जीतने वाली पहली महला सुश्मिता सेन आप जानते है ठीक है first Indian woman to win Miss World title यानि Miss World title जीतने वाली विश्व सुंदरी का किताब जीतने वाली पहली महला रीता फारिया ठीक है इंद्रा गांधी ने भी अपने टेनियोर में Minister of External Affairs का चार्ज लिया था additional charge के रूप में तो ये थोड़ा सा exception के साथ है अब अगल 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 अग पुरुसकारों में पहले recipient कौन थे पूश जाता है यानि कि सबसे पहले पुरुसकार किसे मिला था जो हम देखेंगे किन भारतियों को सबसे पहले हमारे international और national पुरुसकार मिले तो सबसे पहला पुरुसकार हमारे देश का सबसे पहला पुरुसकार भारत रत्न ठीक है भारत रत्न सबसे पहले किसे मिला था ये मिला था S. Radha Krishnan को ठीक है, एस राधाकरश्णन को मिला था, और ये प्रिसिडेंट भी बने थे बाद में, राजन प्रसाथ के बाद आप जानते हैं, लाल बादुर शास्त्री को मिला था, पोस्ट विमसली, यानि कि मणो प्रांत भारत रत्म सबसे पहले किसे मिला था, लाल बादुर शास्त्री को, ठीक है, भारत रत्म प्राप्त करने वाले पहले साइंटिस्ट कौन थे, सीवी रमन, Only industrialist यानि कि प्रथम यहाँ पर विवसाई ठीक है जिसे भारत रत्न मिला था वो है JRD Tata भारत रत्न प्राप्त करने वाली आपकी प्रथम महिला कौन है इंद्रा गांधी पहला sports person जिसे भारत रत्न मिला था वो है सचिन तेंदुलकर अब साहित्तिक पुरुषकारों के बारें बात कर लेते हैं ठीक है ग्यान पीठ वोड के प्रथम प्राप करता कौन है जी संकर कुरूप है जी संकर कुरूप 377 2019 वाले भी आपको बताते हुए चलते हैं 2019 में किसे बिला है यह मिला है अमिताव गोश को अमिताव गोश यह इनके अंग्रेजी में बहुत सारे फेमस उपन्यास हैं ठीक है यह LGBTQ कमुनिटी को रिप्सेंट करते हैं अमिताव गोश नाम ध्यान रखीगा इनको मिला है 2019 के लिए आपका जीगे के लिए भी हो गया 2019 में मिताव गोश आगे बढ़ते हैं साहित अकैडमी पुरुसकार सबसे पहले इंग्लिश में किसे मिला था यह पूछा है आपसे तो इसका एंसर हो जाएका आर के नराइंड ऐसा इसलिए क्योंकि साहित अकैडमी अवार्ड के बारे में आपको हिंदी वाले ध्यान में रखने पड़ते हैं जाज अतर और इस जैसे विश्मिथक सरित सागर जो है हिंदी में इनको हिंदी के लिए मिला था लेटेस्ट ठीक है तो ऐसे इंग्लिश में सबसे पहले मिला था आरकन रायंड को ठीक है द्यान रखेंगे आप लेटेस 2018 वला अभी द्यान रख सकते हैं ठीक है सेप्टेंबर में इसको नाउन्स करती जाए कि 2019 के लिए 2018 के अवार्डी कौन है विराट है विराट कोली और मीरा बाई चानू है तो दो लोगों को मिला था साहीं उत्रूप से अब अगर पूछ लें कि पहली महिला वार्डी कौन है सबसे पहले महिला को किसको बिला था तो कर्णम मलेश्वरी को मिला था जिन्होंने सबसे पहले हमको ओलंपिक मेडल दिलाय था वेट लिफ्टिंग में द्यान चंद लाइफटेम अचीवमिंट पुरुसकार के सबसे सबसे पहले प्राप्त करता कौन है सबसे पहले मिला था अपढ़ना घोश को ठीक है अर्जुन अवार्ड से समानित की जाने वाले पहले क्रिकेट खिलाडी कौन थे ध्यान रखिए अर्जुन अवार्ड बहुत सारे स्पोर्स डिस्प्लिन में दिये जाता है लेकिन सबसे सबसे पहले क्रिकेट खिलाडी थे इसको प्राप करने वाले सलीम दुर्रानी अब गलंट्री वार्ड की बारे में बात कर लेते हैं इनको बोलते हैं वीरता पुरुसकार क्या बोलते हैं वीरता पुरुसकार वीरता पुरुसकार सबसे पहले किसको मिला देखते हैं परमवीर परमवीर चक्र सबसे पहले किसको मिला था मेजर सोमनात शर्मा को मेजर सोमनात शर्मा को और अवली एरफोर्स परसनल जिनको परमवीर चक्र अभी तक मिला है ठीक है यह है फ्लाइंग ऑफीसर निर्मल जीत शेखोन इनका नाम बहुत जरूरी ध्यान रखिएगा यह पहले और अभी तक के पहले ही यानि इसके बाद कभी किसी को एरफोर्स वाले को मेडल नहीं मिला है इनको मिला था फ्लाइंग ऑफीसर निर्मल जीत शेखोन को अशोक चक्र जीतने वाली पहली महिला कौन है नीरजा भनोट नीरजा भनोट इन पर फिल्म भी बनी थी आपको पत बात कर लेते हैं यह अधर अवर्ड में ज्यादा क्वेशन मनते हैं जवाहर लाल लहरू ओर फॉर इंटरनाशन अंडरस्टेंडिंग इसको मिला था सबसे पहले यूथ हॉंट को इंद्राकांधि पीस डिसार्ममेंट और डवलप्मेंट प्राइस को मिला था सबसे पहले पार्लिमेंटेरियन्स फॉर ग्लोबल एक्शन को 2018 में यह अवर्ड फाइनली किसे मिला है ठीक है दिसंबर के करीब ही आता है वर्ड इस साल भी आ सकता है 2018 में अगर आपसे पूछ ले किसे मिला है तो आपके जवाब देंगे यह मिला था सेंटर फॉर साइंस एन इन इंव इसको इस साली अवर्ड मिला है ुदिसी अर्ममेंट को प्रोमोट करने के लिए बारत सरकार द्वारा दिए जाता है इंद्रागा至 आवर्ड फॉर इंसके इसको मिला है या सिर अराफात को राईा है सबसे पहले उत्क क्रस्ट सानसत्व पुरुसकार किसे बिला था श्र जूलियस नायरे , communal harmony award के प्रक्थम प्राप्थ करता है कौन है सामुदा एक सद्भवणपुर पुरुशकार के प्रथम प्रक्थम प्रक्थ करता है अस्गर अली इंजीनियर ठीक है ये जो communal harmony पुरुशकार सद्भवणपुरुशकार ये एक SaintTok川 इस एक व्यक्ति को ठीक है किसको मिला सबसे पहले यहने कि सानस्क्रितिक सत्भावना के लिए टैगोर पुरुषकार मिला था पंडित रवी शंकर को 2018 वाला किसे मिला है बताइए 2018 वाला मिला है हमारे जिनोंने सरदार वल्लब भाई पटेल की प्रितिमा का डिजाइन तेयार किया था राम वनजी सुतार को मिला है ठीक है बहुत इंपोर्टन यह कोशन बन सकता है हमारे एक्जैम में टैगोर अवर्ड फॉर्ट फॉर्ट्रल हर्मी 2018 वाला किसे मिला है राम वनजी सुतार को फॉर्स्ट इंडियन जिन्होंने नोबल प्राइज जीता था किसी भी फिल्ड में वो रभीना टैगोर थे गीता अंजली के लिए हमारे परसन आफ दा येर के रूप में टाइम एक्जीन के कवर पर छापे जाने वाले पहले सक्षियत कौन थे महात्मा गांदी इनको 1930 में की छहापा गया था ठीक है 2 में युनेस्को का कालिंग पुरुसकार जीतने वाले भारती कौन है जगजीत सिंग और बुकर पुरुसकार जीतने वाले भारती कौन है सल्बान रश्ती सल्बान रश्ती हमारे पहले इंडियन हमारे पहले इंडियन सिटीजन ठीक है जोनोंने बुकर प्राइज जीता प्रॉपर इंडियन सिटीजन एक बात ध्यान रखिएगा वैसे तो डिस्प्यूटड है यह चीज क्योंकि बुकर प्राइज देखी जीता था सल्मान रजदी ने सब से पहले भारत के लिए लेकिन ब इसको मिला था पुरुसकार थीक है इनकी पहली किताब थी पहली नॉvill और इसी को संभानि सत्व गया था पुलिजजर प्राइज के पहले क्राप्त करता कौन है इनको मिला था रिपोर्टिंग के कैटेगरी में यह गोविंभ बिहारी लाल है saying इसरप्राइज जो है 22 के टेग्रीस में हर साल दिये जाता है ठीक है और यह जादतार अमेरिका के एक बार मेग्जीन को प्रमोट करते हैं उन्हीं को देते हैं लेकिन पहले भारती को मिला था गोबिंद बिहारी लाल को क्रिकेट मिसर गारफिल्ड सौबर्स ट्रॉफी जिटको गैरी सौबर्स ट्रॉफी बोलते हैं सबसे पहले किससे जीती थी राहूल रभिड ने और लगतार तीन बार से विराट कोली जीत चुके हैं इस साल के भी विराट कोली के पास से ध्यान बावे मैक्सेसे पुरुसकार आपको बता दूँ इस साल भी मिलें दो भारतियों को उनका नाम आपको पताऊना चाहिए एक को है सोनम वांग चुक ठीक है एक है सोनम वांग चुक दूसरे एक नाम आपको कमेंट में लिख करके बताईए अच्छा छोड़ी ना बताईए भर भरत वटवानी है ठीक है लोग को कहने लगते हैं सब कमेंट में लिखना तुमाब वीडियो के देखें भरत वटवाणी है और सोनम वांग चुक है पैन अच्छा नहीं चल रहा है लेकिन समझ लेजिए दो दर्भनीस का मैक्सेसे पुरुसकार इन्हें मिला है मैक्सेसे को हम लोग बोलते हैं एशिया का नोबल पुरुसकार बांगलादेश स्वाधीनता पुरुसकार जीतने वाले पहले बारती कौन है इंद्रा गांधी फॉस्ट इंडियन और इंडियन और इंडियन ओर्गनाजेशन जिनको राइट लेवली हुड पुरुसकार मिला था उन्हे इस प्र्क्राइस किए जाता है नॉर्मन बॉरलोग की दार्बर्लेहर म स्वामी नाथं हैं स्वामी नाथे म् सवामी विन रृवल्योशन इंडिया बोलते इनको नॉर्मन बॉर्लोग को बहते हैंhibié्जेशन हुओर मैडल सब से पहले किसे मिव्ला था ये मिला था हमारे ए केसी एशिया पुरुषकार जो है यह साहितिक पुरुषकार है ठीक है शाउथ एशियन लिट्रेचर प्रायज इसको बोलते हैं यह उस आथर को मिलता है जो अपना उत्करश्ट लेखन करता है और जी कोई ऐसा कारे कर बार इंडियन को नहीं मिला एक जैपनीज परसन को मिला है जैपनीज आर्किटेक्ट को इसको आर्किटेक्ट्चर का नोबल बोलते हैं ध्यान रखिएगा अब फर्स्ट इंडा वर्ल्ड के बारे में हम बात कर लेते हैं फर्स्ट इंडा वर्ल्ड भी थोड़ा-thोड़ा वाशिंग्टन को बोलते हैं बांगल देश के पहले प्राइम मिनिस्टर शेख फुजीबुर रह्मान को बोलते हैं पिप्ल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के पहले आपके प्रेसिदेंट कौन बने थे शन याट सेन बने थे साथ एफ्रिका के पहले प्रेश्टिंट बने थे चार्ल्स रॉबर्स स्वाट प्राइमिनिस्टर नेपाल के सबसे पहले बने थे रामबर्न यादव के बीसी में जब पहले के बीसी आता था तो 25 लाख रुपए के लिए एक बार यह सवाल पूछा गया था ठीक है हलांकि वह फेक लगता है मुझको लेकिन ठीक है जीके तो मस्बूत होनी चाहिए आपकी फर्स्ट विमन इन फर्स्ट विमन इन स्पेस की बात करें तो यूरी गागरे नहीं यूससर की तरफ से ठीक है फर्स्ट पर्सन आफ एफ्रिकन डिसेंट इन सेट यानि कि एफ्रीकी भूल का पहला पर्सन जो स्पेस में गया था वो है आर्नल्ड टमायो मेंडीज वो क्यूबा की तरफ से थे नौर्थ पोल वीच करने वाला पहला पर्सन रॉबर्ट पियरी ये यूससे से थे मांट एर्वस पर चड़ाई करने वाले पहले पर्सन कौन एड्मंड हिलेरी ये नियुजिलेंड से थे ठीक है अभी थोड़ा डिस्प्यूट है लेकिन एड्मंड को हमेशा एग्जाम वालोंने माना है इसमें साउथ पोल रीच करने वाले पहले परसन रोल्ड एड्मंट्संस है यह नौर्वेस तरफ से थे सरकमनेविगेट करने वाले वर्ल्ड को सबसे पहले थे एंड्रीक ठीक है यह मले आले आइलेंड से थे जो सबसे पहले वक्ती मून पर गया था उनायल एंस्ट्रॉंग युएस की तरफ से आप जानते हैं उनको हम बच्पन से उनका नाम सुनते आ रहे हैं फर्स्ट सेक्रेटरी जनरल आफ युएन कौन थे यह ट्रिगवी लाइथ है यह थे नॉर्वेक तरफ से फर्स्ट विमन इन दा वल्ल्ड के बारे में बात कर लें तो फर्स्ट विमन इन स्पेस हो जाएंगे वैलेंटीना टरेशकोवा यह भी युएससर की तरफ से ठीक है फर्स्ट विमन जिन्ने है अट्लांटिक को सोलो फलाइट में वो कौन है Amalia Earhart है अभी माही क Vous कौनि में बताया है कि आक्टिक को सोलो सकेल करने माली पहली भारती महिला कौन बन गये उनका नाम है भावना कंट यह ज्यरूर ध्यान रखिएगा यह आ سकता है आगए एक्जै यह जंको तैबेई है यह जापान से हैं ठीक है फर्स्ट वुमेंट टु विन ओलंपिक मेडल ओलंपिक मेडल जीतने वाले पहले व्यक्ति कौन है शैरलोट कूपर यह इंग्लैंड से हैं हमारे पूरे वर्ल्ड की सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री यह अभी सिसी सीजिल न पूरे कोट्टे है धियान रखिएगा अमेरिकन विमेन जो सबसे पहले सपेस पे गई थिनका नाम है सेली राइड सैली राइड फर्स्ट फीमेल जो की स्पेस में गई थी उनको वह है पैगी विट सन सॉरी सॉरी स्थी मिशटेगा सब फ्रस्ट फीमेल कमांडर इन कमांड की पूरे वर्ड में वो भंडार नाइके हैं ठीक है इस्राइल की पहली महिला प्रधान मंत्री गोल्डा मीर है भारत की पहली कौन है यह इंद्रा गांधी आफकोर्स यूएस की कौन बनी थी मार्गरेट ठेचर बनी थी बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान में बनी थी जो अस्रेलिया का याद था इनका याद था फ्रैंस का नहीं आप फ्रैंस अंजला मार्कल जर्मानी की ओव्कोर्स या भी यह भी रही थी चंसलर हैं टीकए महां पर chancellor होते हैं फिलिपीन सी कौन है और चंद्रिका कुमार तुंगा ये श्री लंका की पहली प्रेशिदेंट बनी थी ठीक है मेगापती सुकर्ण पूत्री ये इंडोनेशिया की नय प्रेशिदेंट बन गया अभी उनका नाम है जोको विडोडो करेंट अफेर भी मैं आपको बताता जा रहा हूं ठीक है जी के कहलावा प्रेशिदेंट लाइबेरिया के सबसे पहले बने थे एलन चॉंसन सरलीव और दिवा पार्टेल इंडिया के प्रेशिदेंट बनी थी और दिल्मा रूसुफ ये बनी थी ब्राजील के और अमीना गुरीब फकीम बनी थी मौरिशस की प्रेशिदेंट विद्या देवी भंडारी यहाल में बनी थी चार-पांस साल पहले प्रेशिदेंट और अभी भी बनी हुई है हम लोग फर्स्ट इन स्पेस के बारे में बात कर लेते हैं अनिमल और व्यूमन तो फर्स्ट इन स्पेस यह एक रिशस मंकी गया था जिसका नाम अलबर्ट तू था फर्स्ट मैं इन स्पेस कौन है यूरी गागरी नहीं अफ्कोर्स फर्स्ट विमें इन स्पेस हम देख चुके हैं वेलेंटीना टरेश कोवा फर्स्ट परसंट टू वाक इन स्पेस अलेक्सी लिवनोव फर्स्ट परसंट टू वाक इन स्पेस है ठीके दियान रखिएगा फर्स्ट परसंट टू वाक इन स्पेस है यह स्वेटलेना सेविट् फर्स्ट अमेरिकन टू और्बिट दार्थ यह जॉन ग्लेन है फर्स्ट मैन और मून यह नाइल एंस्ट्रॉंग है हमारे पहले भारती कौन गया थे स्पेस में यह राकेश शर्मा गया थे ऑफकोस जिन पर फिल्म भी बनने वाली यूएस जो विमेन है वो स्पेस में गया थ फर्स्ट अमेरिकन टूरिस्ट कौन थे डेनिस्टी टी टो । फर्स्ट विमेन पेस तूरिस्ट थी एनुशी अनसारी first इंडियन अमेरिकन रिमेन एंइंडेट्री में स्पेस थी कलपना चावला 1st Chinese in space थे Lieutenant Colonel Yang Lee और 1st Chinese women in space थे Liv Yang 1st female commander of space थे Aleene Collins अब 1st satellite के बारे मिबात कर लेते हैं Country wise थोड़ा थोड़ा आपको एभी पता होना चाहिए 1st satellite USSR के दोरा Sputnik के नाम से गया था American satellite Explorer 1 है British satellite Aerial 1 है Canadian satellite Elite 1 है Italian है Sain Marco French satellite है Asterix जैपनिज सेटलाइट है ओश्मी, चैनिज सेटलाइट है डॉंग, फैंग, हॉंग, इजलाइडली सेटलाइट है ओफेक, वन, पाकिस्तानी सेटलाइट है बद्र, और फर्स्ट इराइन सेटलाइट है सीना, तो बस इतना आप देख सकते हैं, लिस्टिंग चाहे तो आप श कोई भी विमारा इनमें से पेड ग्रूप जॉइन करना है कोई भी क्वेरी है आपकी पेड ग्रूप से रिलेटेड स्टेडी फॉर सिविल सर्फिस के किसी भी ऑनलाइन प्रोड़क्ट से रिलेटेड तो खाली इन्हें दो नमबरों पर बात करने के लिए प्रिफर करिएगा हम लोग दोस्तों मिलेंगे अपने नेक्स सेशन में तब तक के लिए जय हिन दोस्तों वंदे मान